हेलो एवरिवन गर्ल्स भी ज्यादा इंट्रस्ट ले रहे थे और तो और क्लाइंट ये भी कह देता है कि जो लोग मेरे साथ ड्रिंक नहीं करते उनके साथ में प्रोफेशनल इश्यूस को भी डिसकस नहीं करता ये सब देखने के बाद याओ को काफी बुरा लगता है लेकिन फिर भी पिचारी सारा कुछ बरदाश्ट कर दी रहती है उसी टाइम पर याओ के साथ वाली टेबल पर एक लड़का आकर बैठता है और ये ही हमारा में लीड है वो काफी हैंट सम दिखाई दे रहा था और उसको एक मिडल एज की लेडी कन्विंस करने की कोशिश कर रही थी कि मेरे साथ समय बिताओ और तो उसे एक घंटे का दस हजार देने को तयार थी ये सब सुनकर याओ और टिंग को ऐसा लगता है कि जैसी ये एक कॉल बॉय है और अपनी special services कुछ lonely ladies को देता है वो लेडी उससे काफी close होने की भी कोशिश करती है इवन कि ये भी कहती है कि मेरे साथ खाना खालो मैं गंटे का 20,000 दूंगी लेकिन वो कहता है कि मैं professional service के इलावा ये काम नहीं करने वाला मेरे पास इतना समय ही नहीं और इतना कहता है वो एटिट्यूड में वहां से निकल जाता है और वो गर्स बस यही सोचती है कि ये ये काम करके भी इतने पैसे कमा लेता है हमसे तो बहुत आगे का है इतने में वो client यहाओ को चूने की कोशिश करता है और यहाँ पर उसका सबर जवाब दे जाता है अब वो उड़ती है और कहती है कैसी जॉब पर मैं लानत भेशती हूँ और फिर ड्रिंक उनके मुंपर थूपती हुई वहां से निकल जाती है अब वो बाहर पहुँच कही थी जॉबलेस हो चुकी थी लेकिन फिर भी उसे उमीद थी कि उसे जहां कई और अप्लाइ किया है वो फॉर्म जल्द ही उसे हायर कर लेगी उसी टाइम पर वो लोग देखते है वो ही कॉल बॉय वाला लड़का एक महंगी सी गारी में जा रहा था वो देखकर हैरान रह जाती कि इतना कमाता है कि इसने बैंटली रखी हुई है उनको नहीं लगता था कि कॉल बॉय वाली जॉब में इतना पैसा होगा लेकिन वो सोचती है चाहे जो भी हो ये खुद को बेशता है अपनी हैंडसम लुक के तो इतना कमाना ये गलत बात है अब कुछ दिनों के बाद याओ एक क्यूट सी बिल्डिंग के सामने खड़ी हुई थी एक जून हैंग लाफ ओम जो के बहुत बड़ी थी वहाब उसे जॉब मिल गई थी और उसके करीब ही उसने एक अपार्टमेट भी रेंट पर लिया था वही पर देखती है वो कि वही कॉल बॉय वाला लड़का भी आया हुआ है वो हैरान रह जाती इतना कमाता है इतनी महगी गाड़ी में फिरता है और इस चोटी सी बिल्डिंग में रहता है वहला अब जो वो स्टेर्स से जा रही थी तो रास्ते में रुक कर सांस लेने लगती है इतने में वो कॉल बॉय भी वही पर ही आ रहा था जो कि उससे रास्ता मांगता है और वो जैसे ही देखती है कि ये उसके वाले अपार्टमेंट के सामने खड़ा है तो वो उसे तुरांथ ही जाकर रोक देती है और कहती है और कहती है कि ये अपार्टमेंट मैंने रेंट आउट किया है और कीज के तुरू दर्वाजा खोल कर और बंद कर के उसे दिखाती है और इतने में वो हैंडसम बॉय भी अपनी कीज निकालता है और बिल्कुल उसी के ही अंदास में उसे भी दर्वासा खोल और बंद करके दिखाता है अब याओ तो बस चाहती थी कि उससे पहले किसी तरह से घर में एंटर हो जाए लेकिन उसका सूट केस उसे घर से जरा दूर ही ले जाए जा रहा था वो दोनों ही एक दूसरे को अपना रेंटिंग कांट्रेक्ट दिखाते हैं दोनों एक ही डेट पर रेंट आउट किया था तो इसका मतलब है याओ के माइंड में आता है जो इस घर में पहले एंटर हो जाएगा जिसका पहले कबजा होगा वो ही ये केस जीतेगा अब वो हर हाल में पहले एंटर होना चाहती थी यहाँ पर हीरों से खेशने की बहुत कुशिश करता है लेकिन फिर भी वो गेम जीत जाती है ये कहके कि मेरे बाल इस घर में पहले एंटर हुए है अब तुम यहाँ से चलते बनो अब जब वो घर को चेक आउट कर रही थी और मुड कर देखती है तो पता चलता है कि कॉल बॉय भी उसी के घर में एंटर हो चुका है अब वो दोनों ये लैंडलोड को वहाँ बुला लेते हैं लैंडलोड की एक्शली अपनी वाइफ से डिवोर्स होने वाली थी और ये घर उन दोनों का आदा आता था उन दोनों को पता ही नहीं था और एक से वाइफ ने कॉंट्रेक्ट कर लिया था रेंट देने का और दूसरे से हस्बर ने अब यहाँ पर याओ उसे थ्रेटन करने की कोशिश करती है कहती है कि मैं जूर हैंग लाव फिल्म में काम करती हूँ और पता है वहाँ मेरा बॉस कौन है जियाओ है वो इस शहर का सबसे मशूरन महगा लायर है मैं उसकी असिस्टेंट बन रही हूँ पता है वो मेरे पीछे ऐसे फिरता है कि जैसे मुझे अपनी गर्फरेंट बनाना चाहता है यह तो मैं ही उसे एकनूर करती हूँ मैंने एक इशारा किया तो वो तुम पर ऐसे ऐसे केस डालेगा कि तुम फर्श पर आगिरोगे और यह बाते सुनते हुए हमारे हीरो की शकल देखने वाली थी वेल अब यहां पर लैंडलॉर्ड उन दोनों को समझाने की कोशिश करता है कहता है कि देखो किसमत ने तुम दोनों को एक ही घर में रेंट आउट कर दिया है इसलिए शराफत से आप लोग यू करो शेरिंग कर लो और साथी साथ याओ को ये भी कहता है कि प्लीज मुझ पर थोड़ी सी दया करो मेरी वाइफ और मेरी डिवोर्स होने वाली है मुझे जल्दी किसी लॉयर की जरूर्स होगी ये सुनते ही याओ खुश हो जाती है और इतने में वह वहाँ से भाग नहीं करता है वैल अब यहाँ पर हमारी हीरो ने अदाजा लगा लिया था कि याओ एक पूर सी गरल है और वो उसको एक आफ़र देता है कियाता है कि मुझे तीन दिन इस घर में रहने दो बिना परेशान किये और इसके बतले मत में दो महीने का रेंट दूगा और तीन दिन के बाद हम आगे की बात करेंगे तब देखा जाएगा जो भी होगा और ये कहता हूँ वह वहाँ से निकल जाता है अब उसने उसे पैसे भी पे कर दिये थे लेकिन थोई देर बाद याओ उसके पास आती है और उसे घर में इकठे रहने के रूल्स भी बताने लगती है वो कहती है कि इतने अमीर होकर तुम यहाँ क्यों रह रहे हो वो भी शेरिंग करके क्या इसलिए कि यहाँ से तुम्हारी कोई खास यादे जुड़ी हुई है तुमने पने पहली कमाई क्या इसी घर में की थी और फिर उससे कहने लगती है कि यहाँ पर गल्स लाना अलाउड नहीं है अगर तुमने ऐसा किया तो मैं पुलीस को बुला लूँगी और साथी साथ उसे भाशन भी देने लगती है बेशक तुम हैंडसम हो, गुड लुकिंग हो, चार्मिंग हो लेकिन अगर इसको तुम यूज करोगे पैसे कमाने के लिए तो बुढ़े होकर क्या करोगे तुम अकेले रह जाओगे और वैसे भी लीगली ये सारा कुछ ठीक नहीं है कल को अगर तुम्हारा क्रिमिनल रिकॉर्ड निकलाया ऐसी उल्टी सीधी हरकतें करने पर तो तुम्हारा फ्यूचर बरबाद हो जाएगा अब ये बाते सुनकर वो हैरान रह जाता है और साथी साथ अपना फोन निकाल लेता है और कहता है बोलो और जित्ता भी बोलना है मैं तुम्हारे पर डेफेमिशन का केस कर दूगा अब ये सुनते ही वो वहाँ से भाग जाती है अब थोई दिर बाद वो उसके कमरे में जाकर जाकती है तो पता चलता है कि उसने अपने कमरे को कुछ इस तरह के सेट किया है कि वहाँ पर किसी इनसान के रहने की काम और आत्मा के रहने की कुछ जादा निशानिया दिखाई दे रही थी उसे ये भी शक होने लगता है कि कहीं ये लड़का ब्लाक मैजिक तो नहीं करता उसके कमरे में इस तरह की चीज़े थी अब वो यही सोचने लगती है कि कहीं मुझे इसने बली तो नहीं करना शायदे रात को कोई इवल स्पिरिट्स को न भुला ले ये सोचते ही वो डर जाती है और तुरांथी जाती ये ही कहना चाहती थी कि अपने पैसे वापस लो और यहां से निकल जाओ लेकिन यहां पर वो उसे फॉन पर बातें करते वे सुनती है कोई लेड़ी वीडियो कॉल पर उससे बातें घर रही थी वो लेड़ी तो काफी फलर्टी टाइप की लग रही थी लेकिन हमारा हीरो उसे काफी सारे लीगल मश्वरे भी देता है और उसका इतना सारा लीगल नॉलिज सुनकर याओ जो के लॉयर थी वो भी हरान रह गही थी इतने में वो तुरा थी धरवाजा खोलता रहा और उससे कहता है कि तुम मेरी बाते चोर चोरी सुन रही थी याओ कहने लगती है कि देखो तुम मुझे एक भले इंसान लगते हो तुम्हे तो इतना सारा नॉलिज भी है तो तुम वो गंदा काम जोड़ कर कुछ अच्छा काम करो क्यों नो जुडिशल एक्जाम दे कर देखो ताके तुम भी इज़त की रोटी कमा सको और उसकी इतनी सारी बकवास सुनने के बाद वो वहां से चला जाता है सीधा वाश्रूम की दरफ और जैसे ही वो वाश्रूम से निकलता है यहाँ पर याओ वाश्रूम की डिसिंफेक्शन करने लगती है उसकी ये हरकतें उसे बहुत बॉदर कर रही थी वो बोलता है सरफ डिसिंफेक्शन काफी नहीं है क्लीनिंग एजेंट पकड़ो और एक-एक कोने को चमका के रख दो इतने में वो अपने कमरे में जाता है तो हमें पता चलता है जब उसके फ्रेंड वो जून की उसे कॉल आती है अक्शली उसका फ्रेंड जून और साथ में हमारा हीरो जिसका नाम चियाओ है इन्होंने मिलकर एक लीगल फर्म बनाई थी बहुत सालों पहले और उस फर्म का नाम इनी के नाम पर जून हैंगला फर्म था जहांपर याओ काम करने वाली थी और अपने बॉस चियाओ हैंग को लेकर जोसे बड़ी बड़ी बातें की थी वो यही वाला चियाओ था और एक और बात भी हमें पता चलती है कि एक्शली चियाओ के साथ एक प्रॉब्लम है और वो यह है कि उसे रात को नीद नहीं आती और इसलिए उसके अपने घर में इतनी सारी चीज़ें लटकाई हुई थी जो कि उसके डिफरेंट फ्रेंड्स ने उसे गिफ्ट की थी ताके वो एक साउंड स्लीप ले सके आज भी वो सोने के लिए लेटता है इतने में बाहर सफाई केरते हुए याओ कुछ सौंग गा रही थी और उसका सौंग मिलकुल लोरी वाला काम करता है और हमारे हीरो को तुरंध ही नीदा जाती है सुबह उठता है तो हैरान रह जाता है उसे लगता है कि नई जगा और इसके साथ-साथ इन सारे एम्यूलेट्स का असर है कि मुझे इतनी अच्छी नीदाई बहुतर से बाद लेकिन साथ ही उसका मूट खराब हो जाता है जब वो देखता है कि याओ ने पूरे घर में पार्टीशन कर रखी थी इतने में याओ अपने नए आफिस में पहुँच जाती है जहाँ पर उसे पता चलता है कि इस लौ फर्म में दो मेजर पार्टनर्स है और वो ही सारे डिसियंस करते हैं एक वू जून और नुसरा चियाओ हैंग चियाओ हैंग की तो वो असिस्टेंट बनने वाली थी लेकिन मिस्टर चियाओ को फोटोस बनवाना पसंद नहीं था इसलिए उनके कॉरिडर में सबकी फोटोस थी सिवाए मिस्टर चियाओ के अब थोई देर बाद उसका इंट्रोडक्शन होता है अपने कोलीक्स के साथ और यहाँ पर वो ये सुनकर काफी डर भी जाती है जब उसे पता चलता है कि मिस्टर चियाओ जिसकी वो असिस्टेंट बनने वाली हो चोटी-चोटी बात पर अपने असिस्टेंट को फार कर दिया करता है अब वो यहीं कह रहे थे कि तुम्हें पता नहीं यहां पर हम आज साथ कितने दिन देना नसीब हो अब तोई दिर बाद वो लोग उसको मिस्टर चियाओ का आफिस पे दिखाते हैं जिसमें एक कॉर्नर ऐसा था जहां पर उसकी शील्ड्स पड़ी हुई थी लेकि उससे भी जादा इंप्रेसिव एक और कॉर्नर था जहां पर वो सारे थ्रेटनिंग लेटर्स थे और धमकी वाली चीज़े थी जो कि उसे केस चोड़ने के लिए दूसरे लोग भीजा करते थे किसी ने रबबड का स्नेक बेजा होता था किसी ने कोई नाइफ तो किसी ने खोपड़ी और ये सारी चीज़े चियाओ के लिए किसी मैडल से काम नहीं थी और पिर जब उसके बॉस की एंट्री होती है वो कौन है ये देखते ही मिचारी याओ की बैंड बज़ जाती है उसे तो ऐसा लगता है कि जैसे मेरे पैरो तले से जमीन निकल गई है मिस्टर च्याओ हैंग वो ही उसके बास थे जिसे वो इतनी देर से भाशन दे रही थी कि कॉल बॉय वाली हरकते छोड़ दो और इसलिए तो च्याओ ने उसे कहा था कि तीन दिन के लिए हम कोई डिसकेशन नहीं करेंगे क्योंकि अफकोर्स उसके बाद उसे पता चल जाना था कि ये मेरा बॉस है और वो उसे गर से निकाल ले कि ही मत भी नहीं कर सकती थी अब यहां पर याओ उसे सौरी करती है और वो उसे पूछता है कि मेरा ये इमिज तुम्हारे सामने कैसे बना कि तुम मुझे कॉल बॉई समझती थी वो बताती है कि जब मैं एक रस्टरान में बैटी हुई थी तो उसके बीचे आपको मैंने बाते करते हुए सोना था और एक लेडी आपको एक एक घंटे के कितने कितने पैसे आफर कर रही थी वो उससे में आतर कहता है कि वो मेरी मम्मी थी और बस याओ बिचाजी की हालत खराब हो जाती है अब वो गर जाती और ये सारी कहानी अपनी बैस्टी टिंग को भी सुनाती है और इतने में वो एक बात से डर जाती है जब उसे चियाओ के कमरे से कुछ आवाजें आती है और उसके बाद वहां पर म्यूजिक बजना स्टार्ट हो जाता है वो उन्दर जाकर जब चेक करती है तो म्यूजिक पंद कर देती है उसे डर भी काफी लग रहा था क्योंकि उससे कमरा बिलकुल एक हांटिड रूम जैसा था लेकिन यहां पर कुछ बुरा हो जाता है एक वुडम स्टेल उससे गिर जाता है गिर के तूट गया था वो उसे जोड़ने की कोशिश कर रही थी कि इतने में चियाओ भी आ जाता है और टीवी पर जो ड्रामा चला हुआ था उसमें भी कुछ ऐसा ही था बेड से कुछ गिर कर तूट जाता है लेकिन एम्परर वो बहुत बड़े दिलवाला था वो उसे माफ कर देता है उसे प्रोटेक्ट करता है वो उसी की एक्जैम्पल देने लगती है कि देखो यह कितना हैंडसम कितना डॉमिनेरिंग है और आप तो उससे बिज़ादा हैंडसम है आपका दिल तो इससे भी बड़ा होगा ना अब बहुत मुश्किल से चियाओ उसकी बातों को साइड पर करके मैंने इस घर को लीगली रेंट किया है लेकिन वो बोलता है जब मैं तुम्हें फायर करूँगा तो रेंट की पैसे कहां से दोगी निकलो यहां से अच्छली वो स्टेल उसने ओवरसीज से मंगवाया था वो कस्टम मेड था और उसे आने में पाश महीने भी लग गए थे आप जब याओ बिशारी बाहर अपने सूट केस पर बैठी टैक्सी का वेट कर रही थी तो वहां पर हमारा मेस्क्यू लाइन सहीरो दोड़ता हुआ आता है उसे लगता था कि बज़े रोकने के लिए आया है एक चोटा सा किचन, जिम, शावर रूम हर चीज है ओवर टाइम करने वालों के लिए वो सोचती है कि नई नई जॉब है मुझे पैसे बचाने चाहिए और पैसे बचाने के लिए रात को अपने आफिस में चली जाती है अब वो चियाओ के ही रूम के बाहर खड़ी हुई थी और सोचती है यहाँ पर आने की कौन हिम्मत कर सकता है अब याओ अपने लिए एक जगा ढून ही लेती है और वो होती है उसके बास चियाओ का स्टोर रूम जहाँ पर उसका सारा रेकॉर्ड बढ़ा हुआ था वो सोचती है कि यहाँ आने की कौन जुरत कर सकता है अब वो मज़े से वहाँ पर लेट जाती है उसे कुछ केम्पिंग का सामान मिल गया था और कुछ फाल्स को अपना पिलो बना लेती है अब वो दो फर्श पर लेटी हुई भी बड़े मज़े से सो चुकी थी जबके दूसी तरफ हमें दिखाते हैं कि बिचारा च्याओ वो अभी भी अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था रात के बारां बज़ने वाले थे लेकि नीन थी के दूर दूर तक आ ही नहीं रही थी इतने में जैसे ही बारां बज़ते हैं वहां पर क्लॉक का कुकू बोलने लगता है यह देखते हैं उसे काफे गुस्सा आता है कि याओ ने ऐसा क्यों करके रखा शायद इसी की वज़े से मेरी नीन डिस्टर्ब हुई है जबके उदर याओ बज़ारी को उसने ऐसी कोई बद दूआ दी थी कि उसे एक बुरा सा सपना आता है कि जैसे आफिस में कोई किलार आया है और वो उसकी जान लेने वाला है वो सोचने लगती हैं कि इतनी सारी थ्रेटनिंग अलामिंग चीजों के बीच सोंगी तो इसी तरह के सपने आएंगे अब वो पानी पीने के लिए उठती है तो बता चलता है कि वहाँ पर उसका बस चियाओ आदी रात को आफिस में आया हुआ है अब बिचारे को नीद नहीं आ रही थी और फ्लैट आफिस के करीब ही था तो वो आफिस में आ जाता है अपनी कुछ स्टडिस करने के लिए उसे शक होता है लाइट साउन करके इधर उधर तलाश करने की कोशिश करता है लेकिन कोई भी नहीं होता वो साइकेटरिस्ट तो कम लग रहा था बलके लग रहा था कि उसे कुछ साइकी ट्रीट्मेंट की जरूरत है वो यही कह देता है चियाओ को कि एक्शली तुम काम का बहुत जादा प्रेशर लेते हो हर वकित दौड में लग रहते हो और यह नेवर एंडिंग रेस ही है जिसकी वज़ा से तुम्हारी नीन इतनी खराब हो गई है एक्शली चियाओ तो साइकेटरिस्ट के पास आना ही नहीं चाहता था और अब भी कुछ बातों पर उनके आपस में आर्ग्यू हो जाता है और चियाओ नहीं चाहता था कि उसकी ये बात कहीं आउट हो वरना उसके क्लाइंट्स और उसके आपरेंट्स इसको इस तरह समझेगे कि शायद उसके साथ कोई साइकोलोजिकल इशू है जबकि उधर चियाओ बिचारी को आज अच्छे से नीन नहीं आई थी जिसकी वज़ा से वो आफिस में में ज़्यादा मन लगा के काम नहीं कर सक रही थी इतने में उसका बोस चियाओ भी उपर से आ जाता है और यहां पर उसका एक कुलीग बोस से बातें करने लगता है वो एक केस के बारे में बात करा था और पर पूछता है क्या आप नई जगा शिफ्ट हुए थे क्या आपने ठीक से रेस्ट किया लेकिन ओगाता है क्या वहां के नेवर बहुत ज़्यादा शोर मचाते थे इसलिए सकून नहीं आया लेकिन कुछ भी फिकर करने की ज़रूरत नहीं उस नेवर को मैंने वैसे ही थ्रो आउट कर दिया है अब उसका इशारा तो अफकोर्स याओ की तरफ था अब याओ बिचारी अपनी डार्क सरकल्स को कवर करने की कोशिश कर रही थी जो के नीद की कमी की वज़ा से आ गए थे तो यहाँ पर उसकी कोलीक तान उससे कहती है कि तुम जल्दी आदी हो जाओगी चियाओ के साथ जो भी असिस्टन्ट काम करता है उसके ऐसे ही नीदे उरती है अब वो जैसे ही रेस्ट रोम से बाहर निकलती है और जब वो पूछता है याओ से कि तुम इस बारे में क्या कहोगी तो वो कुछ भी नहीं कह पाती क्योंकि जो कुछ उसे पता था वो पहले ही बाकी दोनों लॉयर्स एक्स्प्लेन कर चुके थे वो उससे कहता है कि अगर तुम्हें मेक अप से फुरसत हो तो थोड़ी सी पढ़ाई भी घर लिया करो मुझे आफिस में वो लोग बिल्कुल बेचे नहीं लगते जो कि उपर की सुन्दरता पर तवर्ज़ देते हैं लेकिन अंदर से वो बिल्कुल भी कैपिबल नहीं होते अगर एक महीने तक तुम्हारी मैटल कंडिशन यहीं रही तो मैं तुम्हें फायर करने में देर नहीं करूँगा अब बिचारी याओ बुरी सी शकल बनाकर बाहरा कर बैटी हुई होती है और उसके बागी तिनों खुलीक्स उन्होंने तो एक ग्रूप भी ओपन कर लिया था और आपसमें बैट लगा रहे थे कितने दिन यहां पर टिक पाही की अब जब याओ सो रही थी तो सुबह ही सुबह उसे कुछ आवाजे आती है आँख खुलती है सुबह के पांच बज़े हुए थे वो सारा कुछ समेठती है और खुद को रैडी करती हुई आफिस में जाती है लेकिन जब देखती है तो हैरान रह जाती है और वो बिचारा अब अपने डर्क सरकुल्स देखने के बाद खुद को संग्लासल में कवर करने की कोशिश करता है आज आफिस में उसने उसे खुद के रिकॉर्ड रूम से में निकलते हुए देखा था लेकिन वो बहाना बनाती थी है कि यहाँ पर मैं कुछ स्टडी करने के लिए गई थी वेल अब फाइनली सारे लोग आफिस में आ चुके थे और उसके बाद एंट्री होती है एक और करेक्टर की और वो था वूजन चुके थोड़ी वेकेशन के पाद आज दुबारा से अपने आफिस में आया था यहाँ पर सब देखकर बता थे कि बेशक यह चियाओ के साथ बराबर का बॉस है लेकिन इसका मिजाज और चियाओ का आपुसिट है वो जन अकसर लोगों से काफी फ्रेंडली रहता था और तो वो जैसे ही वहाँ पर यहाँ को देखता है कि नई असिस्टेंट आई है वो उसे बहुत अच्छे से मिलता है और बेस्ट अफ लक भी बोलता है अब वो तुरांत जाता है चियाओ के आफिस में और कहता है कि मेरी यह असिस्टेंट चैंग जाओ यह तुम नहीं हाइर करी है ना मुझे सब पता चल गया है इसकी वज़ा क्या है यह को इतनी अमेजिंग तो नहीं है ना इसका रिकॉर्ड इतना खास है इसे तुमने इसलिए हाइर किया है ना क्योंकि इसका सरने मिच चैंग है और तुम्हारी यूनिवर्स्टी की क्रश उसका सरने मिच चैंग था कही यह उसी की सिस्टर तो नहीं अब यह सुनते ही वो जन तो कल्टी मारता वह वहां से निकल जाता है अब बचारी याओ रात को बैटी हुई थी कि कब मेरा बॉस जाएगा और उसके बाद मैं यहां पर आराम से सो सकूंगी लेकिन बॉस था कि ओवर टाइम करने में लगा हुआ था वो सोचती है कि कितना अमेजिंग इनसान है इतनी लेट नाइट काम करता है और सुबस सबस से पहले आ जाता है शायद इसकी कामयाबी काराज भी यही है लेकिन कोई इसे बताए कि नीद की कमी की विज़े से लोग मर भी जाते है चियाओ भी उसे नोटिस करता है और उसके बाद खामोशी से अपना समान समेठता हूँ वहाँ से निकल जाता है अब उसके जाने के बाद याओ अपना बेड सेट करती है और उसे सोने में पांच मिन्ट भी नहीं लगे थे अब इतने में चियाओ वापिस आफिस में आता है याओ पर शक हो गया था कि कुछ तो गड़ बढ़ है वो जब जाकर अपना स्टोर रूम चेक करता है तो वहाँ पर बहुत मज़े से अपना सेट अप लगा कर सो रही थी वो उसे आवाजे देता है पड़ी देर से वो जाकती है और काफी डर भी जाती है अब वो अपने बॉस के मिनते करने पर लगी हुई थी कि प्लीज बॉस मुझ पर थोड़ी सी दया खाएं मुझे दो दिन यहाँ पर रहने थे पर अपने रहने के लिए कोई न कोई जगा रेंट आउट कर लूँगी होटेल में जा नहीं सकती थी इतने जेब में पैसे नहीं थे और साथ ही साथ उसकी तारीफ भी करती है कि सर में आपसे बहुत इंप्रेस हूँ आप दिन रात काम करते हैं कि आपको नीद नहीं आती आप कितने अमेजिंग इंसान है शायद कम नीद लेना जिनियस लोगों की आदत होती है जो सोने के लिए तरप रहा था येस येस करता रहता है और पिर जाते जाते उसे माफ तो कर देता है पर इतना जरूर पूछता है कि तुम्हें इस तरह से फरश पर लेटे नीद कैसे आ जाती है वो कहती है सोना कौन सी रॉकेट साइंस है लेटो आखे बंद करो नीद आ जाती है अब एक तरफ चियाओ अपनी असिस्टेट से इंप्रेस था कि उसे कितनी जल्दी नीद आ जाती है जबके दूसी तरफ याओ अपने बॉस से इंप्रेस थी कि इसे नीदी नहीं आती ये कितना काम करता है इसलिए तो इतना सक्सेस्फुल है वेल अब नेक्स्ट मॉर्निंग याओ सुबह ही सुबह उठ जाती है और अपने लिए एक अच्छा सा ब्रेकफस्ट बनाती है आफिस में किचन में था और इसके साथ साथ आज बारिश भी हो रही थी मौसम बहुत सोहाना लग रहा था अब वो काफी साथ लिए बहुत अच्छे से लॉज को याद कर रही थी मज़े ले लेके वो के इतने में उपर से चियाओ आ जाता है वो उससे कहता है कि डिवोर्स की लॉज याद कर रही और फेस पर इतनी अच्छी स्माइल है तो वो कहती है कि मुझे किसी ने कहा था जो भी काम करो मन लगा के गिया करो अब यहाँ पर वो उसका दिल जीतने के लिए उसके खित्मते करने की कोशिश करती है लेकिन च्याओ उसके पहले बॉसस से बहुत डिफरिन था वो कहता है कि मेरे सामने नंबर बनाने के लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं तुम एकलर की हो तो क्या ये फर्ज है कि तुम भी सब के लिए काफी बनाओगी सब की हल्प करोगी मेरी नजर में मैन एंड विवेन दोनों एक्वल है यहां पर आफिस में तुम किसी भी मैन से काम नहीं आज जाओ ने अपने एक कोलीक की जगा आउट उस्टेशन काफ करने के लिए जाना था इसलिए आफिस से बाहर जाती है जब वापिस आती है तो चुट्टी का टाइम हो चुका था सब लोग जा चुके थे लेकिन आफिस में शॉर्ट सरकुट की वज़ा से लाइट थी ही नहीं अब वो जाकर देखती है तो पानी भी नहीं था वो बहुत परिशान हो जाती है चिया उसे हल्प के लिए कहती है कि प्लीज शॉर्ट सरकुट चेक कर दो और फिर उसे लिफ्ट में मांगती है कि प्लीज मझे किसी होटेल तक ही छोड़ दो मैं एक होट बात लेना चाहती हूँ, यहां बहुत सर्दी है वो उसे इग्नोर करता हुआ वहां से निकल जाता है बाहर जाकर उसे पतर ही क्या ख्याल आता है उसे उस बजारी पर धया आ गई थी और फिर वो उसे कहता है कि ठीक है तुम आदे घंटे के लिए मेरा वाश्रूम यूज कर सकती हो और उसे अपने साथ घर ले जाता है घर बिलकुल वैसा का वैसा ही था जैसा याओ छोड़ कर गई थी अब वो फ्रेश होने के बाद वहाँ पर नोट रख कर जा रही थी कि थैंक्यू बास मुझे वाश्रूम यूज करने देने के लिए इतने में वो देखती है तो उसे लगता है इसने कभी कुकिंग नहीं करी उसकी कुकिंग स्किल्स उसे लगता था कि बहुत जबरदस्त है वो सोचती है कि क्यों न बास के लिए कुछ बनाती जाओं अब वो वहाँ पर कुकिंग करने लगती है थोड़ा बहुत शोर भी करती है और उसके बाद वही सिंगिंग करने लगती है और उसकी सिंगिंग आज फिर से चियाहो के लिए बिलकुल लोरी वाला काम करती है और उसे तुरांथी नीदा चाती है जब आंग खुलती है तो सुबा हो गई थी वो इतना हरान होता है कि आज फिर मुझे नीदा आ गई नेक्स्ट मॉर्निंग जैसे ही वो उठता है अपने लिविंग एरिया में आकर देखता है तो वही भरी उसके सोफे पर बिचानी याउट था खार के सो चुकी थी वो डर के मारे उसकी आवास से उठ बैटती है और उसे सॉरी करने लगती है कहती है कि मैं तो यहाँ से जाने वारी थी पर पता रही क्या हुआ जैसे ही सोफे पर बैटी मुझे बारिश की और हवा की आवास आई और इसके साथ ही नीदा आ गई चियान हैरान रह जाता है और पूछता है कि भला बारिश की बुनों से भी किसी को नीदा सकती है वो बोलती है ऐसा ही तो है यह एक ही फ्रिक्वेंसी में गिरती है यह भी एक साइस है वेल वो वापिस अपने बॉस्ती मूर्ड में आ जाता है और तुराथ यह उसे आफिस जाने का औरडर कर देता है अब वो आफिस पहुँचती है तो उसे एक केस की फाइल मिलती है उसे भी एक केस में एंटर करा लिया गया था इस बात की खुशी उसे बहुत थी क्योंगे उसने बहुत देनों से हार्ड वर्क किया था और अब फाइनली वो लोग भी उसको एकसेप्ट करने लगे थे और जो तीन लोग का ग्रूप बना हुआ था उन्होंने चौता मेंबर हमारी याओ को भी एड़ कर लिया था जब किच्यान नेक्स टे जब अपने घर जाता है तो अपने फॉन पर बारिश की आवाज और विंड की आवाज लगा कर रख देता है उसे लगा था कि शाहद कल मुझे इसी वज़ा से नीद आई होगी लेकिन जब काफी देर तक उसे नीद नहीं आती तो जाकर किचन में बरतन खटकाने लग जाता है अब उसे शक था कि शाहद मुझे नीद आती है घर के कामों के शोर की वज़ा से यही आवाज मेरे लिए फिट रहेगी अब वो एक हाउसकीपिंग कंपनी को कॉल करता है और अपने लिए एक हाउस की पर ओर्डर करा लेता है अब वो बार बार उस आउटी को कह रहा था कि आप उची उची आवास में सारे काम करें खट-खट मजाएं लेकिन क्या कर था फिर भी बेशारे को नीद ही नहीं आ रही थी अब वो उल्टे सीधे ओर्डर किये जा रहा था और इंदियर आउटी ये अपना एपरन उतार के फैंक देती है कि मुझे यहां और काम नहीं करना मुझे लगता है तुम एक साइकाट्रिस्ट की दरूरत है अब उसके बाद बेशारा नीद की गोलियां भी खा लेता है लेकिन फिर भी नीद नहीं आई थी लेकिन बार बार याओ की बाते दरूर याद आ रही थी जब इतने देर तक वो सो नहीं पाता तो उठता है और दुबारा से घर से बाहर निकल जाता है एक स्टोर पर स्टोर कीपर को सोई हुए देखता है तो उसे याओ की बात याद आती जिसे कहीं फिर भी किसी बी जगा पर अचानक से नीद आ जाती थी वो सोचने लगता है कि ये कैसी क्रियेचर्स है अब स्लिपिंग बिल्स की वज़ा से उसको नीद तो नहीं आई थी लेकिन हर जगा हलूसिनेशन हो रही थी हर जोए हुए आदमी में उसे बस याओ का ही फेस दिखाई देता था अब वो अपने आफिस पहुंचता है वहाँ पर देखता है तो याओ बैटी अभी तक अपना काम कर रही थी वो बहुत जादा हार्ड वर्क करती थी आजकल वो उसके पास जाता है और ये चेक करने के लिए कि ये रियल याओ है या फिर मेरी हलुसिनेशन वो उसको एक दफा पिंच करता है चीक्स पर और अपकी दफा तो रियल वाली थी अब वो थोड़ा सा इंबेरस होता है और कहता है कि तुम्हारे लिए मैं कोल्ट की मेडिसन लेकर आया हूँ कही गल्तों में ठड़ ना लग गई हो ये देखते ही वो सोशन लग थी कि बेशक मेरा बॉस जितना भी पॉइसनस है लेकिन इसका दिल अंदर से बहुत नरम है अब थोई देर बाद याओगवाबर भूख लगने लगती है वो अपने लिए नूडल्स बना रही थी और बनाने के साथ साथ वो वो ही वाला सौंग आने लगती है और जैसे वो सौंग हमेशा की तरह से लोरी का काम करता था आज फिर से हमारे हीरो को वो सुनते ही नीद आने लगती है वो बहुत डिस्ट्रेक्ट होता है और उसके बाद अपना टैब बंद करता है बस सौफे पर लेटता है तो आज तो सबसे बड़ा मिरेकल हो गया था बिना बैड के ही उसको नीद आ गई थी और फिर पता नहीं कब सुबा हो गए उससे तो कुछ पता ही नहीं चला बेक्स्ट बॉर्नेंग हमें दिखाते हैं के बहुत से कुलीक्स इस रेर से नजारे को इंजॉय कर रहे थे कि उनका बॉस कान से ठक कर अपने सौफे पर ही सो गया है और उन्हें आज से पहले कभी भी इसे सोते हुए नहीं देखा था वाकसर रात-रात को ओवर टाइम करता था लेकिन फिर भी असे स्लिप ही कभी नहीं हुआ था वो लोग तो इस रेर एडवेंचर की फोटो मिलेने लगते हैं और फिर वो जुन को भी दिखाते हैं कि पता नहीं ये नाजारा फिर देखने को मिले ना मिले और आज वो जुन को एक आईडिया आया था वो सारे कोलीक्स को कहता है कि आज मैं सब के लिए एक पार्टी एरेंच करने वाला हूँ कुछ नए कोलीक्स आये हैं उनको वेलकम करने के लिए और उन्हीं में से एक हमारी हिरोईन याओ भी थी वो याओ के पास आता है और कहता है अब जैसा कि ये पार्टी नए कोलीक्स के लिए है तो नए कोलीक्स अपने फ्रेंड्स या फैमली मेंबर्स को भी बुला सकते है मैंने सुना है तुमारी डैसमी में कि तुमारी एक सिस्टर भी है तुम चाहो तो उसे इन्वाइट कर सकती हो और उसके बाद वो जुन जाता है चियान के पास और उससे कहने लगता है कि ये कौन इंसा है मेरे इलावा जिस्ते तुमारे इस इंसोबनिया का इलाज किया है मैं बहुत क्यूरियस हूँ उसके बारे में जानने के लिए अब जियान को शक तो हो चुका था कि आखर कोई ना कोई तो बात है ये सिर्फ याओ ये है जो मुझे सुनाने में हेल्प कर सकती है वो आज सोचता है कि क्यो ना इसी बारे में उससे डिसकुशन की जाए उससे हर कर लो इसी काम के लिए वो उसे तुरांथी मैसेज करता है कि अभी के अभी आओ मैंने आफिस में तुमसे एक इंपॉर्टन बात करनी है लेकिन वो तो लंच करने के लिए पास किराबैन शॉप पर गई हुई थी उसने स्टेटस पर भी उसी शॉप के बारे में लगाया हुआ था कि वहां किरामें बहुत अच्छे है और तो और वहां का मैन यूप अपने स्टेटस पर लगाने लगती है इतने में वो देखती है तो उसका एक पुराना फ्रेंड उसे मिल जाता है जो के मौके का फायदा उठाने लगता है वो कहता है कि तुम लायर हो और उसे फ्री में बहुत सारे मशवरे लेने की कोशिश कर रहा था फाइनशल इशूस से रिलेटिड और इतने में उपर से आ जाता है उसका बहुत चियान जो के कहने लगता है कि ये एक डिवोर्ट लायर है और ये फैमिल इशूस पर ही हैंडल करती है इसलिए अगर तुमने डिवोर्स करानी हो तब इससे मशवरा ले लेना मैं डिसकाउट करा दूगा लेकि इस तरह से फाइनशल इशूस पर फ्री में इससे मशवरा लोगे तो हम तुमारी कोई हेल्प नहीं करने वाले अब वो फ्रेंड तो वहां से चला गया था जबके चियान आकर बैठ जाता है याओ के सामने और उसे कहता है कि तुम नहीं तो मुझे यहां पर इन्वाइट किया है तो उसे पता चलता है कि जो मैंनी उसे लगाया था वो स्टेडिस पर नहीं लगाया था बलके गलती से चियान के मैसिज के रिप्लाइ में ही सेंड कर दिया था हाँ वो बहुत नखरे से उसे एक ओफर देने लगता है कहता है कि तुम्हें हार्ड वर्क करना चाहिए और हाँ बहुत अच्छे अच्छे लॉयर्स की कंपनी में भी रहा चाहिए पाकि तुम्हारा brain भी उसी तरहां से train होता रहे और हाँ मैं तुम्हें ये कह सकता हूँ कि तुम उस घर में वापिस आ सकती हो और मेरी life assistant भी बाद सकती हो office में assistant के साथ साथ life assistant का वो मतलब नहीं समझी थी तो वो कहता है कि मेरी daily life के जो भी काम है वो भी तुम हैडल कर सकती हो जैसा कि सफाई करना, खाना पकाना इसकी मैं तुम्हें अलग से पे दूँगा और हाँ आज जल्दी घर आ जाना मेरा सीवर ब्लॉक हुआ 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 है वो भी तुम नहीं आकर खोलना है वो बिचारी सोचल लगती है कि अब ये काम भी मुझे करने पड़ेंगे अब शाम का वो घर आती है उसका पाइप लॉगिंग खत्र गरने के बाद वो कहती है कि आज आफिस की दरफ से एक पार्टी है यहां पर कुछ मेरे कपड़े रह गए थे मैं वो ड्रेस चेंज करके तुरांद ही यहां से चली जाओगी लेकिन जब कमरे में जाकर देख सी तो उसका वो सूट केस जो अपने साथ वो कंपरी में लेकर गई थी वो वापस पहचा हुआ था एक्शली यह चियान ही लेकर आया था वो कहा था किस दिन पकड़ी जाओगी इसलिए मैं यह वापस ले आया अब याओ को तो यही लगा था किसने मुझे सरफ घर के कामों के लिए हायर किया है लेकिन यह सुनकर तो वो हैरान रह जाती कि यह मुझे यहाँ पर वापस रहने की भी अजासत दे रहा है वो इतनी शौक में चली जाती कि तुरांद ही अपनी बैस्टी टिंग को कॉल करती है उसे यही गुड डियूस देने लगती है लेकिन टिंग उससे कहती है कि इसमें तुम्हारे लिए एक खत्रे वाली घंटी है तुम्ने खुदी तो बताया था कि तुम्हारे इस मॉस के बहुत सारे जानी दुश्मन है और बहुत दफ़ा इसे लाइफ त्रेटनिंग मैसेजिस भी आये है तो किसी दिन ऐसा नहो कि कोई इसे खत्म करने आए और तुम्हें उसकी असिस्टेट समझकर पहले ही रास्ते से अटा दे कहीं इसके हिस्से की गोली तुम रखाए न इसके साथ रहना बहुत खत्रा है अब ये बात सुनकर याओ काफी डर गई थी और तो और उसकी फ्रेंड ने दो तीन केसिस की एक्जेंपल भी उसे दे दी थी अब ये सुनते ही वो तुना थी वहां से भागने ही करती है और चियान तो ये देखकर हैरान रह गया था और पिर हमें दिखाते हैं कि वुजू ने तो वो पार्टी रखवाई ही एक्शली चैंक शी के लिए थी जो के याओ की सिस्टर थी वो उससे पूछने लगता है कि तुम अपने घर से किसी को नहीं बुलाया तो वो कहती है ओहो हाँ सिस्टर को बुलाना था लेकिन मैं भूल गई तो वो कहने लगता है ठीक है तुम मुझे उसका नंबर शेयर कर दो अगर तुमारे पेरेट्स को ये फैमिली को आएंदा बुलाना हो या कोई भी अमेरज़नसी हो तो मैं उसके कांटेक्ट डारेक्टली भी कर सकता हूँ और अब इस तरह से उसने उसकी सिस्टर का वीचर्ट नंबर हासल कर लिया था अब जैसे ही वो चैंक्शी की प्रोफाइल देखता है तो उसे पुराने यादे आने लगती है वो नास्टेल्जी को जाता है तरह थी उसे फ्रेंड रिक्वेस्ट पेशता है जो कि उसने एकसप्ट कर ली थी अब वो जो उनकी खुशी देखने वाली थी वो सारे इंप्लॉईस को इकटा करता है दो चार फोटोस बनवाता है और उसके बाद वहाँ से भाग नहीं करता है क्योंकि उसका जो बकस्त था वो पूरा हो चुका उधर चियान के अब सौने का टाइम हो चुका था वो सोचने लगता है कि लड़की अभी तक वापस क्यों नहीं लोटी यह नहीं वापस आई तो मुझे सुलाएगा कौन वो तरहां थी उसे कॉल करता है और बहाना बनाता है कि तुमने कैसे पाइप खोला था दुबारा से बलॉक हो गया है लेकिन वो ठक से कॉल बंद करती है और कहती है कि इस बारे में लैंडलोड को कॉल करो अब चियान के पास और कोई चांस नहीं था और उसी पार्टी में पहुँच जाता है जहां पर याओ आई हुई थी यहां पर चियान देखता है कि एक लॉयर यहां उसे बहुत क्लोज होने की कोशिश कर रहा था उसे बहुत इंप्रेस कर रहा था तो वो आता है जर्लस होकर और उस लॉयर के सारे रिकॉर्ड उसके सामरे रख देता है बहुत ही कम केसिस थे जो वो बिचारा जीत पाया था और अब जो बड़ी बड़ी बड़के मार रहा था वो सब पानी बिल जाती है वैल यहाँ पर इंटेंस बहुल को एक लब नॉर्मल करने के लिए वो लोग कहते हैं कि क्यों न हम टूथ और डेर खेलें अब यहाँ पिचियान जो खड़ा था वो कहता है कि हाँ बहुत मज़ा आएगा खेलने का लेकिन टूथ और डेर में हम सरफ ऐसे क्वेस्चिन्स करेंगे जो के लॉकी टर्म्स के क्वेस्चिन्स होगे अब यह सुनकर पिचारों की हालत खराब हो जाती है लेकिन उपर से उन्हें हंसना भी पढ़ता है और बॉस को ना कौन कर सकता था अब यहां पर सबसे ज्यादा जूनियर तो यहाओ ही थी यहाओ पर जब भी कोई क्वेस्चिन आता था या तो उसे पैसे देने पड़ते थे या फिर ड्रिंक करना पड़ता था क्योंकि वो इतनी एक्सपीरियंस्ट नहीं थी और सारे मुश्किल सवालों के जवाब तो वो घलत ही देती थी अब इंदियन बिचारी याओ बहुत जादा ड्रंक हो गई थी डान उसे घर ले जाना चाहती थी लेकिन चियान वॉलन्टेरिली कहता है कोई बात नहीं इससे मैं संभाल लूगा मैं ड्रॉप कर दूगा अब वो उसे किसी तरह से घसीरता हुआ अपनी गाड़ी तक ले कर जाता है वो ड्रंक होकर उल्टी सीधी बातें करती रहती है अब यहाँ पर एक दफ़ा चियान गाड़ी रोकता है उसे बहुत कहता है कि अंदर वाबिट ना करना लेकिन बिचारी की वाबिट सीधी अपने कपड़ों पर उसकी गाड़ी को गंदा कर देती है तो अब अपनी फेवरिट गाड़ी तरी गंदी देख कर चियान को इतना घुसा आया था कि वो अपनी जैकेट उतारता है उसे अपने हाथों पर गलव्स की तरह से यूज करता है और फिर याओ को खेजता हुआ एक बॉक्स के अंदर फैक देता है अब उसने जैसे ही अपना कैमरा निकाला था तो याओ आगे से पोस करने लगती है इस तरह से जैसे अपनी कोई फोटो बनवा रही हो लेकिन चियान ये सब इसलिए कर रहा था क्योंकि वो उससे एक औरल कॉंट्रेक्ट करना चाहता था और यहाँ पर वो ड्रंक थी उसका फाइदा उठाता है उससे कहता है तुने मेरी गाड़ी गंदी की है और इसके बदले तुमेरी लाइफ असिस्टेंट बनके रहोगी और सारी टरम्स और कंडिशन सारी अपनी पसंद की बता देता है बिचारी क्या करती याओ उसे तो होश ही नहीं था अपनी हालत का चुप चाप पड़ी रहती है और फिर उसके बाद वे एक डिलिवरी बॉय को बुलाता है और कहता है कि ये बॉक्स इस लड़की समयत मेरे घर तक पहुचा दो मेरी गाड़ी का पीछा करो और फिर वो बॉक्स उसके घर तक डिलिवर हो चुका था लेकिन बॉक्स से निकलती निकलती जाओ गिर जाती है सीधा चियान के उपर ही और फिर वो उसके बहुत क्लोज हो गई थी अब वो उसका हैंड समसफे इतनी क्लोजनस से देख रही थी और सिर्फ देखने तक होता तो और बात थी वो तो उसके फेस को छेरने मी लगती है यहां बर जियान की बस हो गई थी वो से नीचे गिरा देता है और कहता है कि मैं तुमारी सेलरी काट लूगा इतनी गुस्ताखी के बदले अब जब नेक्स्ट मॉर्निंग वो उठती है तो वो से याद कराता है कि तुमने कल कितनी बक बक की थी मेरी नैश्रल ब्यूटी है और तुमने कहा था कि मैंने प्लास्टिक सेजरी कराई है अब तुमने मेरी इंसल्ट का भी बदला देना पड़ेगा और जो जो कल मेरा नुकसान किया है उसका भी वो तो पूरी एक लिस्ट भी बना कर बैठा हुआ था और उसने इतना लंबा चोड़ा बिल बनाया था कि जो देखते ही वो हैरान रह जाती है इवन कि उसमें डिलिवरी चार्जिस भी डाले हुए थे और तो और उसने अपना खुद का टाइम जितना भी उस पर वेस्ट किया था उसके पिचार्जिस से मांग लिए थे साथी साथ उसे वो वीडियो भी दिखाता है जो कि उसने एक्शलिस को ब्लैक मिल करने के लिए ही बनाई थी अब बिशारी की तो बैंड ही बच जाती है वो कहने लगती है कि सर प्लीज इस्टॉल्मेंट में कर दें लेकिन अफकोर्स हमारे हीरो के पास प्लैन बी रेडी था जो कि वो एक्शलि चाहता था वो कहता है ठीक है एक शर्थ पर यह सब कुछ मैं माफ कर दूँगा कि अगर हमी गठे रहे और तुम मेरी लाइफ असिस्टेंट बनकर मेरे सारे काम करो यहीं पर ही मूव इन कर जाओ तुम यहीं रहोगी अपसे और मैं जो और्डर करूँगा तो मैं तभी खाना पकाना पड़ेगा सफाही करनी पड़ेगी अब ना चाहते हुए भी उसे अपने बॉस के बनाए हुए 248 रूल्स के एकॉर्डिंग यह कॉंट्रेक्ट एकसेप्ट करना ही पड़ता है अब यहाओ वहाँ पर शिफ्ट तो हो गई थी और साथ ही साथ उसने पने सुरक्षा के लिए बहुत सारे आम्स इपने पास रखे हुए थे एक सिक्यूरिटी कैमरा जब उसके हाथ में देखता है तो चीयान पुशने लगता है यह किस लिए वो कहती है खुद को सेफ रखने के लिए actually वो तो खुद को सेफ रख रख रही थी कि अगर कोई उसके बॉस को मान रहे है तो कहीं वो बीचारी ना मारी जाए लेकिन यहाँ पर चीयान उसके कहने लगता है उसका मूड नहीं था अब वो बिचारा लेटा वेट कर रहा था कि कब इसकी कुकिंग की आवाजें आए और मुझे मज़े की नीद आ जाए लेकिन खाना तो रेडी पड़ा था अब ये देखते ही चियान का मूड खराब हो जाता है और वो कहता है कि ये सब रैप अप करो और मेरे लिए खाना बनाना स्टार्ट करो लेकिन आपकी बार जब वो कुकिंग गा रही थी उसे फिर से नीद नहीं आई थी क्योंकि आज की दफ़ा उसने वो गाना नहीं गाया था अब वो पिर से उसे तंग करने के लिए आ जाता है और कहता है कुछ और कुक करो जो तुमने उस रात को बनाया था अब वो दो बारा से कुकिंग करके तैयार करके खाना रख देती है लेकिन बास वो दो खुल अंदर हैरान परेशान पड़ा था कि आज इसकी कुकिंग के शोर से मुझे नीन क्यों नहीं आई जब के बाहर याओ का मूट खराब हो जाता है कि मेरे से पूरी टेबल भर खाना बनवा लिया लेकिन खुद ये टाइम से ही सो गया है और बिजारी याओ का खाना खा खा कि रात को बुरा हाल हुआ था आज आफिस में भी उसकी बार बार वाश रूम की तरफ दोड़े लगती रही थी और यहां पर चियान भी उसे अब्जर्व कर रहा था वो जून भी उसके साथ था वो जून उससे कहता है कि ये लड़की इसे तुमने ज़्यादा तंग नहीं करना अटलिस्ट तब तक, जब तक मैं और चैंक शी क्लोज नहीं आ जाते मेरी लव लाइफ ने मुझे दूसी दफ़ा मौका दिया है प्लीज इसे तुम अपनी हरकतों की वज़ा से रुईन ना करना इसकी बेहन को जितना खुश रख सकते हो उतना रखना और दो और वो जून वहां से जाता जाता यहाओ के पास आता है और कहता है कि अगर तुमें बहुस ज़्यादा तंग करे या पिर कुछ भी ऐसा हो जिसकी तुमें कमपंसेशन चाहिए हो तो मैं देने को तयार हूँ लेकिन बस इसे सीक्रेट रखना और यह सुनकर याओ भी हैरान थी कि दोनों बहुस एक दूसे से पोलर आपोजिट है अब शाम को छुटी के टाइम पर याओ देखती है चियान को दो लोग पकड़ कर ले जाने की कोशिश कर रहे थे उसे ऐसा लगता है कि जैसे किसी केस की वज़ा से ये दुश्मनी निकाल रहे हैं उसे किड्नाप कर रहे हैं वो भागती हुई आती है बिलकुल सुपर हीरो बन के और उन पर पैपर सप्रे कर देती है अब चियान उसे पकड़ कर होश मिलाता है और कहता है अपनी हीरो पंती बन करो ये दोनों मेरी मम्मी के बाड़ी गार्ट है और मुझे घर ले जाने के लिए आये थे अब नेक्स्ट सीन में दिखा थे कि चियान अपने फैमिली हाउस में पहुचा हुआ था जहां पर उसकी मम्मी बेचानी से उसका वेट कर रही थी और उनका नाटक अपनी फुल पीक पर था वो ऐसे बिमार होकर लेटी हुई थी और उसकी मम्मी और भी बहुत सारी ओवर एक्टिंग कर थी है जो कि इस सारी चियान अच्छे से पहचान जाता है वो एक्शलि अपने बेटे के साथ जाता समय बिताना चाहती थी और उसके मम्मी डैडी की यही विश्ट थी कि वो अपनी लौ फर्म छोड़े और आकर फैमिली बिजनिस संभाले लेकिन इस बात पर चियान कभी भी नहीं मानता था और आज भी वो अपने मम्मी डैडी को निराशी चोड़ कर चला जाता है और मम्मी की ओवर एक्टिंग भी किसी काम नहीं आई थी और पिर हमें वो जून को दिखाते हैं जो कि अपने पुराने समय याद करने लगता है जब उसकी मुलाकात चैंकशी से हुई थी वो दोनों एक ही कॉलिज में थे और यहां पर उसका दिल आ गया था चैंकशी पर वो जब जॉगिंग करती थी तो इतनी अच्छी उसकी फिजिकल स्ट्रेंट थी कि बिचारा उसके पीछे भागते भागते एकसर गिर जाया करता था और एक दफ़ा तो वो उसे उठाकर हॉस्पिटल भी ले कर गई थी उसे डी हाइडरेशन हो गई थी और उसका शूगर लेवल भी लो था तो वो उसको एक चॉकलेट भी दे कर गई थी और वो चॉकलेट ब्रेंड और वो चॉकलेट ब्रेंड उसे आज भी सबसे फेवरिट रहा था उसने चैंगशी से रिक्वेस्ट की थी एक कथे डिनर पर चलने के लिए जो के चैंगशी ने माल ली थी और इसी के लिए वो बहुत एकसाइटीड था अपनी स्किन केर भी कर रहा था और साथ इसाथ अपने एक जबरदसा ड्रेस भी चूस कर रहा था वो यही सोच रहा था प्रोफेशन बहुत हो गया अब आई थी अपनी लव लाइफ को टाइम देने का समय आ चुका है अब यहां पर हमें एक बात पता चलती है चियान अपने एक फ्रेंड का बहाना करके मश्वरा लेने लगता है वूजून से कहता है कि वो घर किसी से शेयर करता था नौइसी होने की वज़ा से उसने रूमेट को निकाल बाहर किया किसी वज़ा से वापस लाना पड़ा लेकिन अब फिर से उसे नौइस ही लग रहा है और वो उसे दुबारा से निकालना चाता है यहां पर वूजून कहता है इसलिए उससे कहो कि अपना माइड ठीक करें अब चियान जैसे ही घर वापस लोटता है तो वो देखता है कियाओने पहले ही डिनर प्रिपेर किया हुआ है इतनी सारी डिशिस बनाई थी वो हैरान रह जाता है लेकिन साथी साथों से वो साभी आता है वो कहता है कि ओवर एफिशन बनने की कोई जरूरत नहीं जब मैं और करूँगा उस वकद तुम्हें खाना बनाना है अगर तुमने ज्यादा स्मार्ट बने की कोशिश की तो मैं तुम्हे निकाल बाहर करूँगा जिबके उधर हमें वो जून को दिखाते हैं वो एक जगा पर ग्रोसरी स्टोर पर गया हुआ था कि यहां पर उसका फोन नीचे गिर जाता है किसी के टक्रानी की वज़ा से और जो लड़की वो फोनों से उठा कर ले थी उसकी क्रश जैंक्शी थी अब वो उसके साथ मज़े से बैट कर ड्रिंक करता है और तो और उसने उसके लिए वो ही चॉकलिट्स भी खरीदी हुई थी जो कि उसने सालों पहले एक दफ़ाँ से गिफ्ट की थी यहां पर वो जोनों से आफर भी करता है कि हमारी जून हंग लाफ़ां तुम मुझ वाइन भी कर सकती हो तुम कबसे लीगल सरकल में आई ही नहीं हो एक्शली उसकी लगता है कि शादी हो गई थी और शादी के बाद प्रॉपर्टी को लेकर उसके और हस्बंट का काफी जगड़ा हुआ था जिसकी वज़ा से वो सोशल मेडिया में और डियूज में भी रही थी लेकिन इसी वज़ा से लोग उसके बारे में बहुत बुरा बोलते थे वो जून कहता है कि मुझे सबकी कोई परवा नहीं थी जब तुमारे डिवोर्स के टाइम पर लोग तुमारे बारे में ऐसे कॉमेट्स करते थे तो मैं उस हर हर कमेट करने वाले को रिपोर्ट किया करता था ये सब सुनकर चैंक शी को काफी कुशी होती है लेकिन वो कहती है कि प्लीज मेरी सिस्टर को याओ को पता ना चलने देना वरना अगर उसे पता चला कि मेरी लिक्स की वज़ा से उसे वहां पर जाब मिली है तो वो बहुत हर्ट होगी वो जुम जादा ड्रेक नहीं कर सकता था और अब वो ड्रंक हो जाता है यहां पर चैंक शी को उसे वापस उसके घर तक लेकर आना पड़ता है अब यहां पर ड्रंक होकर वो चैंक शी के सामदे अपने दिल की हर बात कह देता है और बताता है कि अगर उस दिन मैं कॉलिज में बेहोश ना हुआ होता तो मैं पुरा मन लगा कर आया था तो मैं प्रोपोस करने के लिए और आज भी मेरे दिल में तुमारे लिए वो ही जगा है जो इतने सालों पहली थी वो ये भी कहता है कि तो मैं तुम्हारे एकस हस्बंट ने कितना बुली किया मैं इतना पावरफुल हो चुका हूँ मैं उससे भी रिवेंज ले सकता हूँ और तो मैं भी प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, प्लीज मुझे कंसीडर करो। कि मैं तो ड्रेंक कर रहा था चैंक्शी के साथ, अफकर्स वो ही लाई थी, लेकिन उसके बात क्या हुआ था, ये सब उसे कुछ याद नहीं आता, हाँ लेकिन उसे अपने बैड में एक हेर नजर आता है, जो कि उसके हेर से ज्यादा लंबा था, उसे यकीन हो जाता है कि ये अब वो उसे पिलो को हग कर लेता है, और सोचने लगता है कि कल रात मेरी ड्रीम नाइट थी, लेकिन मैं कितना उल्लू हूँ, मुझे कुछ भी याद नहीं, लेकिन उसके साइट टेबल पर कुछ पैसे भी पड़े थे, उसे समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या है, तो आ नेक्स्ट मॉर्निंग, वो जोन ऑफिस में बैठा हुआ था, अपना मूँ छुपा के, और साथी साथ वो चियान को सारी स्टोरी भी बताता है, कहता है कि कल की रात, लगता है कि मैंने अपने एक रश के साथ स्पेंड की थी, लेकिन मुझे कुछ भी याद नहीं, वो बता में बता दूगा, तो आगे से चियान बोलता है कि मैं अभी के अभी अपने स्टेटस पर लगाता हूँ, वो जोन गस कैंडल, और वो भी 500 के बदले, अब वो दोनों फ्रेंड से एक दूसे से फौन चीन रहे थे, कि यहाँ याओ भी उनको देख लेती है, और काफी खुश पीशियस है, लगता है, इसे कॉस्टिपेशन का बड़ा पुराना प्राबलम है, लेकिन चीन को यह निराला मशवरा किसी और ने नहीं, बलके वो जोन ने दिया था, कि कुछ लोगों को वाश्रूम में बैठे बैठे नीद आ जाती है, शाहद तुम भी ट्राइ करके करने के लिए, तो देखता है, तो वहाँ बर बहुत कमफी से सीट रखी हुई थी, यह देखकर वो हैरान रह जाता है, वो बाहर निकलता है, उसे लगता था याओ उसे बुली कर रही है, लेकिन वो कहती है, कि सर ये तो आपके कमफर्ट के लिए है, अगर आपको इतना समय वाश्रूमें बिताना पड़े, तो एक फलफी सी सीट तो होनी ही चाहिए, और दोर वो इतनी ओवर एफिशेंट हो गई थी, कि उसने अपने सर के लिए कौंस्टिपेशन के लिए मैडिसन्स भी लेकर रखी हुई थी, लेकिन वो उसे डांटा हुआ अंदर चला जाता है, कि मैई परसनल राइफ में तुमने इतना इंटर्फेर किया, तो तुम्हें अब फाइन लगा दूगा, तुम्हें सेल रिकार्ट लूगा, लेकिन याओ भी बास आने वाली नहीं थी, अब वो सारी रात बैट कर केस पर स्टड़ी करने लगती है, उसने एक्शली चियान प पीछा कर रही है, तो वो जॉगिंग करने लगता है, और उसे पाक के इतने चक्कर लगवाता है, कि बिचारी की बैट बच जाती है, अब वो अपनी कमर पकड़ कर बैटी हुई थी, और डाक सीक्रिट कोई भी उसके हाथ नहीं लगा था, और उसे इस हालत में, चियान रं प्रेट फ्रेकिंग करना, और नहीं मेरी प्राइवेसी में दखल देने की कोशिश करना, आइ ठिक तुम्हें काफी सबक मिल गया होगा, और वैसे भी तुम जूर हैंक फर्म की लायर हो, और तुम्हारे टाइम इन फजूल कामों में जाया नहीं होना चाहिए, वो चाहती वो लोग एक मीटिंग के लिए रैडी बैठे हुए थे, यहां पर जो उनकी क्लाइंट बन कराती है, वो कोई और नहीं, बलकि एक बहुत बड़ी सिलेबरिटी थी, जिसके ड्रामाज अकसर शाम को, यह अपने घर में टीवी पर देखा करती थी, वो उसे देखते ही हैरान रह जाती है, एक्शली उसका एक डिवोर्स का केस था, और उसी के लिए वो उनको हायर करने आई थी, और वो सिलेबरिटी ना सिरफ केस को लेकर परिशान थी, बलकि उसे देखकर लग रहा था, कि जैसे वो हर्ट भी बहुत है, उसके हस्बन ने लगता था कि उसका मिस वो सिरफ उसके फेम को यूज करना चाहता था अपने बिजस को चमकाने के लिए, और अब वो चाहती थी, कि उसकी हर तरह की हीडन प्रॉपर्टी भी वो बाहर निकलवाई, और अपना एलिमरी में और प्रॉपर्टी में बराबर बराबर का हिस्सा ले, अब जाओ अपना भागती हुई उसके पास जाती है, और पूछने लगती है, कि सर मुझे कुछ बाते समझ रही आई, क्या मैं आपसे एक स्टुपिड कुश्चन कर सकती हूँ, और वो फॉरन इंकार कर देता है, कहता है कि आफिस हार्ज में करो, तो येस करूँगा, लेकिन अभी बिलकुल नहीं क्योंकि चियान को लगता था, कि उसका एक एक मिनिट कीमती है, और वो मिनिट मिनिट के चार्ज इस बिलिया करता था, जो कि याओ अभी अफोर्ड नहीं कर सकती थी, अब वो अपने कमरे में जाता है, और जाकर अपना काम करना स्टार्ट कर देता है, जबके बाहर जाओ, वो कुकिंग करने लगी थी, और आज काफी दिनों बाद कुकिंग करते हुए, वो वही सॉंग गुनगुनाने लगती है, और वो जैसे ही सॉंग सुनता है, उसे लगता है कि फिर से नीद आने लगी थी, और वो पहचान गया था, कि एक्शली हाउस चोर्ज में कोई ज़्ञी राज ने रखा हुआ, ना इसकी कुखिंग नाही सफाई से किसी चीछ से फर्क पुर्थाए है, मुझे अगर किसी चीछ से नीद आती तो यह इसका घाना है, जो कि मेरे लिए लोरी का काम करता है, अब वो जाता है, और जाते ही उससे रोक देता है, और कहता है, क अब वह सो तो गया था बहुत मज़े से लेकिन आदी रात उसकी आँख खुल जाती और भूख की वज़ा से अब उड़ता है और फ्रीज से निकाल कर वही खाना खाने लगता है जो के बहुत प्यार से थोड़ी दिर पहले याउने बनाया था खाना खाने के बाद जब वह अ है और वो से कहता है कि तुम मुझसे अपना स्टूपिड क्वेश्चन अब पूछ सकती हो जो कि तुम्हें इतना बादर कर रहा है और वो अब उसके हर गुस्टिन को उसे आंसर दे देता है और उसे इतना सारा वैल्यूएबल नॉलेज मिला था कि वो तुरांती अपनी न रोट जा रहा है और उसने मुझे दिया था कि कोई से अडॉप्ट कर ले इसलिए फ्री में है और यहां पर शी से पूछते ही वाला था कि उस दिन मैं ड्रंक था तो क्या हुआ था रात को लेकिन वहीं परी उसे डिस्टर्ब करने के लिए कॉल आ जाती है उसके फ्रेंट चियान की जो कि उसे कहता है कि एमरजंसी है और तुरांथी आफिस पहुंचो अब भागा भागा आफिस आता है लेकिन आते ही उससे लगा था कि बहुत बड़ी न्यूस मिलेगी लेकिन न्यूस क्या मिलती है कि चियान कहता है कि मुझे कल नीन आ गई थी और पता है मुझ उन तुरां थे निकल जाता है कि हाँ हमारी तो मीटिंग ओवर हुई आप याओ उसे सारी नियूस दे देती है उसने जो भी इन्वेस्टिगेशन करी थी उस सेलेबरिटी के हस्बंड की प्रॉपरटीज के बारे में और ये सारी बात है वूजून में बार खड़ा होकर सुन रहा था तो और देर बाद वो अंदर आता है और कहता है देखा मैंने तुम्हारे लिए कितनी अच्छी असिस्टन ठूटी बहुत यूसफुल है और वो दूसरे मीनिक्स में कहने लगता है कि हाँ यूसफुल तो बहुत है लेकिन उसे नीद लाने में अब यहाँ पर वूजून उससे इशार इशारों में पूशन लगता है कि क्या इसे देखकर तुमें कभी पास्ट का कोई शैडो नज़र आया अब इस बात का क्या मी नहीं है तो हमें आगे जाकर पता चड़ेगा लेकिन वो बदले में बूज उनको कह देता है कि तुम बस चैंक्शी पर नज़र रखो मेरे पास्ट में जाने की कोई ज़रूरत नहीं अब नेक्स दे दुबारा से वो सिलेबरिटी उनके आफिस में आती है कंसल्टेशन के लिए और अब उसको चियान यही मशवरा देता है कि अभी तुम कुछ महीने रुक जाओ और उसके बाद तुम डिवोर्स के लिए फाइल करना क्योंके इन दिरों उसके हस्बेंट के लिए बहुत क्रिटिकल मूमट चल रहा था उसके बिजनस को लेकर अगर उसके बिजनस को लॉस हुआ तो जो पैसे इसको मिलेंगे आदी प्रॉपर्टी वो भी लॉस में जाएगी और अगर वो कुछ महीने इंतजार कर ले तो उसे बहुत ज़्यादा पैसा मिल सकता है ये सुनकर उससे लेबरिटी काफी दुकी हो जाती है क्योंके उसे लगता था कि सिरफ बात पैसे की नहीं बलके दिल का भी महमला है और वो यहां पर बाहर जाते जाते याउ से कुछ दिल की बाते गड़ती है क्योंकि उसे लगता था कि वो गर्ल है और उसकी बाते समझ सकती है और वो सीक्रिट भी रखेगी ये याउने उसे बोला था वो उसे बताती है कि किस तरहां से जब मेरा हस्बर मुझे मिला था तो हम दोनों को बहुत जल्दी प्यार हो गया था और उसकी खातिर मैंने अपने केरियर की परवा किये बगेर बहुत जल्दी उसे शादी भी कर ली थी लेकिन आक्शली वो बहुत मीन इंसान था उसे मेरे से कोई प्यार नहीं था अगर उसे प्यार था तो मेरे फेम से और मुझे शादी कर थे उसका बिजिस बहुत उपर चड़ गया क्योंकि उसे फ्री की पबलिसिटी मिल गई थी उस जैसी टॉप स्टार उसकी ब्रैंड अमबैसेडर बनी थी उसका बिजिस तो उपर जाना ही जाना था लेकिन इन्दी एंड उसे बहुत देश समझ आई थी कि उसके हस्बंट के हिड़न मॉटिफ्स क्या थे और उस सेलेबरिटी की ये कहानी सुनने के बाद उसे अपने सिस्टर चंग शी की याद आ जाती है उसने भी डिवोर्स ली थी क्योंकि उसके हस्बंट ने उसके साथ चीट किया था अब थोई देर तो वो सैट बैठी रहती है और उसके बाद शी को कॉल करती और कहती है कि इस वीक हम दोनों सैर करने के लिए जाएंगे अब शाम को जैसे ही चीट चुट्टी करता है तो वो जाते हुए याउसे भी कहता है कि इतना काम ना किया करू आई थिक तुम्हें भी चुट्टी कर लेनी चाहिए वर्क में और रेस्ट में तुम्हें बैलस रखना चाहिए अब वो भी चुट्टी लेकर तुनाती उसके पीछे पीछे दौर पड़ती है लेकिन यहाँ पर उन दोनों को देखकर एक को लीग को थोड़ा सा शक हो रहा था क्योंकि आई से पहले चियान ने किसी भी वर्क की इतनी परवाणे ही की थी एक्शली चियाना जल्दी रेस्ट करना चाहता था इसी ने उसे जल्दी चुटी करा कर लेकर जा रहा था कहता है कि घर पहुंचो और मेरे लिए खाना बना और अज उसे एक नई आफर भी देता है कहता है कि हर मील के बदले मैं तुमें दो स्टूपिड कोश्चन्स करने का मौका दूँगा और यह सुनते ही याओ बहुत खुश हो जाती है और वो साथ ही साथ एक क्लास नमबर 250 आड कर देता है उनके कांट्रेक्ट में और कहता है कि तुम जब भी रात का खाना बना रही होगी तुम इस साथ में गाना दरूर गाना होगा अब वो उससे वज़ा तो पूछती है लेकिन आंसर उसे शट अप में मिलता है हमें दिखाते हैं कि याओ और चियान दोनों ही कठे बैटे डिनर कर रहे थे और यहीं पर ही डिनर करते हुए याओ उससे इजाज़त लेती है कि क्या मैं इस नए केस के बारे में आप से कुछ डिसकेशन कर सकती हूँ मेरे माइन में कुछ कॉस्चन्स हैं अब यहाँ पर जब वो चियान से बातें कर रही थी तो उससे रियलाइज होता है कि जैसे याओ का इस केस के साथ कुछ संबंध बन चुका है उस एक्टरस बाये के साथ लगता है कि इसे कोई emotional attachment हो गई है वो उससे बोलने लगता है कि ये चीज़ बिलकुल भी professional नहीं है हमारे बहुत सारे clients life में आएंगे लेकिन वो innocent है या उनके साथ जल्म हुआ था इस बात से हमारा लेना देना कोई नहीं है और वैसे भी तुम्हें कैसे लगता है कि उसका husband बहुत बुरा इनसान था क्या तुमने उनकी life के अंदर घुसकर उनको देखा है तुम उनको नहीं समझ सकती हर कोई अपनी जगा पर ठीक ही काम करता है अगर तुम किसी case के साथ sentimental हो गई तो इस तरह तुम अनपरफेशनल हो जाओगी और ये मैं तुमें सजेस्ट नहीं करता वो इस बारे में डांटते वे काफी रूट भी हो गया था यहाँ पे बिजाए याओ का मूट काफी खराब हो जाता है और वो चुप चाप वहां से उटकर चली जाती है अधर वो जून को पता चलता है कि चैंक शी और उसकी सिस्टर वो दोनों कल अम्यूजमेंट पार्क सैर करने के लिए जा रही है तो उसके माइन में भी एक शितानी आइडिया हो जाता है वो चाता था कि याओ की जगा चैंक शी का साथ मैं दो उस पार्क में तो वो तुरंथी मिलने के लिए जाता है चियान से जो कि आर्चुरी खेल रहा था वो उसे कहता है कि कल लॉयर्स असोसियेशन की मीटिंग है और इस इवेंट में आई तिंक तुम्हें जाना चाहिए औल्दो चियान कहता है कि तुम अच्छे से जानते हो मैं ऐसी जगों पर जाना बिल्कुल पसंद नहीं करता इसके कौन सा पैसे मिलते हैं अब वो जून भी बहुत स्मार्ट था वो जान बूचकर कहता है कि लार्ज असोसियेशन का प्रेज़ड़न्ट जैंग वो कह रहा था कि हमारी फिर्म से लाजमी किसी को आना होगा क्योंकि फ्यूचर में होने वाली एप्रोचिस को लेकर बहुत यूसफुल हो सकता है इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि क्यों न याओ को वहाँ भेज़ दू और जैसा कि चियान अच्छे से जानता था कि याओ बिल्कुल सीधी साधी सी लड़की है जबके प्रेजिडंट उसको वहाँ पर एक शोपिस बना कर यूज ना करे इस बात को लेकर वह काफी इन सीक्योर फील करता है और उससे कहने लगता है कि ठीक है पहली दफ़ा तुम्हारे बार बार कहने पर मैं मान जाता हूँ कल मैं चला जाऊंगा लेकिन साथे साथ वूजून कहता है कि नहीं नहीं वहाँ पर एक female और एक male दोनों lawyers को जाना होगा इसलिए याओ को भी साथ ले जाना अब जब याओ घर आती है तो उसके हाथ में एक bucket था जो देखते ही चियान को लगता है कि शायद ये मेरे लिए लेकर आई है लेकिन ओगती है नहीं कुछ गलत मत सोचना मैं इसे घर को decorate करने के लिए लाई हूँ अब यहाँ पर चियान उसे बताता है कि आच lawyers association का एक event है और 9 बचे हमें वहाँ जाना होगा अब यहाँ की तो अपनी sister के साथ appointment थी लेकिन वो सोचने लगती है कि ऐसा माका बार बार कहा मिलेगा यह opportunity इतने बड़े event में जाने की पुझे हाँ से नहीं गवानी चाहिए अब वो अपनी sister को call कर देती है और वो जो amusement park के बाहर उसका wait कर रही थी अफकोर्स यह सुनकर एक दफ़ा निराश तो होती है लेकिन एक photo बना कर वहाँ से निकलने की करती उससे पहले ही वो जोन उसकी selfie के अंदर enter हो जाता है और यही तो उसका plan था वो जान बुझकर याओ और चियान को उस event में भेज़ देता है और खुद उसके साथ आज का दिन बिताना चाहता था जबके दूसी तरफ हमें चियान और याओ को दिखाते हैं चियान तो उस पार्टी में बिल्कुल इस तरह से खड़ा हुआ था जैसे fish out of water हो वो शायद इस तरह के event से पहले कभी नहीं जाता था और नहीं उसे पसंद था एक्शली चियान को ज्यादा घुस्ता उस वक्त आता है जब उसे पता चलता है कि कोई professional event नहीं है बलके single lawyers का अपस में match making event है ये देखते ही वो call तो करता है वो जो उनको गालियां देने के लिए लेकिन उतरह थी call काट देता है कि signal बहुत bad है अब सबसे पहले तो वो कहते हैं कि male और female आपने सामने बैठेंगे और थोड़ा टाइम में एक दूसे से बातें करेंगे और एक दूसे को समझ नहीं कोशिश करेंगे यहाँ पर बहुत सी girls की नजर वहाँ के सबसे famous lawyer चियान पर पड़ी हुई थी अब कुछ girls आती हैं बारी पारी और उससे पूछने ही कोशिश करती है कि वो किस तरह की girls में interested है और चियान इतना सडू था कि जो लड़की उसके सामने बैटी होती थी वो हमेशा उसके opposite qualities बता देता था चोटे बालों वारी को कह देता है कि मुझे लंबे और घारे बाल पसान है जो कि कभी वो चोटे ना कराए गोल फेस वाली को ओवल और ओवल और मोटी लड़की को पतली की पहचान बता देता था अपने आइडियल को लेकर बस इसी तरह से वो बहुत से छोटे छोटे दिल तोड़ता चला जा रहा था एक ही लाइन में और तो और वो एक question के answer में ये भी कह देता है कि मेरा यही सबसे बड़ा सपना है कि मैं अपनी girlfriend के साथ overtime करूँ अब अपने इसी तरह के सरुसरु से answer की वज़ा से वो उस party में काफी unpopular हो गया था और तो और उसकी शिकायत वो जोन को भी लग गई थी और वो उसे कहता है कि प्रीज थोड़ा सा दीरज रखो हमारी जून हंक firm का image ना खराब कर देना इसलिए थोड़ा सा polite ली बोला करो और अब की बार चियान उसे कहता है कि सिगनल बहुत bad है मुझे कोई आवाज नहीं आ रही वेल अब इसके बाद next activity ये थी करना चाहिए लेकिन वो कहने लगता है कि लगता है तुम्हें अपना year and bonus नहीं चाहिए और फिर next scene में हमें दिखाते हैं कि याओ बिशारी चप्पु चला चला के अपने हाथों को थका रही थी जबके हमारा hero बिल्कुल किसी राजा की तरह सामने बैटा हुआ था अब याओ यहाँ पर उसे physical exercise के गुन बताने लगती कि इस तरह से आप बहुत masculine हो जाएंगे सर प्लीज थोड़ी सी effort आप भी लगाएं लेकिन चियान का कहना था कि इस तरह के फजूल competition अगर मैं हार भी जाओं तो मुझे कोई फर्ट नहीं पड़ता यह कौन सा कोई case है अब यहाँ पर याओ उसे कुछ कह भी नहीं सकती थी लेकिन अचानक से उसके हाथ से चपू छूट जाता है अब यह चपू उठाने के लिए आगे बढ़ती है चियान को लगता है कि यह गिर जाएगी वो तो पीछे हट जाती है बिचारा चियान सीधा पानी में जा गिरता है अब वो ऐसे हाथ पैर मारा था कि जैसे उसे स्विमिंग ना आती हो फिर भी अपने बॉस को बचाने के लिए याओ पानी में कूद जाती है अब उसे अपने बॉस से काफ़ी सारी डांट भी पढ़ती है और उसके बाद दिखाते हैं कि वो दोनों भीगी बिली बंद करें एक साइट पर बेंच पे बैटे हुए थे याओ को लगता था कि मिरी जान बचाने के लिए बॉस ने अपनी कुर्बानी पेश की है लेकिन उसका कहना था कि ये सपने दिन में देखना बंद करो ऐसी कोई बात नहीं और इसके साथ ही वो याओ को औरडर देता है कि यहाँ पर करीमी कोई होटेल तराश करो ये सुनते ही याओ हुद को कवर करते हुए कहती है कि नहीं जर ऐसा नहीं हो सकता तो चियान उसे कहने लगता है कि चाहे तुम मेरे लिए अंडरग्राउंड ही क्यों न चली जाओ ऐसा नहीं होने वाला जो तुम सोच रही हो मैं कपड़े चींज करने की बात कर रहा हूँ तो कस्प के उसके हाथ पकड़ लेता था और जब वो बजारा उस भूत बंगले से बाहर निकला था जिन्दा सलावत तो उसकी हालत कुछ इस तरह की थी कि जैसे बहुत बड़ा शौक जील के बाहर निकला हो अब यहां पर जैंक्शी उससे कहती है कि मैंने तुम्हारे बारे में बहुत गौसिप सुनी है लोग कहते हैं कि तुम अपनी फीमेल क्लाइट्स में बहुत ज़्यादा पॉपॉलर हो लेकिन वांके से कहने लगता है कि यह सम मेरे बारे में मिसंडस्टैनिंग है मिसकॉंसेप्शन है और जो कुछ भी हमारी बीच उस रात को हुआ था मैं उसके लिए जिम्यदारी लेने को भी तयार हूँ अब इससे पहले कि उस रात का बोल खुल पॉल और उससे पहले यह उसे चियान की कौल आ जाती है जो उसे कहता है कि मेल और फीमेल दोनों का एक-एक सूट लेकर आओ पास खड़ी चैंक शी भी सारा कुछ सुन रही थी और जब वो सुनती है कि यह लड़की के कपड़े खरीदने जा रहा है तो पता नहीं क्या-क्या सोचने लगती है अब वो जोन भी शौक में खड़ा हुआ था उसे समझ नहीं आ रही थी कि चियान ने ऐसा कौन सा काम किया है कि उसे लड़की के भी कपड़े चाहिए और अपने भी तो अब वो चैंक शी से सौरी करता हूँ वहां से निकल जाता है कि मैं तुम्हें नेक्स टाइम एक्स्प्लेइन गर दूगा प्लीज मेरे बारे में खलत मत सोचना अब पहले तो याओ खुद को फ्रेश करके एक बात रोब में बाहर निकलती है और उसके बाद जब चियान अंदर जा रहा था तो वो उसे कहती है कि सर आव इतने शर्माते हुए जा रहे है मुझे नहीं अंदाता था कि आप जैसा बंदा इतना शर्मीला होगा अफसोस तो उसे इस बात का था कि वो उसे इस नदर से देखता था कि जैसे वो कोई लड़की नहीं बलके एक ठरकी लड़का हो अब जैसे ही वो जून उस होटेल कमरे के बाहर आता है तो चियान सबसे पहले तो याओ को पकड़ कर वाश्रू में बंद कर देता है और कहता है कि मैं खुद ही ये डिलिवरी लूँगा जबके वो जून अंदर आते ही चियान पर चिलाने लगता है कि तुमने उस मासूम सी याओ याओ के साथ क्या कर दिया है और याओ भी बाहर निकला आती है चियान का कहना था कि मेरा टेस्ट इत्रा में बुरा नहीं अब ये सुनकर तो याओ को भी अपनी इंसल्ट फीन होने लगती है वो कहती है कि इसी बिलो दिस टैंडर्ड लड़की नहीं आपकी जान बचाई है और बस उनकी लड़ाई स्टार्ट वो जुन बहुत मुश्किल से नोनों को शाथ कराता है और उसे पता चलता है कि वो सिर्फ पानी में गिर गए थे अब यहां पर बिचारे चियान की हालत में थोड़ी खराब थी उसे फ्लू भी हो गया था और फिर नेक्स डे आफिस में ना सिर्फ चियान को खोल्ड था बलके उसके साथ साथ ही याओ को भी फ्लू हो चुका था अब शाम को वो घर में बैटी अपनी जिंजर टी इंजुआए कर रही थी अपने गोल्ड के लिए तो उपर से चियान आता है उसे भी उफर करा देती है पहले तो वो इंकार करता है फिर तोड़ देर बाद येस बोल देता है लेकिन तब तक वो अपनी टी खत्म कर चुकी थी अब यहाँ पर वो दोनों बैटे भी बाते कर ही रहे थे कि इतने में घर के बाहर से किसी लड़की की आवाज आने लगती है जो के बार-बार चियान को बुला रही थी ये सुनते ही चियान का मूड खराब हो जाता है कहता है कि इसे इग्नोर करो लेकिन याओ जान जाती है कि लगता है आपकी एक्स गिर्फरंड है अब याओ तो बाद आने वाली नहीं थी वो जाती और तुरंद ही दर्वाजा खोल लेती है वो देखना चाहती थी ये लड़की कौन है कैसी दिखती है जबके उसी टाइम पर चियान अपने एक्स को मैसेज कर देता है कि प्लीज मेरी गिर्फरंड को डिस्टर्ब ना करना हम दोनों लिविंग रिलेशनशिप में हैं मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ जबके वो रड़की जब याओ पर चिला रही थी तो याओ से बार बार कहती कि नहीं आसा कुछ भी नहीं है हम दोनों रिलेशनशिप में है हाउसमेट्स हैं और मैं डॉंग चियान को अपने हाथ से निकल कर किसी के हाथ में नहीं जाने दूंगी वो उसे वार्निंग देती हुई वहां से निकल जाती है जबके याओ बस यही सोचती रहती है कि यह क्या कहकर चली गई अब याओ चियान से पूछने लगती है कि आपने उसे क्यों खलत मैसेज किया मैं तो आपकी गिल्फरेंड नहीं तो वो कहता है क्योंकि मुझे पता था जिस काम से मैंने तुम्हें मना किया है दरवाजा कोलने से वो तुमने जरूर खोलना है यहां पर चियान कहने लगती है कि अच्छा तो मुझे आप समझाई कि आप इतने चोटे से घर में मेरे साथ शेरिंग क्यों करके रहते हैं आप इस लड़की को हुआइट कर रहे थे लेकिन अब तो इसको यहां कभी पता चल गया है लेकिन आगे से चियान कहता है कैसा वैसा कुछ भी नहीं है यह सिर्फ और सिर्फ मेरे एक क्लाइंट ही बेटी है जो कि मुझे परसू कर रही थी मैंने इसे रिजेक्ट किया पर मुझे चिपक ही गई है जान ही नहीं छोड़ती और चियान यह भी बताता है कि मेरा एक बहुत बड़ा विला है लेकिन यहां से बहुत दूर है इसलिए मैंने पनी फर्म के करीब एक घर लिया है याओ को लगता था कि अगर इस लड़की से बचने के लिए यहां पर रह रहा था के अंदर ही एक साइकेटरिस्ट की भी फाइल है जिसके साथ उन्होंने कुछ लेन दिन में रीफंड किया हुआ था अब इसी बारे में वो चेक करने के लिए उसको कॉल कर दिये तो पता चलता है कि अच्छली चियान उसी साइकेटरिस्ट से अपने इंसोमनिया की बिमारी का इलाज करा रहा था और वो कहता है कि अब मैं तुम्हारे बास का इलाज नहीं करूँगा इसलिए मुझे दुबारा कॉल ना करना वो मेरी इंसल्ट करके गया था उसी टाइम पर चियान आता है और उससे कहता है कि मेरे लिए खाना बनाओ और गाना भीगाओ और यहाँ बरूसे सारी समझा आ जाती है कि अक्शली मेरा यही खाना बनाना और गाना इसके लिए लोई का काम करता है मैं इसके लिए एक हैपनौटिक ड्रग बन चुकी हूँ और यह बात उसे आज कंफर्म भी हो जाती है जब खाना बनाकर वो कमरे में पहुंचती है तो वो सो चुका था हमेशा से ऐसे ही होता था अब नेक्स्ट मॉर्निंग चियान उठता है और किसी बात को लेकर उस पर होसा करने लगता है लेकिन याओ आज बहुत चिल मूड में थी क्योंकि अफकोर्स उसे अपने बॉस का वो डार्क सीक्रिट पता चल चुका था जो कि वो काफी दिनों से जानना चाहती थी अब आफिस में में कुछ लोग गॉसिप्स कर रहे थे और एक तो याओ के पास आकर कहने लगता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कुछ दिनों से हमारे बॉस काफी बदले-बदले से है और एक तो दफ़ात वो एक मीटिंग के लिए भी लेट हो गए थे इतनी गहरी नीन तो वो पहले कभी भी नहीं सोये थे ये सब सुनने के बाद याओ बस एक मिस्टिरियस स्माइल दे दे दी है अब उसके बाद हमें दिखाते हैं कि आज चियान से मिलने के लिए कोई आता है और वो उसी सिलेबरिटी का हस्बरन था जिसका नाम मिस्टर शू था वो अपने लॉयर के साथ वहां पर आया था उनसे सैटलमेंट पर डिसकेशन करने के लिए वो कहता है कि मैं उसे पूरी पूरी ऐलिमनी देने के लिए रैडी हूँ लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि हम लोग नियूस में आए और उस वज़ा से सिलेबरिटी बाई का इमिज खराब हो अब जो कुछ वो अपनी वाइफ को आफर कर रहा था उस लेटर में लिखा हुआ था जैसे ही चियान वो लेटर देखता है वो कहता है कि है तो ये सैटिसफेक्टरी लेकिन फिर भी हम ये एकसेप्ट नहीं करने वाले जब कि मिस्टर शू की ये डिमांड थी कि उनका ये इशू कोर्ट में जाए बगारी बाहरी सॉल्फ हो जाए तो आप हमें पता चलता है कि यहां पर एक बात नोटिस की थी चियान बे और वो ये थी कि उसकी असिस्टेंट याओ दूसरे लॉयर को ज़रा स्माइल करके देख रही थी और वो भी उस पर नजरे गारे हुए था मैं अब थोड़ी तेर बात जब वो वहां से चले जाते हैं तो यहां पर याओ चियान से पूछने लगती है कि आपने ये आफर क्यों रिजक्ट कर दी थी वो कहने लगता है कि एक्चली मेरी क्लाइट किसी भी तरहा की डील में बिल्कल भी इंट्रेस्टेड नहीं है और वो इन पर लीगल केस करना चाहती है तो अफकोर्स मैं उसी कही साथ दूँगा इसे दिए मैं इनको टाल दिया और साथी साथ उसे ये भी कह देता है कि मैंने कहा था नहीं प्रोफेशनली रहना तुम यहाँ पर फलर्ट करने ही कोशिश कर रही थी तो आगे से याओ उसे कहने लगती है आई स्वेर बोस ऐसी कोई बात नहीं है वो नड़का सिर्फ और सिर्फ मेरा एक सीनियर था हम लोग एक यूनिवरस्टी से थे वेल अब चियान को इस बात ने डिस्टर्ब तो बहुत किया था वो एक्स्प्लिनेशन सुनकर तसली में आ जाता है लेकिन साथ इसाथ आउक्वर्ड भी फील करता है कि मैं इसकी परसनल लाइफ में क्यों इंटरफियर कर रहा हूँ अब बिचारी याओ को अपने बॉस पर घुसा तो बहुत आता है लेकिन निकाल भी नहीं सकती थी अब फिर उसके बाद हमें निखाते हैं कि चैंक शी को थोड़ी एमर्जनसी हो गई थी जिसकी वज़ा से वो अपना पैट डॉग आज याओ को दे जाती है और कहती है इसी कुछ दिन के लिए केर कर लो अब याओं से चोरी चोरी अपने कमरे में ले आई थी उसे तो पैट से कोई प्रॉब्लम नहीं था लेकिन उसे लगता था कि शायद मेरे बॉज को डॉग्स बिलकुल भी पसंद नहीं होंगे क्योंकि वो पहले ही खडूस टाइफ का इंसान है और वा कही कुछ ऐसा ही था घार आते ही चियान को ऐसे लगने लगता है कि जैसे पपी इसकी स्मेल आ रही है वो कहने लगती है कि हाँ बिलकुल आपके बैग पर ये जो टॉय लगा हुए इससे आ रही है वो कहता है मुझे इस तरह की शो आफ का कोई शौक नहीं ये तो एक क्लाइट नहीं आ पर लगा दिया था और जाते जाते उसे वार्निंग भी दे जाता है कि यहाँ पर पपी रखने का सोचना भी नहीं लेकिन अब याओ के लिए वो डॉग चुपाना बहुत मुश्किल हो गया था वो डॉग आवाजें भी निकालता था और यही आवाज जब बाहर खड़ा हुआ चियान सुनता है तो वो पूशने लगता है याओ से कि यह तुम क्या कर रही हो तो याओ कहती है कि मैं खुद ही डॉग जैसी आवाजे निकालने की प्रैक्टिस कर रही हूँ लेकिन अफकोर्स चियान को उस पर जरा भी विश्वास नहीं था उसका दर्वाजा नौक करता है और जैसे ही दर्वाजा खुलता है चियान के पैरों में वो पपी आकर उसे प्यार करने लगता है और जैसे कि हमने एक्सपेक्ट किया था बिल्कुल वैसा ही होता है चियान को देखकर लग रहा था कि उसे डॉक से बहुत धर लगता है अब यहाँ पर चियान उस पर बहुत धोसा करता है और कैसा है कि अभी के अभी यह डॉक लेकर तुम खुद भी यहां से डिसपीर हो जाओ वरना मैं तुम पर लीगल केस कर दूँगा अब यहाँ आगे से उनको कहने लगती है कि अगर सर मैं यहां से चली गई तो रात को आपके लिए मिड नाइट सपर गौन बनाएगा और गाना कौन गाएगा मैं ही तो हूँ आपकी इंसोमनिया की बिमारी का क्योर अब यह सुनते ही चियान तो हैरान रह जाता है उसका रादी से पता चल चुका था वो उसे कहता है कि इस बात को तुमारे पस कोई एविडेंस नहीं और तुम बिना वेरिफिकेशन की पता नहीं क्या क्याजियूम कर रही हो लेकिन फिर वो इस बारे में सोचता है और थोड़े देर बाद उसे मैसेज करके डॉक को और उसको वहां रहने की इजाज़त दे देता है अब इसके बाद याओ उसके लिए खाना बनाने लगती है आज वो याओ को बहुत हमदर्दी लेकर अपने पास रोकती है और उसे कहने लगती है कि मेरा हस्बंट शू वो मुझे धंकिया भेज रहा है और तो और मुझे डराने के लिए उसने कुछ लोग भी भेजें कि मैं उसकी आफर एकसेप्ट नहीं कर रही मैं डरी हूँ मैं उससे बात नहीं करना चाहती अब तुम भी तो मेरी लॉयर हो प्लीज तुम मेरी लॉयर बनकर मेरे बहाफ पर उससे बात करो और उसे समझाने की कोशिश करो कि मुझे तमकिया देना बन कर दे अब याओ उसके सामने बैट करी उसे कॉल करती है और उससे कहने लगती है कि प्लीज आप मेरी क्लाइट को थ्रेटन करने की कोशिश ना करें वो बहुत कहता है कि मैंने उसे नहीं ड्राया और वैसे भी मैं चाहता हूँ कि ये इशू पीसफुली रिजॉल्व हो जाए तम बाइसे करो कि वो मुझे अंब्लॉक करें मैं उसे मिलना चाहता हूँ उसे बात करना चाहता हूँ लेकिन याओ आगे से कहती है कि नहीं वो अब आपसे कोट में ही मिलेगी जबके उसके बाद हमें दिखाते हैं कि याओ से मिलने के लिए वो ही मिस्टर शू आ जाता है जो कि उसको कहता है कि शायद आपको कोई मिसंडरस्टेंडिंग हुई है मैं तो उसकी और अपने बीच हर चीज क्लियर करना चाहता हूँ अब याओ ने सोचा नहीं था कि इतना मेरे पीछे चल पड़ेगा वो वहां से पतली गली से निकल जाती है अब उसके थोड़ी ही देर बाद वो अपनी नियूस चेक करती है तो उसे पता चलता है क्यों नहीं की बिल्डिंग पर खड़े होकर मिस्टर शू ने चलांग मार के सूसाइड कर ली है ये देखते ही याओ को लगता था कि उसके पैरों दले से जमीन निकल गई है और इसके साथ-साथ उसने ये नोट पी रखा था कि मिरी वाइफ की लॉयर याओ उसके और मेरे मिश दिवार बन रही है हमारे मिश confusion को दूर नहीं होने दे रही और मैं अब जीना भी नहीं चाहता वो बिशारा बहुत दुकी हो गया था क्योंकि उसे लगता था कि उसकी reputation दिन बदिन बरबाद होती जा रही है और उसे और बरदाश नहीं हो सका और फिर next morning वो जैसे ही ऑफिस दुबारा जाती है तो उसे पता चलता है कि मिस बाय ने एक नया lawyer हायर कर लिया है और वो उसके साथ एक press conference कर रही थी और वो यही कहती है कि मैं और मेरा husband हमारी सुला हो सकती थी लेकिन मेरी पिछली lawyer इतनी बीन थी कि उसने हमारे भी इस दिवारे घड़ी कर दी और वो बहुत दुखी हुई थी कि उसका husband मर चुका है और उनको सुला करने का last मौका भी नहीं मिल सका याओ तो उसका ये रूप देखकर हैरान थी वो लगता ही नहीं था वो ये miserable निसान है जो अगले दिनों से इतनी रिक्वेस्ट कर रही थी और बस इस press conference के बाद social media पर हर कोई याओ को और उसकी company को बुरा भला बोले जा रहा था याओ परेशान होती है और उस मामले को खुद ही solve करने की कोशिश करती है वो तुरांथ ही जाती है मिस बाई के पास और उन्हें समझाने की कोशिश करती है पर उनका lawyer बीच में आ जाता है और कहने लगता है कि तुम यहां trouble create मत करो और मिस बाई तो बिलकुल मुकर गई थी कहती है कि मैंने तुमें कभी भी call नहीं करने को कहा तो अब याओ के पास कोई भी ऐसा सबूत नहीं था जिससे वो खुद को इनोसेंट साबित कर सकती कि यह सब बाई की चाल थी अब यहां पर वो lawyer याओ को बुली करने ही गोशिश कर रहा था और कहता है कि यह सब तुम्हारी गलती है तुमने ही उसे इतना डिप्रेशन में डाल दिया कि उसने सूसाइट कर लिया इतने में उपर से चियान पहुंच जाता है और उन दोनों के बीच आकर खड़ा हो जाता है वो यहां पर आकर अपने असिस्टन को प्रोटेक्ट करता है और उसका हाथ पकड़ कर उसे अपने साथ ले जाता है अब रास्ते में वापिस जाते हुए चियान को वो सौरी बोलती है और कहती है कि सर आपने तो मुझे बहुत अच्छे से समझा रहा था कि मैं इमोशनली हर केस से दूर हूँ लेकिन मैंने अपना बहुत बड़ा सबक सीखा है यहाँ पर चियान भी उससे कहता है कि तुम्हें इतनी भी समझ रही है कि वो एक्ट्रिस है उसे अक्टिंग कितने अच्छे से आती है उसे तुम्हारी हमदर दीजी ती सी सिरफ और तुम्हें अपने हाथ का पपिट बना लिया उसे जो कहा तुम्हें वो करती गई तुम्हें सिरफ इस केस को लीगली परसू करना चाहिए था अब यहाँ अपने बॉस से कहती है कि सर मैं कमपंसेट करना चाहती हूँ वो कैसा है तुम्हारी इतनी वकात नहीं के कर सको वो बोलती है कि मैं जून हंग छोड़ने के लिए भी तैयार हूँ मैं रिसाइन कर दूँगी लेकिन वो बोलता है अब इतना मैस क्रियेट किया है ऐसे हार के मूँ छुपा के जाना कोई बहादुरी नहीं उसका अजबर डिप्रेशन का पेशिट था अकसर उसे सूसाइड के खियाल आते थे उसने सिर्फ और सिर्फ तुम्हें एक मौरा बना कर यूज किया है ताके तुम उसके इस डिप्रेशन को एग्रिवेट करो और अब की बार उसने कमिट कर लिया उसने खुद उसे रास्ते से हटाया है अब शाम को दिखाते हैं कि याओ ने उसके लिए सी फूट वालर डिनर बनाया हुआ था ये देखकर चियान खुश भी हो गया था लेकिन साथी साथ उसके फेस को देखकर लग रहा था जैसे उसे याओ पर काफी तरसा रहा है वो एक सिंसेर लड़की थी जिसे मिस यूस किया गया था और आज वो अपने हाथों से उसे प्रांस भी खूल कर देती है जिसे चियान बहुत शौक से खाता है याओ बिजारी बहुत डिप्रेशन में आ गई थी उसे सोशल मीडिया पर बहुत सारी वीडियोस देखी दी कि मिस्टर शूका भाई भी उसे धंकिया दे रहा था वो बहुत हुस्से में था और साथी साथ लोग भी उसे बुरा भला कह रहे थे उसे मर्डरर बोल रहे थे उसे एक धंकी वाली कॉल भी आती है जो कि आती ही चियान उसके हाथ से फोन चीन लेता है और उसे कहता है कि अब ना तो तुम सोशल मीडिया देखोगी नहीं अनन कॉल्स उठाओगी और उसकी डिप्रेशन दूर करने के लिए उसे अपने साथ ड्रिंक कराने के लिए ले जाता है अब वो उसे बार में ले तो आया था लेकिन जैसे उसे याद आता है कि लास्ट टाइम ड्रॉंक होकर इसने क्या का किया था वो उसे ड्रिंक करने की अजाज़त नहीं देता अब उसके बाद हमें दिखाते हैं यहाँ पर चियान ने किसी को मिलने के लिए पी बुलाया हुआ था और वो कोई और रही था बलके मिस्टर शू का एक्स लॉयर था उस लॉयर का नाब लू था और वो सब कुछ बताता है कि मेरा क्लाइंट शू वो तो बिचारा खुद एक विक्टम था उसके उपर उसकी वाइफ ने इल्जाम लगाया था कि उस पर डिमेस्टिक वाइलनस करता है लेकिन एक्शली उसकी वाइफ ने उस पर इतना साइकोलोजिकल प्रेशर डाला हुआ था कि उसे डिप्रेशन हो गया था वो काफी एरसे से अपना ट्रीटमेंट भी करा रहा था और यहाँ बर लू की बातों से उसे सारा बलैक और वाइट पता चल जाता है एक्शली कभी भी मिस्टर शू ने उसे खुद की तरफ अट्रेक्ट नहीं किया था बलकि उसने खुद ही मिस्टर शू को फंसा था क्योंकि उसे लगता था कि यह बहुत सक्सासफुल बिजनसमैन है लेकिन जब वो दोनों क्लोज हुए उनकी शादी हो गई उसके बाद उसे पता चला कि उसका बिजनस तो इतना सक्सासफुल नहीं जाता तब ही उसने फैसला कर दिया था कि शू को बदराब कर देगी और खुद उससे रास्ते अलग कर लेगी अब लू की बाते सुनने के बाद याओ को अंदाजा हो गया था कि वो नहीं है जिसने मिस्टर शू को डेथ की तरफ पुछ किया था बलके ये तो खुद होई एक्ट्रिस बाई थी अब यहां पर याओ च्यान का थैंक्स कर दें लगती है कि आपने मेरे लिए इतना कुछ किया लू को यहां पर बुलाया और मेरी सारी बाते क्लिर कर दी लेकिन वो आगे से कहने लगता है कि फिर से अपने माइंड में कोई ड्रामा और फिल्मों वाली बाते ना ले आना कुछ भी रोमेंटिक नहीं है तो मेरी इंपलॉई हो और तुमें प्रोटेक्ट करना मेरा फर्स बनता है वेल अब इंदियन जब वो वहां से जाने वाला था तो खुद की और लू की ड्रिंक के पैसे उसे मागता है कैसा है कि बिल तो तुम ही चुका होगी या फिर मेरे एक घंटे के पैसे दो कंसल्टेशन के और उसकी फीस तो इतनी हाई थी जो कि वो भरने का सोच भी नहीं सकती थी तो अफकोर्स बिल ही भर देती है वेल अब उसकी उदासी खतम करने के लिए वो उसे डिस्ट्रेक्ट करने के लिए बोलता है कि तुम्हे ड्राइविंग तो आती होगी लाइसनस है तो तुम आज मेरी गाड़ी चलाओगी लेगर इतनी मेंगी कार में वो पहली दफार ड्राइविंग कर रही थी बिचारी बहुत डरती है यहाँ पर कुछ लोग मोटर बाइक पर कुछ साइकल पर इवन कि पैदल चलने वाले भी उनसे आगे निकल जाते है और यहाँ पर आकर चियान की बस हो जाती है वो घुसा करता है तो आगे से याओ कहती है कि सर अगर इस गाड़ी को कुछ हो गया एक भी सक्रैच आ गया तो इसकी कॉम्पंसेशन भरने के लिए मुझे अपनी आखें गुरदे पता नहीं क्या क्या मेशना पड़ेगा वेल अब नेक्स टे याओ को एक सर्प्राइस मिलता है उसके लिए बहुत सारे बॉक्सेश आये थे वो इतनी सारी चीज़े जब देखती है तो हैरान रह जाती है लेकिन उन सब में उसके लिए कोई ना कोई थ्रेटनिंग वाली चीज़ थी या पिर धम की वाले लेटर्स ये बाई के फैंस थे जो उसको इस तरह से बुली करने की कोशिश कर रहे थे याओ को खुद की तो इतनी फिकर नहीं थी लेकिन एक बॉक्स में वो अपनी सिस्टर शी की भी फोटो देखती है तो बहुत डर जाती है और तुरांती उससे फोन करती है लेकिन तैंक्स वाट वो बिल्कुल ठीक ठाक थी दूसरी तरफ हमें आफिस में दिखाते है वो जून और चियान दोनोंने मिलके फैसला किया था कि अब वो इस इशू को खुद अपने हाथों से रिजॉल्व करेंगे उन्होंने भी सोच लिया था कि बहुत हो गया डिफैंसिव मोड अब हम एग्रेशन में आएंगे और पिर उसके बाद हमें दिखाते है कि चियान अपने वोई थ्रेटनिंग लेटर्स देखता है सबसे पहला लेटर जब उसे मिला था तमकाने का तब वो भी बिल्कुल मासुम हुआ करता था याओ की तरह वो बहुत डर गया था और पूरी रात अपनी टेंशन भुलाने के लिए ड्रिंक करता रहा था वेल अब जब चियान रात को घर वापस आता है तो देखता है कि याओ बचारी सोफे पर ही सो गई थी और वो जिसे इतनी गहरी रीद आती थी आच चोटी चोटी आहट पर उठ बैखती थी डर के मारे कि कई कोई उसे मारने ना पहुंच किया हो और तो और वाच ग्रोस्टीज लेने भी नहीं गई थी तो आपकी बार चियान उसे अपने इसास लेकर जाता है सूपर स्टोर में और कहता है कि हाँ भी कट्टे शॉपिंग करेंगे लेकिन लगता है कि जैसे पहली दफ़ा आया था एक मोटी सी आंटी उसे टकर मार के गुजर जाती है वो तो कहता है कि मैं आप पर केस कर दूँगा लेकिन किसी तरह से याओ आकर बीच बचाओ करा लेती है वो कहता है कि तुम डर क्यों गई लेकिन इतने में उस आंटी को किसी और से फाइट करते देखता है तो खुद पतली गली से निकल जाता है उसे अब समझ आती है कि याओ ने उसे किस मॉस्टर ट्रक से ठकराने से बचाया है अब यहाँ पर कुछ गल्स उनको इकटे देखकर गॉसिप करने लगती है कि यह बॉय तो बहुत हैंसम लगता है और रिच भी लेकिन यह लड़की बिल्कुल ओर्डिनरी लुक्स वाली है यह बाते चियान ने भी सुन ली थी और इसके बाद वो कुछ ज़्यादा ही याओ की केर करने लगता है कि जैसे उनको दिखाना चाहता हो कि उनकी बातों से उसे दरह फर्क नहीं पड़ता अब घर आने के बाद चियान उससे कहने लगता है कि अगर तुम रोना चुपाती हो तो खुल के रोलो इस तरह से जब तुम अपना रोना चुपाती हो तो बिलकुल बिसंदर दिखाई नहीं देती और जब वो रोने लगती है तो उसे अपना रुमाल भिला कर देता है अब वो उसे अपने आंसोनाक सारा कुछ साफ कर लेती है अब थोज़ देर बाद वो उसे चीर अप करने के लिए बताता है कि पता है यह रुमाल कितना महंगा था आठ हजार का खरीदा था मैंने अब वो बिजारी सोचन लगती है कि इतना महगा रोना तो मैंने आज से पहले कभी भी नहीं रोया वो जाते जाते उसे रोक कर कहता है कि तुम प्रिटी दीख रही हो लेकिन आगे से याओ को और भी रोना आ जाता है कि क्या फायता मुझसे जादा प्रिटी लेडी ने मुझे बेवाकुफ बना दिया अब नेक्स्ट मॉर्निंग वो फाइनली एक नया स्टार्ट लेती है दोती दिन बाद वो आफिस पहुंची थी उसके सारे फ्रेंड्स उसे कहते हैं कि जरह अपना अकाउंट तो कोल कर देखो तो उसे पता चलता है कि वीबो पर वो सारे लोग जो उसे बुली कर रहे थे अब उसे माफी माँग रहे थे एक्शली ये रात और रात इसलिए बदला था क्योंकि कल ही फैसला किया था वो जून और चियान ने एक्शन लेने का वो लोग सोशल मीडिया पे उन सारे लोग को ट्रेस करते और उनको लीगल नोटिसेस भेज़ते है डेफिमेशन के अब चियान आउनलाइन सर्च करता है कि अगर कोई परेशान इनसान हो तो उसे कैसे चियर अप किया जाए उसे डिस्ट्रेक्ट करने करें उसे एक पोल भी रखवाया था और उसके बाद वो और्डर करता है याओ को अपने रूम में बुलाता है और उसे बहुत सारे पेपर दे देता है श्रैडिंग करने के लिए अब वो सारा दिरी सी काम में लगी रहती है उसके बाद जब घर पहुँचती है तो पता चलता है कि सारा घर बिखरा हुआ है लगता तो था कि जैसी ये सारा कुछ चियान ने किया है लेकि तो इल्जाम सारा डॉक पर डाल देता है कि ये सब उसी नहीं बिखे रहा है एक्शली वो याओ को बिजी रखना चाता था ताकि उसे रोने का समय ही ना मिले अपने एक निया लॉयर हार कर लेती है उस लॉयर का नाम था मिंग और ये मिंग किसी ना किसी तरहां से याओ का रेलिटिव भी बनता था एक्शली वो उसका एक्स जी जू था यानि के चैंग शी का एक्स हस्बन जो के इस ताइम पर बाय के केस को हैंडल कर रहा था वो एक दफ़ा शी को कॉल भी करता है एक्शली उसकी मम्मी शी को बहुत पस्रंद करती थी और उनको नहीं पता था कि उनके बीच डिवोर्स हो चुकी है क्योंकि उसकी मम्मी बेमार रहती थी उनकी सरजरी होने वाली थी वो ये चाहता था कि शी उनकी मम्मी के सामने बिल्कुल नॉर्मली बिहेव करें जैसे उनके बीच सब कुछ ठीक ठाक है शी उस से कहती है कि तुम्हें शेरा मानी चाहिए तुम्हारी क्लाइट की वज़ा से और तुम्हारी लापरवाही की वज़ा से मेरी सिस्टर बहुत बदनाम हुई है और अब तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी मम्मी को देखने के लिए हूँ मैं जरूर आउंगी लेकिन सिर्फ इस वज़ा से क्यों एक अच्छी इंसान है ना कि तुम्हारी फेस सेविंग के लिए जबके उधर वू जून आज फिर से शी से मिलने के लिए जाता है और वो से कहने की कोशिश करता कि तुम भी याओ के साथ हमारी फिर्म जॉइन कर लो वो भी एक लॉयर थी लेकिन वो मना कर दे दिया एक्शली वो अपने लाइफ में थोड़ी डिस्टर्ब रहती थी इसलिए वो बहुत शांती से रहना चाहती थी लाइम लाइट से बहुत दूर जबकि उधर याओ सारा दिन आज काम में बिजी रही थी अपने आफिस में जब वो वापिस आ दिया तो देखती है फिर से चियान ने घर गंदा किया हुआ था लेकिन इलजाम उसने दोबारा से बिचारी छोटे से पपी पर लगा दिया था लेकिन आज याओ को शक हो जाता है वो पपी से बातें करती है लेकिन सुनाती चियान को है वो कहने लगती है कि तुम इतने शरारती कब से हो गए मुझे लगता है कि कोई तुम्हें फ्रेम करने की कोशिश कर रहा है उसे शक इस बात से हुआ था कि आज केले के छिलके भी फर्श पर बिखरे हुए थे जो कि अफ़कोर्स पपी ने तो खाए नहीं थे अब थोड़ देर बाद चियान दोबारा से इंटरनेट पर सर्च करता है कि डिप्रेशन में कौन सी चीज़ है जो इंसान को बेटर फील करा सकती है और उसमें से एक एक्सराइज भी थी जो के पोल में दूसरे नंबर पर आती थी अब वो तुरंथ ही आता है याओ के पास और उससे कहता है कुकिंग करना छोड़ो चलो हम एक्सराइज के लिए जाते हैं और्डर कर देता है बिलकुल बास की तरहां लेकिन बाहर जाते है थोड़े देर बाद याओ बिचारी की बस हो जाती है हो कहती है कि मैं फिजिकल स्ट्रेंथ में इतनी अच्छी नहीं हूँ तो यहां पर चियान भी उसे बाते सुनाने लगता है कहता है जुडिशयल एक्जैम भी तुम भर मर के पास हूइ थी फिजिकल स्ट्रेंथ में भी इच्छी नहीं हूँ आई कि अभी तुम्हारा लो है तुम किस काम में अच्छी हो अभी वो इसी तरह की बातें करी रहे थे कि वहां पर एक फांटेंट शो स्टार्ट हो जाता है चियान में आज पहली दफ़ा याओ को बहुत गोर से देखा था और उसकी आँखें उसे बहुत संदर दिखाई देती है वो पूछने लगती है कि सर आप क्या देख रहे हैं तो वो उसे ये कहकर टांट कर देता है कि तुम्हारी आइस बिल्कुल तुम्हारे डॉक से मिलती है अब ये सुनने के बादफ को स्रियाओ नाराज होकर वहां से चली जाती है जिबके उधर शी आज मिंग की मम्मी से मिलने के लिए गई थी और वहां पर वो लोग ऐसे एक्टिंग करने लगतें कि जैसे वो अभी भी एक कपल है एक्शली वो मम्मी को सरजरी से पहले परिशान नहीं करना चाहती थी लेकिन बाहर जाकर वो मिंग को काफी डांट दिया और उसे उसकी वकात याद दिला देती है मिंग तो अभी भी चाहता था कि वो शी को अपनी जिंदगी में दुबारा ले आ सके लेकिन लगता नहीं था कि शी उसे दूसरा चांस देगी और वो जो नेक्स्ट शी से मिलने के लिए जाता है और शी अपनी एक क्लाइंट से मिलने के लिए आई हुई थी क्लाइंट के पास वरकर्स की कवी थी तो वो उनके साथ मिलकर पोटेटोस पील कराने लगती है और वहां पर वो जो उन भी बैट जाता है जिसमें बिल्कुल भी नख्रा नहीं था, वो भी उनके हेल्प करने लगता है लेकिन हेल्प काम और उनका काम खराब ज़्यादा करा रहा था जिसकी वैसे आंटी को काफी गुसा आता है और वो से बाहर कर देती है और साथ में ये भी कहते थी कि तुम्हारी फ्यूजर वाइफ बहुत अनलकी होने वाली है क्योंकि तुम्हें घर के काम तो लगता है बिलकुल भी नहीं आते अब उसे काफी शर्मिंदगी होती है कि काश आंटी शी के सामने ये सारा कुष्णा कहती वो जर मैंग को दिखाते हैं उसे भी पता चल जाता है कि आज कल वूजून और शी काफी क्लोज आये हुए हैं वो रही चाता था कि शी वूजून के करीब जाए वो वूजून को अपना राइवल समझता था यहां तर चियान उसे साफ साफ सीनल दे देता है कि मैं तुमें बिल्कुल भी इंट्रस्टेड नहीं हूँ इसलिए तुम कोई और काम पर तवजू दो मेरे पीछे चलने से बेतर रहेगा वेल अप चियान यह फाईल ले तो लेता है और रूजूस को ही रखता है याओ भी यह देखकर हिरान रह जाती है वहसे कहता है कि इस मिस्टर से जाकर मीटिंग कर लो और इस केस के बारे में एक फाईल तयार करो अब याओ जाती है और डॉंग के डैट से मिलती है जाकर वो उनसे डिवोर्स की रीजन पूछती है तो वो कहते हैं कि एशली मुझे कैंसर है और मैंने ही चाहता कि मेरी वाइफ विद्वा रह जाए उनको देखकर लग रहा था कि जैसे वो एंजल टाइप इंसान बनने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन याओ उने पहले भी एक दफ़ा धोका खाया था तो अब की बार वो धोका नहीं खाती बलकर उसे शक होता है तो वो उनका पीछा करने लगती है उसने उनकी डॉक्यूमेट्स में उनका एक सीक्रिट विला भी देखा था वो उनको देखती है वहाँ पर तो पता चलता है कि उन्होंने एक मिस्ट्रिस रखी हुई है जो कि इस ताइम पर प्रेगनेट भी है अब वो रंगे हाथों पकड़े गए थे तो जूट बोलने के कोई फाइदा नहीं था वो सच-चच बता देते हैं कहते हैं कि डिवोर्स इसलिए लेना चाहता हूँ क्योंकि मेरा एक और बेबी इस दुनिया में आने वाला है और वो एक बेटा होगा वो सिर्फ एक बेटी से खुश नहीं थे उन्हें और भी बच्चे चाहिए थे वेल अब यही बात वो सीधा जाती है और जाकर अपने बॉस को बता देती है लेकिन मज़े की बात है कि चियान यह सुनकर बिलकुल भी शौक्ट नहीं हुआ था नहीं सर्प्राइज था वो हैरान रह जाती है और कहती है कि सरा अपने यह एक्सपेक्ट किया था वो कहते हैं कि मैं इस बंदे को बहुत अर्से से जानता हूँ यह मेरा पहले भी क्लाइंट रहा था एक्शली चियान ने दुनिया देखी थी इस तरह की बात ने उसे शौक्ट नहीं करती थी वेल अब शाम को चियान जब अपने अपार्टमेंट वापस जा रहा था तो वहां पर उसे एक नोटिफिकेशन देने वाला मिलता है जो बताता है कि आजकर इस एरिया में कुछ खत्रा बाढ़ गया है चोरी चकारी हो रही है इसलिए हर कोई अपने घर की खुदी हिफाज़त करे जियान आता है देखता है याओ का कमरा खुला पड़ा था ना वो थी ना उसका डॉग वो काफी देर चिल बहुल में बैठा रहता है लेकिन थोड़ देर बाद उसकी फिकर होने लगती है कि अभी तक लौटी नहीं वो उसे कॉल करता है लेकिन नंबर भी नहीं लग रहा था अब वो परिशान हो जाता है और जाकर सीक्यूरिटी गार्ड से मिलता है उसका फेस देखकर लग रहा था चियान पर उसे गिरा लेता है और उसके उपर ही चड़ जाता है उसने उसके फेस पर लिक भी कर दिया था अब चियान की शकल देखने वाली थी लगता था कि मिन नहीं लगाएगा और याओ को फायर कर देगा तो हैड़त की बात है कि चियान भी उसे फिर से माफ कर देता है और उसे पपी समयत गर से बाहर नहीं निकालता वैल अब थोड़े दिनों बात जब वो आफिस में थे तो उनको एक बैट नियूस मिलती है और वो ये थी कि डाउन के डाड की डेथ हो गई है मतलब कि याओ जो समझ रही थी कि वो जूट बोल रहे है शाद वो वाकिए विमार थे उन्होंने सच बोला था वो उनका केस हैंडल कर रहे थे तो इसी हैसियत से वो उनके फ्यूनरल पर भी जाते है या अबर डाउन की ममी चियान को एक दफा साइड पर ले कर जाती है और उनसे कहने लगती है कि मैं चाहती हूँ कि आप दोनों जो इस केस को हैंडल कर रहे थे प्लीज इस बात को सीक्रिट रखना क्योंकि मैंने ही चाहती कि इसके डाड का इमिज खराब हो जो भी था मुझे पता है लेकिन अगर हमारी होने वाली डिवोर्स की बात आउट हुई तो इससे हमारे बिजनिस पर इफेक्ट होगा और इनकी रेप्यूटेशन पर भी इन्होंने जो करना था इस दुनिया से जा चुके इसलिए फ्लीज आप इस बात को अब सीक्रिट ही रखना अब वापसी पर जाते हुए चियान याओ को बताता है कि अच्छली डॉंग की ममी बहुत स्मार्ट है उन्हें सब पता था कि उनका एक स्टेप सान इस दुनिया में आने वाला है लेकिन अभी तक वो उनका लीगल बेटा कंसीडर नहीं हुआ इसलिए वो चाहती थी कि जल्दी से जल्दी ये बात खत्म हो जाए और नहीं डिवोर्स की बात आउट हो ताकि कल को वो बच्चा उनकी इन्हेरिटेंस में हिस्सारा मांग सके याओ हैरान रह जाती है कि चियान कितना स्मार्ट है और इस दुनिया में पता नहीं क्या क्या चल रहा है अब नेक्स डे डाउंग ने याओ को मिलने के लिए बुलाया था और वो उससे पूछने लगती है कि क्या तुम्हें पता है मेरे ममी डैडी के बीच क्या चल रहा था और मेरी ममी इस सब को सीक्रेट क्यों रखवाना चाहती है कि उनकी डिवोर्स हो रही थी लेकिन याओ ने अपने पिछले केस से काफी सबक सीख लिया था वो अपकी दफ़ा उसे बिलकुल प्रोफेशनली जवाब देती है और उसे कोई हिंट नहीं लेने देती जब वो डॉंग से मिलने के लिए गई हुई थी तो उस टाइम पर उसका पपी घर पर था और चियान भी पपी बाहर सोफे पर खेल रहा होता है चियान को उसे बहुत इरिटेशन होती है लेकिन धोड़ देर बाद जब वो उसकी आइस को गोर से देखता है तो उसे लगता है कि जैसे वो याओ की आइस में देख रहा है और पिर जब तक याओ वापिस आई थी तो उसका पपी बिजारा अम लाइन फोर्ड लगाए अराम से बैठा हुआ था और उस पर ये जल्म इसलिए हुआ था क्योंकि उसने उसके बास को डिस्ट्रक्ट करने की कोशिश की थी अब यहाँ पर याओ उससे पूछती है कि सर आप रात के खाने में क्या खाना बसंद करेंगे लेकिन चियान का आज कुछ और ही मूड था वो कहता है कि शाम को हम खाना खाने कहीं बाहर जाएंगी और ट्रीट तुम्हारी तरफ से होगी शायद उसके डॉक के तंग करने ही कंपनसेशन में आवो उसे अपने फेवरिट रेस्टरान लेकर जाता है लेकिन बिचारी याओ जब वहाँ पर प्राइसेज चेक करती है तो उसकी तो बैंड ही बाद जाती है वो सोचती है यहाँ का खाना अच्छा नहीं सर कहीं और और करते हैं लेकिन वो अपनी पसंद की दिशिज वहीं पर और करा देता है आप वो दोनों इकटे वहाँ पर बैठे हुए होते हैं तो आप वो दोनों इकटे बैठकर काफी सारी बातें भी करते हैं गेम्स और म्यूजिक को लेकर वो अपने इंट्रस्ट्स भी एक दूसे से शेयर करते हैं याओ को जिस तरहां का म्यूजिक पसंद था चियान बताता है कि उसे भी उसी तरहां का पसंद है और वो बताता है कि मेरे विला पर इसके लिमिटर एडिशन की काफ़ सारी कॉपिस भी पढ़ी है जो कि मैं तुम्हें लाद हूगा यह सुनते ही वो इतनी हुश होती है कि उससे कहती ही कि बॉस आप कभी-कभी बहुत क्यूट हो जाते है और यह सुनते ही चियान शर्मा जाता है यहो को चियान का मैसेज आता है उसने उसे पैसे सेंड कर दिये थे जितना में बिल्थाउस डिनर का वो पुछती है कि आपने तो मेरे से ट्रीट लेनी थी नेकिन वो कहने लगता है कि नहीं मुझे गर्स से ट्वीट लेना पसान नहीं है क्योंकि इस तरह से मैं उनको ओक करने लगता हूँ और वो मेरे करीब आने की कोशिश करती रहती है यहो को यह जवाब सुनकर काफी हैरत होती है अब नेक्स टे यहो शॉप्पिंग के लिए जाती है उससोचा था कि कालीस ने मुझे डिरा कराया है तो आज मैं इसके लिए आईस क्रीम ले जाती हूँ वो जाती है और एक आईस क्रीम आन रिकर थी है उसको टेस्ट करके राख देती है और बाकी ग्रोसरी इस फिज में राक रही थी बॉस को बताती है, कि मैं आपके लिए आईस्क्रीम लेकर आई हूँ पहले तो ना करता है, पिर खामोशी से वही वाली आईस्क्रीम उठाकर खाना स्टार्ट कर देता है जैसे ही पीछे मुड़कर चियान देखती है तो वह हैरान रह जाती है लेकिन हामोश हो जाती है बताती नहीं है कि याइस्क्रीम पहले उसने टेस्ट करी हुई थी अब वो चुपचाप बाहर चली जाती है और बाहर जाकर बस यही सोच रही थी कि उसने मेरी टेस्ट की हुई आइस्क्रीम खाई मतलम हमने इंडारेक्ट एक किस की लेकिन बाहर एक और डॉग आता है अब उस डॉग को ओनर यहां पर खड़ा याओ को बुली कर रहा था कि इतने में चियान उपर से आ जाता है वो चाहता था कि अपने डॉग की वज़ा से मुझे कमपंसेट करें तो चियान कहता है मैं कर दूँगा और वो तुनाती उसके अकाउंट में कुछ पैसे ट्रांसफर कर देता है लेकिन यह सारे कुछ इसमें इसलिए किया था ताकि उसका अकाउंट अता पता उसे पता चल जाए ताकि वो कल को उसको सू कर सके ब्लैक मेलिंग के लिए जब वो याओ को कह रहा था कि मुझे बैडिकल के पैसे चाहिए तो यहाँ पर चियान ने चोरी-चोरी उसकी वीडियो बना ली थी और वो कहता है कि अब तुम्हें तीन साल की इंप्रिजिनमेट भी हो सकता है यह सुनता ही वो वहाँ से भाग नहीं करता है और जाते-जाते चियान को वो पैसे भी वापस ट्रांसफर कर देता है जो कि उसमें थोड़ दिर पहले उसे सेंड करे थे अब यहाँ पर याओ उसको थैंक्स करती है कि बास आपने फिर से मेरी इतनी हेल्प करी लेकिन वो उससे पूछती है कि आप नीचे कैसे आए तो वो कहता है मैं तो तुम्हें याद कराने आया था कि तुम ट्रैश निकालना भूल गई हो लेकिन याओ को शक हो जाता है कि ये मेरे पीछे-पीछे नीचे आया है और यही बात जब वो अपनी फ्रेंड टिंग से शेयर करती है तो वो भी उसको यही कहने लगती है कि लगता है तुम्हारा बहुस तुम्हें इंट्रॉस्टेड है और यह सोच सोच के आज याओ बहुत कुश हो रही थी लगता है कि वो सपनों की दुनिया में पहुँच चुकी थी अब वो थोड़ देर बाद चियान के पास जाती है और उससे कहती है कि सर मैंने आपके लिए एक सरप्राइज रैडी किया है प्लीज बैलकनी में आ जाए वहाँ पर उसने उन दोनों के लिए फीट बात का इंतिसाम किया हुआ था बकिट में वाम वाटर था और कुछ एंटि आक्सिडेंट्स भी साथी साथ फूर्ट्स और स्नैक्स भी पढ़े हुए थे यहाँ पर बैलकनी में बैठ कर वह दोनों अपने फीट को वाम करते हुए रिलाक्स हो रहे थे यहाँ पर चियान अपने पुराने दिनों को याद करता है कहता है कि मेरे विला पर भी च्छत थी जिस पर मैं एकसर बैठा करता था अब वो जिस तरह से अपनी आखें बंद करके रिलाक्स कर रहा था यहाँ को उसे देखकर काफी खुशी होती है और लगता था कि वो तो प्यार के पहले स्टेप में कूछ चुकी है वेल अब नेक्स देग वो लोग देखते हैं तो उनकी फर्म में कोई लड़की आई हुई थी जो कि चियान से मिलना चाहती थी यहाँ पर उसका एक कुलीग जिसका नम बाओ था वो कहने लगता है कि मुझे नहीं लगता है कोई केस लेकर आई है शार्द यह बास को जानती है कहीं बास इसको कुछ ओ तो नहीं करते वो लोग वार करते तो वो लड़की प्रेगनेट भी थी बाओ का माइट तो पता नहीं कहां कहां जा रहा था उसे लगा था कि यह हमारे बास पर केस करने के लिए आई है लेकिन वो आगे जाकर कहने लगता है कि मैं मिस्टर चियान का लॉयर हूँ आप मुझसे बात करें और इतने में चियान भी उपर से आ जाता है और उसको वहां से डांड कर हटाता है और उस लेड़ी को अपने साथ ले जाता है अच्छली वो अपना एक केस उसे लड़वाना चाहती थी अब जब वो लोग मीटिंग रूम में जाते हैं तो याओ को पता चलता है कि वो लड़की चिन है चिन वही लड़की थी जो कि डांग के डाट की मिस्टरस थी और इसके साथ साथ याओ से पसंद नहीं करती थी क्योंकि यही वो लड़की कौस थी जिसकी वज़ा से चैंग शी और उसके हस्बंट के बीच में भी अलादगी हुई थी आज वो यही कहती है कि मिस्टर डॉंग शान वो इस दुनियां से चले गए है उनकी बाडी को डिस्पोस कर दिया गया इससे पहले कि मुझे पता चले उनकी डेथ हुई है अब मेरा बेटा जो कि अब इस दुनिया में आया ही रही है उसे मैं कहां से अपने बाप का हक दिलाओं ये सब सुनकर याओ को बुरा भी लगता है क्योंकि उसकी फीलिंग ये थी कि डॉंग की मम्मी मिस्स शान वो ही असल हकतार है जो भी प्रॉपर्टी मिस्टर शान छोड़ कर गए है उन्होंने उनके साथ सारी जिन्दगी बिताई बिजनस में हिसा लिया लेकिन ये एक मिस्टरिस कुछ महीनों महीं अपना हक जमाना चाहती थी और दो सो मिलियन उनकी प्रॉपर्टी से लेकर जाना चाहती थी अब इस बात की वज़ा से चियान को काफी घुसा आजाता है जब वो अपने आफिस में पहुंचता है तो वहां जाकर याओ को बहुत डाटता है और कहता है कि मैंने कितनी दफ़ा तुमें समझा है इमोशन्स को अपने केस के अंदर मत लेकर आया करो वो बच्चा जब इस दुनिया में आया ही नहीं है उसका हक बनता है अपने डैड की प्रॉपर्टी पर और हमने सिर्फ लीगल इशूस को देखना है लॉव में इसके लिए हिस्सा है अब इसकी माँ तुमें चाहे अच्छी लगे या फिर बुरी लेकिन याओ कहती है कि लेडी मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं इसलिए मैं इस केस को फॉलो नहीं करने वाली अब ये बात सुनते ही चियान को बहुत घुसा आ जाता है वो कहता है कि तुम कितनी अनप्रोफेशनल हो अगर मुझे पता होता कि तुम्हारी ये रियालिटी है तो मैं वुजुन को कभी भी इजाज़त ना देता कि तुम्हें बैकडूर से लेकर आए अब ये बात उसके मुझे सिलिप हो गई थी ये सुनते ही याओ हैरान रह जाती है और उसे समझा जाती कि मेरी सिस्टर चैंगशी उसी के ही लिंक्स की वज़ा से मुझे यहाँ बैकडूर से रखा किया है अब वो एकदम दुखी हो गई थी उसकी आँखों में आसू थे उसके कोलीक्स उसके पास आते हैं और कहते हैं कोई बात नहीं हम सारे मिस्टर चियान की डांट की वज़ा से रोचुके अब तुम भी हमारे ग्रूप में शामिल हो तो गाइस आगे इस वीडियो में क्या होता है यह देखने के लिए आप मेरे नियू चैनल पर जाए जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ पर इस वीडियो का रिमेरिंग पार्ट आप लोग देख सकते है वेल अब इतने में चियान अपने आफिस से चिलाता हुआ बाहर निकलता है और पूछता है कि यह फाइल्स किसने अरेंज की थी वेल अब यह तो याओ और यू नहीं कट्टे अरेंज की थी लेक्स भी कॉंटेक्ट करते हैं लेकिन वह सारों को कहती है कि एक्शली मैं सबस्दा अफसेट इस वज़ा से हूँ के सार ने मुझे कहा मैं बैक डूर से आई हूँ लेकिन वह लोग कहने लगते हैं कैसा कुछ भी नहीं है तो उसे मैसेज भी करता है उसे कॉल भी करता है लेकिन वह हर चीज को इगनोर करती रहती है वेल अब नेक्स्ट मॉर्निंग इसी बात की वज़ा से चियान का और भी मूड खराब था कल तो उसने यू को डाटा था आज लगता है बाओ की बारी थी वूजून भी देख लेता है अब वो अंदर जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम अपते इपलॉईस पर इतना प्रेशर क्यो डाल रहे हो तो वो उसे कहने लगता है कि प्लीज यू का पता करो वो तो मेरी कॉल्स को इगनोर कर रही है पिरे मुझे स्लिप हो गया था कि वो बैक डूर से आई है ये सुनते ही वो जो उससे बिज़ादा परिशान हो जाता है और कहता है बहुत तुम्हें कहा था ना खुद को काबू में रखना तुमने कितना बड़ा कांट कर दिया तुम्हें अंदाजा भी नहीं है ना सिर्फ याओ तुम से नाराज हुई है बलके शी भी मुझे नाराज हो जाएगी अब वो याओ को कॉल करता है लेकिन उसने उसका भी नंबर ब्लॉक कर दिया था तो अब वो उसके सिस्टर शी को कॉल करता है और उससे कहता है कि ये सारा कुछ चियान के मूँ से गलती से निकला है प्लीज अपनी सिस्टर को जाकर किसी तरह मनाओ उसकी हिम्बत बदाओ मैं सॉरी करता हूँ और उसके बाद वो ये कहता हूँ वो वहां से निकल जाता है कि चियान मैं तुमसे बहुत निराश हुआ आज जबकि उधर शी ने याओ से अड्रस ले लिया था वो उसके लिए सूप पी लेकर जाती है उसे खाना खिलाती है और साथी साथ समझाती भी है कहती है कि बेशक वो जून ने तुम्हे इसलिए रखा है कि मैं तुम्हारी सिस्टर हूँ लेकिन फिर भी तुमने एक्जैम भी पास किया था वहां का और इंटर्व्यू भी तुम किसी बैक डूर से नहीं आई हो तुम खुद भी वहां पर जाना डिजर्व करती थी और इस तरह से तुम मुझ उपा कर आ जाओगी इस तरह से मुझे भी शर्मिन्दगी होगी तुम जितने दिन वहां पर हो उन्होंने तुमे फायर नहीं किया तुम अपनी परफार्मस से उनको जवाब दो बिल्कुल ठीक कहा था परसनल इशूस को बिल्कुल अंदर ना लाओ तो अब याओ भी फैसला कर लेती है कि वो हिम्मत करेगी उस ओफिस में दुबारा जाएगी और सब को दिखाएगी कि वो बैक डूर से नहीं आई बलके वो उन सब जैसे बाकी को लीक्स है इतने में शी को वो जून की कॉल आ रही थी लेकिन वो इग्नोर कर देती है और वो जून सारा घुसा निकालता है चियान पर और कहता है देखा शी मेरी कॉल्स उठाना बंद गर चुकी है तुम्हे क्या मिला तुम थोड़ी दिर अपनी जुबान पर काबू नहीं रख सकते थे और बस शीहान बिचारा खामोशी से ये सारा कोई सुनता रहता है और कहता है कि मैं रिस पॉसिबिलिटी लेने के लिए तयार हूँ तो वूजून कहता है ठीक है फिर उसका हाथ पकड़कर उसे खुद के सास लेकर जा रहा था कि चलो याओ से माफी मांगो लेकिन उसी टाइम पर वो लोग देखते हैं कि याओ आफिस में आ चुकी थी वूजून उसके पास भागता हुआ जाता है और उसे कहता है कि I think तुम आप अपसेट नहीं होगी शी ने तुमें समझा दिया रहा तो वो कहती है हान जी और मैं आपसे प्रोफेशनल बन के दिखाऊंगी मेरी भी कहीना नहीं बहुत गलतिया थी अब वो जून दो शी से मिलने के लिए चला जाता है जबके वो सामने कड़े चियान से माफ ही मांगती है और कहती है कि मैं आइदा से प्रोफेशनल रहूंगी और आपको प्रूफ भी करके दिखाऊंगी कि मैं यहाँ पर रहना डिजर्व करती हूँ वैल आप ये देखकर चियान को काफी तसली हो गई थी अब उसके बाद वो लोग मीटिंग में बैटे हुए थे और वो रास्ता दलाश करने की कोशिश कर रहे थे किस तरह से वो साबित करें कि चिंग के पेट में जो बच्चा है वो मिस्टर डॉंग शान गाई है लेकिन डॉंग शान की बोडी या उसी कोई कबर रही मरी थी उसे डिस्पोज आफ कर दिया गया था उनके पास थाबित करने का और कोई रास्ता नहीं था यहाँ पर याओ कहने लगती कि हैना डॉंग में जो कि सिस्टर है उस होने वाले बच्चे की शायद उसके डियाने Britney मैच हो जाए तो हम इस थाबित कर सके लेकिन क्या यह पॉसिबल हो पाएगा के नहीं यह देखने के लिए स्टेकन है तो अब चिएन कहता है कि मुझे नहीं लगता कि डonomy उसका डियाने से मैच हो सकता है क्योंकि हम एक वाय क्रोमोसूम्स चाहिए ताकि हम डायरेक्ली थाबित कर सेके कि यह डॉंक शान का ही बेटा है यहाँ पर वो कहता है कि एक्शली डॉंक शान की डैड अभी तक जिन्दा है वो बहुत बूढ़ हैं और बिमार हैं लेकिन फिर भी अगर वो मान जाए तो हम उनका डियने टेस्ट करा सकते हैं क्योंकि डॉंक डॉंक शान का कोई दूसरा भाई नहीं था अगर डियने मैच कर गया तो यह थाबित हो जाएगा कि वो बच्चा डॉंक शान का ही है अब यहां पर याओ कहती है कि इसके साथ साथ हम लोग चिन के फ्लाट का भी सीसी टीवी रिकॉर्ड निकाल सकते हैं कि वहां पर मिस्टर शान कितना आया जाया करते थे और साथी साथ हॉस्पिटल में जब वो रूटीन चेक अप के लिए जाती थी वैल अब याओ जाती है और अपनी सीट पर बैठकर अपना काम करने लगती है यहां पर चियान चुरी चुरी उसे बार बार देखे जा रहा था जब चुटी का टाइम होता है तो वो उसके बास आता है और पूछता है कि क्या तुम आज घर आओगी ना उसका काम दिन-बदिन बहुत मैचूर होता जा रहा था उसे काफी पसंद आता है और वो उसे थोड़ी दिर बाद एक मैसेज करता है कहता है मैंने कुछ डॉक्यूमेंट्स घर पर रखे हैं उन्हें तुमारे लिए करेक्शन करके रखा हुआ है आकर वो ले लो इस सारी सेविंग्स उस होटल की खर्चे पर ना खर्च कर देना तुम यहां रह सकती हो और उस टाइम चियान अपनी गारी में बाहर ही खड़ा हुआ था वो जब देखता है कि याओ के कमरे की लाइट आफ हो गई है तो उस वकत वहां से चला जाता है अब इसके बात हमें शी को दिखाते हैं शी से मिलने के लिए मिस्टर मिंग आया हुआ था वो ड्रंक था और जबरदस्ती इसके घार में घुस गया था और यहां पर आकर वो उसे परसू करने ही कोशिश करता है कहता है कि मैं बहुत पश्ता रहा हूँ प्लीज मेरी लाइफ पर वापिस आजो मैं तुम्हें डिजर्फ करता हूँ और तुम मुझे जब वो नहीं मानती तो उसे कहता है कि तुम वूजून के आगे पीछे बहुत फिर रही हो आचकल उसके पास लड़कियों की कोई कभी नहीं इसलिए ज़रूरी नहीं है कि वो तुम ज़सी सेकंड हैंड को अपने पास लेगा वो सिर्फ as a fun और adventure तुमाने साथ फिर रहा है वो शादी तुम से कभी नहीं करने वाला वो ड्रंक था और बहुत सी उल्टी सीधी बातें करने लगता है यहां पर शी उसके मुँपर पानी फैंक कर उसे होश मिलाने की कोशिश करती है और उसे घर से निकाल देती लेकिन वो इतना ढीटता के निकलते निकलते फिर से मुडता है और उसे I love you कहने की कोशिश कर रहा था उसके बाद शी अपने पुराने दिनों को याद करने लगती है एक्शली वो भी वूजून को हमेशा से लाइक करती थी लेकिन पता नहीं क्यों वो दोनों एक नहीं हो सके थे और अब जो बाते यहां पर मिंग करके गया था उसके बाद वो काफ डिस हाट हो जाती उसे लगता है वो वूजून के काबल नहीं रही दूसी थरफ आज बाओ और याओ दोनों हॉस्पिटल गए हुए थे एक्शली वो दादा जी को मनाना चाहते थे कि डियाने टेस्ट कराने के लिए राजी हो जाए यहां पर बैक अप के तोर पर चियान भी आया हुआ था लेकिन उसने याओ को नहीं बताया था कि वो वहाँ पर है ताकि वो आनीजी फील ना करे आप जैसे ही वो लोग अंदर दादा जी के पास जाते उन्हें लगा था कि कन्विन्स करना बहुत मुश्किल होगा लेकिन दादा जी तो जैसे मानने के लिए तैयार बैटे थे उन्हें जैसे ही डॉक्यूमेंटल प्रूफ दिखाया जाता है कि वो होने वाला बच्चा एक बॉई है तो वो तुरंत ही खुश हो जाते हैं और हैं अपनी प्रापरटी को संभालने के लिए एक बेटे की जरूरत थी वो साइन कर देते हैं लेकिन ये बात याओ को बहुत बुरी लगती है क्योंकि उसे लगा था कि ये अपनी डॉंग मी से बहुत प्यार करते हैं लेकिन लगता है कि वो भी काफी सेलफिश थे अपने बेटे की दरहां और उनको भी अपना बिजनस चलाने के लिए एक लड़के की जरूरत थी अब जब याओ बाहर आती है एक दफ़ा बावज़रा साइट पर जाता है कॉल सुने तो एक नर्स उसके पास आकर उसकी इंसल्ट करने लगती है उसे कहती है कि तुम वकील लोगों के पास जमीर होता है के नहीं डॉंग मी और उसकी मम्मी हमेशा से इन दादाजी की केर करती आई है और आप उनकी जायदात हती आने के लिए आप लोग एक मिस्ट्रिस का साथ दे रहे हैं आप उनका हक चीन रहे हैं वो इसी तरह से याओ को बुरा बुरा बोलती हुए वहाँ से चली जाती है यह सारा कुछ चेयान भी देख रहा था जबके चिंग को तो बहुत ही जल्दी थी अपने बच्चे का डियाने टेस्ट कराने की यहाँ पर याओ उससे कहती है कि इस तरह से ये सेफ नहीं है तुमारे बच्चे के लिए डेजरस हो सकता है लेकिन वो कुछ भी मानने को तयार नहीं थी कहती है कि देर हो गई तो वो लोग कुछ ऐसी चालाकी करें कि मेरे बच्चे की प्रॉपर्टी उससे छीन लेंगे इससे पहले कि डॉंग फैमिली संभलती वो अपना लीगल प्रोसीजर शुरू कराना चाहती थी अब उसके बाता में निखाते हैं आफिस में पहुँचकर शीयान अपने पास बाव को बुलाता है और कहता है कि मैंने कहा था ना तुम दोरों इकटे रहना मेरे लॉयर्स जब भी कहीं बाहर किसी मेशन पर जा करें तो साथ साथ रहा करें तुम कहीं अलग तो नहीं हुए थे याउसे वो थोड़ देर के लिए हुआ था लेकिन उसे लगने लगता है कि बोस ये सारा कुछ मेरी केर में करें मेरी बहुत परवा करते हैं क्योंकि उनकी नदर में बैस्ट लॉयर हुई हूँ यहाँ का लेकिन इन फेक्ट शीयान को बहुत परवा हुँ रही थी क्योंकि उसे लगता था कि याव बहुत इनोसेंट है और ऐसी बातें मरदाश नहीं कर पाएगी जैसे नर्स ने उसे की थी उधर वो जून आज शी के घर पर जाता है क्योंकि उसकी कॉल्स नहीं उठा रही थी वो उसे कहता है कि मेरे दिल में दुमारे लिए आज भी वही जगा है जो कि यूनिवर्स्टी के दिनों में हुआ करती थी वो उसे कहता है कि मैं तुमारे इस रक्षा भी कर सकता हूँ तुमारे साथ सारी जिन्दगी चलने को तैयार हूँ लेकिन शी को लगता था कि जैसे वो इस काबिल नहीं है वो डिवोस्ट है जबकि यह अभी तक बैचलर वो जून बहुत रिश्टा उसके आगे पिछे लड़कियों के कोई कमी नहीं थी शी उसे इंकार कर दे थी और कहती है तुम भी नहीं मुझे में कमी है और प्लीज आप मुझे से कांटेक्ट करने की कोशिश मत करना तो अब वो जून भी अपना गाम भुलाने के लिए चियान के साथ मिलकर एक जगा पर जाता है जहांपर वो दोरों फीट बात ले रहे थे अल्दो वहाँ पर सब कुछ बहुत लगज़ी था लेकिन फिर भी चियान को लगता था किस से ज़्यादा रिलक्सिंग वो उस वकत था जब वो याओ के साथ बैलकरी में बैटा एक वाम फीट बात ले रहा था दुसरी तरफ याओ को दिखाते जो हर टाइम पर हंसती खेलती रहती थी आज वो भी काफी सैट नजर आ रही थी लगता है कि उसे घर सुना सुना लगता था चियान के बिना चियान को अब नीन तो आती नहीं होगी तो आज भी वो फाउंटेंड शो देखने के लिए उसी जगा पर खड़ा हो जाता है जहां पर उसकी और याओ की यादे जूड़ी हुई थी पिछली दफ़ा भी उसने शो उसके साथ इकटे देखा था वैल अम फाइनली डियने का रिजल्ट आ जाता है और पता चलता है कि चिंग ने ये प्रूफ कर दिया है कि उसके पेट में जो बच्चा है वो मिस्टर डॉग शान का ही है लेकिन यहां पर चिंग ने सब को सर्प्राइस कर दिया था उसको हॉस्पिटल से लेने के लिए उसका बॉइफरेंड आया हुआ था अभी डॉग शान को मरे थोड़े दिन भी नहीं हुए थे कि उसने नया बॉइफरेंड में तलाश कर लिया था या फिर शायर वो डॉग शान से भी चीट कर रही थी पहले ही एक बॉइफरेंड रखती थी वो इस तरह की मतलबी और सेलफिश होगी यह देखकर तो बाओ का भी खून खूलने लगता है जो कि काफी प्रोफेशनल इंसाम था वैलब वहाँ से वापिस जाते हुए चियान आता है उन दोनों को पिक करने के लिए एक्चली उसे तो याओ की फिकर हो रही थी लेकिन बाओ बहुत खुश होने लगता है वह कहता है मुझे पता है साथ आप इतनी दूर सिर्फ मेरे लिए आए हैं क्योंकि आपको लगता है कि मैं आपकी कंपनी का क्राउन प्रिंस हूँ आगे साथ जिमेदारी मेरे शूल्डर्स पर आ रही है मुझे पता है आप मेरे कितनी केर करते हैं अब वो इतनी बख बख कर रहा था कि चियान को बुरा लगने लगता है वो एक दौहल से इशारा तो देता है उसकी विंडो का शिशा नीचे करके कि तुम्हें यहां से उठा के बाहर पैंक दूगा लेकिन पुर भी लगता है कि वाउने सबक नहीं सीखा था वो दुबारा से बोलने लगता है तो उसके साथ यह इनजाम होता है वो गारी से बाहर निकाल दिया गया था अब रास्ते में याउ और चियान दोनों अकेले जा रहे थे यहां पर याउ उससे पूछती है कि इन दिनों सर क्या आप सोएं है तो वो आगे से तुनंत ही कह देता है कि हाँ मुझे बहुत अच्छी नीद आई इन दिनो लेकिन लगता था कि वो जूट बोल रहा है अब उसके बादा में कोट का सीन दिखाते है जहां पर वो ही केस प्रोसीड किया जा रहा था चियान बहुत अच्छे से उस केस को लड़ता है और जिस तरह से उसाई दरीले दे रहा था चियान उससे बहुत इंप्रेस हो जाती है और फिर इवेंचली जाज यही फैसला देता है के चिंग के पास जो बच्चा है वो डौक शान कही है और वो उसकी प्रॉपर्टी पर पूरा पूरा अधिकार रखता है डौंगमन की प्रॉपर्टी अब आधिकार ली गई थी अब वो केस चिंग जीत चुकी थी और उसके सामने बैटी हुई डौंग फैमली बुरी तरहां से हार गई थी यह केस वो लोग विंगर चुके थे लेकिन फिर भी याओ को बिल्कुल खुशी नहीं हो रही थी और चियान को देखकर भी लगता है कि दादा जी की और डौंग मिन की लड़ाई हो जाती है डौंग मिन बहुत इमोशनल हो गई थी वो दादा से कहने लगती है कि मैं आप से कितना प्यार करती थी मैंने किया किसी चीज़ी कोई कमी छोड़ी थी जो आपको एक पोता चाहिए था उसको यही प्रॉबलम था कि दादा को डियने के लिए इजासत देने ही नहीं चाहिए थी यहां पर दादा उसे डांटते हैं इवन कि उसे पनी स्टिक सेवार नहीं कोशिश करते हैं लेकिन याओ बीच में आ जाती है और खुद उस टिक खा लेती है अब डॉग मिन का घुसा निकल रहा था याओ पर जो उसे कहती है कि तुम कितनी सेलफिश हो लेकिन उपर से चियान आ जाता है और उनको कहता है कि हम सिरफ और सिरफ लॉयर्स है हमारा काम प्रोफेशन को चलाना है आप लोग हमसे दुश्मनी नहीं रख सकते जोब पर थी और इस वकद तुम्हें जो इंजरी हुई उसका जिम्मदार अफकोर्स तुम्हारा बॉस है इसलिए मैं तुम्हें हीरिंग कराने में हैल्प करूँगा वैल अब जब लोग अपने लॉफ वम में वापिस पहुंचते है तो वहाँ पर वो उसे अपने कमरे में बुलाता है और फिर बिठाकर उसे समझाने की कोशिश करता है कहता है कि आज मैं तुम्हें एक्स्प्लेइन करता हूँ कि मैंने जिंक का केस क्यों लिया था और उम मुझे भी पता था कि वो एक अच्छी इंसान नहीं है वो उसे कहता है कि हम लोग लॉयर्स हैं कोई जज नहीं और ये जान लो कि फंडामेंटल राइट्स हर इंसान के सेम होते हैं चाहे वो एक अच्छा इंसान हो या फिर बुरा हम किसी से उसके राइट्स नहीं चीन सकते और उस बच्चे की मां बुरी है इसकी वज़ा से उसके राइट्स से ना मिले ये कहां का इंसाफ होगा अब उसे समझाने के लिए कुछ एक्जेम्पल्स भी देता है कहता है कि एक केस ऐसा भी था जिसमें एक हस्बेंट था जो अपनी वाइफ को रोजाना टॉर्चर करता था डुमेस्टिक वाइलनस करता था उसकी वाइफ डिफ्रेशन में आ गई थी और एक दिन उसने पने हस्मेंट को इमार दिया था तो क्या अब उसे मरडर की सजा नहीं मिलेगी इस बात से कि वो मजलूम थी नहीं सजा मिलेगी जो भी जुर्म किया था चाहे वो अच्छा इंसान हो या फिर बुरा उसे उसके राइट्स मिलने चाहिए अब याओ को भी काफी हद तक समझ आ गई थी कि उसका बास कितना प्रोफेशनल है अब यहां पर वो अपने और उसके बीच टेंस माहौल को लाइट करने के लिए कहता है के चॉकलिट टेस्ट करो नई आई है उसके कवर को देखकर लग रहा था कि बहुत ब्रंडिड है इंपोर्टिड है मुझे ऐसे ही टेस्ट करती है तो वो तो कॉरियंडर फ्लेवर की थी उसकी शेकल देखते ही बहुस कहने लगता है अब इदक हिम्बत नहीं हुई थी कॉरियंडर चॉकलिट टेस्ट करने की इसलिए तुम्हें दी तुम्हाई शेकल देखकर पता चल गया कि मुझे भी नहीं खानी शाई इसे सास लेती जाओ वेलाव याओ की नजर में कहीं चीहान एक आईडियल इंसान मनता जा रहा था जिसे वो प्रोफेशनलिजम में सबसे उपर रखती थी अब रात कुछ यहान अपने बड़े से विला में बैठा हुआ था लेकिन नीन नहीं आ रही थी वो वूजून को कॉल करता है और फिर से कहने लगता है कि मेरा एक ओल्ड फ्रेंड है उसके साथ दुबारा से कुछ इशूस हो गए है उसकी अपने हाउसमेट से लड़ाई की कहानी वो सुनाता उससे पहले ही वूजून कहता है कि अपने फ्रेंड को ये कह दो कि उसने मेरी नीन खराब किया तो मैं उसे शराब देता हूँ कि उसे भी नीन नहीं आईगी अब और ये शराब तो बिचारे को पहले से ही लगा हुआ था उसे नीन आ ही नहीं रही थी वह दर हावे याओ को दिखाते हैं वीकेंड था वो बड़े मज़े से लेट नाइट अपना टीवी देख रही थी इतने में वो टाइम देखती है तो दो बज़े कोई उसके घर पर आया हुआ था अंधेरा था और उसने संग्लासेथ भी लगा हुए थी उसे लगा था कि कोई चोर है लेकिन थोई तर बाद जब चियान अपनी आवाज निकालता है तो उसे पता चलता है कि दो बहुत आया है वो पूछने लगती, सर इतनी लेट वो कहता है, यहाँ मेरे मेरे एक पेन रह गया था वो ही तलाश करने आया हूँ आदी रात को पेन क्यों तलाश करने आया है वो कहता है, तुम्हें नहीं पता वो पेन, मुझे मेरे डैड ने गिफ्ट किया था मेरे फर्स्ट केस पर, मेरे लिए बहुत प्रिशियस है याओ को लगने लगता है, कि शायद इसके डैड की डैट हुई है लेकिन वो कहता है, नहीं वो जिन्दा सलामत है ऐसी बात आए नहीं सोचना भी ना अब वो इतनी देर अंदर बैठा पेन तलाश करता रहता है लेकिन अपने ग्लासे नहीं उतार था एक्शली पेन तो सिर्फ एक बहाना था शायद वो याओ की लोडी सुनना चाहता था अब यह सुनने के बाद बिचार अपना समू लेकर वहां से चला जाता है अब नेक्स डे आफिस में भी हर कोई यही अब्जर्व कर रहा था कि उनके बॉस ने आज शेड्स लगाये हुए थे आफिस के अंदर भी और वो जादे तर बातों का रिस्पॉंस भी नहीं दे रहा था जरा स्लो दिख रहा था वैल अब यहां पर वो लोग अपनी मीटिंग ओवर करते हैं और उसके बार बाकी दोनों बॉइस चले गए थे यहाओ सबसे एंड पर जा रही थी चियान को लगा था कि यह लोग निकल गए है वो अपने संग्लासे उतारता है लेकिन याओ उसी टाइम पर कुछ पूछने के लिए मूरी थी और उसे रास पता चल जाता है संग्लासे के पीछे वो अपने दाख सरकल्स चुपाने की कोशिश कर रहा था बिचारा बिलकुल पांडा बना हुआ था अब उसे उस पर बहुत धया आती है कि कल रात भी आया था शायद नीन की तलाश में ही आया होगा लेकिन इससे पहले कि वो उसे कोई ओफर कराती कि वापिस आप वहीं पर रहने आ जाए वोपर से दूसरा कुलीग आ जाता है और वो लोग एकटे फिर पार्टी गन्ने चले जाते हैं क्योंकि उन्होंने केस जीता था अब यहां पर वो लोग जब पीज़ा खा रहे थे तो बाव को एक कॉल आती है और उसे पता चलता है क्याशली चिंग की डिलिवरी हो गई है वो लोग हैरान रह जाते कि अभी तो उसका एक और महीना भी पड़ा था लेकिन शायद याओ का अंदाजा ठीक था उसे जब डियाने टेस्ट करा था तब बेबी के साथ कुछ इश्यूज हो गए थे जिसकी वज़ा से उसकी प्री मेचोर डिलिवरी हो गई और इस वकत बेबी की कंडिशन भी सीरियस थी अब ये सुनने के बाद सब लोगों का मूड आफ हो जाता है वो बेचारा बच्चा बेमार पैदा हुआ था अब यहाँ पर याओ को दादा जी की कॉल आती है जो उसे हॉस्पिटल में बुलाते है और कहते हैं कि मैं आप पच्चता रहा हूँ मुझे डियने टेस्ट कराना ही नहीं चाहिए था मैं चाहता हूँ कि एक फिर से केस करा हूँ और जो कुछ भी चिंग को मिला था उस बेटे की वज़ा से वो वापिस ले लू क्योंकि मुझे नहीं अंदादा था कि वो बच्चा एक फिजिकल डिसबिलिटी के साथ पैदा होगा और तो और उन्हें ये भी अफसोस था कि अब डांग मिनों उसकी ममा भी उसे देखने के लिए नहीं आती उन्हें लगता था कि प्रॉपर्टी ना मिलने की वज़ा से वो नाराज हैं लेकिन याओ कहती है आप ठंडे दिमाग से सोचें उनका और आपका रिष्टा क्या था किस वज़ा से वो नाराज हैं समझने की तो कोशिश करें अब नेक्स डे आफिस में एक नया केस आ जाता है और उस केस के लिए उन्होंने आउट अफ स्टेशन जाना था एक दूसरे प्रॉविंस में यहाँ पर चियान और करता है कि वहाँ पर दो बिजनेस क्लास की बुकिंग घरा लो बाव सोचने लगता है कि मुझे अपने साथ लेके जाएंगे क्योंकि मैं इनका फेवरिट एसिस्टेंट हूँ लेकिन चियान को देखकर नहीं लगता था कि अब की बार उसका कुछ ऐसा मूड है उदर यहाओ को अपने मम्मी की कॉल आती है जो कहती है कि अगले हफते हम तुमसे मिलने के लिए आएंगे थोड़ दिन तुमारे घर भी रहेंगे यह सुनते ही वह खुश हो जाती है लेकिन सोचने लगती है कि अच्छा हुआ बहुस यहाँ से मूव आउट कर गए लेकिन साथी साथ वो उदास भी हो जाती है अब यह एक क्वेस्चन था कि वो उसके मूव आउट करने से खुश हुई है या फिर उदास अब इवनिंग में जब अपने घर में खड़ी हुई थी तो दुबारा से चियान उसके घर आता है वो पूछती है तो वो कहता है तो मैं इंफॉर्म करना था कि कल के लिए अपनी पैकिंग कर लो याउने आज दिन में एक हॉरर मूवी देख ली थी जिसकी वज़ा से वो रात को काफी डरती है और इत्तफाक से आज ही रात पावर भी कट हो गई थी जिसकी वैसे वो डरते दरते आ जाती है चियान के रूम में और उसे कहती है मुझे अपने पास्ट जगा दे दो पहले तो चियान अच्छे से अपने आपू कवर करता है क्योंकि उसे नाइट ड्रेस पहना हुआ था लेकिन बाद में उसे उस पर दया आ ही जाती है अब वो दो रूमी कट्टे बैठ से है और यहां पर चियान उसे उसके पास्ट के बारे में भी कुछ बताता है वो कहता है कि मेरे बारे में लोग अकसर ये सोचते हैं मैंने स्ट्रगल नहीं किया लेकिन मैंने बहुत स्ट्रगल किया है जेरो से स्टार्ट किया है मेरी फैमिली तो ये चाहती थी कि मैं फैमिली बिजनस संपालू लेकिन मैंने अपनी खुद की लॉफार्म मनाई है और उसके बाद याओ भी उसे अपने पास्ट के बारे में बताती है वो जिस पहली जगा जॉब करती थी वहाँ बर उसे ऐसा लगता था कि जैसे उस सिर्फ एक शोपीस है उसे चोटे मोटे काम लिये जाते थे और असल का काम उसे कभी नहीं सिखाया गया था और तो और उसका बास अकसर अपने क्लाइट्स के साथ ड्रिंक करने के लिए गर्स को शोपीस बना कर ले जाता था ये बात चियान को बहुत बुरी लगती है और वो दिल ही दिल में गरूज रख लेता है उसके प्रादे बास का नाम भी उसे पूछ लेता है वैल अब जब वो लुक सोने के लिए लेटते हैं तो यहां पर याओ उससे पूछती है कि बास आप मुझे कुछ टिप्स देगे मैं भी आप की तरह सकसफुल लॉयर बनना चाहती हूं और वो आगे से सरफ इतना ही कहता है ठीक है फिर दो साथ दिल लगा के मेहनत करना ना तो शादी करना इतने अरसे में और ना ही किसी लव अफेर में पढ़ना याओ कहती है ठीक है सर अगर मुझे आप जैसर डैशिंग इनसान भी बिला ना तो फिर मैं उससे जरा लिफ्ट नहीं कराऊंगी धूल की तरह से हवा में उड़ा दूगी अब यहां पर उसे समझ नहीं आ रही थी कि मेरी तारीफ करेंगे या फिर मुझे रिजेक्ट दिखाते हैं कि रात को तो लोग बहुत आराम से सो गए थे लेकिन नेक्स्ट मॉन ये हाल होता है बिचारा चियान एक कोने में दबका पड़ा था जबके याओ वो बिस्तर पर बिलकुल महरानी की तरह से लेटी हुई थी और अब भी वो एक करवट लेकर उसे किक दे मारती ये नीचे गिरा देती है और जब वो उठती है तो चियान उस पर बहुत चिलाता है और कहता है कि पता है तुमने कल रात मेरे साथ क्या सलूक किया था और फिर वो उसे बताता है कि किस तरह से तुम नीचे से उठकर रिंग टी हुई मेरे बिस्तर पर आ गई थी कभी मुझे इस कोने में फैंकती थी तो कभी दूसरे कोने में मेरा ब्लैंकिट भी सारा चीन लिया और तो और मुझे इतनी सारी किक्समारी मुझे लगता है कि तुम इनसान ही रही हो अब वो घुसे में उसे कमरे से बाहर निकाल देता है लेकि लगता सा कि बिजारी की कमरी तूट गई है वैल अब फाइनरी वो लोग दूसरे शहर चले जाते हैं और वहाँ पर उनका वैलकम करने करी उनका क्लाइट खड़ा हुआ था जिसका नाम था मिस्टर टैंक और उसकी फर्स्ट लुक्स ही बता रही थी कि वो एक ठरकी, बत्तमीज और गिरा हुए इनसान है और वो यहाँ पर याओ को देखते ही चियान के कान में कहता है कि तुम अपनी फीमेल असिस्टन्ट को इस टोर पर साथ लेकर आए हो लगता है बहुत रंगीन मिजाज के हो अब अपने आफिस में भी वो अपनी एक फीमेल को लीक की लिपस्टिक की काफी तारीफें का रहा था और इससे चियान को पता चल गया था कि एक इस टाइप का इनसान है वेल अफ फाइनली वो लोग मीटिंग रूम में जाते हैं उसकी भी टीम बैटी हुई थी और साथ साथ चियान और याओ भी मिस्टर टैंग को देख करनी लाग रहा था कि वो को इतना सीरियस इंसान है वो बार बार या तो सो जाता था या पर एदर उजर तारता रहता था यहाँ पर इनको आदे से जाता दिन गुजर गया था याओ बिचारी को बहुत भूख लग रही थी वो सोच रही थी कि मैं तो इतना बुरा फील कर रही हूँ लेकिन बॉस वो इतने कॉंसेंट्रेशन से काम कर रहे है काश मैं बीनी की तरह प्रोफेशनल हो सकती वो उसका फेस बार बार देखे जा रही थी और यहाँ पर चियान उसे कहता है कि बाहर जाओ और बाओ को कॉल करो मैंने उसे कुछ डॉक्यूमेट्स भेजी है क्या उसने मेरा काम कर दिया कि नहीं और मेरा बैग भी लेती जाओ वो जैसे ही उसका बैग लेकर बाहर जाती है तो वो उसे मेसेज करता है बाओ को कॉल करने की कोई जरुवत नहीं तुम्हारे पेट की गुडगुड मुझे बहुत डिस्टरब कर रही थी इसलिए मेरे बैक से चौकर निकाल कर खा लो और काफी भी पीती आना अब याओ सोचती है कि मेरे सर कितने के रही है वैल अब उनकी मीटिंग दुबारा से स्टार्ट हो गई थी यहाँ पर चियान और याओ उन्साली डिसकुशन कर देते हैं किस तरह से उनका केस उन्होंने आगी लेकर जोना है यहाँ पर मिस्टर टैंग को बातों से ज्यादा याओ में इंटरस्ट लग रहा था एक दो दफ़ा वो से चूने की भी कोशिश करते हैं वो उनको कल रास डिनर पर भी इन्वाइट कर लेता है यहाँ जब गारी में बैट रही थी तो मिस्टर टैंग ने उसे चुआ भी था जो कि यहाँ को काफी बुरा लगा था अब वापसी के रास्ते में दिखाते हैं कि चियान को स्टमेक एक स्टार्ट हो जाती है यहाँ उसे कहने लगती है कि सर ठीक है काम बहुत इंपॉर्टन है लेकिन आपको अपनी हल्थ की भी केर करनी चाहिए आप सारा दिन भूके रहे हैं अब यहाँ होटेल रूम में बैट कर कुछ डॉक्यमेट्स पर काम कर रही थी वो चियान को मैसिज करती है एक फाइल के बारे में पूछने के लिए लेकिन रिप्लाई नहीं आता अब वो डर जाती सोचिए कि कहीं मेरा बॉस फेंट तो नहीं होगा सारा दिन भूका रहकर और उसके लिए तुरन थी होटेल के शेफ से जाकर एक पॉरिज बनवा कर लेकर आती है चियान उसी वगत नहा कर निकला था वो बात रोब में था अब यहां पर याउ जबरदस्ती उसके कमरे में घुस आती है और यहां पर चियान को बहुत शरमा रही थी उसे हर दफ़ा याउ की नदरों से काफी डर लगता था जो कि हमेश है इदर उदर फिसलती रहती थी यहां पर बातों ही बातों में चियान उससे कहने लगता है कि काल रात को तुमने मेरे साथ से जो किया था उसकी कोई कमपंसेशन भी तो होनी चाहिए और इसके साथ ही वो अपना बात रोब ठीक कर रहा था कि याओ वहाँ पर हाथ रहका कहती है कि प्लीज ऐसा नहीं और इसके साथ ही उसना उसकी चेस्ट को टेच कर लिया था अब चियान उससे कहने लगता है कि तुम्हारा कैसा माइड है तुम कैसी कैसी बातें सोचती हो प्लीज यहां से चली जाओ अब याओ उससे सौरी करने लगती है और फिर कहती है कि सार आप ये पॉरिज पी लें अगर आप ये पी लेंगे तो इसके बदले में आपको एक महीने की क्लीनिंग सर्विसस दूंगी अब शियान वो पॉरिज टेस्ट करता है लेकिन उसे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता वो कहता है कि तुम्हारे हाथ वाला ज्यादा बेटर था अब यहां पर याओ खुद अपने हाथ से उसकरी पॉरिज कुक करने लगती है और शियान बहुत प्यार से उसे ऐसे गरते हुए देख रहा था और थोड़ दिर बाद वो उसे देखते देखते ही सो जाता है और याओ जब देखती है कि वो तो यहां पर ठक कर सो गया है तो आती है उसे कवर करती है और बस वहां से जाने ही वाली थी कि इतने में चियान उट जाता है और उसे थैंक्स बोलता है और याओ मुड़कर देखती है हरान रह जाती है उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था क्योंकि शायद बॉस ने पहली दफ़ा उसे थैंक्स बोला था अब थोई देर बाद वो जैसे अपने साथ वाले कमरे में पहुंचती है तो उसे मेसिज आता है चियान का जो उसे कहता है ठीक है फिर एक महीने की क्लिनिंग सर्विस इस तुम रेडी हो ना बारच मैंने बी दिया है वो कहने लगती है कि वो तो मैंने ऐसे ही जोश जजबाद में कह दिया था इन बातों को सीरियस ना लिया खरे लेकिन बास कहता है हमारे बीच वो एक वर्बल कॉंट्रेक्ट सा और कॉंट्रेक्ट के खिलाफ वर्ज़ बिल्कुल भी अलाउड नहीं वेल अब वो लोग नेक्स दे डिनर के लिए पहुँच जाते हैं और यहाँ पर मिस्टर टैंक चाता था कि याओ उन दोरों के दरम्यान में बैठे लेकिन चियान जाकर मिस्टर टैंक के साथ बैठ चाता है अब मिस्टर टैंक चाहते थे कि वो लोग इनके साथ वाइन भी पिएं लेकिन चियान इंकार कर देता है कहता है मैं काम पर वाइन नहीं पीता तो अब वो याओ को कहने लगते हैं याओ सोचती है कि इतना बड़ा कस्टमर है चलो कहीं मुरा ना मान जाए लेकिन चियान उसका हाथ पकरता है उसे रोक देता है कहता है कि मैं अपने सब और्डिनेट्स को भी ड्रिंक करने के लिए अलाओ नहीं करता तो अब पहली दफ़ा याओ को फील होता है कि जून है मेरी पहली कंपनी से बहुत डिफरेंट है वेल अब यहां से बाहर जाकर चियान उसे कहने लगता है कि तुम क्यों ड्रिंक करने के लिए रैडी हो गई थी क्या ये सब तुम्हें सूट करता है तो उसने प्रोफेशनलिजम के बल पर कुछ करके दिखाओ ना के लड़की होने की वज़ा से तुम्हें कोई कुछ करने पर मजबूर कर सकता है लेकिन याओ का कहना था मैंने सोचा कस्टमर माइंड कर जाएगा लेकिन चियान का कहना था कि ऐसे कस्टमर्स पर मैं लानत भेशता हूँ आएद ऐसा मत सोचना और साथी साथ उसे वान भी करता है कि अगर ये टैन तुम्हें कभी अकेले में मिलने की कोशिश करें तो कभी बिना जाना अब उसके बाद नेक्स्ट सीन में निखाते हैं कि याओ को मिस्टर टैंग के असिस्टन्ट की तरफ से एक मैसेज आता है जो कि उसे कह रहा था कि कुछ डॉक्यूमेंट्स है तो माँकर चेक कर लो कि ठीक से एरेंज हुई है के नहीं वो बोलती है कि मैं चियान को साथ लेकर आती हूँ लेकिन उसने कहा था कि चियान को साथ लेकर आने की जरूरत नहीं वो पहले ही काम में बहुत बिजी है ये चोटा सा मामला है तुम खुद देख सकती हो वो सोचने लगती है कि मैं असिस्टेंट को तो देख सकती हूँ कौन सा मिस्टर टैंग है वहाँ पर उसने पूछा भी था लेकिन असिस्टेंट कहता है कि वह वहां पर नहीं है अब वो होटेल के कॉन्फरंस रूम में जैसे ही पहुंचती है तो पता चलता है कि मिस्टर टैंग भी वहां पर है वो तो तुरांती वहां से भागने की कोशिश गरती है लेकिन मिस्टर टैंग उसे बातों में लगा लेता है और ऐसे जाहर करने लगता है कि जैसे वो उसे काम के बारे में ही सिर्फ डिसकुशन करना चाहता है और उनका असिस्टेंट भी उनके साथ ही रहेगा लेकिन फिर अचानक से वो असिस्टंट को एक काम से बाहर भेश देता है टैंग उससे कहता है एक स्विच तलाश करके उसे आन करने को लेकिन जैसे ही याओ वहां जुकी हुई थी वो तुरांती उसके पास पहुच जाता है और कहता है कि मेरे अंतर एक नॉटी लिटल बॉय चुपा हुआ है जो कि बहुत बिमार है और उसकी बिमारी का इलाश सरफ और सरफ तुम्हारे पास है लेकिन यहाँ पर याओ ने अपना फोन आन कर लिया था जिस पर उसे रिकॉर्डिंग चालू की थी वो टैम को खुद से दूर करने की कोशिश करती रहती है लेकिन वो जितना उससे दूर करती थी वो उतना ही उसे क्लोज आने की कोशिश करता रहता था यहाँ भर वो उसे एक दो दफ़ा मारती भी है जिसके बाद वो कहता है कि तुमने मुझे आन कर दिया है और वो बोलता है दर्वाजा लॉक है और सिक्यूरिटी कैमरा भी बन ऐसे में तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा लेकिन यहां पर यहां ने अपना कैमरा बाहर निकाल लिया था वो उसकी रिकॉर्डिंग उसके हाथ से चीनने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन उसे डाज करती हुई वहां से भाग जाती है आग वो जैसे ही अपने कमरे में पहुँची थी तो पीछे से चीनन भी आ जाता है वो उसे कुछ डिसकुशन करना चाहता था लेकिन देखता है तो उसका रांग उड़ा हुआ था और उसकी आँखों में आंसों नदर आ रहे थे वो उसे बहुत पूछता है कि क्या हुआ लेकिन वो नहीं बताती वो अपने फोन पर वो ही वीडियो देख रही थी जो से रिकॉर्ड की थी तो यहां पर चीनन को टैंक की आवास सुनाई दे जाती है वो तुनाथी फोन उठाता है और वो सारी वीडियो देख लेता है इससे पहले कि वो कुछ भी बोलता याओ कहती है कि सर यह हमारा अब तक का सबसे बड़ा कस्टमर है मुझे पता है कि अगर मैंने रिपोर्ट किया तो यह हमारे साथ कॉंट्रेक्ट को कैंसल कर देगा और मैं कम्पनी को टुकसान नहीं पहुचाना चाहती और इसलिए मैं खामोश रहने के लिए तयार हूँ अब इस बात पर चियार उसे खुद को फॉलो करने को कहता है और फिर वो मिस्टर टैंग की रूमें पहुच जाता है वो आगे बढ़ता है और उसके फेस पर एक पंच दे मारता है और फिर उसे वो ही बोलता है देखो कमरा भी बंद है और सिक्यूरिटी कैमरा भी आफ और अब मैं तुम्हारे अंदर के शरारती लिडल बॉय की बिमारी का इलाज करने के लिए आया हूँ मैं लॉयर होने के साथ साथ एक बहुत अच्छा डॉक्टर भी हूँ और फिर उसे मारता है उसी हाथ को डैमज करता है जिससे उसने याओ को चुआ था उसकी आँखो पर पंच चिस दे मारता है और उसका मूबी खुन से भार देता है जिससे उसने याओ करी बुरे-बुरे शब्द निकाले दे और फिर उसके बाद वो याओ से कहता है कि अभी के अभी एक पेपर लेकर आओ उस पेपर पर वो उससे सिगनेचर भी करा लेता है यहाओ को वो बहुत हैंसम लगता है वो तो उसके सपनों का राजकुमार लग रहा था अब वो उन्दर जाता है अब वो उससे कहता है कि तुमने कैसे सोच लिया कि मैं इतनी बड़ी बात पर कॉंप्रोमाईस करूँगा अगर कोई भी तुम पर हाथ उठाने की आएंदा कोशिश करे तो आगे से से थपड़ दे मारना और अगर खुद को डिफेंड ना कर सको तो मुझे बुलाना मैं करूंगा तुम्हें डिफेंड और साथ ही साथ उसे रियलाइस कराता है कि तुमने कितने बड़े खत्रे को मूल लिया सिर्फ एक केरलेस्नेस की वज़ा से अगर उस टाइम पर तुम भाग ना सकती वो तुम से फोन चील लेता ये वीडियो डिलीट कर देता और उसके बाद तुम्हारी कोई वीडियो बना लेता तर पहले मुझे लगता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए एक टूल हूँ आपको नीद लाने का लेकिन अब क्या आपको लगता है कि मैं कुछ इमपॉर्टन्ट ये वैलियोबल हूँ आपकी कमपनी के लिए वो बोलता है आपकोर्स तुम मेरे लिए बहुत इमपॉर्टन्ट हो और साथी साथ अपने शब्द बदल देता है कैसा है तुम मेरे लिए बहुत इमपॉर्टन्ट एम्प्लॉई हूँ और फिर इसके बाद याउ उसके कमरे से चली जाती है अब वो कमरे को अपने दर्वाजे को छूक कर खड़ा हुआ था और याओ भी उसी दर्वाजे के बाहर खड़ी कुछ सोच रही थी वो दोनों काफी देर तक इसी तरहां खड़े रहते हैं अब याओ को बार बार वो ही सीन याद आ रहे थे कि जिस तरहां से चियान ने उसकी सुरक्षा की और उसे बोला कि वो कितनी इंपार्टेंट है उदर चियान में वो जोन को फौन करके पूछता है कि मिरे एक फ्रेंट पूछ रहा है कि अगर कोई लड़की उसे समझती हो कि मैं उसके लिए सिर्फ एक टूल हूँ तो उसे कैसे रियलाइस कराया जा कि वो वाकिए इंपार्टेस रखती है तो वो जोन उसे कहता है सिर्फ और सिर्फ अपनी सिंसेरिटी से वो जोन बिचारा दूसरों को तो मश्वरे देता रहता था लेकिन उसकी अपनी लाइफ स्ट्रॉगल में ही जा रही थी यहां पर वो शी से मिलने के लिए आया था लेकिन शी उससे मिलने से इंकार कर देती है और नहीं उसके लाए हुए फूट्स लेती है जबकि उधर दिखा थे कि चियान और याओ दोनों आप फारिख हो चुके थे अफकोर्स उनका एग्रीमेंट तो कैंसल हो गया था और वो कांट्रेक्ट भी खत्म हो गया था लेकिन उनकी फ्लाइट एक दिन बाद की थी तो पहले तो वो होटेल में बहुत मज़े का नाश्ता करते हैं और यहाँ पर यहाँ उससे पूछती है कि सर मैं सोच रही हूँ कुछ ना कुछ स्किल्स सीख लूँ आप कितनी अच्छी फाइट करते हैं मैं भी सेल्फ डिफेंस सीखना चाहती हूँ लेकिन चियानों से मश्वरा देता है जैसी तुमारी फिजीक है और फिजीकल स्ट्रेंट तो बिल्कुल जीरो है इसलिए मेरा ख्याल है तुम थोड़े ज़्यादा पैसे कमाओ और अपने लिए एक बोडिगार धायर कर लो और अपने बारे में बताता है कि एक्शली मुझे स्कूल में लोग बुली किया करते थे और वहीं से ही मुझे इतना हुसा आया कि मैंने बहुत सारी कराटी की टेकनिक सीकी थी अब वो कहता है कि कहीं सैर करने चलते हैं आज वो तो AI के किसी इवेंट में जाने को कह रहा था लेकिन याओ कहने लगती है कि सर में कहीं और की बात कहूं तो आप मान जाएंगे कहते हैं हाँ तो बोलती है क्यों आज हम अम्यूजमेंट पार्क चलें लेकिन उसे इतना चाल डिश लग रहा था वो मुझ करने की कोशिश करता है लेकिन याओ ने उस टाइम पर उसकी रिकॉर्डिंग करके रखी हुई थी वो सोचने लगता है कि पहली दफ़ा है कि ये लटकी मुझे हराने में कामयाब हो गई है तो अब फाइनली वो लोग अम्यूजमेंट पार्क में पहुचे हुए थे यहाँ पर एर गन से वो निशाने लेकर एक ट्वाई जीतना चाहती थी लेकिन उसका निशाना इतना बुरा था कि उसे कुछ भी जीतने का कोई चांस नहीं लगा था यहाँ पर वो देखती है तो एक हस्बंड अपनी वाइफ को उसका फेवरिट ट्वाई जीताता है वो कहने लगते है काश मेरे पास भी कोई हस्बंड होता और यहाँ पर चियान आगे बढ़ता है कि साथ खड़ा होकर उसे निशाना लगाना सिखाता है और बहुती रोमैंटिक सीन क्रियेट हो जाता है वो आर्चरी जानता था और बहुत अच्छे निशाने लेता है और फाइनली उसने वो ट्वाई जीत लिया था जो याओ जीतना चाहती थी लेकिन वो उसके हाथ से चीन लेता है और कहता है मैं ने विन किया है तो यह मेरा हुआ आप और लोग रॉलर कोस्टर पर जाने वाले थे यहाँ पर यहाँ से बताती है कि मैंने सुना है कि इस रॉलर कोस्टर की हाईस्ट पॉ송ट पर हम जो विश्मागें वो जरूर पुरी होती है वो पुछता तुम क्या विश मांगने वाली हो तो वो बोलती है कि मैं जाती हूँ मैं सक्सेसफुल और रिच हो जाऊँ अब फाइनली वो दोनों रोलर गोस्टर में जाकर बैठ चाते हैं लेकिन जाओ उसमें बैठ से ही ये विश मांग बैठती है अपने दिल से कि काश मुझे चियान का साथ मिल जाए अब पता नहीं वो प्रोफेशनली बोल रही है या पिर अपनी लाइफ की बात कह रही है और उसके बाद वो दोनों एक्वेरियम शो देखने चले जाते हैं यहाँ पर चियान उससे कहता है कि मुझे स्टारी राइट देखना और नेचर ही गरीब जगों पर जामर काफी पसंद है और याउ को भी यह पसंद था तो वो तुनांती उससे कहता है कि क्यो ना हम लोग एक टीम मिलनी एकसरसाइस पर जाए और यह आइडिया याउ को काफी पसंद आया था लेकिन यहाँ बातों ही बातों में उनकी कोई ना कोई अन्मन हो जाती है जिसकी वज़ा से वोसे परिश करता है और आडर देता है कि 5000 words की एक रिपोर्ट सब्मिन कराओ अब यह सुनने के बाद याउ को काफी बुरा लगता है वो एक दफा नाराज होकर जाने लगती है कि चियान उसे रोकता है और उससे कहने लगता है कि तुम में पता है तुम में ली कितनी इंपॉर्टन हो और यह सुनते ही याउ हैरान रह चाती उसे समझ नहीं आ रही थी कि मुझे as a girl बोल रहा है या पिर as an employee वो बलश करने लगती है और तरह थी वाश डूम में चली जाती है वहाँ बर जाकर खुद को समझाती है कि ऐसा वैसा कुछ नो सोचो और काम पर फोकस करो चियान ने उसे तो रोक दिया था प्यार में पढ़ने से लेकि लगता था कि खुद उसके लिए फॉल कर चुका है वहाँ से वापस आने पर याओ देखती है तो चियान उसी ट्वाइस से खेल रहा था थोड़ी देर पहले इन चीज़ों को वह चाल्डिश बोल रहा था लेकिन अब कुद एक चाल्ड बना हुआ था और तो और उसे उस ट्वाइक की बहुत फिकर भी हो रही थी कहता है कि मैं इस पर अच्छे से एक कवरिंग कराऊंगा ताकि ये गंदा ना हो जाए अब जब वो होटेल में वापिस पहुँचते हैं तो याओ उसे बहुत मसका लगाने की कोशिश करती है और कहती है सर आपके लिए आपका फेवरिट डिनर बनाओंगी जाकर लेकिन प्लीज वो फाइव थाउजन वर्ड वाली पनिश्मेंट वो खत्म कर दे लेकिन चियान नहीं मांता और उसे और्डर करने था कि अभी के भी बैट के लिए खो अब याओ वो ही लिख रही थी कि वो लिखते लिखते उसे नीदा आ जाती है अब याँ पर चियान उसके पास आता है उसे ब्लांकेट से कवर करता है और फिर सोफे पर जाकर बैठ जाता है थोड़ी दिर उसे प्यार से देखता रहता है और उसके बाद उसकी भी आँख लग गई थी अब याओ उठती है और उसके पास आकर उसे देखने लगती है वो सोचती है कि मेरा बॉस कितना हैटसम है और उसी ताइम पर वो आँखे खोल लेता है वेलम फाइनली वो लोग अपने शहर में वापस आ गए थे और यहां पर वो जून एरपोर्ट के बाहर उनका वेट कर रहा था और वो आते ही चियान से लड़ाई शुरू कर देता है और कहता है पता है हमारे हाथ से कितना बड़ा कॉंट्रेक्ट निकला है और साथी साथ याओ से भी पूशने लगता है कि आखिर ऐसा क्या हो गया था जिसकी वज़ा से इसने ये केस लेने से इंकार कर दिया है याओ कुछ भी बोलती, उससे पहले ही चियान कहने लगता है कि वो क्या जानी, वो तो सिर्फ एक असिस्टेंट है मैंने फैसला किया है, क्योंकि मुझे टैंक बिल्कुल अच्छा नहीं लगा वो एक घट या इनसान दा वो जो उनके थ्रूब याओ का पता चलता है कि उसने उनकी लॉयर्स एसोसियेशन में कम्प्लेट भी कर दी है जिसकी वज़े से उनकी कम्पनी को काफ़ी टाफ टाइम हुआ है अब वो जो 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 चला जाता है लेकिन याओ यहाओ यहाओ बार बार चियान से सोरी करती कि मैंने आपको मुसीबत में डाल दिया एक और ट्रॉबल क्रियेट कर दिया लेकिन चियान कहता है कि जाओ मेरे लिए अच्छा सा डिनर बनाओ अभी से ही वैजटेबल्स खरीदो ती और इसी वज़ा से उन्होंने जल्दी जल्दी अपनी मैरिज भी रेजिस्टर करा दी है ये सुनते ही याव बहुत कुछ हो जाती है और कहती है फाइली मेरी फ्रेंड मैरिड हो चुकी जबकि उदर चियान आज शी से मिलने के लिए जाता है क्योंकि शी को भी पता चल गया था जो कुछ भी याव के साथ होने वाला था अब वो चियान को बुला कर उसे थैंक्स करती है कि वो मेरी चोटी और जाती सिस्टर है वो बहुत मासूम है तुमने उसे इतने बड़े डिजास्टर से बचा लिया तुम्हारा इतना बड़ा इसान है कि हम पूरी फैमली तुमें ओ करते हैं ठैंक्स के तौर पर वो उसे एक गिफ्ट भी देती है जो कि उसके ख्याल में उसके इनसोमनिया में वो गिफ्ट उसकी सूधिं के लिए था यहां पर चियान से वो कहने लगती है कि तुम्हारा हम पर इतना बड़ा इसान है कि अगर मुझे जिन्दकी में कभी मौका मिले कि मैं दुमारी हेल्प कर सकूं तो मुझे जरूर बताना मुझे बहुत खुशी होगी चियान अपनी क्षमन ऐसी बात तुमने मुझे क्यों नहीं बताई और तुम्हारे और उसके बीच क्या बाते हुई यहां पर चियान उसे चेड़ने लगता है और कहता है सिर्फ इतना ही नहीं है देखो उसने मुझे एक गिफ्ट में दिया है जो कि मैं तुम्हें हर गिस नहीं दूंगा और यहां पर वो जून भी उसे ब्लैक मेल करने लगता है कहता है कि अभी अभी एक क्लाइंट जो इतना बड़ा था तो उमने अपने हाथ से छुडा लिया वो सारा कुछ मैंने हैंडल करना है मिस्टर टैंग वाले मामले को भूल गए हो क्या तो यहां पर चियान उसे सच सच बता देता है कहता है कि अच्छली यह मिस्टर टैंग इतरा गिरा हुआ इनसान था कि वो तुम्हारी चैंक शी की सिस्टर चैंक याओ पर हाथ डालने की कोशिश कर रहा था इसलिए मैंने उसे मारा और कांट्रेक्ट कैंसल कर दिया अब वوجود यह सुनता ही और भी घुस्से में आ जाता है और कैसा है उसकी हिम्बत इतनी कैसे हुई मैं उस पर केस कर दूँगा यहां तक कि वो बैंक रप्ट हो जाएगा लेकिन चियान का कहरा था ऐसा मैं बिलकुल भी नहीं चाहता याओ इस इंसिडेंट को भूलना चाहती है और इस तरह का काम करके हम उसे बार बार ये चीज़ नहीं याद दिला सकते इससे उसके इमेज़ पर भी बुरा असर पड़ेगा जिबके उधर शी जैसे ही घर पहुंचती है तो आगे मिंग खड़ा हुआ था जो कहता है तुम इतने प्यारे प्यारे कपड़े बहन करो दाना कहां जाती हो कि इसको पठाने की कोशिश कर रहे हो तुम अपनी हर्कतों से बास नहीं आऊगी साथ ही साथ उसे बहुत बुरा बुरा भी बोलता है कहता है कि तुम एक डिवोस्ट हो और डिवोस्ट लेडी हमेशा आउट डेटीड होती है वो जो तुम्हें सिर्फ मज़े के लिए सिर्फ अपने फ़न के लिए इंज्वाइवन्ट के लिए रखे हुए है तुम्हें लगता है कि तुमसे शादी करेगा तुम्हें यूस करेगा और फिर फैंक देगा तुम्हारे लिए अगर कोई सूटेबल है तो वो सिर्फ मैं हूँ शी को भी उस पर हुसा आता है जब वो से धंकियां दे रहा था तो वो यहाँ पर उसके रिकॉर्डिंग करने लगती है और उसके बाद जब वो नहीं जा रहा था तो कहती है कि मैं पुलिस तो कॉल कर दूँगी लेकिन मैं उसके हाथ से फोन चीन लेता है और उसके बाद थोड़ी से लड़ाई करके वहां से निकल जाता है आज यहसे ही घर में वापस पहुंचती है तो वो ही ट्वाई उसके रूम के बाहर पड़ा हुआ था जो कि चियान ने अब उसे गिफ्ट में दे दिया था वो देखकर हैराम थी कि बास फिर वापस आ गए है क्योंकि उसे देखकर लग रहा था कि आज वो यहीं भरी सोने का इरादा रखता है चियान आगे से याद दिलाने लगता है कि इस घर पर मेरा भी पूरा पूरा दिकार है अगर तुम इस का रेंट पे करती हो तो मैं भी यहां का लीगल टेनेट हूँ लेकिन याओ अब बहुसे दिश्मनी तो मोल ले नहीं सकती थी उसे कहती है सार आप मुझे बता देते टाइम से तो मैं आपकरी कोई खाना ही बना देती जबकि उधर नेक्स्ट हमें दिखाते हैं कि याओ अपने बाकी कॉलीक्स को बताती है कि बॉस ने कहा था कि शायद थोड़े दिनों था जिसे सब बहुत इंज्वाय करते थे इतने में उनको पता चलता है कि याओ जिस केस पर काम कर रही है उसका उपनेट लायर मिस्टर फैंग है जो कि इसका एक्स बॉस भी था ये सुनते ही याओ को ख्याल आता है कि अच्छी बात है इस तरह से बदल लेने का मौका बिल जाएगा अब वो बाओ के साथ इसी केस पर काम कर रही थी और वो लोग बहुत सारी डिटेल्स को भी डिसकस करते है अब जब वो कोर्ट में पहुंशती है तो मिस्टर फैंग भी उसे देखकर हराम थे वो उसे काफी नीचा देख रहे थे क्योंकि अफकोर्स वो उनके एक सब और्डिनेट रही थी लेकिन आज कोर्ट में वो जिस तरह से केस लड़ती है चियान ने उसे बहुत पॉलिश कर दिया था और वो बहुत आराम से मिस्टर फैंग को केस हरा देती है और उसके बाद बाओ भी मिस्टर फैंग का काफी मज़ाग उडाता है यहाँ पर याओ को काफी खुशी मिनीती आज याओ जब वापस जा रही थी तो उसे पता चलता है कि घर पर उसकी मम्मी आया हुई है वो जैसे ही पहुंचते हैं तो पता चलता है केमरजंसी तो हो चुकी अब मम्मी के सामने चियान खड़ा हुआ था और साथ में याओ भी खड़ी हो जाती है मम्मी को लग रहा था कि यह इसका बॉइफरेंट है लेकिन वो कहती है नहीं यह तो मेरे बास है और चियान भी यही कहता है लेकिन मम्मी मानने वाली ही नहीं थी कहती है कि बास भी भला किसी इंप्लॉई के साथ रहता है और अगर यह तुम्हारा बॉइफरेंट नहीं तो इसका तुम्हारे साथ रहना भी एप्रोप्रियेट नहीं इसे निकालो यहां से अब यहाँ पर याओ मम्मी को शाथ कराने के लिए कहती है हाँ जी ममा हम आप से चुपाने की कोशिश कर रहे थे यह वागी मेरा बॉइफरेंड है और बार बार सौरी भी करने लगती है और चियान वो उसकी शकल देखता है जिसमें उसके लिए बहुत मिनत थी कि बस खामोश हो जाओ और कुछ ना बोलना अब मम्मी पहले उसे साइट पर लेकर जाती है और कहती है तुम काफी बोल्ड हो गई हो लिविंग रिलेशनशिप में और वो भी मुझे बिना बताए यहां पर याओ अपने मम्मी को किसी तरह से किसी बहाने से बाहर ले जाती है क्योंकि उनके वापिस जाने का समय हो गया था बाहर जाकर उनको कहती है एक्शली मेरा बोई फ्रेंड एक गरीब सालड का है मुझे लगा था कि आप एपर नहीं करेंगी इसलिए मैंने चुपा लिया था अब मम्मी को ये बात सुनकर अच्छा तो नहीं लगा था लेकिन वो चुप चा वहां से चली गई थी अब उपर आकर यहो देखती है तो चियान का भी मूड आफ था वो भी बहुत घुस्ले में बैटा हुआ था अब उचियान से भी सोरी करने लगती है और कहती है सर आपके मर्जी के बगार मैंने ये जूट बोल दिया लेकिन क्या आप मेरी मम्मी के सामने थोड़ी दिन के लिए एक्टिंग कर सकते हैं क्याप मेरी बॉइफरंड है वरना मुझे डिस्टर्ब करके रख देंगी और मैं ठाक से अपना काम भी नहीं कर पाऊंगी जबके छियान मैक्स टे एक मीटिंग के लिए गया हुआ था एक क्लाइंट से मिलने के लिए अब उसके बाद वो मैसेज करके याओ को भी एक जगा पर मिलने के लिए बुला लेता है याओ तो काफी खुश हो गई थी लेकिन इतने में उसे तिंग तिंग की कॉल आती है जो कि उसे कहती है जो कि बहुत रो रही थी और एमर्जनसी में उसे अपने पास बुला रही थी वो बहुत परिशान हो जाती है और तुरांथी उसे मिलने के लिए जाती है उसे पता चलता है कि टिंग टिंग की अपने हस्बेंट से लड़ाई हो गई है उसे शक था कि वो मुझे चीट कर रहा है या उसके लिए बहुत परिशान होती है और कहती है कि थोड़े दिनों बाद तुम्हारी डिलिवरी है तो भी इस तरह की टेंशन्स और परिशानियों से दूर रहना चाहिए इसलिए प्लीज काम नाउन हो जाओ जबके चियान बैठा उसका वेट करता रहता है खाना भी ओर्डर करा लिया था वो भी डबल अब चुप चाप बिचारे को के लिए खाना पड़ता है अब जब याओ घर वापिस लौटती है तो वो देखती है अफकोर्स चियान को घुसा आया हुआ था लेकिन वो नॉर्मल बिहेव करने की एक्टिंग करने लगता जैसे से कोई फरक नहीं पड़ता यहाँ पर याओ उसे पनी सारी परेशानी एक्स्प्लेइन करती है तो वो उसे कहता है ठीक है फिर इस चर्थ पर माफ करूँगा कि मेरे साथ मसाज कराने चलो अब लग रहा था कि वो मसाज उसकी रिलक्सेशन के लिए नहीं भी देती है कि इसकी हर चीज के बिलब तुम ही पे करोगे यहाँ पर मसाज के भी लेकिन यहाँ जूट बोलने लगती है उसमें तो लगता था कोई जूट बोलने वाली मशीन आ गई है वो कहती है यहाँ पर भी हम जॉब की ही बारे में बात करने के लिए आये थे अब वो ममी डैडी को साइड पर लेकर जाती है और इतने में चीयान वहां से गुजरने लगता है चीयान को यहाँ पर उसकी ममी ने देख लिया था लगता है कि पुरा का पुरा परिवार ही आ जहां पर पहुंचा हुआ था अब मम्मी सोचने लगती है कि मेरा बेटा कुछ तो फिशी कर रहा है मुझसे मिलने के लिए इसके पास टाइम नहीं और इतनी लेट नाइंट ये मसाज सेंटर में आया हुआ है अब यहादे चियान अकेला ही अपने घार की तरफ जा रहा था और मम्मी भी एक गाड़ी में उसका पीछा करने लगती है मम्मी को बहुत बहुत फिशी लग रहा था वो हर बार डैट से भी साथ-साथ शेयर करती रहती है और उसकी मम्मी के अंदर लगता था कि कोई डिटेक्टिव छुपा हुआ है और नेक्स टेवी वो अपना बेस बदल कर अपने बेटे पर नज़र रखे हुए थी और वो देख लेती हैं कि यहाँ पर एक लड़की भी है इसके साथ वो समझ जाती हैं कि मेरा बेटा बागी हो चुका है उसने हम से चोरी-चोरी एक गर्फरिंड बना लिये और लिविंग रिलेशन्चिप में है और तो और वो सूपर स्टोर में भी उनके पीछे-पीछे चली जाती है और देखती हैं कि वो ग्रोस्रिस भी इकट्टे ही ले रहे हैं इसका मतलब है कि बात काफी आगे तक बड़ी हुई है डैड भी इन सारी रिपोर्ट्स को बहुत अच्छे से इंजुआए करते में सुन रहे थे वैल अब घर पर एक दफ़ा याओ खाना बना रही थी चियान अपना काम कर रहा था वो इतने में किचन में उसके पीछे जाता है कुछ लेने के लिए कि उसके कपड़ों पर दाख लग जाता है किसी सौस का अब उसकी शिर्ट गंदी हो गई थी याओ उससे कहती है सर अब शिर्ट उतारे में धो दूँगी और जैसे ही वो शिर्ट उतारता है तो उसी टाइम पर मम्मी वहाँ पर एंट्री कर देती है वो उन दोनों को इस तरह से देखकर पता नहीं क्या-क्या सोचने लगी थी मम्मी अंदर आ जाती है और वो देखती है कि चियान की शिर्ट उतार रही है याओ और वो कुछ और शिमीनिक ले लेती है वो दोनों बहुत कहते हैं कि हम एक्स्प्लेइन करने के लिए तयार है लेकिन मम्मी कहती है एक्स्प्लेइन तो तब कोई कर सा है जब कुछ फिशी हो वेल मुझे कोई अबजेक्शन नहीं है ठीक है इस लड़की को तुमने चूज किया वैसे तो तुम बहुत खरूस इंसान हो लेकिन तुम्हारी आइस बहुत तेस है तुमने एक जैम को चूज किया है और वो जाते जाते याओ को कह जाती है कि कल आफटरनून में इस जगा पर मुझे मिलने के लिए आना और वो भी अकेले में अब ममी ने काफ़ी सारी एक्टिंग की प्रैक्टिस की थी और उसके बाद जब वो याओ से मिलती है तो उसे कहती है कि मेरा बेटा बहुत रिच है उसे छोड़ने कि तुम कितने पैसे लोगी और उसके सामने ओफर्स रखने लगती है पांच मिलियन, आठ मिलियन और बढ़ती बढ़ती दस मिलियन तक चली जाती है वो फुल उसी दरहां एक्टिंग कर रही थी, जैसा कि हमेशा सीरीज में होता है और जैसा कि उन्होंने एक्सपेक्ट किया था यहाओ आगे से इंकार कर देती है और कहती है कैसी कोई बात नहीं, मैं पैसे की पुझारी नहीं हूँ और इतना बता दूँ, चियान सिर्फ और सरफ मेरा बॉस है और मेरा उस से रिष्टा सिर्फ इतना है कि हम लोग एक घर शेयर कर रहे है वो बुझती है तुम क्यों उसके साथ शेयर कर रही हो तो वो कहती है क्यों कि मेरे पास इतने पैस नहीं कि अलग रह सको अधर आज चियान को ममी ने घर बुलाया हुआ था ये बहाना लगा कि कि मैं सीडियों से गिर गई हूँ अब वो उपर जाता है ममी के पास और ममी ने अपने अक्टिंग स्टार्ट कर दी थी उसी टाइम पर याओ को भी उन्हों ने अपने घर बुलाया हुआ था याओ भी वहाँ पहुँच जाती है और ममी उन दोरों का हाथ पकड़ती है एक दुसरे के हाथ में थमा देती है और ऐसे एक्टिंग करने लगती है कि जैसे उनकी आखनी सांसे चल रही है और वो बस उनसे यही प्रामिस लेकर इस दुनिया से जा रही है कि वो दोरों एक दुसरे का ख्याल रखेंगे लेकिन थोड़ देर बाद शियान अपनी ममी की एक्टिंग पहचान जाता है और यहाँ पर वो कहने लगती कि याओ तुमसे सचा प्यार करती है मैंने काली से टेस्ट किया था और इसने तुम्हारे प्यार में 10 मिलियन को ठुकरा दिया देखा ऐसी लड़की तुम्हे और कहां मिलनी है यह हीरा है हीरा और यही डिजर्फ करती है हमारी बहु बनना इसलिए तुम लोग अब चुपाना और शर्माना बंद करो और एकसेप्ट कर लो कि तुम दोरो रिलेशनशिप में हो लेकिन चियान वहाँ पर और बाते नहीं सुन सकता और जाने लगता है लेकिन मम्मी याओ को रोक लेती है और कहती है कि हम दोरो गल्स टॉक करेंगे क्योंकि हम लोग बेस्टीज पहले ही बन चुके है अब वो अकेले में याओ को समझाने की गोशिश करने लगती है लेकिन याओ उनको बताती है कि सच में ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोरो रिलेशनशिप में नहीं है शी देखती है तो उसे बता चलता है कोई उसकी सीक्रिटली फोटो दे रहा है अफकोर्स मैंग नहीं भेजा होगा वो उस बन्दे का मैमरी कार्ड उससे चीन ले थी है और वो वहां से भाग जाता है जब वो घर पहुंचती है तो दुबारा से कुछ गिफ्ट्स पड़े हुए थे वो उसे गार्बिच में फैंक देती है लेकिन इतने में वूजून पहुंच जाता है और कहता है कि तो मैंने तुमारे लिए भिजवाए थे और उसे समझाता है कि तो मैंने लिए कितनी इंपार्टन हो और मैं इतना स्ट्रॉंग हो चुका हूँ कि खुद को भी और तुमें भी प्रोटेक्ट कर सकता हूँ तुम क्यों किसी से डरती हो लेकिन शी फिर से उसे खुद से दूर रहने का कहकर वहां से चली जाती है अब वो अपनी और वुजून की फोटोस देखती है जो कि गठे उस फोटोग्राफ अद्री बनाई हुई थी लेकिन इससे पहले कि वो कोई सपने से जाती वो खुद को वही बाते सुनवा देती है जो कि उसके एक्स हस्बंडे मोरी थी उसे रेकॉर्ड करी थी कि वो डिवोस्ट है और वुजून एक सेकंडर लेडी डिजर्व नहीं करता जिबकि उदर मम्मी को दिखाते हैं मम्मी बहुत जिंदा दिल थी और लगता था कि घर पे उन्हीं की हुकमरानी है यहां बर उन्हें डैड की हेल्प से एक फाइल प्रिपेर की थी जिसमें उन्होंने अपनी होने वाली बहु चूज करने के लिए बहुत सारी गिर्ल्स का बाईव डाटा रखा हुआ था जिबके उदर याओ को उन्होंने कूपत दिये थे जो कि उसे चियान को देने थे ब्लाइड डेट पर ट्राप करने के लिए और उसी टाइम पर याओ से मिलने के लिए उसके मम्मी डैडी आ जाते हैं जो कहते हैं कि हम तुम से और तुम्हारे बोईफरंट से एक डिनर पर मिलना चाहते हैं लेकिन याओ छूट बोल देती है और कहती है कि हो एक बिजनस टोर पर गया हुआ है वो सोचनल लगती है कि अभी अभी तो उसको जाब मिले है और अभी बिजनस टोर भी स्टार्ट हो गया इतने में याओ को आफिस एक एमरजनसी ईमेल करनी पड़ती है वो तो उठकर चली जाती है जबकि उसके मम्मी डैडी देखते है तो वहाँ पर वो ही बुफे के कूपन्स पड़े हुए थे वो देखते ही खुश हो जाते कि लगता है हमारी बेटी ने हमारे लिए रखे है और वो उठाते हुए वहाँ से निकल जाते है अब शाम को याओ चियान को मेन्यू दिखाती है कि देखें ये नया रेस्टरांट की तरह जबरदस है यहाँ पर जबरदस सी फूड भी है क्यों न हम दोनों चलें लेकिन देखती है तो कुपन नहीं होते चियान तुरां थीवान जाता है और कहता है कुपन्स की कोई ज़रूँ नहीं हम दोनों चलेंगे अब जाकर वो कमरे में यही सोचन लगता है कि इसने मुझे डिनर पर इन्वाइट किया है मतलब कि यह मेरे लिए फीलिंग्स रखती है और साथी साथ वो यह भी देखने लगता है कि अपनी फर्स्ट डेट पर मुझे क्या पहनना चाहिए और बिल्कुल एक मॉडल जैसे कपड़े पहन कर वो अगले दे ड्रैडी बैटा हुआ था वेट तो वो कर रहा था याओ का लेकिन एक और लड़की आकर उसके सामने बैठ जाती है अब वो लड़की जैसे ही बैठती है तो कहती है कि आप जुन हंक के लॉयर है ना आपकी मम्मी ने मुझे यहाँ पर भीज़ा है और यही बरी चियान को समझा जाती है कि वो कैसे फंस चुका है याओ को उसकी मम्मी ने यूज़ किया ता यहाँ पर बुलाने के लिए ट्रैप करने के लिए वो वहां से जाने लगता है तो वो लड़की से दोचार बोलिया लगा देती है और कहती है कि लगता है तुम मेरा करीजमा बर्दाश नहीं कर सके विरल ये फॉल करने वाले थे इसलिए यहां से उठकर जा रहे हूँ अब ये बात गलत साबित करने के लिए चियान वापस आकर वही बैठ जाता है लेकिन वो बैठा ही था कि वही बरी उसके होने वाले ससूर और सासूमा बहुच जाते हैं जो कि देखते हैं कि किसी और के साथ ब्लाइंड डेट पर बैठा है तो उसे बहुत बाते लगाते हैं और कहतें कि हमारी बीटी उसे तुम्हें पनाह दी, तुम्हें चत दी रहने के लिए ये कप्ड़ें भी तुम्हें उसी की पैसों से खरीदे होंगे। और तुम उसे दोखा दे रहे हैं उसके साथ चीट कर रहे हैं और उसके मुह पर दो दो पानी के गिलास फैंक कर चले जाते हैं जबकि वो लड़की उसे लगने लगता है कि मैंने तो सुना था कि यह बहुत रिश है इसका मतलब है यह तो सड़क चाप है अपनी गर्फरंड के पैसों पर पल रहा था अब वो भी नाराज होकर वहां से चली जाती और जाते जाते उस पर रेड वाइन फैकती जाती है अब बिचारे ने इतने प्यार से एक कपड़े पहरे तो उनको यह हाल हुआ था जबके याओ जो घर पर बैठी हुई थी उसको ममी डैडी की कॉल आती है जो कि उसे कहते है कि तुरांती अपने वाइफरंड से ब्रेक अप कर लो वो इस काबल ही नहीं कि तुम्हारा प्यार डिजर्व करे अब शियान बिचारा भीगी बिली बनकर घर पहुँचता है लेकिन गोट उसने उतार लिया था यहां पर याओ उसे सौरी करने लगए वो कहती है कि मुझे अदाजा रही था कि वहां पर आपकी ब्लाइंड डेट को रुईन करने करी अब यहां पर मम्मी को शक होने लगता है उन्हें लगता है कि मेरे बेटे में ही कोई कमी है वरना वो 30 येर्स का हो चुका है और अभी तक उसकी लाइफ में रुवैंस नाप कोई शब्द भी नहीं आया अब वो यहां पर याओ से रिक्वेस्ट करने लगती है कहती है कि जितनी सेलरी तुम्हें चियान देता है उसके तीन गुना मैं पे करूंगी लेकिन प्लीज तुम मेरे लिए काम करो याओ बहुत मना करती है कि पैसे की बात नहीं और यहां पर मम्मी अपना दुबारा से वो इनोसन्ट वाला फेस बना लेती है जिसको याओ इंकार नहीं कर सकती थी अब मम्मी तो यहीं इन्वेस्टिगेट कराना चाहती थी क्योंकि बेटे में कोई टेक्निकल फ्लॉ तो नहीं है अब जब चियान बात ले रहा था तो उस वकत याओ उसके कमरे में जाती है और उसके तक्या के नीचे एक मैगजीन चुपा देती है लेकिन एंड टाइम पर चियान उपर से आ जाता है और उसे रंगे हाथों पकड़ लेता है और फिर जब देखता है तो उसके दक्या के नीचे से वो मैगजीन निकलती है जो कि बहुत होट थी अब याओ उसके सामने खड़ी हुई थी और चियान कहने लगता है ठीक है मैं समझता हूँ तुम जिस एज में हो इस वकत अपने इमोशन्स पर और अपने हार्वोस पर कामू पाना कभी कभी मुश्किल हो जाता है लेकिन तुमें खुद पर कामू करना सीखना चाहिए माना मैं हैंट समू हूँ लेकिन एक लड़की को एक लड़के के कमरे में आकर इस तरह की हरकते करना उसे अराउस करने के लिए बिल्कुल भी सूट नहीं करती तुम्हारे बारे मैंने ये नहीं सोचा था अब याउसे मनाने के लिए कहती सर ठीक है आप सूप पीले मैंने आपके लिए वो बनाया था सौरी समझ के ही पीले और ये सूप एक्शली उसकी मम्मी ने बना कर भेजा था और जैसे ही वो सूप देखता है तो वो एक ऐसी हर्ब से बना हुआ था जो के मेल के हार्मोन्स को राइस करती थी अब ये देखकर याओ और चियान दोनों ही बहुत आकवर्ड फील करने लगते है लेकिन इतने में याओ को एक कौल आ जाती है और वो कौल थी टिंग टिंग की तरफ से टिंग टिंग प्रेगनेट थी फिर भी वो उसकत ड्रंक थी और बहुत जादा प्रेशान सुनाई दे रही थी याओ उससे मिलने के लिए तुर्ण थीनिकल पड़ती है लेकिन चियान भी उसके पीछे आता है कि मैं तुम्हें वहाँ पर ड्रॉप कर दूँगा टिंग टिंग तो उसकत सूसाइड करने वाली थी लेकिन याओ जाकर उसे बचा लेती है अब यहाँ पर टिंग बताती है कि मेरा हस्बर्ण मेरे साथ चीट कर रहा है उसने एक गर्फरेंड रखी हुई है उसकी मिस्ट्रिस और वो मुझे ये भी कहता है कि मुझे ये बच्चे भी नहीं चाहिए उसके ट्विन्स होने वाले थे याओ ने टिंग को अपना पर पहना आता तो यहाँ पर चियान आता है और अपना पर उसे पहना देता है अब वो लोग उस होटेल तक जाते हैं जहाँ पर पता चला था कि टिंग का हस्बर्ण है टिंग अंदर जाती है याओ के साथ और वो लोग वहाँ पर काफी सारी फाइट करते है यहाँ पर याओ कहती है कि अगर तुमने टिंग को हाथ भी लगाया तो मैं तुमने सू कर दूँए क्योंकि वो प्रेगनेट है लेकिन उसका असमेंट कहता है कि टिंग ने मुझे बहुत जादर डिप्रेशन दी थी और इसी डिप्रेशन से मुझे इस गर्फरंड ने निकाला है इसलिए मैं अब इसके साथ रहाना चाहता हूँ मुझे इससे प्यार हो चुका है और वो मिस्ट्रिस भी कहने लगती है कि इस टिंग ने परी प्राइवेसी में इंटर्वीन किया मैंने सीक्रेट फोटोस बनवाई है और उसके बाद मेरे बॉस और मेरे पुराने आफिस में सर्कुलेट की है मैं इस टिंग को सू करके रहूँगी अब इसी तरह की लड़ाई के बाद जब वो लोग बाहर आ थे तो नीचे चियान अभी तक गाड़ी के बाहर खड़ा उनका वेट का रहा था और टेंग बेचारी के साथ काफी प्राबलम हो गया था वो अपने घर में वापस भी नहीं जा सकती थी और अपने एकस हस्मेंट की तो वो शकल भी नहीं देखना चाहती थी तो यहाँ पर चियान और याओ वो दोनों मिलकर उसका एक होटेल में रहने के लिए अर्रेजमेंट कर देते हैं अप चियान जब गारी में बैटा हुआ था तो यहाँ पर याओ उसके पास एक पारिश का बॉक्स लेकर आती है और कहती है आपने सारा दिन से कुछ नहीं खाया प्लीज खाले वरना दुबारा से खाली पेट होनी की वैसे स्टमक एक हो जाएगी लेकिन उसे विश्वास नहीं था कि यह खाएगा उसे लगता था कि साइट पर राख देगा तो वो उसे कहने लगते हैं ठीक है फिर मैं अपना वीचाट आपके मुबाइल में आउन कर दी हूँ आफिस में जो को लिग्स ओबर टाइम कर रहे थे वो भी इकठे वीडियो देख लेते हैं और हैरान रह जाते हैं उनका बास जो हमेशा इतने हुस्से में और इतना क्लासी और एरोगेंट लगता था वो कैमरे के सामने बैटकर पॉरिश खा रहा था और उसे मज़े ले लेकर बता भी रहा था लेकिन हैरत की बात ये थी कि वो याओ के अकाउंट से कैसे लॉग इन हुआ यहां पर सब को शक होने लगता है कि याओ और सर के बीच जरूर कुछ सस्पीशिस है हो सकता है वो लोग सीक्रिट रिलेशन्शिप में हो वो दर याओ को भी थोड़ी दिर बार कमरे से निकल करी ये बात लो के मेसेजिस की वज़े से पता चल जाती है अब वो शॉक्ट रह गई थी बिचारे चियान को भी पता तो चला था लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी अब वो भागती हुए नीचे जाती है चियान के पाथ लेकिन जब तक गाड़ी में पहुची थी वो सोच चुका था अब वो एक दफ़ों से डिस्टर्ब नहीं करती बलके हैंड़ी लगा कर उसकी वोही वीडियो देखने लगती है जिसमें वो काफी क्यूट लग रहा था पारिश खाता हुआ अब ये वीडियो देखने के बाद वो लाइव वाले चियान को देखने लगती है और सोचती है कि मेरा बॉस एक क्रिजमेटिक परसनेलिटी रखने के साथ साथ एक हैंडसम फेस भी रखता है लेकिन जैसे ही उसने उसकी दून्स को छुआ था उसे टाइम पर चियान भी जाग जाता है लेकिन याओ खुश हो जाती है कि उसने उसकी कोई बात नहीं सुनी थी एशली चियान को भी याओ की फिकर हो रही थी उसने भी उसके लिए एक ब्रट खरीद के रखी थी लेकिन वो जूट बोल देता है कि पास से कोई सालर गुजरता है मैंने उससे ले ली याओ कहती है आज आपने मेरी कितनी हेल्प करी मैं आपको डिनर पर ट्रीट करना चाहती हूँ लेकिन वो कहता है नहीं मैं गहीं नहीं जाना चाहता और जैसे ही वो कहती है कि मैं खुद घर जाकर आपके लिए डिनर बनाओगी तो वो तरह थी रेड़ी हो जाता है लेकिन जब वो घर पहुँचती है तो पता चलता है कि ग्रोसरीज खतम हो गई है और वहाँ पे सरफ नूडल्स और एग्स है वो तो बहुत कहती है कि नूडल्स खा लें लेकिन बॉस कहता है मेरी परस्णालिटी को देखकर लगता है कि मैं जब फूड खाता हूँ बिल्कुल भी नहीं तो अब वो चियान के सामने बैठकर बहुत मज़े मज़े से अपने स्पाइसी से नूडल्स खा रही थी अब ऐसा चटपटा खाना और उसकी खुश्बू भी आ रही थी चियान भूखा भी था उससे रहा नहीं जाता वो उससे कहने लगता है कि क्या और नूरल्स पड़े हुए है लेकिन आगे से याओ भी से तंग करने लगती है कहती है कि बॉस क्या आप अपनी डॉबल परसनालिटी पर एक दाख लगाना चाहते है जंक फूड का बिल्कल भी नहीं और पर इंदी अंड यहां पर चियान को आगे प्लीज लगा कर कहना पड़ता है कि प्लीज मेरे लिए भी एक पैक बना दो तो अब वो खुशी-खुशी चली जाती है और कहती है कभी-कभी ऐसे खाने भी खाने चाहिए वेल अब नेक्स्ट मॉर्निंग वो दोनों इक अठी ऑफिस की तरफ जा रहे थे लेकिन याओ को अपने इमेज की बहुत फिक्र होने लगती है और गॉसिप्स की भी तो वो कहती है कि सर लोग बाते बनाएंगे इसलिए आप ऐसा करें कि मुझे आफिस से थोड़ दिर पहले ही बाहर उतार दे लेकिन चियान बहुत बहाना लगाता है कि आज मौसम खराब में बारिश हो जाएगी पर उस वकद तो दूप पूरी निकली हुई थी लेकिन फिर भी याव बीच रास्ते में उतर जाती है जबकि दूसरी तरफ हमें उस लोयल मैंक को दिखा दे है आज उसे अपनी एक क्लाइंट की कॉल आती है जो कहती है कि मैं तुमसे अपना केस वापिस लेना चाहती हूँ तुम लायर रहने के काबल भी नहीं हो और वो भी डिवोर्स के अब वो तो एकदम परिशान हो जाता है और पूछने लगता है कि हुआ क्या है तो उसे पता चलता है कि शी ने उसकी एक आडियो रिकॉर्ड कर ली थी जिसमें वो डिवोर्स वोमन को बुरा भड़ा बोल रहा था आउट्रेटीड फॉल्टी और सेकंड हैंड मैटीरियल बोला था उसने और बिजिस उसका इसी चीज़ का था डिवोर्स वोमन से रोज बाला पढ़ना था अब ये उसके लिए बहुत बड़ी कॉंट्रोवर्स सी क्रियेट हो सकती थी अब वो फॉर्ण से जाता है और शी के गर पर दर्वासा बजाने लगता है अंदर आते ही उसे लड़ने लगता है उसे लगता था कि जैसे ये मेरा अपना माल है उस पर रोब जमा कि उससे कहने लगता है कि वो औरिजिनल फाइल मेरे हवाले करो और आज के बाद तुम ऐसी हरकत नहीं करोगी लेगिन शी कहती है कि ये तुम्हारे अपने शप्त है तुम किसी को नीचा देखते हो तो ये तुम्हारी खलती है, मेरी नहीं तो यहां पर वो आगे से कहने लगता है ठीक है, तुम्हें अपनी कोई परवा नहीं लेकिन याओ की तो परवा करो वो इशारो इशारों पर उसे ऐसे सिगनल देने लगता है कि जैसे वो याओ को नुक्सान पहुचा सकता है अभी यहां पर उनकी लड़ाई हो ही रही थी कि इतने में एक आर्टीशी के घर पर आ जाती है जो कि एक केस के बारे में उसे डिसकस करना चाहती थी और फिर मैंग यहां से निकल जाता है जबकर तिक टिक बेचारी बहुत परेशान थी उसके पास तो ज़्यादा पैसे भी नहीं थे वो यहां पर याओ से कहती है कि तुम भी तो एक डिवोर्स की लायर हो तो प्लीज मेरे डिवोर्स वाला केस तुम हैंडल करोगी अब यही बात याओ जाती है और चियान से करने लगती है चियान कहता है कि तुम इस केस में अपने इमोशन्स नहीं लेकर आओगी इस बात का क्या प्रूफ है और वैसे भी मुझे नहीं लगता कि यह केस जितना आसान है यह काफी मुश्किल केस होने वाला है लेकिन जियाओ कहती है जिसार आपने मुझे इतना तो पॉलिश कर लिये और उसके साथ साथ जिबाव की गाइडनस होगी तो मैं जरूर यह केस जीत चाहूँगी और आपने मुझे जितना सीखाया है मैं अपने इमोशन्स को साइट पर रखना सीख चुकी हूँ और जब चियाओ इस केस के लिए येस बोल देता है तो ये देखते ही याओ बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी और उसने उसे ये भी कहा था कि इस केस की लाइट तो तुम होगी लेकिन तुमारी परसनली हेल्प मैं करूँगा अब याओ इतनी खुशी खुशी वहाँ से बाहर चली जाती है कि चियाओ भी उसे देखकर काफी देर तक खुश रहता है मानो उसकी खुशी में चियाओ की खुशी मिल चुकी थी एक्शली टिंग टिंग चाहती थी कि वो घर अपने बच्चों के लिए वापिस हासल कर सके जो कि उसने और उसके हजबने मिल कर खरीदा था और याओ भी उसे तसली देती है कि देखना तुमारे बच्चे बहुत अच्छी जगा रहेगे बस तुमने इनकी केर कर रही है और बच्चों से भी कहती है कि तुमनों ने भी कल को अपनी ममी का बहुत ख्याल करना है क्योंके तुमारे लिए फ़ाइट कर रही है वेल आप नेक्स डे आफिस में चियान की ममी आती है यहाओ को केले साइट पर लेकर जाती है और कहती है कि लास्ट मिशन में तो तुम फेल हो गई थी मुझे कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी थी तुमने तो अब उसे कहती है तुम साथ रहती हो तो यह देखो इन मेंसे किस लड़की के साथ मेरा बेटा ब्लाइंड एट पर सूट करेगा लेकिन फिर साथ ही साथ उससे कुछ बाते वुगलवाने की भी कोशिश करने लगती है कहती है कि मेरा बेटा ठीक है सकसेस्फूल है लेकिन फिर भी उसका आईक्यू हाई होगा पर इमोशनल लेवल बहुत डाउन है उसे रोमेंस तो आता ही नहीं है और लड़कियों को कैसे कुछ रखना है तो बिल्कुल भी नहीं पता यहाँ पर याओ आगे से मम्मी को कहती है ऐसी कोई बात नहीं चियान एक जबरदस्ट इंसान है उसकी परस्नालिटी भी बहुत अच्छी है अब मम्मी इस बातों से बहुत खुश होती है और कहती है ब्यूटी इस इन दे आई अफ बिहोल्डर एक्शली वो ये शब्द याओ के मुंसे निकलवाना चाहती थी कि वो उनके बेटे में इंट्रस्टेड है लेकिन याओ यहाँ पर इंकार करने लगती है और बोलती है नहीं ऐसी बात नहीं मैं उसमें कैसे इंट्रस्टेड हो सकती हूँ वो तो मेरे एक बॉस है और मैं सिर्फ एक सबॉर्डिनेर और जितनी तारीफें उसने पहले की थी उसको काउंटर करने के लिए वो उसके कुछ बुरी बातें भी वहाँ पर बताने लगती है कि वो जुआन से बहुत जहरीला है वो उसे में पता नहीं क्या-क्या कर बैठता है ऐसा इंसान के साथ मेरा गुजारा कहा होने वाला उसने तो उसे एक poisonous, indifferent और toxic person में बोल दिया था लेकिन ये सब वो अपनी तारीफों को काउंटर करने के लिए कर रही थी मम्मी के सामने पर उसी टाइम पर पीचे से चियान भी पहुँच जाता है जो कि आदी बाते सुन लेता है अब हम भी तो वहां से निकल गई थी और उसके बाद याओ खड़ी हुई थी चियान के सामने जो उससे एक्स्प्लेशन माग रहा था उसे बहुत दुख हो रहा था कि याओ मेरे बार में इस तहां से सोचती है वह उसे मौका भी देता है खुद को एक्स्प्लेशन करने का पर याओ खुद को सही से डिफेंड नहीं गर पाती और इंडियन चियान को इतना हुस्सा आता है कि वह उसे अपने आफिस से बाहर निकाल देता है अब घर जाकर याओ काफी परिशान थी उसे तो ये भी नहीं पता था कि चियान ने कितरी बाते सुनी और कितरी नहीं सुनी अब वह उसे मनाने के लिए एक जबर दस्ता उसका फेवरिट डिनर बनाती है लेकिन उसके बाद देखती है तो काफी देर तक चियान वापिस से नहीं आया था बिचारी याओ वेट करती करती सो गई थी अब वह जब काफी देर बाद आफिस से वापिस घर आता है तो आते ही अपना बैग टेबल पर दे मारता है और उसी की ही आवास से याओ जाकती है वह उसे कहती है कि आपके लिए डिनर रेड़ी है लेकिन हो कहने लगता है कि मैं आप यहां से मूव कर रहा हूँ किसी डिनर किसी सब पर कोई जरूरत नहीं शायद कल तक शिफ्टिंग कंपनी आ जाएगी और मेरा समान यहां से उठा कर ले जाएगी याओ उसे रोकने की कोशिश भी नहीं करती बलके कहती है सर अच्छा है यहां पर चोटे से घर की बलाएगी अब आप अपने लक्जुरी विला में रहेंगे और चियान मेचारा तो इस इंतजार में था कि यह मुझे रोकेगी मनाने की कोशिश करेगी लेकिन याओ ने कुछ भी ऐसा नहीं किया था अब वो गुस्ते में कहता है कि जो ट्वाई मैंने तुम्हे दिया था मैं वो भी साथ लेकर चला जाओंगा वो तब भी कुछ भी नहीं कहती अब चियान बहुत अपसट होता है और सोय वे वुज उनको उठाता है और उसे दुबारा से डिसकुशन करने लगता है अपने एक फ्रेंड का नाम लेकर उसे दुबारा मश्वरे लेता है लेकिन फिर उसे भी डांट कर सुला देता है और फिर थोड़ी देर बाद उसी घर में चियान और याओ दोनों का आमना सामना होता है लेकिन वो खामोशी से अपने पने रास्ते निकल जाते एक दुसे से कोई बात नहीं करते लेकिन मन ही मन में लगता था कि वो दोनों एक दुसे से बहुत बाते करना चाहते हैं अब अगले दिर याओ आफिस में काफी सैड़ थी और बहुत लेट तक बैठी हुई थी उसने सोचा था कि जब तक चियान अपना सामान लेकर चला नहीं जाता मैं तब तक घर नहीं जाओगी और उधर चियान बेचारा वेट कर रहा था कि शायद याओ वापिस आजाए मुझे रोक ले मैं उसने मिले बगार ऐसे कैसे चला जाओ यहां से इसाब पैकिंग भी हो गई थी फिर भी उसने डिलिवरी बॉइस को वहाँ पर 30 मिन तक बिठाया हुआ था सरफ इंतजार के चक्कर में और बस फिर उसके वादों समान लेकर वहाँ से चला जाता है याओ काफी देर से आज घर लोटी थी और जैसे ही अंदर आई थी उसने जाते ही चियान का कमरा देखा था जो कि अब बिलकुल खाली और सोना सोना सपड़ा था ये देखकर उसका मूर बहुत आफ हो जाता है वो सैड सैड सी दिखाई दे रही थी और तो और जब अपना वो भरा हुआ फ्रिश देखती है तो सोचने लगती है कि अब मैं किस के लिए डिनर बनाया करूँगी तो बस बिचारी आज सिर्फ इंस्टेंट डूडल्स बनाकर बैठ चाती है और अपना टीवी देखने लगती है और दूसी तरफ हमें चियान को दिखाते हैं जो कि अपने बहुत बड़े से विला में बैटा हुआ था उसका विला बहुत ग्रैंड और बहुत शानदार था और वो जो कभी टीवी नहीं देखा करता था आज एक टीवी सीरियल देख रहा था याउने उसे लगता है आदत डाल ही दी थी और साथी साथ उसने याउवाला टॉय भी हग किया हुआ था लेकिन थोड़ देर बाद जब उससे रेयलाईज होता है कि मैं कितना चाल्डी शो रहा हूँ तो वो टॉय को साइट पर कर देता है वेल आम नेक्स टे वो जब आफिस में जाता है तो जाता है अपने कोलीक्स के पास वो लोक सारे उसे गुड मॉर्निंग कहते है थोड़ी देर तक वो याउ के डस्ट के करीव ही खड़ा रहता है और उसकी नदर पढ़ती है उसके लंच बॉक्स पर तो उसे पुरारी बहुत सारी यादे आने लगती है अक्सर याउ खाना बनाया करती थी और राइस इसी लंच बॉक्स में बैक कर दिया करती थी और बस उसी लंच बॉक्स पर उसने दज़र रखी हुई थी अपने लंच ब्रेक के लिए और उसके बाद जैसे ही लंच ब्रेक होती है तो बाओ बचारा अकेला रह गया था बाकी सब अपना लंच लेकर आये थे लेकिन इस से पहले कि बाओ याउ के साथ मिलकर उसका लंच खाने लगे वो तुरांथ ही उपर पहुँच जाता है और चियान उसको रोक देता है और कहता है तुम लंच नहीं कर सकती एक बहुत ही confidential document है जो कि express delivery से नहीं मंगवा सकता तुमने क्लाइंट से खुद जा कर उठानी है वो सोचती है कि लंच बाक्स ले जाती हूँ खाना रास्ते में खालूँगी लेकिन वो बोलने लगता है जी नहीं तुमें मील भी प्रोवाइड किया जाएगा कंपनी की तरफ से और तुम वोई अलॉइंस यूज़ करना अपना खाना खाने के लिए अब वो जाते जाते अपना लंच बाक्स बाव को दे जाती है चियान को देने की बजाए लेकिन इतने में बोस का वी आई भी लंच बाक्स भी रेडी हो करा जाता है और चियान आते ही वो लंच बाक्स बाव को दे देता है और उसके हाथ से याओ वाला लंच बाक्स खुद लेकर चला जाता है और यहाँ पर बाव तो इतना खुश हो रहा था उसे लग रहा था कि देखा, मैं हमेशा कहता था न, बॉस मेरी कितनी केर करते हैं इसलिए तो उन्होंने मुझे अपना लाच बॉक्स दे दिया वेल, अब वो याओ की याद में उसके हाथ का बना हुआ खाना खा रहा था जो के हमेशा तो से बहुत डिलिशियस लगता है अब उसके बाद वो जून उसके पास आता है और चियान से कहता है तुम्हें मैंने बहुत बदलाव देखा है पहले तुम अच्छे से सोते नहीं थे, अब बहुत अच्छी नीन आ जाती है काम करते हैं थोड़ा सा भी नाइस बरदाश नहीं करते अब मैं तुम्हारे सामने बैठकर एक ड्रामा देख रहा हूं तुम्हें कुछ बॉदर नहीं करता और पिर तुरांती उसे खियाल आता है उसकी आँखों में देख़र कहने लगता है कहीं तुम्हें प्यार तो नहीं हो क्या और तुम्हारा वो loved one तो नहीं जिसे तुम्हें बदला है लेकिन अब भी तक उसे याओ पर कोई शक नहीं हुआ था इतने में वो चैंक शी का जिकर करने लगता है और कहता है कि देखो याओ हमारे आफिस में कितने दिनों से आई हुई है कि तुमने उस पर नज़र रखी है कहीं उसका कोई रोमेंस या सीक्रिट रिलेशन्शिप कुछ ऐसा चक्र तो नहीं चल रहा अगर कुछ ऐसा है तो तुमने मुझे सबसे पहले इनफॉर्म करना है क्योंके देखो फ्यूचर में वो मेरी सिस्टर इनलाओ बनने वाली है मेरी साली हुई तो छोटी बेहन की तरह है उसकी केर करना मेरा फर्ज बनता है और उसके साथ ही वो उससे कहता है मुझे अपने विला की एक स्पेर की दे दो अगर कभी तुमसे मिलने के लिए आना हो तो मैं तुम्हें बिना बौदर की अंदर पहुँच जाऊंगा और फिर उसके बात हमें पता चलता है कि एक्षली उसने विला की चाबी इसलिए लिए है क्योंकि नेक्स्ट वीक चियान की बर्थडे है और उसके लिए वो लोग एक सर्प्राइज पार्टी प्रिपेर कर रहे हैं वो जून ने कुछ कोलीक्स को अपने साथ मिलाकर एक ग्रूप बनाया था और इसी ग्रूप में याओ भी शामिल थी वैल अब थोड़े दिनों बाद याओ कॉल करती है चियान को और कहती है कि सर आपसे important discussion करनी है although weekend है फिर भी मैं आपसे मिलने के लिए आना चाहती हूँ वो तुरंथ ही उसे अपनी location share कर देता है अब वो next एकदम ready होकर खड़ा हुआ था और बेस अबनी से इंतार कर रहा था याओ का कि वो क्या कहने के लिए आई है देखता है तो वो बहुत सुन्दर सा ready होकर आई थी वो दर्वाजा खोलता है और साथ ही उसे कहने लगता है किस बारे में discussion करनी है private या काम की वो कहती है private वो तुरांत ही बोलने लगता है हाँ मुझे पता है तुम यही कहना चाहती हो न कि मेरे जाने के बाद घर सुना सुना लग रहा है अब चाहे तुम कितने ही प्यारे कपड़े पहन गरा जो जितना भी सज़ज़ लो मेक अप कर लो मैं वापस तुमारे गर में नहीं आने वाला तुमने पहले मुझे रोकना था लेकिन याओ बचारी कुछ भी बोलती उससे पहले ही पीछे सारा स्टाफ खड़ा हुआ था जो कि उसे सर्प्राइस बरस्डे के लिए विश करने पहुचा हुआ था अब ये देखते ही चियान का मूट और भी खराब हो जाता है लेकिन सारे इंप्लॉईस बहुत खुश थे वो तो देख रहे थे कि उनके बॉस का विला कितना ग्रैंड और कितना संदर है चियान वूजून को ढांटने की कोशिश करता है कि तुम ऐसे ही इन सब को ले आए पिचालों ने वीकेंड्स पर रेस्ट करना होगा तुम उनसे डबल काम क्यों ले रहे हो लेकिन वो सब खुश होकर कहने लगते हैं कि हम तो आपका घर देखकर ही रिफ्रेश हो गए अब वूजून उनको बॉस के घर का विजट कराता है जो कि बहुत ग्रैंड था और उसके रूफटॉप पर एक स्विमिंग पूल भी था ये सब कुछ बिलकुल परीयों की कहानी जैसा लग रहा था अब उसके बाद वो सब बार भीक्यू पार्टी करने लगते हैं जो कि वूजून का आइडिया था लेकिन आइडिया थोड़ा डिजास्टर में बदल चुका था क्योंकि आज के दिन काफी गर्मी थी और वो लोग दिन के टाइम पर जिस तरह से लॉन में बैटे हुए थे सब को पसीने चूट रहे थे तो अब वापस में मशवरा करने लगते हैं कि कल का दिन तो थंडा साज गर्म हो गया तो क्यों रहा हम पीजा ओर्डर कर ले और अंदर बैठ के खा ले लेकिन जब तक पीजा आता उससे पहले ही चियान यहो को उस गर्मी से बचा लेता है और कहता है कि अंदर आओ तुमसे मने कुछ काम कराना है अग्रीमेंट में कुछ चेंजिस करनी है और वो तुम करोगी अब वो इसी बहाने से उसे अपने स्टडी रूम में लाकर बिठा देता है जहां पर इनवार्मेंट काफी ठंडा था जबके बाकी लोग काफी देर सडने के बाद फाइनली पीजा आने पर अंदर चले जाते है और फिर तोड़ी देर बाद हमें पता चलता है वो जून ने ये सारा इतना बड़ा सर्प्राइज किसके लिए रेंच किया था एक्शली उसका अपना भी एक मकसद था और वो ये था कि वो इसी बहाने चैंक शी को इन्वाइट करना चाहता था जो कि उसने चियान की बहाफ पर कर भी दिया था वो बोलता है कि मैं उसे जितने मी मिलने की कोशिश करूँ वो आती ही नहीं तो इसलिए तुम्हारा बहाना यूज किया तुम मेरे ब्रदर नहीं हूं क्या इतने में चियान उसे मैसेज दिखाता है और कहता है देख लो उसने इंकार कर दिया और मैसिज पर भी बिर्थ्डे विश कर दी थी यह देखते ही वो जोनका मूड आफ हो जाता है चियान बोलता तुमने मुझे पहले क्यों नहीं यह सब शेयर किया तो वो कहने लगता है तुम्हारी लिए सरप्राइस बिर्थ्डे पार्टी थी कैसे बताती था वैल अब चियान जाकर स्टडी में बैट जाता है यहाँ पर एक्शली वो याओ को देखने के लिए बैटा था और बुक भी उसने उल्टी पकड़ी हुई थी याओ से कहती है कि सार मैं अकेले ही काल लूँ ही आप सब के साथ बैठे वो आपकी बुक आपने उल्टी पकड़ी हुई है लेकिन फोड़ी देर बाद उससे नजरें चुराक वो बुक भी सीधी कर लेता है अचली वो भार भार याओ को देखके जा रहा था अब थोड़ देर बाद याओ याओ याँ पर सो भी गई थी अब वो उठती है और उसके बाद बास के लिए एक गिफ्ट लेने चली जाती है वो आती है और कहती है सब आपको गिफ्ट दे उससे पहले ही यह मैंने आपके लिए स्पेशल प्रिपेर किया है तो आपको देने के लिए पहुँच गई यह देखकर वो खुद बाहर चली जाती है जबकि अकेले में चियान एकसाइटेड होकर उस गिफ्ट को खोलता है वो देखता है तो अंदर एक शेंपेन बाटल थी और साथ ही एक कार्ड पर लिखा हुआ था वो सोचना लगता है कि लड़की इतनी बोल्ड है मैंने सोचना भी नहीं था अब थोज़ देर बाद चियान बाहर आता है तो पता चलता है कि वो जो उन्हें ड्रिंक किया हुआ है और चैंक्शी वाला गाम भुलाने के लिए वो काफी ज़दा ड्रंक भी हो चुका था यहां पर चियान कहता है आई थिंग आप पार्टी ओवर होनी चाहिए लेकिन वो जो उन्हें लगता है नहीं नहीं बच्पन की याद में क्यों आज हाईडन सीख खेली जाए और सारे की सारे लॉयर्स भी साथी रैडी हो जाते हैं अब वो जो नहीं सारों को टास्क दिया था कि आपका बॉस चियान चुपेगा और जो जाकर उसे तलाश करेगा उसे 10,000 का इनाम मिलेगा अब हर कोई अंदर जाकर चियान को तलाश करने में लगा हुआ था वो लोग घर का कोना कोना चान मारते हैं लेकिन कुछ समझ नहीं आ रही थी चियान घांग गया होगा इतने में याव को याद आता है कि चियान ने एक दफ़र उसे बता आता कि उसके विला बे भी एक रूफ टॉप है जहांबर बैटना उसे बहुत पसंद है अक्सर वो वहाँ बैटकर काफी पिया करता है तो वो तुरांध ही उपर चट की तरफ जाने लगती है जब कि दूसी तरफ हमें दिखाते हैं कि उनके आफिस के दो लाइर्स जिनकराम, यू और टैंग था उनकी भी लगता है आपस में सैटिंग हो नहीं वाली है उदर चियान भी एक्शली रूफ टॉप पर ही बैटा हुआ था और याओ के साथ अपने बिताय हुए समय को याद कर रहा था जब उसके साथ एक दफ़ा वो मॉबाल करी में बैट कर फीट बात ले रहा था अब जैसे ही दर्वाजा खुलता है तो चियान देखकर सर्प्राइस ट्राइग या था जैसा कि उसने एक्सपेक्ट किया था पैसे ही वहाँ पर याओ आई थी और वो आते ही कहती है कि सर्फ आप कहीं भी जुप जाएं मैं हर जगा आपको तलाश कर लूँगी और उसके ये वर्स चियान के दिल को जूग गए थे अब वो एकदम रॉमेंटिक स्टाइल में उसे कुछ बोलना ही वाला था कि वो कहने लगती है दस हजार मैंने जीत लिए और जाकर अनौस्मेंट करने लग जाती है अब वो जोनों से दस हजार का प्राइस दे देता है और फिर उसके बाद यहां पर चियान उससे कहता है कि तुमने मुझे ढूंडा और आज मेरी बॉत्रेपी है तो ठीक है तुम विनर हो तुम्हें मैं एक विश ग्रांट करता हूँ जो भी मांगोगी मैं पूरा करूँगा अब यहां पर याओ कहने लगती कि सर आप इस बात से मुकर नहीं सकते वो भी एक्साइटी डोकर कहता है चाहे जो भी मांगो तुमारी मर्जी उस बशारी को तो बहुत आशा थी कि अभी मुझसे कोई रोमेंटिक बात करेगी या पिर वापस घर जाने को कहेगी कि मैं वापस शिफ्ट हो जाऊ लेकिन वो उससे कहती है प्लीज सर मेरी सैलरी बढ़ा दे और अफकॉर्स ये बात सुनते ही चियान को घुसा आ जाता है वो कहता है सपनों में देखती रहो सपने वैल इतने में वहाँ पर केक आ गया था और केक काटते समय यहाँ पर चियान विश भांग रहा होता है जिन्होंने उसका इतना साथ दिया और फिर कहने लगती है कि उसके बाद मैं अपने बास चियान को भी थैक्स करना चाहती हूँ लेकिन बताती है स्टार्ट स्टार्ट पर जब मैं मिरी थी तो मैं सोचती थी कि बस ऐसे ही बास का तुक्का लगा हुआ है तब ही तो इनको इतनी हैवी वेजिस मिलती है इनमें कोई खास बात नहीं है बलके मुझे बहुत एनॉइंग लगते थे लेकिन थोड़ा समय बिताने के बाद मुझे पता चला कि ये कितने कौालिफाइड है और यहाँ पर जब वो आकर बास को टोस्ट करती है तो उनके कपड़े भी गंदे हो गए थे यहाँ पर चियान अब उठता है उसे ड्रंक देखकर चुप चाप अपने कपड़े बदलने के बाहरे अंदर चला जाता है जबके बाकी सारे कौलीक्स को लग रहा था कि याओ आज आग से खेल रही है चियान अंदर जाकर सोचना लगता है कि इस गिफ्ट की खातर जो तुमने मुझे दिया है मैं तुम्हें माफ करता हूं याओ जबके बाहर सारे लॉयर्स अपस में मजाख करने लगते है यहाँ पर वो आज अपने बहुत वूजून से पूछते है कि हमने एक लॉयर लियांग के बारे में सुना है वो भी आपकी युनिवरस्टी से थी और युनिवरस्टी टाइम में लगता है कि आप उनके पीछे पीछे चलते थे लेकिन वो जून साफ मुकर जाता है और कहता है ऐसी हरकत तो मैं कारी नहीं सकता मैं तो अपने स्टडिस को लेकर बहुत सीरियस रहता था शायद चियांग में ऐसा किया होगा तो इसलिए मेरे पीछे मताना ये क्वेश्चन लेकर आएदा जबकि यहां पर याओ जाकर वू जून से अकेले में एक क्वेश्चन करने लगती है वो ड्रॉक थी तो जाकर चियांग के बच्पन के बारे में पूश्चन लगती है कि क्या उसे बुली बॉइस तांग कर से यहां में वू जून भी हरान था कि तुम्हें ये बात कैसे बता है लेकिन ड्रॉक होने की वज़ा से कोई भी एक दूसरे की बातों के जादा खोर नहीं कर रहा था इतने में उपर से चियांग आ जाता है और वू जून को याउसे अकेले में बातें करता देख अपने पास बुला लेता है अब बाकी सारे कोलीक्स तो वहां से वापिस चले गए थे जबके वू जून से शर्माते शर्माते चियांग बोलने लगता है हाथ में उसे वही कार्ड पकड़ा हुआ था जो कि याउने उसे वाइन के साथ दिया था वो उसे कहने लगता है कि देखो फीमिल सबॉर्डिनेट से फासला रखा करो क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे लिए कोई ना कोई फॉल कर चुका है और वो हमारे कुलीक्स में से ही है अब ये सुनते ही वो जो उन जो पहले ही ड्रंक था उसे करीब आकर नसीहते करने लगता कि तुमने कम ड्रिक करना था हमारे ओफिस में ऐसी वैसी कोई बात नहीं और चियान बिजारा सोचता है इससे बात करने का कोई फायदा नहीं और उसके बाद हमें दिखाते हैं दो और करेक्टर्स को जिनके नाम टैंग और यू है और वो भी आज फायनली एक कपल बन गए थे जबके चियान बिजारा जब सोने के लिए ज़ा रहा था तब भी यही सोचे जा रहा था कि याओ इतनी मोल्ट कप से हो गई जो से यही कह रही थी कि बस मैं आपको एक बेबी देना चाहती हूँ अब यह सुनते ही चियान शर्मा जाता है कि मैं भी सब के लिए रैटी नहीं हूँ और इतने वे वो उसे नाराज होकर जा रही थी कि यहाँ पर चियान उसे मनाने की खातिर बैट से ही गिर जाता है और उसे पता चलता है कि वो तो एक सपना देख रहा था जबकि उधर याओ आधी रात को उटकर पानी पी रही थी और वही बेर उसे याद आता है कि मैंने कल ड्रंक होकर चियान को कितना कुछ बोल दिया था और तो और ड्रिंग उसके कपरों पर भी गिरा दी थी अब बस उसे यही लगता था कि कल जैसे ही वो जून हंग जाएगी फारण ही फायर कर दी जाएगी अब next morning जैसे ही चियान उठता है वो एक message करने वाला था काप के बारे में याओ को लेकिन तुरंथ ही उसे उसका gift याद आता है जिसमें कार्ड में उसने क्या लिखा था ये सोचते ही वो awkward feel करने लगता है अब वो चुप चाप office चला गया था और वहाँ पर उसे आज फिर से sun glasses लगाए हुए थे क्योंकि कल रात उसको फिर ठीक से नीद नहीं आई थी और dark circles दुबार आ चुके थे अब थोड़ी देर बाद उसे वूचन बताता है कि आज मैंने सारे employees के लिए एक lecture arrange किया है जिसमें उनको ये brief किया जाएगा कि अपनी love life को और अपने गाम को वो कैसे balance रख सकते हैं और फिर थोड़ी देर बाद याओ वहाँ पहुँचती है पता चलता है कि आज तो लेट हो गई थी वो भी तुरान थी वो lecture लेने जा रही थी लेकिन चियान उसे रोक लेता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि ये office romance के खिलाफ कोई भी बात सुने लेकिन वो जो जबरदस्ती उसे वहाँ भेश देता है और चियान से कैसा है तुम्हारी काम में help मैं करा दूगा अब चियान भी वहाँ पहुँच जाता है वो लेडी बहुत सारी बुराईयां कर रही थी कि office romance के कितने सारे नुकसानात है लेकिन यहाँ पर चियान उनको इंटरप्ट करता है और कहता है कोई बात नहीं अगर एक ही छट ले काम करते हैं आपका लवर आपके साथ हो तो आप बहुत सारा टाइम बचा भी सकते हो और अब की बार वो office romance के फाइदे गिनवाने लग जाता है अब वो टीचर यहाँ पर यहाँ से पुछने लगती है क्या आपका ख्याँ ख्याल है इस बारे में तो वो कहती है कि मेरे ख्याल से मैं टीचर से अगरी करती हूँ अगर काम और लव दोनों साथ साथ चलता रहे तो अच्छी बात है लेकिन अगर अपने लवर से ब्रेक अप हो गया तो आपका मन नहीं गरेगा अपने काम वाली जगा पर जाने को भी अब ये सुनते ही चियान को काफी घुसा आता है और वो मूड खराब करके वहां से निकल जाता है अब चियान इंटरनेट पर सर्च करने लगता है कि एक फीमेल को लीग ने अगर आप से लव कनफेस किया और उसके बाद वो बिलकुल अज़ान मन रही है तो इसका क्या मतलब है उसको ये ही रिजल्ट मिला था कि शायद वो आपकी तरफ से कोई इनिशियेटिव चाहती है अब शर्मा रही है अब सब कुछ उसी रिजल नहीं करना आप भी पहल बढ़ाएं आप भी कोई स्टेप उठाएं या पिर ये भी हो सकता है कि वो आपकी भावनाएं जगा कर प्लेइंग हार्ट टुगेट ये खेलना चाहती हो अब इतना में याओ वहाँ पर आ जाती है उसके कॉफी लेकर वो उसे कहती है कि सार आप आज बहुत परिशान दिखाई दे रहे हैं और खोए-खोए भी लग रहे है अगर आप कहें तो आज मैं आपके लिए डिनर प्रिपेर करूँ मैंने आपसे एक इंपोर्टन बात भी करनी है चियान को लगने लगता है कि एक रोमेंटिक सा डिनर ग्रियेट करके मेरे से ओफिशल अपना लव कनफेस करना चाहती है कहता है ठीक है अच्छा एट्मोस्फिर भी होना चाहिए इस तरह की बात करने की ने तो क्यों ना एक रेस्टरान डिस्कवर करें अच्छा सा तो वो कहने लगती हाँ सही है सर लेकिन मैंने तो केस ही डिसकस कर रहा है अब ये सुनते ही चियान सर्प्राइज ड्रह जाता है कि तुमने मुझे से केस के बारे में बात कर ली है तो वो ये कहकर उसे वहाँ से बाहर निकाल देता है कि कभी अपने प्राब्लम्स खुद भी सॉल्फ कर लिया करो छोटी बच्ची हो क्या अब दूसी तरफ हमें शी को दिखाते है उसने एक नई जगा पर अपना घर ले लिया था शायद उसने मिंग के डर से अपनी जगा से मूव कर लिया था लेकिद यह बात वो याओ को नहीं बताती लेकिद जब बाहर नौक होती है तो वो तुरंथ ही परेशान हो जाती है कि अब यहाँ पर कौन पहुंच किया लेकिद कोरियर देखकर उसे तसलिय हो जाती है कि अभी तुम्हें सेफ हूँ लेकिन याओ ने ये बात नोडिस कर ली थी और उसके बाद उसने चैक शी से ये बात उगलवा भी ली थी वो कहती है कि तुम इस तरह से मूव कर रहे ही, क्या जरूरत थी तुम मुझसे ये बात शेयर कर सकती थी, मैं बड़ी हो गई हूँ लेकिन शी कहती है कि एक्शली मैं शांती चाहती हूँ अगर यहां पर भी वो मेरे पीछे आया या मुझे उसने हरास करने की दुबारा कोशिश की तो फिर देखना अब की बार मैं खामोश नहीं बैठने वाली लेकिन नेक्स्टी डे वो जून जाकर यहां उसे पूछने लगता है कि आजकल मैं शी से कॉंटक्ट नहीं कर पा रहा नहीं वो अपने घर के बाहर नज़र आती है वो कहां गई है अब यहां उससे कुछ कहना भी नहीं चाहती थी क्योंकि उसे पता था कि शी जान बूच कर वहां से मूव कर चुकी है वो बहाना लगा देती है कि शादो किसी बिजनस ट्रिप पर गई होगी लेकिन वूजून के बार बार पूचने पर वो उसे बता देती है कि उसने घर वहां से शिफ्ट कर लिया है अब वूजून को लगता है कि शायद वो मेरी वज़ा से परेशान थी वो कैसा है ठीक है शी को मेरा वैसेज दे देना कि उसे मेरी वज़ा से परेशान होने की कोई जरूरत नहीं मैं हादा उसे कब भी कॉंटेक्ट नहीं करूगा मेरी वज़ा से वो कहीं भी मूव ना करे वो बिचारा काफी डिस हार्ट भी दिखाई दे रहा था अब याओ उपने घर पर काम कर रही थी चियान उसे कॉल करता है और एक बहाने से कहता है आशकल मुझे तुम्हारा काम बहुत पसंद आ रहा है और इसलिए मैं तुम्हें एक मील पर ट्रीट देना चाहता हूँ लेकिन आगे से याओ कहती है सर किसी और दिन से आज तुम्हें बहुत मिज़ी हूँ और उसकी बातों को इगनोर करती हुए फोन ही कार्ट देती है अब इससे चियान को तो कन्फरम हो जाता है कि ये प्लेइंग हार्ट टुगेट मुझसे खेल रही है एक तरफ कार्ट पर मुझे लव यू लिखती है दूसरी तरफ मुझे गर गरने की कोशिश करती है वेल अब नेक्स्ट डे ही यहाँ को एक बात पता चलती है और वो ये थी कि उसके फ्रेंड टिंग टी उसके साथ उसके हस्बन ने चीट किया था और उसे जब मैरिज सर्टिफिकेट बनवा था वो भी फेक था वो बिचारी तो अपनी मॉर्निंग सिकनेस की वज़ए से उसके साथ नहीं जा सकी थी और वो एक फेक सर्टिफिकेट लाकर उसे दे चुका था जो उसे अब रियलाइज हुआ था जब वो डिवोर्स के रिफाइल करने वाली थी अब टिक टिक और भी परिशान हो जाती है क्योंकि उसे लग रहा था कि वो स्टार्ट से ही एक फ्रॉड था उसने मैरिज को भी एक फ्रॉड बना दिया और ये सारा कुछ वो सिर्फ और सिर्फ उसका पैसा आथी आने के लिए का रहा था और उस घर की सारी डाउन पेमिन टिक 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 नहीं पे कर दी थी अब जाओ बिचारी सी केस को लेकर काफी परिशान थी और रात पर इसी परीवों रिसर्च करती रही थी नेक्स मार्निंग जब वो आती तो बहुत लेजी लेजी दिखाई दे रही थी यहाँ पर बाव उसे एक काफी भी देता है उसे फ्रेश करने के लिए यह सारा कुछ चियान भी देख रहा था अब यहाँ थोड़ी देर बाद चियान के पास आती है और उसी केस के बारे में डिसकेशन के ले लगती है लेकिन इसे बीच उसे खुदी बहुत जबरदस्ता कोई आईडिया आ गया था जिसे लेकर वो बहुत कुछ हो दी है और तुरंध दीवान से भाग जाती है और जियान बेचारा तो बस तरस्ता रह गया था उसे बाते करने को अब यहाँ तुरंध ही चली जाती है और टिक को बताती है किस तरह से वो यह केस जीच सकती है और उसे वो घर भी बिन सकता है और ये सुनते ही टिंग भी कुछ हो जाती है वह सुक्षन लगती है कि वाके याओ अब लॉक की फिल्ड में काफी आगे बढ़ चुकी है अब आज याओ काफी कुछ नदर आ रही थी धर जाकर वो अपने एक जबरदस्ता डिनर भी बनाती है और उस दिनर की वह एक फोटो बना लेती है और यही फोटो से अपने स्टेटिस पर भी लगा दी थी जो कि चियान भी देख लेता है और यह देखते ही उसे याओ के हाथ का बना खाना बहुत याद आने लगता है चियान जाता है और जाकर वो जून के घर पर बैट जाता है और वो भी लेट नाइट अब वो उसे भी सोने नहीं दे रहा था और साथी साथ ड्रिंक भी किये जा रहा था वो जून जब उसे बार बार पूछता है तो फिर वो बताने के लिए रेडी हो जाता है कहता है एक्षली रिलेशन्शिप का इशू है वो पूछता है किसका तुम्हारी लाइफ में क्या लियांक जिरान ने दुबारा से तुम्हें कनफेस किया यह उसी लॉयर की बात थी जिसके बारे में कल भी रियूमर्स पहरी हुई थी और बाकी कुलीक्स भी बात कह रहे थे वो जून को तो उसी के बारे में शक होने लगता है लेकिन चियांट कहता है मैं अपने बारे में नहीं कह रहा हूँ मैं अपने एक फ्रेंट की बात बता रहा हूं तुम्हें उससे किसी लड़की ने कनफेस किया लेकिन उसके बाल वो ऐसे स्ट्रेंजर सी बन गई है कोई मूव ही नहीं लेती और रही कुछ रिस्पॉंस करती है बिल्कुल अजान है जैसा ऐसा कभी हुआ ही रहो लेकिन आगे से चियान कैता मेरे फ्रेंट की बात है यह मेरी नहीं और वैसे भी मेरे फ्रेंट का एक स्टाइल है एक स्टैंडर्ड है उसकी बॉटम लाइन यह है कि वो कभी किसी लड़की को चेज नहीं करेगा तो वूजुन उसे कहता है ठीक है डारेक्टली नहीं कह सकते तो कोई इंडारेक्ट उस लड़की को हीट ही दे दो कि तुम उसे लाइक करते हो और ये आइडिया च्यांट को पसंद आता है वो इसी बारे में सोचने लगता है जबकि वूजुन नेक्स्ट ही डे तो नहीं चला गया हमारे च्यांट के पास लेकिन हो कहने लगती कि सर अगर कोई कनफेशन बॉक्स गया होता तो अब तक क्या कोई रिस्पास नहीं आना था बॉस ने तो पुरा का पुरा आफिसर पर उठा लेना था इसका मतलब है कैसा कुछ भिगरबर नहीं हुआ जबकि उधर चियान अपनी बहुत सारी हिम्बत जुटाता है और उसके बाद याओ को अपने कमरे में बुलाता है उससे कहता है कि मैंने बिस्टे वाले दिन तुमारी थॉर्ट्स तुमारी गिफ्ट सब कुछ एकसेप्ट कर लिया है हाँ लेकिन इस बारे में भी फैसला नहीं किया मैं तुमें सोच के बताऊंगा वो शर्माते शर्माते इंडारेक्टली उससे एक पॉजिटिव सिगनल दे रहा था जबकि याओ बहुत खुश हो गई थी और कहती सर आपने मुझा इतना खुश कर दिया कि आप सोच भी नहीं सकते आपको मैं इतना खुश इतना सैटिस्फाय रखूँगी कि आप हैरान रह जाएंगे अब इसको चियान अपने फेस पर एक मिस्टीरियोस से स्माइल सजाए शर्माते शर्माते सुन रहा था लेकिन इतने में याओ कहती है वैसे सर आपने कितनी मेरी सैलरी बढ़ाने के बारे में सोचा तैन परसंट ये ट्वंटी परसंट अब ये सुनते ही चियान दोबारा से घुस्से में आ जाता कि मैं कोई बात कर रहा हूँ और इसको अभी तक सैलरी इंक्रिमेंट के बारे में पड़ी है लेकिन याओ बजारी ने तो उस दिन सिर्फ इतनी ही थौट्स अपनी सामने रखी थी कि मेरी सैलरी इंक्रीस कर दे अब चियान उसे कोई भी बात एक्स्प्लेइन कर था उससे पहले इंबाव एक केस लेकर अंदर आ जाता है और उसके बाद चियान का सारा मूट रूइन हो गया था वो तो नो कोई कैमरे से बाहर निकाल देता है जबके बाहर आकर याओ सोचन लगती है कि आजकल बहुत बहुत बिस्टीरियस दिख रहे हैं एकदम खुश होते हैं एकदम घुस्ते में आ जाते हैं और साथे साथे उसे ख्याल आता है कि गिफ्ट बॉक्सेज में कुछ मिक्स हुआ था और सर ने अभी कहा बिस्टे वाले दिन तुभारे गिफ्ट्स हैं तुभारे थाट्स और बस यही सही उसके मार्ण में कुछ क्लिक कर जाता है कि गहीं मेरे वाला गिफ्ट करी गलत तो रिसेंड हो गया अब वो जाती है सीधा चियान के पास और कहती सर उसने जो आपको गिफ्ट्स मिले थे कि अवेरा गिफ्ट आपको पसंद आया वो शर्मा के कहता है हाँ आया तो सही और साथी वो पूछती जो कार्ट पर लिखा था वो अब वो शर्मा कर कहता है कि मैं थोड़ा रिजर्वड इंसान हूँ इसके बारे में अभी कुछ भी नहीं बोल सकता और बस उसे समझ आ गई थी कि कोई न कोई कार्ट उससे होच चुका है तो वो ऐसा करती है कि अपने बास के विला पर चली जाती है बाउ की जगा चोरी चोरी वो चली गई थी और वहाँ जाकर वो ये गिफ्ट बाक्स देखती है जो कि आज भी से संभाल कर रखा हुआ था और उस पर लिखावा था I love you और मैं तुमारे साथ एक बेबी चाहती हूँ अब इससे पहले के याओ किसी शौक में जाती उससे पहले यूसे वाज़े आने लगती है एक्शली चियान के मम्बी डैडी आज उसके विला पर उसके कमरे में आ रहे थे स्टडी को सजाने के लिए वो तुमारे जाकर पर्दे के पीचे चुप जाती है लेकिन थोड़ देर बाद मम्बी आती और पर्दा हटा देती है और अब याओ वहाँ पर पकड़ी गई थी और दोर मम्बी जब उसके हाथ में तपड़ा सा बॉक्स देखती है तो तुरांथ ही खोल लेती है और उसमें जो कुछ लिखावा था वो उन्होंने भी पढ़ लिया था और ये सब देखते ही वो फॉरण ही चियान को भी भुला लेती है वही पर ही और उन दोनों को एक साथ बिठा देती है अब याओ दो यहां पर इतनी घबराती है कि वाश्रूम का बाना लगा कर निकल जाती है लेकिन मम्बी इन्वेस्टिगेशन करने लगती है जयान वो लगता है कि मम्बी को सब कुछ पता चल चुका है तो वह कहता है मम्बी इसी नहीं मुझे चेंस किया था और यह मुझे कोई छोड़ी छोड़ी सी क्यूट क्यूट सी अपनी फेलिंक्स कनवे करती रहती थी और साथी साथ वो सारी बाते मम्बी को बताने लगता है कि किस तरह से मेरी केर करती थी मेरे लिए खाना बनाती थी पारिज लेकर आती थी मेरे लिए शौफर में बुला दिया करती थी और तो मेरी बोत्रे पर इसमें मुझे एक गिफ्ट दिया जिसमें इसमें से अपना लव कटफेस किया मैं फाइनली इसके इतनी ज़दा परसिस्टेंस से बुफ हो चुका हूँ और जैसे ही यहाओ वाश्रूम से बाहर आती है पम्मी उसके पास जाती है और उसके हाथ में एक कंगर पहना लेती है बिल्कुल ऐसे ही जैसे सासुमा अपने होने वादी बहु को आशरवात दे रही हो अब सारा रास्ता चियान भी उसे कह रहा था कि मैं तुम्हारी करेज को अप्रिशियेट करता हूँ और अब तुम्हें शर्माने की यह जिजखने की जरा भी जरूरा नहीं मैं इस बारे में सीरियसली कंसीडर कर रहा हूँ या उसे एक्स्पेंड करने की कोशिश भी करती है और उसे ये भी लगता है कि बहुत मुझे लाइक करें ये तो इंपॉसिबल है कहीं है मुझे से प्रैक तो नहीं कह रहे है बिर्थरे पर मैंने गल्ती से ये गिफ्ट उनको दे दिया इसकी वज़े से वो मैंसे बदला ले रहे होंगे तो वो से कह देती है कि सरेक्शले एक मिस्टेक हो गई थी मैनुफैक्चरर से मैंने तो कार्ट पर लिखने को कहा था कि वेक मी रिच टेक मी फ्लाइं लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा वैसा लिख दिया है तो उत्रांती याओ को ये बात बता देता है याओ को शी को लेकर काफी परेशानी हो रही थी तो यहाँ पर चियान उसे सास लेकर उसके घर की तरफ बढ़ जाता है ताकि मिंग उसे डिस्टर्म ना कर सके लेकिन वो उस टाइम पर उनके घर से जादा करीब था तो वो तुरांती उस बिल्डिंग में पहुँच जाता है शी तो बहुत रोकती है लेकिन फिर भी मिंग जबरदस्ती उसके कमरे में गुसा चला आया था शी ने मिंग को यहाँ पर मारा भी था उसे खुद से दूर करने की भी कोशिश की थी लेकिन यहाँ पर मिंग उस पर हमला कर देता है लेकिन एंड टाइम पर वो जूर वहाँ पर पहुच गया था जो कि बहार एमरजनसी का अलाम बज़ा देता है और मिंग के दरवाजा खोलते ही वो अंदर गुसता है और जाकर शी को हग कर लेता है अब यहाँ पर मिंग ने वो जूर से मार भी खाई थी वो इस बात का इशू बढ़ाने लगता है और कहता है कि मैं तुम दोरों को बदराम करके रख दूगा और वो यह भी कहता है कि इस सब की वज़ा से जूर हंक को भी पे करना पड़ेगा लेकिन शी उससे रेकॉर्ड दिखा देती है उसने अपने कमरे में CCTV फूटिज लगाई हुई थी जिसकी वज़ा से अब मिंग को पता चल जाता है कि उसकी आकात क्या रह गई है और यहां पर वूज़ूर भी उससे कह देता है कि अपने कपड़े पक्ड़ो और यहां से निकलो और उसके बाद शी उसे हक कर लेती है उसे वूज़ूर को वहां पर देखकर बहुत खुशी हुई थी और थोड़े दिर बाद वहाँ याओ और चियान भी पहुंच गए थे अब उसके बाद याओ को चियान उसके घर पर छोड़ देता है लेकि थोड़े दिर बाद आता है और उसके नहीं खाना भी लेकर आया था और आज के दिन वो खुद अपने हाथों से याओ को प्राउंस पील भी करके देता है एक्शली उसे याओ की बहुत फिक्र हो रही थी कि ये शी को लेकर परिशान होगी अब थोड़ देर बाद वहां भर बातें करते हुए याओ को ख्याल आता है कि रात बहुत हो गई है वो चियान से कहती है सर आपका घर बहुत दूर है आप कब तक चले जाना चाहिए कल सुबा अपने काम पर भी जाना है और ये सुनते ही चियान को भी घुसा आ जाता है कि तो मुझे घर से निकाल रही हो और चुप जाब वहां से चला जाता है अब उसके चले जाने के बाद याओ बहुत मुश्किल से अपने हाथ से वो ब्रेसलेट उतार थी है जो कि उसके होने वाली साथ सुमानें उसे पहना दिया था और फिर वो लेट कर सोचने लगती है कि जो बात चियान ने मुझे कहीं थी क्या वाकिए वो मेरे बारे में सीरियस हो रहा था या पिर वो इससे बदला ले रहा था मुझे प्रैंक कह रहा था वो एक्शली यही सोचती थी कि चियान तो बहुत बड़ा और बहुत उंचा इंसान है और मैं एग आहम सी लड़की मुझे तरह नहीं सोचना चाहिए मैं उसके काबल कैसे हो सकती हूँ और दूसरी दरफ चियान बिचारे को आज फिर से नीद नहीं आ रही थी जबके उधर वूजन बिचारे को कल के वाक्या की वज़ा से पैर पर चोट लग गई थी उसे चियान दो वीलचियर गिफ्ट में भीड़ता है लगता है कि तुम्हें बेरे इतना कुछ किया है कि मुझे कभी-कभी लगता है कि मैं तुम्हारे एश्वारी की सदापर काइम करना चाहते हूँ अब वोजन उसे समझाने की गोशिश करता है कि प्यार में कोई भी उपर कोई परीची नहीं होता यह सिर्फ फिलिंक्स की बात है जो मेरी तुम्हारे लिए सिंसेर है जिन्दगी बहुत लंबी है और हम दोनों को एक गुस्टे का साथ चाहिए अब इतना बोलकर वो आगे बढ़ता है उसे किस करने के लिए लेकिन उसी टाइम पर उसका हाथ वीलचेर पर लग जाता है और आटोमेटिक बदन उसे गुमा के राख देता है जिबकि उधर याओ नेक्स दे वही ब्रेसलिट लेकर आ जाती है चियान के पास कहती है सौरी ये ब्रेसलिट आपकी मम्मी का आप उनको वापिस कर दे मुझे लगता मेरा इस पर अधिकार नहीं और इतने में याओ को उसकी मम्मी ही कॉल आती है जो कि उसे कहती है कि उस चियान बदमाज से तुम टे ब्रेक अप कर लिया ना और याओ कहने लगती है येस मम्मी ऐसा ही है तो मम्मी कहती है ठीक है फिर आज तुम से मिलने के लिए कोई स्पेशल इंसान आ रहा है और वो था उसका बच्पन का फ्रेंड उसका नाब शोय था और मम्मी जैसे उसके लिए एक ब्लाइंड डेट अरेज कर रही थी और मम्मी ने शोय कि उसको फोटोस भी पेश देती जो कि पीचे से टैंक देख लेती है और टैंक ने तो वो देखते ही शोरी बचा दिया था कि हमारी याओ ब्लाइंड डेट पर जा रही है याओ ने तो अपने मम्मी को मैसेज करके बता दिया था कि आज मैं बहुत बिजी हूँ इसलिए कहीं नहीं जा सकूँगी और मम्मी भी ओके कह देती है याओ तो आज जल्दी छुटी लेकर आफिस से चली गई थी जबके थोड़ी देर बाद आफिस में एक पार सल आता है बहुत ही सुन्दर फ्लार्स थे जो कि याओ के नाम पर एक मिस्टर शोय ने भीजे थे अब सारो आफिस यही गॉसिप्स कर रहा था कि उसके ब्लाइंड डेट वला रड़का कितना रोमेंटिक है कि चियान को घुसा आ जाता है और वो सारों को डांट कर उनकी जगों पर बिठा देता है उदर याओ जैसे ही अपने फ्लैट्स के बाहर पहुँचती है तो पता चलता है कि वहाँ पर शोई पहले ही खड़ा है उसकी ममी ने कहा था कि आज मेरी बेटी को काम है वो बिजी होगी कहीं बाहर डिनर पर नहीं जा सकेगी इसलिए घर का पता दे दिया तो तुम बहीं बहुँच जाना तो अब याओ भी उस बिन मुलाए महमान को उपर लेकर आ जाती है याओ ने खुदी डिनर प्रिपेर किया था जो कि देखकर शोई बहुत खुश हो जाता है उससे लगता था कि याओ देखो काम में भी इतनी अच्छी है और घर के काम भी कितने अच्छे से संभाल लेती है यहाँ पर शोई उसे बताता है कि उसकी कंपनी का हेड़कॉर्टर यहीं पर है और अगले महीने से वो अपनी ट्रांसफर इधर ही करा रहा है और वो यह भी कहता है मैंने सुना था तुम्हारा पिछला बोईफरंड एक लफरंटर इंसान था अच्छा वो तुमने ब्रेक अप कर लिया क्या तुम्हें आगे के बारे में सोचना चाहिए मैं अभी सिंगल हूँ और तुम भी अभी वो यहीं बाते कर रहा था कि अचानक चियान कमरे से निकल आता है और कहता है कितरा शोह मचाता है यह इंसान और उसे देखकर जहां याओ हैरान थी वहाँ पर शोह का तो और भी बुरा हाल था यहाँ पर याओ कहने लगती है कि यह मेरा फॉर्मर रूमेट था कुछ सामान रहके आशाद वही लेने के लिए आज यहां पर आया होगा लेट हो गया इसलिए गया नहीं और चियान वो तो शोह को देखकर लगता है आग बगोला हुआ हुआ था और उसने पहले से ही फैसला कर लिया था इनकी ब्लाइन डेट को रूइन करके ही रहेगा यहां पर शोह जो भी बात याओ से करने की कोशिश करता था चियान उसे काउंटर कर देता था और हर बात में वो शोह को नीचा दिखाने की कोशिश करने लगता था यहां पर याओ भी काफी awkward फिल करती है अब एक दफ़ा याओ वहां से उठकर जाती है तो पिछे शोह कहने लगता है कि मिस्टर क्या आप याओ को लाइक करते हैं या फिर अगर ऐसा नहीं है तो यह किनन याओ की आप से कोई दुश्मनी रही होगी तब ही आप इसकी blind date को ruin कर रहे हो उन दोनों की नजरों में एक दुश्मनी थी लेकिन जैसे ही याओ आती है वो दोनों ही सीधे होकर बैठ जाते हैं वैल अब थोड़ी देर बाद शोह वहां से चला जाता है और याओ उसको सी आफ करती है वापिस आती है तो चियान का मोड भी बहुत खराब था और वो कहता है आज का डिरर बहुत ही बेकार था ये कहता हो वो अंदर चला जाता है जबके उदर आफिस में हमें दिखाते है कि यू और तरन दोनों ही सबसे चुपाने की कोशिश करते हैं कि वो दोनों बॉइफरेंड गर्फरेंड है यानि ये वो सीखरेट रिलेशन्चिप में थे जिबके याओ दो दिन बात दुबारा से शोय के साथ ब्लाइंड डेट पर गई हुई थी और चियान को भी ये बात बाओ के दुरू पता चल जाती है और चियान भी दुरान थी उसी जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर ओफिस के पास ही वो दोनों टिनर कर रहे थे और यहाँ पर आते ही वो याओ को डांटने लगता है कहता है ओफिस में तना सारा काम छोड़के तो यहाँ पर बैठी हुई हो शोई यह देखता है तो हरान रह जाता है कि क्या यह लड़का तुम्हारा बॉस भी है सिर्फ रूमेट नहीं और यही देखकर वो काफी सस्पीशियस भी हो गया था लेकिन फिर बाद में वो चियान को यही कहने लगता है कि अभी काम के टाइम तो ओवर हो चुका इसलिए आप अपनी कोलीग को तांक नहीं कर सकते और यहाँ पर याओ भी और शोई भी दोनों ही उसको कहने लगते है देखें आपकी ड्रेसिंग और आपका स्टाइल मैश नहीं करता इस सस्ते रेस्टरांट को इसलिए आपके लिए बेहतर होगा आप यहाँ से चले जाएं लेकिन उसी वक्त चियान उचा उचा कहने लग जाता है कि कौन है यहाँ कमालिक और उसके रेस्टरांट को यहाँ पर बैटे कौन मुरा बला बोल रहा है अब बिचारे शोई को लगा था कि मुझे तो मार ही पर जाएगी इसलिए उसे खामोश होना पड़ता है अब शोई उसे पूछता है कि मिस्टर चियान आप यहाँ पर किस हैसियत से आए हैं तो वो कहने लगता है कि सिर्फ बोस नहीं बलके मैं इसके बोईफरंड की हैसियत से यहाँ पर आया हूँ अब यह सुनते है याओ का तो खाना यह गले में अटक जाता है और यहाँ पर चियान एक लंबी स्टोरी सुनाने लगता है कहता है कि यह लड़की मेरे पीचे पीचे चली थी मुझे बहुत इसने परसुएट करने की कोशिश की पहले मैंने इसे रिजक्ट किया लेकिन आप पीरे दिल मैल्ट हो गया है मैंने इसे रिजक्ट कर दिया था ना तब ही इसका दिल तूटा लेकिन आप मैं बहुत पुजैसिव अपनी गिर्फरेंड को लेकर याओ कुछ भी बोलती उससे पहले शोय घुस्से में आ जाता है और चुप चाव वहां से निकल जाता है अब याओ चियान से कहती है सर आपको पता है ना सारी मिसर नस्टैनिंग थी उस घलत गिफ्ट की वज़ा से मैं तो आपके पीछे पीछे आपको चेस नहीं किया लेकि चियान कहने लगता है अपने लीगल जुमान में कहता है कि तीन पार्टी से लेकिन उसमें सब ज़्यादा नुकसान मेरा है हाला कि गलती मेरी थी ही नहीं तुमने गलत गिफ्ट दिया, किसी ने गलत पैक किया तो कमपंसेशन तो मुझे मिलनी चाहिए ना मेरी फीलिंक्स के साथ खिलवार किया गया अब याओ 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 बर सैड हो जाती और कहती सर, कहीं आप मुझे से फॉल इन लव तो नहीं कर चुके याओ पर चियान को चाहिए था, उतरां थी उसे येस कह देता लेकिन वो एक दफ़ा खामोश हो जाता है क्या करता उसकी इगो बीच में आ गई थी और याओ खुद ही कहने लगती मैं भी ये क्या सोच रही हूँ, आप जैसा इनसान भी बहला किसी से प्यार कर सक और वो भी मुझ जैसी लड़की से जिबके उधर चियान ने उसे कह दिया था कि अगर तुमने कंपनसेशन करनी है उस गलत गिफ्ट की अब शाम को वो फिर से उसे टॉर्चर करता है और कहता है कि मुझे यहाँ पर सबसे बड़ा गिफ्ट चाहिए बैजारी की बास्केटबॉल खेल खेल के बाजो ही थाक जाती, लेकिन वो गिफ्ट विन नहीं कर पाती तो हम नेक्स टीडे उसे सुबह सुबह फिर जगा देता है और कहता है कि आज हो मेरे विला पर अब दूसरा दिन काम का स्टार्ट होता है आज वो उससे अपने फ्लोर्स क्लीन करा रहा था उसे काम पर लगाकर वो जान बुझ की खुद स्टडी में चला जाता है कहता है चार गटे तक बाहर नहीं आओगा लेकिन वो चाता था कि बचारी पीछे चुपचाप रेस्ट कर ले लेकिन याओ इतनी पागल थी अल्दो बास भी सर पर रही था फिर भी सारा टाइम काम करती रहती है और जब तक चियान आया था तो ओठाख हार के सो रही थी और पूरा गार चमाक रहा था वो सोचता ये कितनी बेवकूफ है लेकिन उसे टाइम पर याओ भी उठ जाती है और अब की बार याओ का गुसा देखने वाला था वो कहती है सर आपने मुझे इंसान भी समझा हुआ है कि जानवर मैं तो आपकी कम्पनी में सर्फ लॉयर बनने के लिए आई थी आपने मुझे नौकर बना के रख दिया है मेरा इतना भी क्या कसूर था एक गलत गिफ्ट ही तो भीजाता अब वो बहुत सारा गुसा करती है जिसे देखकर चियान भी परेशान हो जाता है अब वो गुसे में वहां से निकल रही थी कहती है मैं जॉब भी छोड़ती हूँ लेकिन यहां पर चियान गबरा जाता है उसका हथ पकड़कर उसे कहता है मैं तुम्हें लाइक करता हूँ याओ, I love you और क्या करूँ, बस यह कहने के अभी तक हिम्मत नहीं हुई थी इसलिए बहाने बहाने से खुद को तुहारे क्लोज रखने की कोशिश करता रहता था मैं तुम्हें टॉर्चर कभी भी नहीं करना चाहता याओ को विश्वास भी नहीं हो रहा था वो कहती है, सरापु इसे बदला तो नहीं दे रहे है वलत गिफ्ट का क्या मैं कहीं से भी आपके काबल या आपके स्टेटिस की लगती हूँ तो चियान उसे फिर से पकड़ कर कहता है तुम मेरा विश्वास तो करो, मैं सच में तुम्हारे लिए फॉल कर चुका हूँ याओ ये सुनते ही शर्मा जाती है और अपने घर चली जाती है अब उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि बॉस उसे प्यार में पढ़ चुका है वो तो ये सोच रही थी कि अगले दिन में चियान का ओफिस में सामना कैसे करूँगी उसे कनफेशन के बार और नेक्स डे ओफिस में सारा दिन चियान आता ही नहीं है वो किसी मीटिंग पर आफिस से बाहर गया हुआ था और यहीं पर ही याओ को एक और बात पता चलती है और वो यह थी कि टैन और यू दोनों सीक्रिट रिलेशन्चिप में है आफिस में रोमेंस जल रहा था याओ के वो दोनों ही बहुत अच्छे फ्रेंड्स है याओ बस सिर्फ स्माइल ही कर देती है और आगे से चियान उससे फिर से कन्वेस करने ही कोशिश करता है कहता है कि तुमसे वाकई बहुत ज़ादा प्यार करता हूँ और आई थिंक मैं तुम्हारे लिए एलिजिबल भी हूँ और ये भी कहता है कि अगर तुम मुझे येस करो तो मैं तुम्हें इस प्लानेट का सेकंड हैपियस परसन मना दूगा क्योंकि मोस्ट हैपियस्ट मैं होने वाला हूँ तुम्हें पालेने के बाद लेकिन याओ कहती है सर आप चीटिंग कर रहे हैं ये सारे शम्द आपके नहीं है आप कहीं से रटा लगा कर आ रहे हैं अब इतने में उपर से बाओ आ जाता है और उसकी आवास सुनते ही याओ जाकर चुप जाती है एक डेस्क के नीचे अब बहुत मुश्किन से चीटिंग वहां से बाओ को चलता करता है और उसके बाद जाकर याओ को निकालता है अब वो दोनों एक दुस्टे के काफी क्लोस खड़े हुए थे और यहां पर चियान आगे बढ़ता है उसे किस कर रही ही वाला था कि याओ उसे रोक देती है और पिर तुरह थी वहां से भाग जाती है अब नेक्स्ट मॉर्णिंग वो उठती है और वहां से जाती है सीधा अपने आफिस आफिस में जाते ही उसे पता चलता है कि उसकी जिस एक्टरिस बाई के साथ थोड़ी सी आनमत जल रही थी उसी पर ही उसकी लॉफ फर्म ने एक defamation का केस कर दिया था और वो केस अब वो लोग जीट चुके हैं इसलिए जो लोग भी सोशल मीडिया पर याओ को बुरा बला कह रहे थे अब उन्हें मो की खानी पड़ी है ये सब वू जून और चियान की मेहनत की वज़ा से ही possible हुआ था और इसके इलावा बाई अब एक और कॉंट्रोवर्सी में फंस चुकी थी उसकी अपने किये हुए काम उसके सामने आ रहे थे चियान भी एक केस के सिल्षवे में याओ को अपने पास बुलाता है और उस केस को से स्टड़ी करने को कहता है और ये केस एक तरह से वो लोग बाई के अगेंस्ट ही लड़ रहे थे क्योंकि बिल्कुल डायरेक्टली इस केस से बाई का लेना देना था यहाँ पर याओ ये देखकर हरान रह जाती है तो चियान उससे कहता है ये केस मैं खुद ही यकीन नहीं करता कहता है कि मेने सामने इस तरह के ना टक ना करो जबके चियान अन्बाओ को भी छुटी दे देता है और एक छोटा सा काम याओ को देकर वहां पर रोके रखता है अब वो जैसे ही फारिग हुई थी तो उससे कहता है मैं तुमें घर तक ड्राप करूँगा अब उसे घर तक तो छोड़ने जाता है लेकिन साथी उसे उसे आफर कराता है कहता है कि तुम्हें हाउस क्लीनिंग सर्विसस चाहिए तो मैं हाजर हूँ याओ तो नहीं मान रही थी लेकिन वो कहता है कि मैंने दो दिन तुमसे अपने विला पर बहुत काम कराया है मुझे कंपंसेट करने के लिए कुछ तो करना होगा प्लीज मुझे मात रोको और अफकोर्स चियान ने कभी भी ये काम अपने हाथ से नहीं किये थे वो जब सफाई करने लगता तो दो तिन चीज़े तोड़ देता है यहां से याओ से कहती है ठीक है अब आप किचन बे जाए और जब वहां पर आती है तो पता चलता है कि बरतन दोते वे तीन-चार पलेटे डपका दी है अब चियान ये सब देखकर काफी शर्मिंदा होता है आया तो था उसकी हेल्प करने के लेकिन उल्टा उसी कही नुकसान घर के जा रहा था लेकिन इस बात में कोई डाउट नहीं कि उसकी नियत साफ थी अब वो ऑनलाइन काफी सारा सर्च करता है कि किस तरह से अपनी असिस्टर्ट का दिल जीत सके और तो वो याओ को वेबू पर भी तलाश कर लेता है और उसकी प्रोफाइल को बहुत अच्छी से स्टड़ी करता है उसे क्या पसंद है क्या ना पसंद सब कुछ उसे अपनी नजर में रख लिया था नेक्स्ट मॉर्निंग याओ को लगा था कि चियान उसे लेने के लिए पहुचा होगा लेकिन वो कहीं नजर नहीं आ रहा था तो वो आफिस चली जाती है चियान आज लेट आया था और उसके लिए एक स्पेशल डेजर्ट लेकर आया था वो शॉप उसके विला से बहुत दूर थी और वहाँ पर लंबी क्यों में लगकर बड़ी मुश्किन से डेजर्ट मिलते थे वो ये याओ के लिए लेकर आया था कि एक्शली मैं अभी तक डाउट में हूँ कि आपको सच में मुझसे प्यार हुआ है या पिर आपकी लाइकिंग बस टेमपरेरी है तो यहाँ पर चियान उसे विश्वास दाने की कोशिश करता है कहता है मेरी फिलिंग्स तुमारे लिए जैन मने मैं तुमसे सच्चा प्यार करता हूँ और तुम्हें बहुत खुश रखूँगा अब उसकी ये बात सुनगर या उसे चीक पर किस कर दिया और उसे ग्रीन सिग्रल दे देती है अब ये देखते ही चियान बहुत खुश हो गया था वो उसके बास और आगे बढ़ता है लेकिन इतने में बाहर को याओ को आवास दे देता है मीटी के लिए वेल अब सारा दिन चीयान और याओ की आफिस में लुका चुपी जारी रहती है आँखों याँखों में वो दोनों एक दूसरे से बाते करते रहते हैं वेल अब जब उनके आफिस दे चुटी हो गई थी तो वो दोनों घर आ जाते हैं यहाँ पर चीयान ने याओ के लिए एक बहुत अचसर डिनर प्रिपेर किया था लेकिन उसने इतनी ज्यादा मशीनरी लगा दी थी कि वहाँ पर शॉर्ट सरकुट हो जाता है जिसकी वज़ा से वने कैंडल लाइट सौन करनी पड़ती है यहाँ पर याओ और चीयान दोनों आपसे बाते करते हैं और पर लीगल टर्म्स में वो दोनों एक दूसर एक वर्बल कॉंट्रेक्ट की बात करते हैं यहाँ पर याओ कहती है सर एक महीने के प्रोबेशनरी टाइम परी मैं आपको अपना ट्रायल बॉइफरेंट बनाऊंगी आपने भी तो मुझे जॉब पर रखते हुए इतने सकती की थी तो अब आपको भी सकती का पूरा-पूरा सामना करना पड़ेगा यहाँ पर चियान उसे बहुत कहता है कि अब मुझे बॉस ना भुलाया करो लेकिन यहाँ कहती है मुझे इसकी आदत बढ़ चुकी है चियान उसे वार्निंग देता है अब मुझे आफिस के बाहर बॉस भोला तो तो तुमारा एन्वल बोनस काट लूँगा और यहाँ पर यहाँ उसे कुद को किस करने की परमीशन दे देती है लेकिन चियान बिचारी का लगता है यह फर्स टाइम था उससे ढंक से किस नहीं हो पाती और यहाँ दूसरा चांस नहीं देती उसके बाद उसे वहाँ से भीज़ देती है लेकिन कल उसके साथ डेट पर चलने का वादा जरूर कर लेती है चियान बहुत सोच समझ के अपने लिए एक ड्रेस चूज़ करता है और जब तक याओ नीचे आई थी तब तक वो अपने आपको बार-बार मिरर में ही देखे जा रहा था चियान की ये लाइफ में फर्स्ट डेट थी वो काफी कन्फ्यूज भी हो रहा था वो यहां रोमेंटिक बनने के लिए याओ की सीट बेल्ट खुदी फास्टन कर रहा था लेकिन ये सब करते वे वो काफी डर्विस दिखाई दे रहा था लेकिन फिर भी याओ को उसकी ये सारी हरकते बहुत क्यूट लगती है और तो चियान बिशारे को पसीना भी छूट रहा था कोट में तो वो हमेशे बहुत अच्छा परफॉर्म करता था पर उसे नहीं पता था कि अपनी फर्स्ट डेट पर कैसा कर पाएगा अब वो लोग एक मॉल में जाते हैं वहाँ पर एक लिट की एक क्वेस्चनेर लेकर खड़ी हुई थी जो के चियान बहाँ पर सॉल्फ कर देता है तो वो दोरों को एक गिफ्ट देती है कपल समझ के और जो गिफ्ट उस बॉक्स के अंदर था वो देखते ही वो दोरों काफी इंबरस हो जाते है अब फाइनली वो लोग खाना खाने के लिए पहुचे हुए थे यहाँ पीजा ओर्डर किया था चियान इर्द-गिर्द कपल्स को देखता है और जिस तरह की रोमेंट्टिक हरकते वो लोग कर रहे थे यहाँ गारी से उतर कर जाए तो वो उसे एक भाने से रोक लेता है कहता है कि मुजिक बहुत रोमेंट्टिक है क्यों ना हम दोरों मिल कर सुने और पिर उस मुजिक के बीच ओबीच उसका हाथ में पकड़ लेता है अब वो दोनों काफी देर तर किसी तरह से एक दूसरे को देखते रहते हैं और म्यूजिक इंज्वाई करते रहते हैं अब फाइनली याओ जब वहां से उपर अपने फ्लैट में जाने वाली थी तो चियान उसे रोकने के बहाने थलाश करने लगता है कभी कहता है तुम्हारा लैंप फिक्स कर दूँगा तो कभी किसी और वहाने से उसके साथ थोड़ा और समय बिताना चाहता था लेकिन याओ वहां से तुरंथी बाहर निकल जाती है अब चियान उसके पीछे पीछे दोड़ता है और जल्दी में उसका हाथ अपनी गारी के दर्वाजे के बीछा जाता है अब यहां पर चियान बचारे को चोड़ तो बहुत जादा आई थी हर्ट भी वह बहुत फील कर रहा था लेकिन याओ के सामने स्ट्रॉंग बनने की अक्टिंग जैसे उसे कोई चीज पेर ही नहीं देती अब जब याओ को तसली हो जाती है तो वो अपने घर चरी जाती है और चियान वापिस लोट आता है तो अब यहां पर याओ अगले दिन जाती है शी से मिलने के लिए उसके लिए पिज़ा भी ले कर गई थी वो काफी खुश दिखाई दे रही थी यहां पर शी बहाने बहाने से उससे पूछने लगती है तो याओ को उसे बताना ही पड़ता है के एक्शली वो और शी यहां दोनों रिलेशनशिप में है शी उसकी यह बात सुनता ही उसके लिए बहुत खुश हो जाती है उसे बेस्ट विशिस देती है लेकिन याओ कहती है मैं बहुत कंफ्यूजड हूँ वो मेरा बॉस है और इतनी आउट क्लास परस्नेल्टी रखता है मैं एक आम सी लड़की मुझे नहीं पता यह सब कितने दिन जलने वाला है तो शी उसे समझाती है कहती है कि मेरी बहन किसी से कम नहीं है और प्यार में कोई भी उचा नीचा नहीं होता अगर तुम दोनों एक दुसे को लाइक करते तो दुनिया से और स्टेटस से मत परो अब जब याओ वहाँ से वापिस आती है तो देखती है चियान उसके घर पर बैठा हुआ है उसने हाथ पर एक मोटी सी पट्टी मांदी हुई थी और ऐसे प्रिटेंड कर रहा था कि जैसे उसे बहुत बड़ी चोट लगी है और उससे काम भी डांक से नहीं हो पा रहा यहाँ पर याओ को उससे हमदर्दी होने लगती है वो बताता है नहीं कोई इतने भी परेशानी की बात नहीं बस मेरी फिंगर्स के टिशूस डैमेज हो गए है तो याओ भी चियान के लिए वो सारा कुछ करने अलगती है जिसलिए चियान यह एक्टिंग कर रहा था वो उसके एक्स्ट्रा केर कर रही थी और तो और उसके लिए कुकिंग करने और उसकी खिद्मत करने को भी रैडी हो जाती है और यहां पर चियान ने बहाने बहाने से से ये भी सुना दिया था कि मैं इतनी दूर ड्राइव करके कैसे जाओ मेरा तो हाथ भी जखमी है तो याउ उसे कह देती है ठीक है फिर आज रह तुम यही रुक जाओ अब यह होने के बाद चियान के फेस पर देखने वाली स्माइल आई थी और फिर खाना खाते समय बी चियान के एक्टिंग स्टार्ट हो जाती है वो ऐसे एक्ट करता है कि जैसे हाथ पर चोट की वज़ा से उसे खाना खाने में भी तिक्कत हो रही है यहाँ पर यहाँ उसके पास आती और अपने हाथ उसे खाना भी खिलाती है यह सारा कुछ वो बहुत इंजोई कर रहा था अब खाना खतम होने के बाद चियान अपने माइंड में एक और आईडिया लिए यहाँ के पीछे पीछे आता है और उसे कहता है मेरे हाथ पर तो चोट लगी हुई है और इस जखम को गिला नहीं होना चाहिए मैं क्या करूँ मैंने वाश डूम भी यूज करना है नहाना है फ्रेश होना है तो यहाँ तुरंथ ही कहती है मुझे आगया एक आईडिया और तुरंथ ही उसके हाथ पर एक प्लास्टिक बैग बांद देती है कहती है इस तरह से तुम सरक्षित रहोगे अब चियान वाश डूम में खड़ा यही सोच रहा था कि मेरा तो यह आईडिया बेकार ही गया उसे एक और आईडिया आ जाता है और वो वाश डूम में चिलाने लग जाता है यहाओ को अपने पास बुला कर एक्टिक करता है कि मेरी कमर में बल पढ़ गया है मेरा मसल पुल हो गया है मेरी कमर में इतनी पेन हो रही है कि मैं सीधा भी नहीं हो सकता एक्शली वो चाता था कि उसकी गिर्फरेंडी उसकी शिर्ट उतारे लेकिन ऐसा होते हुए उसके फेस पर से धर्द गायब और खुशी आ जाती है जो देखते ही याओ को उसकी सारी प्लानिक समझा गई थी और उसे ये भी पता चल जाता है कि ये हाथ पे पट्टी वाला भी इसका ना टकी होगा और वो उसकी पट्टी भी उतार देती है और अब उसे पता चलता है कि ये सब उसने एग्जैजरेट किया था इतना बड़ा जखम उसे था ही नहीं वेल अब नेक्स्ट मॉनिक ऑफिस जाते समय चियान दोबारा से उसे एक विश करता है कि तुम मेरी टाय बांध होगी लेकिन याओ को तो ये काम आता ही नहीं था वो इतनी देर लगा लेती है फिर भी टाय उससे ढग से भलती ही नहीं और चियान तो इस बात पर भी बहुत खुश था कि उसकी गर्फन इतनी देर से उसके क्लोस खड़ी उसकी खिदमत कर रही है अब आफिस में वो देखता है तो याओ के इंद गिर्फ कुछ फ्रेंट्स खड़े हुए थे जो से बातें कर रहे थे चियान को देखते ही वो लोग डर जाते और गॉसिप्स छोड़ वहां से भाग नहीं करते लेकिन चियान उनको रोक देता है और रिल्टाउन से पूछने लगता है वो भी उनकी चैटिंग का हिस्सा बनना चाहता था आज पहली दफ़ा वो भी याओ के फ्रेंड्स के साथ खुलना मिलना चाहता था लेकिन यहां पर उसे देखकर सारे लोग घबरा जाते और चियान को वहां से निकलना पड़ता है अब लंच के ताइम पर दिखाते हैं याओ और उसके फ्रेंड्स ने कुछ खाना ओर्डर कराया हुआ था चियान का देखकर मन लल चाने लगता है उसका दिल करता है वो भी अपनी गर्फरंड के साथ ही आज लंच करे वो जान बूच कर वहां से गुजरता है ताकि यह लोग मुझे देखें और मुझे भी खाने पर इन्वाइट कर ले अब वो सबी बॉस से डरते भी थे लेकिन उसे बुलाना भी पढ़ता है फॉर्मालिटी के तौर पर अब चियान भी उनके साथ आकर बैठ चाता है और वहां पर वो लोग इकट्थे खाना खाते हैं अब वहां से वापिस जाते समय चियान एलिवेटर के पास अटनी गिर्फरंड के साथ खड़ा कुछ टाइम बिता रहा था कितने में पीछे से यू और टैंग आ जाते जिरोंने हाथ पकड़े हुए थे अब वो भी डर गे थे कि कहीं बॉस ने हमें ना देख लिया हूँ और बहुस अलग डर गया था कि कहीं इन दोनों ने मुझे याओ के साथ ना देख लिया हो ओफिस में दो-दो सीक्रिट रिलेशन्चिप चल रहे थे और यू तो बहुत गबरा भी जाता है क्योंकि उसने तो टैंग का हैंड बैग भी कैरी किया हुआ था अब वो चारों ही एलिवेटर में इकटे गुस जाते हैं और चारों के चारों काफी परिशान और इंबेरस्ट दिखाई दे रहे थे अब यू जब घर वापिस पहुँचती है तो वो देखती है कि चियान ने उसके लिए काफी सारा खाना बनाने की तैयारी की हुई थी उसने दूरियन फ्रूट को भी ग्रिल कर दिया था जिसकी वेरेसे सारे घर में उसकी स्मेल पहली हुई थी यू एक्शली थोड़ी देर पहले टैंग के साथ बाहर चली गई थी और वहाँ पर उसने शॉपिंग करी थी वो एक सर्प्राइज लेकर आई थी अपने बॉर्फरंड के लिए एक नही टाई खरीदी थी और उसने टाई बांदरा भी सीक लिया था बहुत अच्छे से चियान अपने गर्लफरंड की तरफ से पहला गिफ्ट देखकर बहुत खुश हो जाता है और ये टायों से बहुत पसंद आई थी अब धोड़ी देर बाद चियान अपने कमरे में बैठा हुआ था याओ उसके लिए एक पारसल लेकर आती है और इसका वो स्टेडी करेगा याओ का बेस्ट बॉइफ्रेंड बनने के लिए लेकिन वो नहीं चाहता था कि इस बुक को याओ देखे तो उसके उपर एक और कवर चढ़ा कर उसे अपने कमरे में राक लेता है जबके उदर वो जुने एक तिन शी से मिलने के लिए जाता है शी ने देख लिया था कि वो काफी देर से उसका वेट कर रहा था लेकिन वो जुन उसके सामने ऐसे प्रिटेंड करने लगता है कि जैसे वो बस इत्तफाकन यहां से गुज रहा है लेकिन शी को देखकर अब लग रहा था कि जैसे उसने अपना हार्ट वूजून की तरफ ओपन करना स्टार्ट कर दिया है तो शी उससे कहती है सिर्फ एमरजंसी यूज करिए मैं तुम्हारे फोन में अपनी लोकेशन का एक ट्रैकर लगा देती हूँ वो तो नेक्स डे आफिस में याओ को दिखाते हैं चियान उसे पीछे से आकर हग कर लेता है जब वो स्टोर रूम में खड़ी हुई थी वो उसके लिए बहुत प्यार से एक काफी भी लेकर आया था और यहाँ पर वो दोनों खड़े जब रूमेंस कर रहे थे तो उनकी किस होने ही वाली थी लेकिन फिर से नहीं हो पाती क्योंकि वहाँ पर टैन आ गई थी और टैन यहाँ पर आते ही याओ को तलाश कर रही थी यहाँ पर एक और फीमेल को लीग भी थी यह लोग आपस में गॉसिप्स करने लगते हैं फाइल सलाश करते करते हैं वहाँ पर सब ही चियान की सकतियों पर बात कर रहे थे कि वो याओ को कितना टॉर्शर करता है तुम्हें तुस पर बहुत गुसा आता होगा और चियान वो ये सारा कुछ पीछे कड़ा सुन रहा था और वो ये ही सोचने लगता है कि याओ दूसरी गर्ल से मेरे बारे में इस तरह की बात हैं करती है लेकिन याओ कहने लगती नहीं सर आप अभी नहीं आप पहले खडूस हुआ करते थे अब तो आप बहुत सुीट बन चुके हैं और चियान का भी गुस्सा करने का बिल्कुल भी मूड नहीं था तो वो चुप चाप हसता वा बस वहां से निकल जाता है अब जब चियान वापिस पहुंचता है तो उससे वूज उनका मेसेज आता है जो से यही कह रहा था कि शीन है तो मेरे लिए अपना दिल खोल लिया है लेकिन लगता है तो हमेशा कहमेशा सिंगल ही रहोगे यह बात सुनते ही चियान को काफी गुस्सा आता है और उसकी शकल देखने वाली थी वो अपनी गर्फरेंट के साथ बैठा हुआ था तो उसके साथ एक सेलफी बना लेता है यह उसकी याओ के साथ पहली फोटो थी याओ पूछने लगती है तो वो कहता है इसे पर अपने सक्रीन सेवर पे लगाऊंगा याओ तो उससे फोन चीन रही थी वो फोटो डिलीट करने के लिए लेकिन चीन उससे सेव करके रख लेता है अब आफिस में याओ को चीन अपने खमरे में बुलाता है और वो कहता है कि इंडिपेंटली यह तुम्हारा एक और केस आ चुका है जिसे तुमें हैंडल करोगी वो यह सुनता ही काफी खुश हो जाती है उसकी प्रॉग्रस बहुत अच्छी जा रही थी यहाँ पर चीन उससे कहता है और इसके साथ-साथ मेरा तुम्हारे बॉइफरेंट होने के बाद यह पहला केस है तुम यह जान लो वो उसे जब केस पर डिसकुशन कर रही थी तो चीन भी उसका इंतजार कर रहा था उसे लग रहा था कि वो जल्दी फारे होकर वापिस आ जाएगी वो उसे कहता है कि लांच पर मैं तुमारा वेट करूँगा लेकि याओ कहती है कि तुम खाना खालो हम बात में मिलेंगे आवे चियान को दिखाते है जो कि आफिस में बैटा हुआ था और याओ तो एक मीटिंग पर गई हुई थी उसके साथ लांच नहीं कर सकती थी यहाँ पर वो आफिस रोमैस से रिलेटेड कुछ स्टड़ी कर रहा था लेकिन वहाँ के आइडियास उसे अपने आइडियास से मैच होते दिखाई नहीं दे रहे थे जिबके उज़र याओ जिस केस पर काम कर रही थी उसकी क्लाइंट उसके साथ काफी जलम हुआ था उसका रेप कर दिया गया था जब वो जादा ड्रंक हो गई थी और उसके हस्पर ने में उसे छोड़ दिया था जब उसे पता चला था कि उसका बेबी उसका नहीं है बलके किसी और का है और उस बच्चे कब आप कोई और नहीं बलके उसका ex-class fellow था अब वोही ex-class fellow उसकी कोई बात नहीं सुनता था बलके उसे block कर दिया था यहाँ पर याउ उससे कहती है कि मैं उससे बात करने की कोशिश करती हूँ अब याओ उसका वीचैट नमबर लेकर उसे कंटेक्ट करती है जबकि उधर चियान को दिखाते हैं आफिस में बैठा हुआ था और उसने एक इंसेंस भी रखी हुई थी जिसकी वज़े से वो खुद को काम करने ही कोशिश का रहा था यहाँ पर बाओ और यू दोनों उसे काफी रोटिस कर रहे थे कहते हैं कि कुछ दिनों से काफी बदला बदला दिखाई दे रहा है एवन कि उसके ऑफिस में भी जाकर जांकते हैं और उन्हें ये शक हो रहा था कि उनकी बास मांक तो नहीं बनने वाले जिबके उदर याओ के पास उसी रेस्टरान में वही लड़का आ जाता है जो के उस बच्चे का रियल डैर था लेकिन वो काफी गुसा करता है क्योंकि उसे पता नहीं था कि एक लाइंट भी वहाँ पर मौजूद होगी वो आते ही कहने लगता है कि इस बात के इसके पास कोई सबूत नहीं और वैसे भी मेरी थोड़े दिरों में शादी होने वाली है मैं एक अमीर इनसान हूँ इसलिए मुझे फंसाने की कोशिश कर रही है यहाँ पर वो कहता है कि मैंने सिर्फ इसके साथ एक रात मिताई थी लेकिन इस बात की कोई गारण्टी नहीं और नहीं यह मुझे इस बात के लिए फोर्स कर सकती है कि मैं उस बच्चे के लिए डियने टेस्ट दू और तो और वो उस क्लाइंट की इंसल्ट करते हुए उसके मुँपर कुछ पैसे दे मारता है और कहता है कि यह लो और यहाँ से चरी जाओ वो लेडी बहुत डिस्टर्ब थी उसका बच्चा भी आजकर हास्पिडल में अडमिट था तो यहाँ पर यहाँ उसे कहती है कि पैसे तुम रख सकती हो क्योंकि तुम्हारे बच्चे का इस पैसे पर अधिकार है वो क्लाइंट उससे काफ़ी इंप्रेस हुई थी क्योंकि यहाँ उसे बहुत सॉफ्ट हार्टेड लग रही थी अब थोड़े देर बाद यहाँ वापस आफिस में आ जाती है और तुरंट ही उसे चियान अपने पास बुलाता है वो उसे केस की डिटेल्स पूछना चाहता था कि मुझे हल्प की कोई जरूरत हो तो मुझे बता देना लेकिन यहाँ कहती है मेरे पर भरूसा रखे यह केस मैं आपकी हल्प के बगर अकेले हैंडल कर लूँगी और यह बात सुनकर चियान काफी खुश हो गया था अब थोड़े देर बाद चियान उसे मैसिज करता है पिछले दो-तिन दिन से मुझे अच्छे से नीद नहीं आई तो आगे से यहाँ से कहती है क्या मैं हेल्प करूँ आपको सुलाने में और यह बात सुनते ही जियान बलश करने लगता है और तो और वो इतना होट हो गया तर उसे लग रहा था जबके याओ घर पर अकेली थी यहाँ पर याओ को कुछ बुक स्टडी करने की जरूरत थी तो वो जाती है उसके कमरे में और यहाँ पर उसे वोही बुक दिखाई दे जाती है वो खोलती है तो उपर कुछ और लिखा था लेकिन अंदर वो ओफिस रोमेंस पर बुक थी कि परफेक्ट बॉइफरंड कैसे बना जाए वो भी ओफिस में रहकर तो अब थोड़ी दिर बाद चियान वापिस आ जाता है याओ उसके लिए डिनर प्रिपेर कर रही थी चियान को रियलाइज होता है कि उसकी बुक गाइब है वो याओ उसे काफी पूछता है लेकिन वो साफ बुक कर जाती है और कहती है कि कौन सी बुक थी मुझे तुम बताते ही नहीं हो तुमने मुझे सीक्रिट्स रखे हुए है और पें काफी देर उसे तांग करने के बाद वो फाइनली उसे बुक निकाल कर दे देती है और उसे कहती है कि तुम एफ़र्ट तो बहुत अच्छी कर रहे हो जब कि अधर वुजून को दिखाते है एक दफ़ा शी उसे रिपलाई नहीं कर रही थी तो वो उसकी लुकेशन चेक करता है देखता है तो एक सुनसांसी गली में उसकी लुकेशन थी वो हैरान रह जाता है कि रात होने वाली है यहां पर क्या कर रही है तो अपने ड्राइवर को बलाता है और गाड़ी उसी तरफ लेकर जाता है उसे लग रहा था कि शी को दोबारा से शायद मेंग हिरास करने के लिए पहुँचा होगा अब वो जुन उसकी लुकेशन को ट्रेस करता करता उसके पीछे पहुच जाता है उसे यहां पर शी की चीख की हवास सुनाई देती है वो जाकर उसे प्रोटेक्ट कर रहा था लेकिन पता चलता है कि वो तो यहां पर किसी क्लाइट को मिलने के लिए आई थी किसी खत्रे में नहीं थी हाँ खत्रा जरूर था और वो था एक चुहे से जो कि उस क्लाइट के घर में गुसा हुआ था और यहां पर वो जोन भी उस चुहे को देखकर काफी डर जाता है शी उसका काफी मजाक उडाती है कहती है वैसे तो तुम बहुत बहादर बनते हो हर वकत मुझे प्रोटेक्ट करने पहुँच जाते हो लेकिन एक चुहे से डर गए थे शी ने फाइनली फैसला कर लिया था कि अब वो जोन का लव एकसेप्ट कर लेगी अब वो उसके कनफेशन पर उसे यस करने ही वाली थी कि वो जोन उसे रोक देता है और कहता है प्लीज अभी नहीं बोलना मैं हमारे इस मॉमेंट को बहुत मैं मुरेबल बनाना चाहता हूँ और ये जगह इसके लिए सूटेबल नहीं मैं पहले एक रेस्टरान बुक कराऊँगा एक स्पेशल सी जगह पर हम जाएंगे इकटे डिनर करें और फिर तुम मुझे यस बोलना वेल आप नेक्स्ट मॉन वूजून जाता है चियान के पास और उसे एक केस देता है एक्शली वो केस एक दूसरे शोहर में था और वो यही बोल रहा था कि तुम हैंडल करोगे वूजून आजकल काम पर जदे तवज़ नहीं देता था लेकिन वूजून कहता है मेरी टाइप पर वार करो ये टाइप मुझे किसी खास इंसान ने मांदी है चैंक शी ने साथी साथ उसे बोली भी मार देता है कि तुम है क्या पता तुम तो लव स्कूल के किंडर गार्ण तक ही पड़े हो आप चैंक को उसकी ये बातें बिलकुल भी अच्छी नहीं लगती थी उसके बाद वूजून जाता है अपने ड्राइवर का वेट कर रहा था लेकिन देखता है तो ड्राइवर नहीं बिलकि चैंक शी पहुँची हुई थी शी उसे कहती है कि मैंने तुम्हारे ड्राइवर से एक कार की चाबियां ले ली थी और कहा था कि आज मैं अपने बॉइफरंट के लिए खुद ड्राइव करूंगी ये सुनते ही वूजून खुश हो जाता है और उसे कहता है प्लीज ये शब्द दुबारा से बोलो ये सुनने के लिए मेरे कितने सालों से कांतर से हुए थे कि मैं तुम्हार बॉइफरंट हूँ जबकि उदर याओ को दिखाते हैं वो शाम को घर पर देखती है तो चियां पैकिंग कर रहा था उसने एक दूसरे शहर जाना था और इस बिजनिस ट्रिप पर उसे एक हफ़ता लग जाना था ये सुनते ही याओ काफी सैड हो जाती है लेकिन चियां कहता है फिकर मत करो ज़्यादा विस ना करना मैं जल्दी आ जाओंगा और साथी साथ वो उसे इजासत दे देती है कि इस गर के लिविंग एरिया में तुम कैमरा फुटिज लगा सकते हो ताकि जब दिल चाहे मुझे देख लो अब उसके बाद याओ अभी अभी नहा कर आई थी तो चियां उसके हेर भी ड्राय करता है और यहां पर उन दोनों के बीच काफि रोमेंटिक सीन क्रियेट हो जाते है अब उसके बाद चियां को एरपोट पर दिखाया जाता है बाओ उसके साथ था और वहां पर एक और फीमिल लॉयर आती है यह वही लॉयर लियांग थी जो के उनके उफिस में पहले भी बहुत फेमस थी उसकी परसनलिटी बहुत क्रिजमेटिक थी और इस केस पर वह चियांग के साथ कलाबोरेट करने वाली थी तो वह केस से रिलेटिड कुछ डिसकेशन उससे करने लग जाती है जिस तरह से चियांग जाना जाता था उसी तरह से लियांग भी बहुत फेमस थी तो यहांपर बाओ उन दोनों की एक इकटी फोटो बना लेता है और कहने लगता है कि यह दोनों कितना मैचिंग कपल लगते हैं अब थोड़ी दिर बाओ वो चियांग के पास आकर बैठ किया था और तो और उसे चियांग को मैसेज भी कर दिया था कि आप दोनों को देखकर लगता है कि आप लोग बने ही एक दुसरे के लिए हो लेकिन ये बात सुनते ही चियांग को बहुत गुस्ता आ था अब अंदर जाकर याओ को पता चलता है कि वो रिच वाले बॉय ने अपना लॉयर रखा हुए मिंग को और मिंग की उस जजज से भी काफी दोस्ती लग रही थी यहांपर केस चुरू होने से पहले ही मिंग उसे आकर कहता है याओ मुझे तुमारे लिए बुरा फील हो रहा है तो मैं एक और स्कीमी वोबन के हाथ लग गई हो वैल अब फाइनली उस केस की हेरिंग स्टार्ट होती है और यहांपर मिंग कुछ इस तरह के प्रूफ लेकर आया था जिसे देखते ही वो क्लाइट बहुत गुस्ते में आ गई थी और वो इतना चिलाती है बहुत बुरा बला कहती है और यहांपर उसकी मैंटल कंडिशन को देखकर ऐसे लग रहा था कि जैसे वो नॉर्मल ही नहीं है वो पहले ही बिचारी डिप्रेशन और सर्ट्रेस में रहती थी और अब अपने बारे में इस तरह की चीज़ें देखकर वो चिलाती है और घुसे में चली जाती है कि मुझे कोई जिस्टिस नहीं चाहिए अब यहांओ को समझ नहीं आ रही थी कि वो इस केस को कैसे हैंडल करेगी अब फाइनली वो घर आती है और उस केस पर और रिसर्च करने लगती है जो भी डॉक्यमेट्स मेंग लेकर आया था जबकि चियान उस टाइम पर उसे कॉल करता है तो उसका नमबर बिजी जा रहा था एक डॉक्टर से रिलेटिड इस केस पर ही डिसकेशन कर रही थी अब वो लिविंग रूम की सिसी टीवी फुटेज चेक करने लगता है और उसमें उसकी आवाज भी आ रही थी वो फोन पर पूछ रही थी कोई मेल हॉर्मून से रिलेटिड मैडिसन के बारे में कर रहे थे चियान को बहुत फिकर हो रही थी आवकी क्योंकि उसे लग रहा था कि केस कॉम्प्लिकेटिड होता जा रहा है क्या तुम अकेली हैनल कर पाओगी क्या फिराकर मैं तुमारी कुछ हैल्प करूँ लेकिन जियाओ क्याती है कि तुम इतना तो भरोसा मुझ पर होना चाहिए तुमारी गर्फरंड काफी टैलेंटिड है और पिर उसके बाद वो कॉल बंद कर देती है खुद भी काम करने लगती है और पिर उस दिसी टीवी पर भी उसने कुछ कवर शरहा दिया था ताकि चियान उसे देखता ना रहे बलके अपना काम भी करे दूसरी दरफ हमें उस लड़के लू को दिखाते है जो के मिंग का क्लाइंट था और वो इसी बात से परेशान था कि जूनहंग लाव फर्म इस केस में आ चुकी है मुझे जूनहंग से काफी डर लगता है और वैसे बीचियान बहुत कैपिबल है और वो लड़की उसी की तो असिस्टेंट है मैं कहीं केस हार ना जाओ मिझी सारी रेप्यूटेशन दाओ पर लगी हुई है लेकिन मिंक का कहना था कि तुमने मुझे चूस किया है तो फिर मैं तुमें सारा दूंगा और फिर देखना मैं तुमसे वादा करता हूँ ये केस तुम नहीं हारोगे वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहा था और तो उसने एक और भी प्लैन मनाया वाता प्रेशर डालने का ताकि वो लड़की तुमारा से ये केस पकड़ ही ना सके उसने सोशल मीडिया वे उसके हिलाफ काफ इसारी बकवास पहला दी थी ताकि लोग उसे टॉर्चर करें और वो डर कर ये केस छोड़ दे जबके दूसरी तरफा में याओ को दिखा थे वो टैन और यू से इसी केस के बारे में डिसकुशन कर रही थी और यू को अपने साथ एक जगा पर लेकर भी जाना चाहती थी जहांसे उसने कुछ एविडेंस सी कठे करने थे लेकिन यही पनी खड़े खड़े यू से कहना लगता है कि तुमारी क्लाइट का नाम फैंग है क्या और यह देखते ही यू भी हैरान रह जाती है कि इस वकत लोकल न्यूज में वो टॉप ट्रेंट कर रही थी और लोग उसको हरैस कर रहे थे उसके बारे में बुरा बला बोल रहे थे क्योंकि सोशल मीडिया पर उसका काफी नागेटिव इंपक्ट बन चुका था और इतने में ही उसकी क्लाइट की उसे कॉल भी आ जाती है जो कि उससे कहती है कि मेरी लाइफ तो रूइन हो चुकी है मैं ये केस कुईट करती हूँ प्लीज लॉयर तुम भी एक अच्छी इंसान हो इसलिए मेरे से फासला रखो मैं एक केस चोड़ने वाली हूँ लेकिन यहाँ पर यहाँ उसे समझाने लगती है ऐसलिए उस टाइम पर उस लेड़ी के घर के बाहर लोगों ने हमला किया हुआ था दूसरी तरफ हमें चैंक शी को दिखाते हैं जो कि वो जून के साथ खड़ी हुई थी वो जून अब उसका ओफिशल बॉइफरेंड बन चुका था और यहाँ पर शी को मैसेज आता है मिंका जो उसे कह रहा था कि तुमने मुझे से बहुत मूँ भाड के लड़ाई की थी थी न मैंने तुम पहले भी एक दफ़ा कहा था इसका नुकसान तुमारे सिस्टर को होगा अब मेरे अगेस्ट केस लड़ रही है उसकी इफाज़त करना सीख लो शी भी ये देखके काफी परिशान हो जाती है जबके याओ अपने क्लाइंट के पास जाती है और काफी अंडे प्यास टमाटर भी खाती है अब वो अंदर चली गई थी अपनी क्लाइंट को समझाने की कोशिश करती है कहती है कि तुमने ब्रेव रहना है अगर तुम हार गई तो सब कहेंगे कि जो तुम्हारे बारे में न्यूस पहली है वो बिलकुल सची है तुम अपने बारे में ना सोचो बलके अपने बच्चे के फ्यूचर के बारे में सोचो और वो से कन्विंस कर ले थी कि वो ये केस पर गिव अप ना करे बलकि इस जगह से कहीं मूव करे और वहां से वापस जाते समय यहां बर याओ के उपर कोई पेंट भी फैंक देता है और उसी टाइम पर शी और वू जून भी वहां पहुंच चुके थे और उन्होंने पुलिस को भी कॉल कर दी थी वो जून भी याओ के लिए काफी परेशान हो गया था लेकिन यहां बर याओ को एक चीज के बारे में सोचकर दोबारा से अपने अंदर पावर फील होने लगती है वो सोचती है कि चिहान ने तो इस से भी बड़ी बड़ी चीज़ें देखी है जब उसने अपना कैरियर स्टार्ट किया था अगर उसने गिव अप नहीं किया था तो मैं कैसे कर सकती हूँ अच्छली उनकी जून हंग लाफ अप कुछ केसिस फ्री में भी करती थी जिसे वो अपने पब्लिक वेलफियर के अकाउंट से डील किया करते थे और अब वो उस लेड़ी को अपने अकाउंट से ही एक जगा पर ठहरा देते हैं होटेल में ताकि वो सेफ रह सके और यहां पर वू जून भी याओ के साथ आया था वू जून यहां पर याओ की बहुत तारीफ करता है और वैसे भी वो तो हमेशा उसका दिल जीतना चाहता था क्योंकि वो होने वाली उसकी साली जो थी इतने में वू जून को एक इंपॉर्टन कॉल आती है उसे वहां से जाना पड़ता है और वो शी को अपनी गाड़ी की चाब यहां दे जाता है यह देखते ही याओ उससे कहने लगती है कि तुम्हारा बॉइफरंड कितना के रही है और कितना सुईट लगता है जब तुम्हें अपनी कार की चाब यही दे जाता है वैल अब याओ वापिस अपने आफिस में आ गई थी और उसके सारे कोलिक्स को उसकी फिक्र हो रही थी क्योंकि अनुहांने भी सुना था कि वहाँ पर लोगों ने कितना बुरा भीयव किया है जबके उसी टाइम पर हमें चियान को बिखाते हैं वो लॉयर लियांक के साथ एक मीटिंग में था और लियांग उसकी तो personality बहुत ही कमाल की थी और यहां पर बाओ जब उसे काम करते हुए देखता है जब वो presentation दे रही थी तो उसकी mesmerizing personality का दिवाना ही हो जाता है उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे ये चियान के लिए ही बनी हुई है और उनके professionalism में भी बिल्कुल चियान के बराबर की लगती थी और फिर उसके बाओ फाइनली जब उनका कामा जल्दी खत्म हो गया था तो बाओ मिस लियांग से उनका नमबर भी ले ले लेता है क्योंके उसको assistance के लिए उनकी जरूरत होने वाली थी लोयर लियांग काफी sweet type की इनसान लग रही थी और यहांबर वो उनसे कहती है कि आज हम जल्दी फ्री हो गए हैं तो क्यों न हम लोग रात को डिनरी कठे करें लेकिन इससे पहले कि चियान कोई भी जवाब देता उसे message पर emergency के बारे में पता चल जाता है जो भी याओ के साथ हुआ था वो इतना परेशान हो जाता है कि तेजी में वहाँ से भाग जाता है और यहां पर पहली दफ़ा हमें ऐसा लगा है कि जैसे lawyer लियांग की नजरों में चियान के लिए likeness नजर आ रही है चियान तुरंथ ही याओ को कॉल करता है और जै बिल्कुल normal दिखाई दे रही थी चियान उसे कहता है कि अगर तुम कहती हो तो मैं अभी के भी आ जाता हूँ लेकिन उसे कहती है प्लीज अगर ऐसा करोगे तो मैं तुम से नाराज हो जाउँगी मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हारे काम पर कोई भी फर्क पड़े और उसे ये भी कह देती है खुश करने के लिए कि मैं कोई मामूली सी लॉयर नहीं हूँ बलके मैं चियान की गर्फरेंड हूँ वैल अब चियान को तो तसली कराकर उसने फोन बंद कर दिया था लेकिन चियान को वाकए उसकी बहुत फिकर हो रही थी और वो आज दुपहर में ही फारिख हो गया था तो वो वापसी की फ्लाइट बुक करा लेता है जबके उधर वूज उनको दिखाते हैं वो जाता है एमपलॉईज के पास और उन पर काफी सारा रोब जमाने की भी कोशिश करने लगता है उन से डिफरेंट नोट्स तयार करने को कहे थे जो कि किसी ने भी तयार नहीं किये थे सिवाए याओ के और याओ की तारीफे करने का वो कोई मौका हथ से कैसे जाने देता वो तो उसकी होने वाली साली जो थी वो पूरे आफिस को यही एडवाइस करने लगता है कि देखो जाओ को और इस जैसा बनने की कोशिश करो और पर इतने में एक एमरजनसी कॉल आ जाती है वो जून को और वो दोड़ता हुआ जाता है पता चलता है कि चियान वापिस आ गया है और आते ही वो पहुँच किया था लॉयर्स एसोसियेशन के आफिस में और वहाँ के प्रेजिडेंट जैंग को उसने बंदी बना कर बिठाया हुआ था उसे तो वो टॉयलेट भी नहीं जाने दे रहा था इतने में वो जून भी वहाँ पर आ जाता है और बहुत मुच्किल से उनकी आपस में कुछ सिच्वेशन को क्लियर कराता है एक्शली चियान को बहुत गुसा था कि इस तरह के काम अगर मिंग कर रहा है तो ये लॉर्ज प्रोफेशन के खिलाफ है ऐसे में लॉर्ज असूसियेशन को कोई नो कोई स्टैंड लेना चाहिए यहां पर वो काफी लड़ता है बहुत गुसा भी करता है लेकिन हुजुन हमेशा बहुत कामली मैटर्स को हैंडल किया करता था और आज भी वो बिल्कुल ऐसे ही करता है चियान को शान करा कर मिस्टर जैंग को भी खुश करा देता है अब उसके बाद वो चियान के साथ वहां से बाहर आ गया था पिर तुरंती उसे क्याला आता है कि शी तो खाने पर मेरा वेट कर रही होगी और वहां से भाग जाता है चियान को उसे इस तरह से प्यार में डूपी देखकर काफी गुसाया करता था अब वहां से जैसे ही वो आफिस पहुंचा था उस वकत तक शाम हो गई थी वो जाओ को देखते ही उसे हग कर लेता है और उसे वो अपने साथ गारी में बिठा ही रहा था कि पिचे से बाई साइकल भगाता हुआ बाओ भी वहां पर पहुंचा था वो दोनों बहुत डर गए थे कि कहीं इसने हमें देख तो नहीं लिया लेकिन उसने और तो कुछ नहीं देखा था लेकिन वो पूछने लगता है कि याओ यहां पर क्या कर रही है याओ जूट बोल देती है कि मैं सब विस्टेशन जा रही थी बॉस गुजर रहे थे तो उन्हों ने मुझे लिफ्ट की आफर करी है बाओ भी साथ में चिपक जाता है वो कहता है ठीक है फिर मैं भी खाना खाने कहीं तुमारे साथ ही चलूँगा अब चियान को मजबूरान उससे साथ बिठाना पढ़ता है और उन दोनों की बिचारों की डिनर डेट यहां पर बाओ ने काफी खराब कर दी थी बाओ का तो जदा तर खाने पर ही ध्यान था लेकिन यहां पर चियान और याओ ने एक दुस्वे के हाथ पकड़े हुए थे इतने में अचानक से एक दफा बाओ नीचे जुकता है और फिर उपर देखता है लगता है के दोनों पकड़े गए थे लेकिन बाव वहाँ पर पड़े चिकन की एक एक्स्ट्रा बाउल को देखकर काफी खुश हो गया था और उसने उनके हाथ पकड़े पर नोडिस भी नहीं किया था इतने में जब यहां पर बैठे वो दोनों बातें कर रहे थे में देना है चियान बचारा बार सोफे पर ही सो गया था वो आती है उसको कवर करती है लेकिन वो जाक जाता है और उससे कहता है कि शुकर है तुम्हे भी मेरा ख्याल आया नेक्स्ट मॉर्निंग ही चियान की दुबारा से फ्लाइट थी उसने दुबारा से दूसरे शहर जाना था वो सरफ और सरफ याउ से मिलने के लिए आया था तो यहाँ पर याउ उसके बैग को पैक देखती है तो उसमें कुछ और चीदें भी पैक कर देथी अपनी दरफ से यहाँ पर उसने सप्लिमेंट्स भी रखे थे और उसके लिए एक प्यार बरा मैसेज भी लिखा था तो अब नेक्स्ट मॉर्निंग जैसे ही चियान मीटिंग के लिए पहुंचता है तो वो पांच मिनट लेड था और लॉयर लियांग वहाँ पहले ही पहुंच चुकी थी इत्ते में वो अपनी फाइल खोलता वहाँ पर वही सप्लिमेंट बाहर गिर जाते है जिसमें उसके लिए एक प्यार बरा मैसेज लिखा हुआ था और भाओ को लगता है कि बहुस्यां मेरे लेकर आएथे बहुस्यां नोटिस कर लिया था कि चियां की फेस पर स्माइल आ जाती है जो कि प्यार वाली स्माइल लगती है और आज लियांग ने उनको अपने साथ दिनर करने पर मना आई लिया था और उसके बाद दिखाते हैं कि चियान वोजून को फोन करता है और उसे special यहीं instructions देता है कि तुमने याओ का खास ख्याल रखना है और वोजून को यहीं लग रहा था कि यह इसलिए कह रहा है क्योंकि वो मेरे होने वाली साली है और मेरे शी के सामने नंबर बढ़ेंगे मेरे दोस्त मेरे कितनी year करता है इतने वे पीचे से उसे लियां की भी वी आवाज आ जाती है और वो जान जाता है कि यह दोनों आज एक ट्थे खाना खारे है अब उसे तो यहीं लगने लगता है के लियांग और चियांग इन दोनों के बीश लव ब्लूम होने वाला है वो अपने फ्रेंट के लिए काफी कुछ हो जाता है जबके उधर नेक्स टे याओ दुबारा केस के लिए पहुची हुई थी और यहां पर एक दफा मिंख बाहर जाता है और याओ भी उसके पीचे पीचे बाहर निकलाती है आज वो उससे बहुत प्यार से बात कर रही थी और उसे अपॉलोजीस भी करती है कि आपकी फिलिंग्स तो मेरे लिए बहुत सिंसेर हैं आपने मुझे पहले भी समझा आ था अब उससे इतना मीठा बने के पीछे याओ की कोई तो प्लैनिंग होगी वो अपने एक्स जीजू को आज बहुत जाद़ फ्लैटर कर रही थी उसकी तारीफें भी करती है और साथी साथ ये भी कहती है कि मेरा और आपका रिष्टा थोड़ी खातम हुआ है हम दो एक फील्ड से भी है और आप मेही तरफ से सौरी के तोर पे ये ड्रिंक्स भी रख ले और पिर उसके बाद केस की प्रोसीडिंग स्टार्ट हो जाती है आज का केस जैसे चल रहा था उसे देखकर साफ लग रहा था के फैंग ये केस हार जाएगी और लू जीत जाएगा और पर इन दी एंड यही होता है जज जब अपना फैसला देती है तो वो यही कहती है के इनफ एविनेस ना होने की वज़से लू ये केस जीतता है और अगर आप लोगोंने अपील करनी है तो पांच दिन के अंदर अंदर करनी होगी वेल अब फाइनली लू के फेस पर एक स्माइल थी और वो कोट रूम से बाहर चुरह जाता है और फिर उसके बाद दिखाते हैं कि बाहर जाते ही वो ड्रिंक्स पड़ी हुई थी जो के उठाकर यहां पर मिंग और लू पीना स्टार्ट कर देते हैं अपनी सेलिबरेशन के दोर पर वेल अभी ड्रिंक्स खतम नहीं हुई थी लेकिन उन्हें ट्रेश बिन में फैकती थी और उसके बाद वो वहां से जाने लगते हैं लेकिन अभी वो वहां से निकली रहे थे कि वहां पर एक मेडिकल टीम आ जाती है जिसे याओ याओ ने बुलाया था और वो अंदर जाते ही ट्रेश बिन से वही ड्रिंक वाली कैन उठा लेते हैं जिससे थोड़ देर पहले लू ने ड्रिंक किया था ये देखते ही मिंग भी हैराम रह जाता है और वो वापिस आता है और पता चलता है कि याओ ने एक्शली उस बच्चे की डिने से मिलाने के लिए यहां पर लू का स्लाइवा का सैंपल लेने का इंतजाम किया हुआ है वो खुद तो सैंपल देने के लिए तयार नहीं था तो अब जबरदस्ती लिया जा चुका था इतने में यहां पर उनकी लड़ाई स्टार्ट हो जाती है लेकिन आगे बढ़ती है फैंग और वहां पर एक थपड लगा देती है लू को और उससे कहती है कि मुझे शर्म आ रही है कि तुम मेरे बच्चे के बाप हो लेकिन वो मेडिकल टीम से अपना सलाइवा का सैंपल वापस नहीं चीन सका था और उसके बाद दिखाते है कि मिंग भी यहां पर काफी गुसा करता है और कहता है यह सब याओ की चाल थी लेकिन याओ दोबारा से उसे चिडाने के यह कहती है कि नहीं आफ तो मेरे एक्स जीजू हैं यह सब तो प्रोफेशनलिजम का हिस्सा है हमारी परसनल लाइफ इतने में चैंग शी और वुजून भी जो याओ को पिक करने के लिए यह सारा कुछ सुन लेते हैं और जब वो लोग कोट से बाहर जाते हैं तो उसी करने लगती है कि मेरे बच्चे पर और मुझ पर तुमारा करसारी जिन्दगी रहेगा वैल अफ फाइनली उन्होंने अपने एक्लाइंट को तो होटेल में छोड़ दिया था और उसके बाद चैंक शी से आज वूजून का मूड काफी खराब था वो उससे कहने लगता है कि उदर हमें याओं को दिखाते हैं आज उसे पिक करने के लिए आया हुआ था हमारा हीरो और जियान तो बहुत सैड नजर आ रहा था उसे चीर अप करने की कोशिश करता है कहता है कोई बात नहीं एक केस हारने से दुनिया खतम नहीं होती और तो और उसे चीर अप करने के ल अब इतनी सारी उसके तसली वाली बातें सुनने के बाद फाइनली याओ से बता देती है कि मैंने ये केस जहन बुच करा रहा है ताकि मैं आपील में जा सकूँ और सेकेंड फेज में मैं ये केस जीत के दिखाऊंगी अब ये सुनते ही चियान को काफी गुसा आता है और उसे कहता है कि आएंदा के बाद मुझे टीज करने की कोशिश मत करना याओ कहती है अगर मैं ये केस जीत गई तो मेरी तुमसे एक विश है वहाँ पर एक कपल ने कपल रिंग पहनी हुई थी वह उसे यही कहने लगती है कि हम भी सी तरह की कोई मैचिंग जूलरी लेंगे लेकिन चियान को लगता है कि जूलरी वगरा से काफी प्रॉबलम था वो इतना रिवीलिंग इंसान नहीं था यहाँ पर यहाँ कहती है ठीक है फिर हम मैचिंग नेकलिस बनवा लेते हैं लॉफ वम में कोई देख भी नहीं सकेगा कपड़ों के नीचे होंगे अब इसके लिए भी वह बहाने करने लगता है कहता है पता नहीं कैसी मैटल यूज होगी हमें कहीं अलर्जी ना हो जाए एक्शली असल में उसका मन ही नहीं गा रहा था तो अब याउ से कहती है ठीक है पिर तुम मेरे लिए गाना ही गा दो लेकिन चियान ने लगता कभी गाना भी नहीं गाया था वो कहता है आज मेरा गला खराब फील हो रहा है अब याउ को भी गुसा आ गया था और चियान उसे चीर अप करने के लिए कह देता है ठीक है फिर मैं तुम्हें कुछ दे सकता हूँ और वो यह है कि मैंने जो भी रूल्स बनायते हैं घर में रहने वाले उसमें मैं फुल रिलक्सेशन तुम्हें देने को तयार हूँ मांगो क्या मांगती हो यह सुनते ही याउ का मूड पिर से खराब हो जाता है और वो कहती है मुझे कुछ भी नहीं चाहिए वैल अब फाइनली दिनर के बाद वो दोनों घर पहुंच जाते हैं और यहाँ पर चियान उससे कहता है कि अगर तुमने इतना ही अच्छा परफॉर्म किया तो गिफ्ट में मुझे ही कुछ दे दो और यहाँ उसे दे देती है वो ही किस जो के पहले बड़ी दफ़ा इंटराप्ट होई थी उनकी वाल अब फाइनली उनकी फर्स्ट किस हो जाती है और इसकी वएसे चियान इतना खुश था कि सेलिब्रेट करने के लिए उसने फ्लार्ज भी मंगवाए थे अपनी गिर्फरेंड के लिए और शैंपेन भी और उसके बाद वो दोनों खड़ें इस मूमेंट को इंज्वाई करें थे कि यहां अचानक से याओ की तबित खराब हो जाती है उसे स्टमेक में पेन हो रहा था चियान उसे हॉस्पितल लेकर जाता है लेकिन डॉक्टर कहता है कोई बड़ा इशू नहीं है कुछ सीरियस बात नहीं थी उसना थोड़े अरसे अपने स्टमेक को रेस्ट देना था और बहुत सिंपल फूट खानी थी लेकिन चियान फिर भी बहुत परिशान हो जाता और याओ से कहता है तुमसे रिलेटिट कोई भी चीज मेरे लिए नॉन सीरियस नहीं हो सकती यहां पर याओ से कहती है कि ऐसे मुझे नीन नहीं आएगी क्या तुम मेरे लिए गाना गाओगे और यहां पर चियान जो गाने से बहुत दूर भागता था आज फाइनली उसके लिए कुछ गाही देता है और वो होता है एक हैपी बिर्थ दे सौन जिस उन तही याओ को हसी तो बहुत आती है लेकिन वो खुश थी चाहे जैसे भी चीजान ने उसके लिए कुछ गाया तो सही और पिर इतने में वहाँ चीजान की मम्मी भी पहुंच जाती है स्प्राइसिंग लिए उनको यह सब ऐसे पता चला था कि वो ही डॉक्टर जो यहां पर हॉस्पिटल में था वो था उनका फैमिली डॉक्टर जिसने सारा कुछ चीजान की मम्मी को बता दिया था अब मम्मी उसे कहती है कि तुमने याओ का पुरा पुरा ख्याल रखना है क्योंके कल को हमारे होने वारिस इसी नहीं तो जनम देने है और जादी चीजान को ड्नाटती भी है कि यह सब तुम्हारे प्रेशर की वज़ा से हुआ होगा कि पिचारी बिमार हो गई है वो इतना बोलती है और उन दोनों को काफी सारा हसाती है उसके बाद वो वहां से चली गए थी डॉक्टर से परसनल मीटिंग करने के लिए ताकि अपनी होने वाली बहु की कंडिशन के बारे में पूछ सके जब वो चली जाती है तो याओ कहती है मुझे विश्वासी नहीं होता कि तुम्हारी ममी है और चियान कहता है ऐसा ही है मैं तो कभी कभी डियने टेस्ट कराने के बारे में भी सोचता हूँ कि कहीं मैं अडॉप्टिट तो नहीं वैल अब फाइनली याओ घर आ गई थी और यहां पर वो देखती है तो चियान ने आते ही उसके लिए पॉरिज बनाना स्टार्ट किया हुआ था वो हल्प ले रहा था इंटरनेट से लेकिन फिर भी याओ कहती इसमें पानी कम है फाइनली चियान कुछ नकुछ बना कर आ जाता है और याओ को अपने हाथों से खिलाता है यह पौरे जादा टेस्टी तो नहीं था लेकिन अफकोर्स इसमें चियान का प्यार भरा हुआ था तो याओ खा लेती है अब उसके बाद याओ से हग कर लेती है और वो दोनों काफी ख्लोज आ गए थे लेकिन अब फिर से उनकी किस इंटरप्ट हो जाती है क्योंके बाहर डोर बैल बजी थी और वहां पर उन्हें मिलने कोई और नहीं बलके मम्मी आई हुई थी जो के बहुत सारी डिशिस बनवा के लाई थी सिम्पल सिम्पल से अपने होने वरी पहू के लिए और जब उन्हें पता चलता है कि मेरे बेटे ने इसके लिए पॉरिश बनाया तो वो जाकर चेक भी करती है वो बहुत कुछ थी कि चियान प्रोग्रस कर रहा है और फिर फाइनली चियान अपनी मम्मी को उसकी नजरे ज़्यादा थी वो हाँ पर अपने टैम में उसकी फोटोस भी बनाता है वो यहाँ पर उनके बीच कुछ रोमेंटिक सीन्स भी होते है अब यहाँ देखती है तो नेक्स्ट मॉर्निंग चियान बहुत जल्दी उठकिया था और उसके लिए कुछ सिम्पल सा नाश्ता बनाने की कोशिश कर रहा था लेकिन लगता है कि कोशिश नाकाम रही थी याओने भी सोचा था बिचारा हार गया है लेकिन इसने कोशिश तो की मुझे इंकरेज करना चाहिए वो रैडी होकर आती है तो पता चलता है कि टेबल पूरा सा जा पड़ा है खुद तो उसने बस एक सिम्पल सी चीज बनाई थी जो कि तिस स्मिरिच के नूडल्स अब उनकी शेकल बिल्कुल कैटरपिलर जैसी थी और यह याओ का खाने का मन ही नहीं कर रहा था वो इदर उदर की चीज़ें खाती है पर चियान कहता है यह मैंने अपने हाथ से बनाए है ठंडे हो जाएंगे यह तो पहले टेस्ट करो अब यहाँ पर याओ को खाने पड़ते हैं और वो जूटे मूस की तारीफ भी बहुत कर दी है और यह सुनकरी चीज़ें खुश हो जाता है लेकिन बाद में जब खुद टेस्ट करता है तो पता चलता है कि यह तो खाने के काबल ही नहीं थे जबकि उदर वो जून को दिखाते हैं आज वो लॉयर लियांग से मिलने के लिए जाता है और उसे आज एक बहुत बड़ी ओफर देता है कहता है कि हमारी जून हंग लाफ फर्म में एक फीमेल पार्टनर की ज़रूरत है अगर तुम यहां पर आना कंसीडर करो तो हमारे लिए पर ओनर की बात होगी उसे अपना पर्मनेंट एमपलॉई रख लेते हैं उसका प्रोबिशनरी पीरेड ओवर होने पर लगता है कि याओ से भी ज़्यादा खुशी चियान को हुई थी जबकि उदर याओ एक तो अपनी जॉब पकी होने पर खुश थी दूसरा चियान की तरफ से लव नया नया बलूम हो रहा था आज वो टिंग टिंग से मिलने के लिए जाती है लेकिन टिंग टिंग की बातों से ज़्यादा तवज्यू उसकी अपनी और चियान की लव स्टोरी पर थी वो उसकी कोई बात भी नहीं सुन पाती और जाद दर खोई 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 रहती है अब उसके बाद वो जाती है स्पा में आजकल अपनी स्किन केर बहुत करने लग गई थी तिंग तिंग उससे कहती है कि देखो तुमों चियान कितने अरसे से इकटे रहते हो क्या थोड़ी भी प्राग्रस नहीं हुई जापिंग करने के लिए अपने बॉइफरेंड के साथ और यहाँ पर वो दोनों काफी सारे इंजॉआई करते बहुत सारी शॉपिंग भी करते इचियान और यहाँ दोनों शॉपिंग करके वापस आगे हैं और आप वो दोनों ही अपने अपने कमरे में जाकर पैकिंग करने लगते हैं क्योंकि उनकी टीम बिल्दिंग एक्सराइस के लिए उनके पूरे आफिस समय तो उन्होंने कहीं आउटिंग करी जाना है चियान ने भी सारी प्लैनिंग की हुई थी उसने वहाँ पर सिरफ एक ही लगज़री डिलक्स रूम बुक कराया था जो कि वहाँ पर पहुँशने वाले सबसे पहले मेंबर को मिलेगा अफकोर्स वो शॉर्टकट तलाश कर लेता है और उसने यही प्लैन किया था कि वो और याओ वहाँ पर फरस्ट जाएंगे जबके याओ उदर वो अभी अपनी पैकिंग कर रही थी और उसने एक नाइटी भी खरीदी हुई थी जिसे देखते ही उसे पता नहीं क्या-क्या सपने आने लगते है लेकिन वो नाइटी चुपा लेती है जैसे ही चियान उसके कमरे में कोई बात करने के लिए आता है पर चियान ने ये नाइटी देख ली थी वो उसे देखते ही कहने लगता है कि मेरे से वेट नहीं होगा मैं तो अभी इसमें तुम्हें देखना चाहता हूँ पर ये सुनते ही याओ उसे वहाँ से भगा देती है और फिर नेक्स डे का सीन दिखाते है वो लोग एक हिल पॉइंट पर पहुँच जाते है जहाँ पर सारा ओफिस काफी खुश दिखाई दे रहा था और फिर यहाँ पर अनॉसमेंट की जाती है कि उन लोगों ने अपने होटेल तक पहुँचना है और रास्ता वो लोग खुदी तलाश करेंगे और पैदल पहुचना ही कोशिश करेंगे जो सबसे पहले आएगा उसे डिलक्स रूम मिलेगा और जो सबसे लास्ट में आएगा उसे बाहर टेंट में सोना पड़ेगा चियान याओ के कान में कह देता है कि तुम बस मेरे साथ साथ रहना फिर देखना डिलक्स रूम हमारा ही होगा लेकिन याओ को तो उसके फ्रेंट्स छोड़ नहीं रहे थे तो यहाँ पर चियान बहाना बनाता है कहता है एक केस है बहुत अरज़न और उस पर मैंने डिसकशन करनी है याओ के साथ इसलिए आप लोग आगे आगे चलें और फिर वो दोनों डिसकशन करते हुए पीछे पीछे आ रहे थे लेकिन बहुत उनके साथ साथ ही रहता है यहाँ पर यू और तैम दोनों एक कपल थे तो वो भी एक बहाना बनाकर बाओ को और बाकियों को आगे भेज़ देते हैं ताकि वो अकेले समय बिता सकें और फिर अफकोर्स बाओ अकेला रह जाता है जबके रास्ते में चियान याओ का हाथ पकड़कर उसे शाटकर से निकाल के ले जाता है अब वो दोने एक विशिंग ट्री के पास पहुंचते हैं जहां पर याओ विश मांगती है और चियान बस प्यार से उसे देखता है लेकिन इतने मही वहाँ बारिश स्टार्ट हो गई थी और एक काफे रोमेंटिक सीन बन जाता है जब चियान अपना कोट उतार कर उसको बगाता हूँ अपने साथ लेकर जाता है वो लोग एक जगा शेल्टर लेते हैं वो जगा बहुत सुन्दर थी और नेचर में वो बहुत इंजुआई करते हैं और पिर उसके बाद एक जगा पिगी बैक करके चियान को याओ को कैरी भी करना पड़ता है जब जगा मड़ी आ गई थी और पिर दिखाते हैं कि जब तक वो होटेल में पहुँचे थे तब तक पूरा स्टाफ पहले ही पहुँच चुका था बारिश की वज़़ा से उनको देरी हो गई थी फाइनली अनॉसमेंट होती है तो पता चलता है कि बाओ को वो डिलक्स रूम मिला है जबके चियान और याओ जो सबसे एंट पनाए हैं उन्हें टेंट में रहना पड़ेगा यह सुनते ही चियान तो काफे खुश हो गया था वो तो टेंट में भी खुश था जब तक याओ उसके साथ थी लेकिन बाओ कहना लगता है कि इतने बड़े रूमें मैं अकेला क्या करूंगा बैपने फ्रेंट को इन्वाइट करना चाहता हूँ उसे लाओ कर दिया जाता है लेकिन यू और टेंट दोनों इनकार कर देते है अब वो आता है याओ के पास और कहता है प्लीज मेरी इज़त रख लो नहीं तो सब मेरा मजाक उड़ाएंगे कि मेरे साथ कोई डिलक्स में भी नहीं रहना चाहता चियान आंके तो बहुत दिखाता है लेकिन यू बाओ की इज़त रख लेती है और उसके साथ एक फ्रेंट के तोर पर रहने के लिए मान जाती है वैं अब वो चियान को उसके टेंट तक छोड़ने के लिए आती है यहाँ पर वो दोनों एक दुस्टे को देखते हैं लेकिन किस होने ही वाली थी के पिर से इंटरप्ट हो जाते है यहाँ पर खाने पर सारे को लिए सिकटे बैटे हुए थे तैन ने अपने पास ही याओ की जगा रखी हुई थी तो चियान के पास बैट भी नहीं पाती और पर इतने में वो जून भी वहाँ आ जाता है जिसने अपने साथ शी को भी लिया हुआ था वो शी को सबसे इंट्रोडक्शन कराता है लेकिन शी की गलोरी एक दफ़ा खतम हो गई थी वो बहुत शाइनिंग लॉयर हुआ करती थी लेकिन आज कर उसके पास ज़्यादा केसिस नहीं होते थे उसके परसनल इशूस की वज़ा से उसकी प्रोफेशनल लाइफ पर भी काफी एफ़ेक्ट हुआ था लेकिन यहां पर वूज उन सब को यही इंकरेज करता है कि आप लोग शी को समझाएना कि जून हंक कितनी अची फिर्म है और यह भी हमें जॉइन कर ले तो सारे कॉलीग्स यहां पर शी को यही कहने लगते हैं कि आप हमारे साथ जॉइनिंग के बारे में सोचें और शी भी सब को यही कहती है कि अफकॉर्स जरूर सोचूंगी पर उसके बाद सबी लोग रात को आउटिंग के लिए बाहर निकल जाते हैं यहां पर टैन याओ के साथ साथ थी जिसकी वज़ा से वो चियान के साथ जादा समय नहीं बिता सक रही थी लेकिन याओ जिस पिस स्टॉल पर उसके करीब भी जाती थी उसका कुछ लेने का मन करता था चियान को पता चल जाता था वो अनाउसमेंट खरा देता था किस स्टॉल से खरीदने के पैसे बास पे करेंगे और इस तरह से वो तीन चार आइटम्स अपने कुलीक्स को दिला देती है जो कि अफकोर्स याओ की वज़ा से मिली थी और फिर फाइनली चियान और याओ एक स्टॉल पर खड़े रहते बाकी लोग आगे गुजर जाते जिसकी वज़ा से उन्हें मौका मिल जाता है एक दुस्ते के साथ समय बिताने का यहाँ पर याओ हैरान थी और चियान उसे कहता है मैं तुम्हारी नजरों से ही पहचान लेता हूँ तुम्हें क्या चीज़ पसंदाए और तुम क्या लेना चाहती हो अब उसे साइट पर लेकर जाता है उसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था कि यहाँ पर बाओ पहुंच जाता है और उनको आवाजें देने लगता है और फिर बाओ ने इतना तंग कर दिया था कि यहाँ से याओ को निकल कर सामने जाना ही पड़ता है और फिर बाओ उसको साथ लेकर कहीं चला जाता है जहांपर बागी फ्रेंड्स भी बैटे ड्रिंक कर रहे थे जबके शी को दिखाते हो काफी अपसेट हो गई थी उसे आज अपना पास्ट याद आ रहा था कि किस तरह से वे एक शाइनिंग स्टार हुआ करती थी लेकिन अब उसे लगता है कि उसका कोई future नहीं है law की दुनिया में वो जो नोसे समझाने लगता और कहता है कि तुम कल भी मेरी नजर में ऐसी एक स्टार थी जैसे आज एक brightest स्टार हो वो जो उनकी बाते हमेशा शी को बहुत encourage करती थी जबकि उधर याओ अपने friends के साथ बैटकर टूर्थ हैं डेर खेल रही थी और वहाँ पर बहुत सारे सवाल कुछ ऐसे थे जिनका वो answer नहीं करना चाहती थी तो बदले में उसे drink करना पड़ती है और यहाँ पर finally वो drunk हो चुकी थी वो washroom यूज करने के लिए वहाँ से उठती है और पर उसके बाद वो रास्ता ही भूल जाती है और पर उसके बाद वो कहीं बाहर ही पहुँच गई थी यहाँ पर उसे चियान की call आती है और उसे पता चल जाता है कि यह तो drunk हो चुकी है उत्रान थी बाव को call करता है तो पता चलता है कि याव वहां से उठ गई है और पता नहीं कहां चली गई है अब बॉस इतना परेशान था तो वो लोग भी निकलते हैं और याव को तलाश करने लगते हैं वहां पास ही एक जगा पर वो फूलों के बीच बैठी हुई थी जैसे ही ची आन वहां पहुंचता है वो चीआन को हक कर लेती है बाकी कोलेग्स भी उसी समय वहां पहुंचे थे और वो ड्रॉक भी थे यहां पर याव बार-बार अपने बॉइफरेंट को किस करना चाहती थी और यह भी कहती है ची आन लव यू पहले तो चियान सोचता सा मुकरने के बारे में लेकिन अपना नाम इतना वाज़ है उसके मूँ से जब सुनता है तो सब को कह देता है जो तुम देख रहे हो ठीक है हम दोनों एक दुस्से से प्यार करते हैं इसलिए close your eyes and turn around अब वो लोग उसी की orders को follow करते हैं जब तक के चियान और याओ वहां से चले नहीं जाते अब चियान उसे कमरे में लेकर जाता है और जाकर बैट पर सुला देता है उसे यही बोल के जाता है कि हमारी मुलाकात अब कल होगी मैं तुमारा वेट करूँगा और उसके बाद वो अपने टेंट में चला गया था वो सोने की तैयारी कर ही रहा था कि यहां पर उसका टेंट खोलकर याओ उसके पास पहुंच जाती है और उसे कहती है कि मुझे तुमसे किस चाहिए और उसके बाद वो दोनों एक किस करते है और फिक इस गर्दे गर्दे यहां पर याओ को नीद आ जाती है वोहीं परी सो गई थी चियान तो इस बात पर बहुत कुछ था कि उसकी गर्फरेंडसी के साथ उसी के टेंट में रह रही है अब नेक्स्ट मॉर्निंग जब याओ उठती है तो हैरान रह गई थी कि मैं इस टेंट में कैसे पहुँची चियान उसके लिए फ्लार्स भी लेकर आया था याओ काफी डरी भी हुई थी उससे पूछती है कि कल क्या हुआ था लेकिन उससे ज़्यादा टीज नहीं करता और यहाँ पर बाओ दुबारा से उनको देख लेता है लेकिन अपना फेस दूसी तरफ कर लेता है और कहता है मुझे कुछ नहीं दिखा और फिर इतने वे पीचे से वूज उन आ रहा था बाओ को फिकर होने लगती है कि वूज उनको कही मेरे बाओ चियान के रास करना पता चल जाए वो तुरान थी वहाँ पहुंच जाता है और कहता है कि बाओ को तो यहाँ पर मैंने बुराया था क्योंकि हमने कुछ डिसकशन करनी थी आपस में और बहाना ये बना देता है कि शी को बास अपने पास हाइर करना चाहते है और इसी बारे में मुझसे मश्वरा ले रहे थे और बस वो जो उन इस बात पर बाओ को पकड़ता हूँ अपने साथ लेकर चला जा जाते हैं कि अब सब लोग आफिस में वापिस आ चुके हैं और यहां पर याओ को तो याद भी नहीं था कि जब वो ड्रंक थी तो अपना सीक्रिट रिवील कर चुकी है इसलिए बागी तीनों उसे बार बार शकी नजरों से देखे जा रहे थे अब वो उनके तिए एक टिपिकल सी उनकी गोलीग नहीं बलके उनकी बास लेड़ी बन चुकी थी अब वो उसे साइड पर ले जाकर सारी बात बताते हैं कि हम तुम्हारा सीक्रिट जानते है और यहां पर बागो तो कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग कर रहा था उसे कहता है कि तुमसे पहले 13 असिस्टेंट थी जिसको चियाद ने बाहर का रास्ता दिखा दिया था लेकिन तुमने तो सीधा उसके दिल में घर कर लिया और यह सारा कुछ पीछे खड़ा चियाद भी सुन रहा था और फिर वो पहुँच जा और बाहु से कहता है कि कहीं तुमारी गॉसिप्स की वज़ा से अब तुमे भी मुझे बाहर का रास्ता ना दिखाना पड़ जाए अब उसके बाद चियाद याओ से कहता है कि आज रात मैं बिजी हूँ डैड से मिलने जाना है तुम से नहीं मिल सकूँगा जबकि याओ लंच के टाइम पर सारे फ्रेंड्स के साथ बैटी हुई थी और चियाद आज उनके साथ ही बैट कर लंच कर रहा था क्योंकि अफकोर्स वो लोग उसका सीक्रिट जानते थे लेकिन यहाँ पर बाकी सारे लोग काफी आकवर्ड फील करते है क्योंकि बास के साथ लंच करना वो इतना एजी नहीं हो रहे थे यहाँ पर यू और टैम भी अपना राज बताने वाले थे किचियान कहता है मुझे पहले सही पता है तुम दोनों एक कपल हो और क्या लगता है कि मेरी नजरों से बैस सकते थे मुझे शुरू सही पता चल चुका था जिस दिन एलिवेटर में तुम दोनों पकड़े गए थे अक्टिंग कर रहे थे और बाओ को कहता है कि तुम बहुत भूले भाले हो एक लॉयल वो इस तरह से नहीं होना चाहिए तुम अपनी आखे और कान हर वकत खुले रखने चाहिए और बाओ तो शौक में था उसके साथ तीनों फ्रेंड्स उनका अब कपल बन चुका था और उसे कुछ खबर भी नहीं थी जबकि दिखा थे याओ को आज उसके डैड की कॉल आती है वो उसे कहते हैं कि मुझे बच्पन का एक दोस्त मिला था मेरा स्कूल फैलो और उससे मेरी स्कूल में बहुत लगती थी आज बातों ही बातों में उससे मेरी सैटिंग हो चुकी है कि वो लंच पर मुझे से मिलने के लिए आएगा और अपने बेटे को भी लेकर आएगा मैं तो उसे नीचा दिखाना चाहता हूँ ये दिखाना है कि मेरी बेटी कितनी कैपिबल है मेरी दोनों की दोनों बेटी लॉयर्स है और तुम ऐसा करना हाई हील्स पहनना क्योंकि लड़का बहुत टॉल है और अपना सबसे महगा ड्रेस पहन कराना हम लोग किसी भी तरह से नीचे नहीं दिखने चाहिए बलके मैंने उसको हराना है इस गेम में याओ जब तयार होकर जाती है तो पता चलता है कि उसी रष्टारान में चियांग भी पहुँंचा हुआ है वो याओ से पूछता है तो बताती है कि शी से एक अपड़े मांग के आई हूँ पता नहीं डैड ने अपने किसी दोस्त से मिलवाना है और वो दुनों जाते हैं पता चलता है कि उनके डैड का रूम भी एक है और अंदर से लड़ने की आवाजें भी आ रही थी वो दोनों एंटर हो जाते हैं तो पता चलता है कि उन दोनों की फैमली इस पहले ही एक दूसरे को जानती है और याओ के डैड का हाई स्कूल फैलों छियान का डैड है अब डै पर उनके लड़ाई स्टार्ट हो जाती है और बहुत मिश्किल से चियान जाकर उनको शांत कराता है लेकिन यहां पर मम्मी धोश में रहती है और सबसे पहले चियान की मम्मी आगे बढ़ती है और हमेशे की तरह ओवर एक्टिंग करती हुई कहने लगती है कि अगर तुम मेरे बेटे की ओफिशिल गर्फ्रेंड हो तो यह मेरा खांदानी कंगन अब तुम्हारा हुआ और जल्दी सब के हाथ में पहना देती है अब यहां पर यह सब कुछ देखने के बाद यहां की मम्मी कैसे पीछे रह सकती थी उनके हाथ में एक लेडीज ब्रेसलिट था और वो ही उतार कर वो चियान को पहना देती है कि यह मेरा खांदानी ब्रेसलिट है अब यह तुम्हारा हुआ वैल अब फाइनली मम्मी उने डैड्स को शान्त करा दिया था लेकिन डैड की फिर अपनी लडाई स्टार्ट हो जाती है एक डैड कहते कि नहीं नहीं तुम्हारा बेटा मेरी बेटी के पीछे चला है जबकि दूसरे डैड कह रहे थे अरे नहीं तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे को पहले प्रोपोस किया है वेल बहुत मुश्किल से मामला ठंडा होता है और यहां पर चियान की फाइनली ओफिशल मीटिंग हो चुकी थी और याओ की भी अपने होने वाले इनलोज से अब इस सक्सेस्फुल मीटिंग के बाद चियान काफी कुछ था और याओ को कहता है तुम एक स्पेशल जगा पर लेकर जाना है मेरा सीक्रिट चेमबर जहां पर तुम्हारे इलावा और कोई भी पहले नहीं किया और वो उसे एक बुक शॉप कम लाइबरी में लेकर जाता है यहां का मालिक लगता था कि चियान को बहुत अच्छे से जानता है और वो देखते ही पहचान जाता है कहता है तुम्हारी गर्फरेंड हुई क्योंकि आज से पहले कभी किसी लड़की को तुम्हारे साथ नहीं देखा यहां पर जब चियान को इंसोमनिया था तो वो अकसर रातों को यहां पर आकर स्टडी किया करता था और तो और यहां पर बहुत रेर म्यूजिक कलेक्शन भी थी और यह वही कलेक्शन थी जो कि याओ को भी पसंती और शियान एक दफ़ा वादा किया था कि तुम्हें जरूर सुनवाँगा वो दोनों इकटे वहाँ पर म्यूजिक सुनते हैं और इकटे बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड गेरते हैं जबके उधर वो जो उनको दिखाते हैं थोड़ा नर्विस था और शियान को कॉल करता है कहता है कि शी ने मुझे कहा है अपने पेरिंट से मिलवाने को कहता है मैंने इतनी जल्दी यह सारा कुछ एकस्पेक्ट नहीं किया था उसके पेरिंट से कैसे मिलूँगा क्या कहूँगा लेकिन साथी साथ ये भी बोलने लगता है चियान को कि तुम से क्या पूछ रहा हूँ, तुम तो लव में बिलकुल ही निकम में हो मैं जिस स्कूल का प्रिंसिपल हूँ, तुम तो वहाँ पर केजी के स्टूनेट हो लेकिन क्या करूँ, एक ही क्लोस फ्रेंड हो, तुम से ही कोई मश्वरा लूँगा और पर उसे मिलने के लिए बहीं पर आ जाता है उसके फ्लैट पर, जहां पर चियान ने उसे बुला आता ये देखते ही वूजून हराम रह जाता है, कहता इतने बड़े घर को छोड़ कि तुम यहां पर रह रहे हो और ये देखो किस तरह की गरली-गरली से शौक है तुमारे और तो और वहां पर शी और याओ की फोटो भी पड़ी थी वूजून ये देखकर कहने लगता है कि शी की फोटो तुमने यहां पर रखी हुए, मुझे जलाने के लिए क्या और इतने में कमरे से याओ निकलाती और वूजून को अपने हर सवाल का जवाब मिल जाता है अब वूजून की शकल देखने वाली थी, वो शी के पास जाता है और कहता है ये चियान जिसे मने इतना अंडरेस्टिमेट किया, वो मुझे हरा चुका है इवन के पेरेंट से भी मुझे से एक दिन पहले मिल चुका है उसे लगता था कि लाइफ में इतनी बड़ी हाल मुझे आज से पहले कभी भी नहीं मिली और शी से मशवरे लेने लगता है कि किस तरह से तुम्हारे पेरेंट्स का दिल जी तू और उसके बाद नेक्स टे याओ जब अपने आफिस जा रही थी तो वहीं पर ही वो लॉयर लियांग को देखती है जो कि आज उनकी फिर्म में आ रही थी वो पहली नजर में ही अपनी परसनालिटी की वज़ा से याओ की नजरों में आ चुकी थी और उसके बाद वो लोग मीटिंग में बैठ जाते हैं और फिर यहाँ पर चियांग के साथ लियांग की एंट्री होती है और चियांग बताता है कि ये हमारी लॉफ फर्म की फर्स्ट फीमेल पार्टनर है और सबी लोग लॉयल लियांग को वहाँ पर वेलकम करते हैं हर कोई उनसे बहुत इंप्रेस था लियांग ने जून हंग लॉफ एम का वीकली जर्नल भी निकलवाया हुआ था जिसके टाइटल पर उसने अपनी और साथ चियान की फोटो लगाई थी वो दोनों बहुत मैचिंग लग रहे थे और हर कोई यही बोल रहा था यहीं पर ही याओ को पता चलता है कि वो दोनों एक ही लॉज स्कूल से हैं और इतना ही नहीं बलके एक ही कराटे कलब युनों ने जॉइन किया हुआ था लियान यहाँ यहाँ पर सारों से अच्छे से मिलती है सबसे इंट्रोडक्शन हो जाता है यहाँ भी उससे काफी इंप्रेस होती है यहाँ तो उसे देखकर बस यहीं सोच रही थी कि काश पांच-दस साल बाद मैं भी इसी लेवल को चूछ सकूँ यहाँ पर आज लियान है लेकिन इतने में चियान वहाँ पर आ जाता है और सबसे वह मैगजीन वापस ले लेता है कहता है कि मुझे फोटो जेना पसान नहीं है इसलिए यहाँ पर सिरफ लियान की फोटो तो अच्छा रहेगा मैंने तो कभी law firm में भी अपनी फोटो नहीं लगवाई लियान को बुरा तो लगता है लेकिन वो खामोश हो जाती है उसके बाद वो चियान के पास आफिस में आती है और उसे एक gift देती है और उसके साथ-साथ उनके university के दिनों की कुछ यादें भी लेकिन चियान उसे जादा भाव नहीं दे रहा था उसने शायद कहीं न कहीं स्मेल कर लिया था कि लियान उससे जादा free हो रही है उसे like करती है चियान जाते जाते उससे कह जाता है कि तुम्हारे हर gift हर चीज़ के लिए thanks और हाँ मैं इस law firm में joining के लिए तुम्हारे लिए एक proper banquet भी arrange करूंगा लेकिन अभी मुझे meeting के लिए निकलना है इसलिए sorry जबकि लियान को दिखाते है वो चियान की photo देख रही थी और इसी के साथ ही वो अपने university के दिरों में खो जाती है actually उसका हमेशा से चियान पर crush था वो उससे एक साल जूनियर था और चियान के पीचे पीचे ही उसने भी क्राटिक लब जोईन कर लिया था और यहां पर चियान ने एक दफ़ा उसकी performance की तारीफ की थी और यह बार जैसे उसके दिल में प्रिंट कर गई थी उदर चियान को अपनी गिर्फरेंड की फिकर हो रही थी वो से जाकर कहता है कि actually मुझे फोटो को नहीं पता था तुम वहाँ पर उसके साथ मेरी फोटो देखकर कहीं परेशान तो नहीं हो गई लेकिन याओ का कहना था कि मुझे लायल लियांग काफी अच्छी लगी है और मैं बिल्कुल बेजालस नहीं हूँ जबकि उसके बाकी कुलीक्स को भी यही फिकर हो रही थी क्योंके आफिस में हर कोई जो याओ और चियान के रिलेशनशिप को नहीं जानता था बस यही कहे जा रहा था कि चियान और लियांग एक दूसरे के लिए बने है यहाँ पर बाओ याओ को चियर अप करने के लिए कहता है कि ठीक है आज मैं डिनर के लिए पे करूंगा इसलिए हम चारों फ्रेंट्स एक था खाना खाने जाएंगे और फिर वो चारों खाना खाने पहुंच जाते हैं यहाँ पर हाट पॉट खाते हुए बहुत सारी बातें का रहा था और सारी बातों में बस लॉयल लियांग की तारीफें थी यह बात उनको फील हो जाती है कि याओ चुप-चुप है तो वो उसे कहने लगते हैं कि देखो वो तो सिर्फ उसकी पार्टनर है और पार्टनर तो कई हो सकती है गर्फरंड तो सिर्फ एक होती है और उसके दिल में सिर्फ तुम्हारे लिए जगा है और तो और टैन उसे की एक्टिंग करने लगती है जैसे लास्ट टाइम वो चियान को किस करते हुए पकड़ी गई थी इतने में पीचे से चियान पहुँच जाता है और उसे देखते ही वो तीनों के तीनों ऐसे गाइब होते हैं जैसे गदे के सर से सी यहाँ पर चियान आकर बैठ जाता है और अपनी गर्फरेंट से कहता है कि सारा दिन मैंने कुछ नहीं खाया आप मुझे पॉरिज चाहिए वरना मिरे स्टमेक एक हो जाएगा वो याओ को लेकर चला जाता है और बाकी तीनों फिर से आकर बैठ जाते हैं अपना खाना खाने के लिए याओ अपने हाथ से उसके लिए पॉरिज बनाती है लेकिन कहती है कि इसके बाद मैं काम करने चली जाओंगी क्योंकि मुझे बहुत मेहनत करनी होगी आज लॉयल लियांग को देखकर मेरी लाइफ के नए गूल सेट हो चुके है यहाँ पर चियांग बार बार उससे समझाता है कि तुम लियांग से कभी पिजारस मत होना अगर मेरे दिल में किसी के लिए जगा है तो वो सरफ और सरफ तुम हो और मुझे बहुत फिक्र हो रही थी कि मैगजीन पर मेरे साथ उसकी फोटो देखकर कहीं मरी गल्फरेंड नाराज ना हो जाए लेकिन याओ उसके लिए पॉरिज बनाती हुए वहां से अंदर स्टडी के लिए चली जाती है जबकि चियांग अपना मूँ भी जला बैठता है कि लियांग बहुत अच्छे से रेडी हो दिये और डिनर के लिए जाती है उसे लगा था कि डिनर देने का वादा तो मुझे चियांग ने किया था जून हंग में वेलकम करने के लिए तो वही मेरा वेट कर रहा होगा लेकिन जब वो आगे जाती है तो दूसरा पार्टनर वहां बैठा था और वो ता वूजून वूजून को देखते ही लियांग का मूट काफी खराब हो जाता है लेकिन फिर भी उसे अपने फेस पर स्माइल सजानी पड़ती है वूजून उसको फार्मली अपनी इस लाव फर्म में वेलकम करता है और उसके बाद सैट सैट सी लियांग वहां से बाहर चुरी जाती है सिर्फ चियांग की यादों को अपने दिल में बसाय हुए अब नेक्स्ट मॉनिंग दिखाते हैं कि वो चियांग के कमरे में जाती है जान जान के वो बहाने तलाश करती थी उससे बात करने के लियांग मैसेज देख लेती है जो कि चियांग क्या रहे थे और वो यही कह रहा था कि अपने बॉइफरंड के दीब थोड़ा सर टाइम निकाल दिया करो। अब लियांग को यही सही शक पढ़ जाता है कि जैसे याओ और चियांग कहीं रिलेशनशिप में तो नहीं और फिर उसके बाद वो कमरे में चाती है इसी बारे में सोच रही थी कि फिर वो उनकी वेब साइट चेक करती है और ग्रूपस में कुछ फोटोस भी थी उनके रीसे अब लियांग भी एक चाल चलती है ऐसा करती है कि एक दफ़ा काफी बनाने के लिए जाती है वहाँ पर एक लड़की बैटी हुई थी जो गॉसिप स्क्वीन थी उनकी आफिस की वो जाती है और उससे कहने लगती है कि बहुस लेटी नहीं नज़रा रही यह सुनते ही वो ह जाते जाते उसे कह जाती है कि किसी को बताना मत और अफकोर्स उसने पुरी दुनिया में यह बात पहलानी थी अब नेक्स डे जैसे ही याओ ऑफिस में आती तो हर तरफ गॉसिप्स पहली हुई थी तैन भी हैरान रह गई थी कि यह सीक्रिट तो तरफ हमें पता था इन सब तो यहाँ पर भी उनकी रडाई हो जाती है एक गल्स उसे बाते लगा रही थी और बुरा भला कह रही थी कि तुम अपने चियांग से रिलेशनशिप को यूज कर रही हो इस आफिस में जगा बनाने के लिए लेकिन पीचे से लियांग आ जाती है और उसे कहती है कि यह खुश हूँ तुम्हे और चियांग को लेकर और उसे पूछने लगती है कि यह सब कैसे हुआ तुमने कैसे चियांग का दिल जीता वो तो याओ से उसके और चियांग की कुछ सीक्रिट्स जानना चाहती थी लेकिन याओ सारी बातें गोल मूल कर जाती है लेकिन कोई भी ब सीदी घर जाने की बजाए आज चली जाती है शी के पास। और उसे कहने लगती है कि मैं बहुत अपसेट हूँ क्योंकि मेरी और चियान की रिलेशनशिप की बात आफिस में आउट हो चुकी है। पता नहीं किसने फैलाई है। शीदी परेशान होती है लेकिन साथ ही उसे हिम्मत भी दिलाती है। कहती है कि चाहे लोग जितनी भी बाते करें तुम अपनी जाब नहीं छोड़ोगी। यहां पर यहां उसे कहने लगती है कि मैं सीरियसली सोच रही हूं कि चियान की टीम से मूव करके मैं लियान की टीम में चली जाओ। याव जैसे ही ऑफिस में आती है। उसने तो चियान को कुछ भी नहीं बताया था। लेकिन चियान आता है। और सारे ऑफिस के सामने उसका हाथ पकड़ कर उसे अपने साथ खरड़ कर देता है। और कहता है। जैसा कि सब को पता चल चुका है, ये मेरी गिर्फरेंड है, और हाँ, जो लोग भी गॉसिप्स करें, मैं उनको क्लियर कर देना चाहता हूं, कि ये मेरे पीछे नहीं चली, बलके मैंने इसे फॉलो किया है, मैंने इसका दिल जीतने की कोशिश की थी, मुझे ही इस पर पहले यार आया था, इस लिए प्लीज याओ के बारे में कोई भी घलत बाते ना पहलाए, और साथ ही साथ वो ये भी वादा करता है, कि जैसे बाकी लोग उनको रखा जा रहा है, मैं याओ को भी बिलकुल वैसे ही रखता हूं, आफिस में हम दोनों के रिलेशन्शिप की वज़ याओ तुम्हारी टीम में आना चाहती है, ठीक है, उसका ख्याल रखना, वो अच्छी लड़की है, और अच्छे से काम भी करेगी, अब उसके बाद फ्रेंट्स तो सैड हो रहे थे, लेकिन अफकोर्स याओ ने उसकी टीम से मूव आउट कर जाना था, और वो थोड़ा ड चाहरी सारा दिन फारिक बैठी रहती है, वो चाहती थी कि अपने नए कोलीक्स के साथ थोड़ी दोस्ती लगा सके, अपनी टीम के साथ घुले मिले, उनकी हल्प करे काम में, लेकिन कोई भी उसे अपने करीम नहीं आने देता था, इवन के उसे बास लेड़ी समझ कर सारे उसे फासला रखते थे, कोई भी नहीं चाहता था, कि उसे दोस्ती करे या उसके करीब आए, याओ को इस सब की वज़ा से बहुत बुरा लगता है, आदा दिन वो फारिख बैठी रहती है, और उसके बाद वो चली जाती है, लियांग के पास लोसे कहती है, कि प्लीज लगवाती थी, कि अपने लिए काफी और टेक आउट्स भी मंगवाती रहती थी, चियांग को कुछ परेशानी तो होती है, उसके इतना ओफिस से बाहर रहने पर, लेकिन यू कहते हैं, कि अगर इसने आपकी सखती बरदाश्ट कर ली थी, तो लियांग की भी कर लेगी, अ और यहीं भरी वो दोनों डिसकस करते हैं, उनके रिलेशनशिप में आए पूरे 100 डेज हो चुके थे, और वो लोग अपनी 100 डेज एनिवर्सरी मनाना चाहते थे, और इसके लिए वो फैसला करते हैं, कि कल के दिन हम लोग किसी अच्छी जगा पर धिनर करेंगे, और अपन लियांग पीचे से आजाती हैं, और उसे कहने लगती हैं, कि अगर तुम यह चियान के लेना चाहती हो, तो मुझे नहीं लगता कि यह उसकी पसनेल्टी पर सूट करता है, और उसे यूनिवर्स्टी टाइम की बहुत सारी बातें भी बताती हैं, जिसे ऐसा लग रहा था, क लियांग चियान को बहुत अच्छे से जानती हो, और साथ ही साथ उसे यह रियलाइज कराने की भी कोशिश कर रही थी, कि तुम एक यांग लड़की हो, इसलिए वो तुम में इंट्रस्ट ले रहा हैं, और अपनी यंग गर्फरेंड्स को लोग अपने सीक्रिट्स और ही समझाता है कि उसने इसे ट्रांसलेट करना है, और याओ बिचारी इसी काम में लग जाती है, वो अपना पूरा दिन इसी तरहां से बिता देती है, इवन कि उसके फ्रेंड्स भी उसके पास आते हैं लैंच के टाइम पर, और तो और चियान भी आ जाता है, अपनी गर्फ स्टडी गरने को बोला था, लेगिन वो इतनी मीथी चुरी थी, कि हमेशा इस तरहां से बात करती थी, कि याओ को समझ भी नहीं आती थी, अब वो उसे कहती है, कि हमारे लिए सोच से इस तलाश करने के लिए आज तो मैं कानफरेंस रटेंट करने के लिए जाओगी जून ह प्रेशान हो जाता है, जबकि उदर चियान बहुत लेट उस कानफरेंस से फारे होती है, और उसके बाद वहाँ पर उसे एक और लॉयर देख लेता है, जो कि लॉयर ली था, वो इस कानफरेंस के बाद उससे थोड़ी बाते करना चाता था, काम से रिलेटिड, लेकिन वो जल्दी में वहाँ से निकल जाती है, और अंदर आता ही घर में वो चियान को वाजने देने लगती है, पर चियान अपने कमरे में भी नहीं था, उसे लगता है, कि वो मुझे से नराज होकर चला गया है, वो सैट सैट फेस बनाकर बैटी होई होती है, कि उपर से चियान केक लेकर उसके सामने खड़ा होता है उसे लगा था कि चियान चला गया है क्योंकि चियान की एक फ्लाइट भी थी और वो लेट हो गई है अपनी हंडर्ड्स डे अनिवर्स्री मनाने से लेकिन वहाँ पर चियान केक लेकर आ जाता है और उसे कहता है कि ये कैसे हो सकता था मैंने तुमसे प्रामिस करा था मैंने अपनी फ्लाइट डिले करा ली है और इसके साथ ही याओ की आंखों में आंस हो आ जाते है यहाँ पर चियान जब उसे गिफ्ट दिखाता है और यह थे मैचिंग नेकलिस कपल नेकलिस उसमें उसके लिए खरी दे थे जो के याओ लेने के बारे में सोच रही थी चियान कहता है कि मैं बहुत स्टुपिड था जो इसके बारे में फूल सोचता था लेकिन अब यह मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि तुमने भी यही पैना है और इसके साथ ही वो उसे हग कर लेता है और किस करने लगता है लेकिन जैसे ही वो उसके ज़्यादho क्लोज आता है याओ शर्मा जाती है और कमरे में भाग जाती है लेकिन धोड़ी देर बाद चियान देखता है तो वो अपने कमरे से पिलो उठाकर उसके कमरे में ट्रांसफर हो गई थी यह देखते ही चियान बहुत कुछ हो जाता है और तुरंथ ही कमरे में भाग जाता है अब नेक्स्ट मॉनिंग जब याओ की आँख खुलती है तो चियान के बैट पर थी लेकिन चियान वहां पर नहीं था पर चिय कि इससे बैस्ट मैं तुम्हें और कोही करता था इसलिए मैंने खुद को तुम्हें गिफ्ट में दे दिया और जब मैं नहीं खुद में चुछाएदा करो चियान सुबह भी सुभा उठकर अपनी फ्लाइट के लिए निकल चुका था जबके 176 अब चियान साथी साथ लिय वो एक एक्सिलेंट लॉयर बनना डिजर्व करती है यह मैं उसके काम को देखकर कह रहा हूँ यहां पर लियांग को तो काफी जेलस फील होता है लेकिन साथ ही साथ वो चियान से कहती है कि तुम्हें ब्रॉड जा रहे हो तो तुमसे मुझे एक फेवर शाहिए वो यह थी कि एक लिपस्टिक थी एक स्पेशल ब्रेंड की जो कि सिर्फ ओवर सीजी मिलती थी वो उसे कहती है कि प्लीज मेरे ले लेते आना लियांग उदर अपने हाथ से एक प्रोजेक्ट छोड रही थी क्योंकि उसे एक कॉम्लिकेटिड लग रहा था किसी सीनियर को देना चाहती थी लेकिन जब वो वहाँ पर याओ को आये देखती है उसमें काफी अच्छा काम किया था जो भी लियांग ने उसे दिया था और साथ ही साथ चियांग उसके इतनी थारीफें करता था तो उसमें सोचा था कि शायद इससे अच्छा और कोई मौकर नहीं मिल सकता याओ को नीचा दिखाने का वो वो केस उसे दे देती है और कहती है बहुत एजी है इससे तुम हैंडल करोगी कोई हेल्प चाहिए हो तो मुझसे ले लेना ये देखके दूसरा लॉयर भी काफी परेशान होता है लेकिन लियांग कह देती है कि मैंने सुना है ये ओवर स्मार्ट है देखते कैसा परफॉर्म करती है वैल अब उसके बाद याओ उसी केस के सिल्सले में क्लाइंट से मिलने के लिए चली जाती है और क्लाइंट जो आउन्टी थी उनको देखकर लग रहा था कि वो बहुत कॉम्प्लिकेटिड इनसान है और वो इनसान कामर्साइकोपेट्स ज़्यादा लग रही थी हर छोटी छोटी चीज़ की वैल्यू को गिन रही थी अब जब याओ उस डिफिकल्सी आउन्टी से मीटिंग करने के बाद आफिस में वापिस आती है तो वहाँ पर टैन भी उसके पास आ जाती है एक बहाने से उसके ये चाय और केक भी लेकर आई थी और साथी साथ कह रही थी कि आज के दिन मैं काफी फ्री हूँ अगर तुम्हें कोई हेल्थ की ज़रूरत हो तो मुझे बताने में रिलक्टन ना होना तो यहाँ तो याओ उससे कहने लगती है कि मुझे सब पता चल गया एक्शली चियान ने जाते जाते तुम्हें कहा है ना मेरी हेल्प करने को और वाकई ऐसा ही था चियान ने टैन को कहा था कि प्लीज याओ का ख्याल रखना लेकिन याओ को लगता था कि वो ये केस खुद ही हैंडल कर सकती है जबकि उधर चियान ओवर सीज अपनी एक मीटिंग अटैंड कर रहा था और जैसे ही मीटिंग ओवर होती है वो अपने क्लाइट से वहाँ पर पूछता है कि नियरेस्ट बीच कौन सा है यहाँ पर और तुरंत ही वो कोस्ट लाइन पहुच जाता है और वहाँ से कॉल करता है याओ को एक्शली याओ का सपना था वो उसके साथ बीच पर जाना चाहती थी वो उसे वीडियो कॉल में यह सारा नजारा दिखाता है और यहाँ पर याओ और वो फैसला करते हैं कि बहुत जब वो लोग भी वकेशन पर जाएंगे किसी बहुत अच्छी जगा किसी अच्छे से बीच पर वेल अब याओ अपनी डॉक्यमेंटेशन कंप्लीट करके नेक्स टिरे लियांग के पास लेकर जाती है और लियांग भी उसके वर्किंग स्टाइल को देखकर काफी इम्प्रेस हुई थी वल्ती निकालने की काफी कोशिश करती है लेकिन फिर फेस पर एक स्मायन सजाए उसकी तारीफ करनी परती है और याओ के चले जाने के बाद वो अपने दूसरे लॉयर से कहती है कि जाओ और इसमें से कोई वलती तलाश कर किलाओ लेकिन बदले में वो लॉयर उल्ता याओ की तारीफ में करने लगता है और कहता है कि मैंने पहले ये काम चेक कर लिया है दो दफा़ और अब समझाए कि चियान वाकई इस कितनी तारीफ क्यों करता है ये लड़की रियल में कैपेबल है और उसकी ये तारीफ सुनकर फिर लियांग का चेहरा देखने वाला था उसका लगता है कि सारा मज़ा खराब हो चुका था तो अब शाम के टाइम पर जब सारा ओफिस खाली हो जाता है याओ भी चली गई थी तो लियांग ओफिस में आती है और उस ताइम पर वो बहुत होसे में दिखाई दे रही थी किस ओर्डिनरी सी लड़की में ऐसा क्या है जो शियान कोई इतनी स्पेशल लगती है और फिर उसकी ड्रॉर को चेक करती है वहाँ पर कुछ फाइल्स पढ़ी थी उनके साथ गरबढ़ कर देती है अब नेक्स डे याओ बिचारी बहुत परेशान होती है और साथे साथ टैन भी हर जगा वो डॉक्यूमेंट तलाश कर रही थी जो कि उसमें कोट की प्रोसीडिंग के लिए रैडी किये थे लेकिन वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता और दो वो गुस्से वाली आंटी और भी ज़्यादा चिलाने लगती है कि तुम किस तरह की लॉयर हो क्या अपनी सरफ गुर लुक्स से काम चलाती हो अब वो आंटी इतना ज़्यादा चिलाती है कि यहाँ पर याओ को उनको शांत कराने के लिए यह कहना पड़ता है कि आपकर जो भी नुकसान होगा मैं एक एक पैनी की कमपनसेशन दूँगी और वो यह सारा कुछ रिटन भी उनको लिख कर देती है अब जब कोर्ट में वो केस स्टार्ट होता है तो वहाँ पर आंटी काफी ज़्यादा शोर मचाती है और उनको लग रहा था कि मुझे मेरे पैसे पूरे नहीं मिलेगे इस डिवोर्स के बाद वो वहाँ पर जितना शोर मचा रही थी उसे देखकर दूसरे लॉयर्स भी परिशान हो जाते कि याओ इस जैसे आंटी को कैसे हैंडल कर रही है वैल अब फाइनली याओ किसी तरह से आंटी को मना कर वापिस लेकर आती है और केस दुवारा से स्टार्ट होता है यहाँ पर याओ के पास कुछ डॉक्यूमेंट्स मिसिंग थे लेकिन फिर भी वो इस केस को इतने अच्छे से हैंडल करती है के इंडियन आंटी वो केस जीत जाती है और यहाँ पर कुछ और लॉयर्स भी यह सारा कुछ देख रहे थे और वो भी याओ को देखकर काफी इंप्रेस होते हैं इनमे लॉयल ली भी था अब जब वो कोर्ट रूम से बाहर आती है तो वो ही लॉयल ली उसके पास आता है वो उसका क्लासमेट था और वो उससे कहता है कि तुम बहुत अच्छी लॉयर्स बन चुकी हो और अगर जून हंग से कभी तुम्हारा मन भर जाए तो तुम हमारी लॉव फर्म जॉइन कर सकती हो उसे अपना कार्ट भी दे देता है जब वो आफिस में वापिस पहुचती है तो टैनोस की बहुत सारी तारीफें करती है आज के केस में उसे लग रहा था कि याओ बहुत मैचूर हो चुकी है और वो उसे कहती है कि आज का केस जीतने की खुशी में और इस आंटी से बिलकुल कामली डील करने के बाद लगता है कि हमें पार्टी करनी पड़ेगी लेकिन अभी याओ की खुशी सरफ इतनी ही थी इतने में बाहर से शोर की आवाजे आने लगती है तो पता चलता है कि वो ही आंटी गंदे अंडे और टमाटर लेकर उनकी लाओ फर्म में पहुंच गई है और हर तरफ उन्होंने वबाल मचाया हुआ है याओ जाकर शांत करने की कोशिश करती है तो वो कहती है कि तुमने मेरी इतनी इंपॉर्टेंट रसीदे गुम कर दी है और साथी साथ मुझे मेंटली टॉर्चर भी दिया है इसकी कमपंसिशन कॉम देगा और यतनी मेंगी फीस तुमारी मैंने क्यों भरी यहाँ पर याओ उनको शांत कराने की कोशिश करती है तो वो उसी यूपर अंडा फैक देती है और उसकी बॉस को बुलाने लगती है अब वो लियांग को सामने खड़ा करके याओ की इंसल्ट करने लगती है और कहती है कि बहुत बड़ा ना मेरे जून हंग लाफ फर्म का यहाँ पर यहाँ पर दी हुई रसीदें गुम हो गई है तो यहाँ पर लियांग अच्छी बनने की कोशिश करती है याओ की साइड लेती है कि बेशक ओरीजिनल रसीदें तो गुम हो गई थी लेकिन फिर भी आप केस तो जीच चुकी है आपको इतना फस क्रियेट नहीं करना चाहिए और इस बात पर वो आउंटी को काम कर देती है कि जो भी आपने फिस भरी है वो मैं आपको कमपंसेट कर दूँगी क्योंकि यह मेरी अंडरलिंग है, मेरी टीम से है तो आपको अपनी फिस के सारे पैसे वापस मिलेंगे यह सुनते ही आउंटी कुछ हो जाती है और लियांग दोबारा से सब के सामने कहने लगती है किसे माफ कर दे है, यह भी छोटी है और वैसे भी, यह हमारे सबसे बड़े बास की गिर्ल्फरेंड है इसे यहां पर कोई कुछ नहीं कह सकता अब सारे ओफिस के सामने यहां की इससे बड़ी इंसल्ट और कौन सी हो सकती थी विचारी ने इतनी मेनत करी और उसके बाद भी यह सुनना पड़ा और लियांग उसांटी के चले जाने के बाद यहां के करीब आती है उसके कपड़े साफ करने के लिए और साथी साथ उसे कहती है कि अगर तुमें एक वोमन की तरह उपर उबरना चाहती हो तो तुमें किसी मर्द का सहारा लेने की कोई जरूरत नहीं है अपने मल पर कुछ करके दिखाऊना और तर इतने में उपर से वुजून भी आ जाता है और विचारी याओ की तरी मुरी हालत देखकर वो सारों को वहां से डिसपियर होने को कहता है और अपना कोट उतार कर उसके उपर कर देता है यहां पर लोग और भी गॉसिप्स करने लगे थे कि सिर्फ चियान ही नहीं वुजून को भी इसने हाथ में किया हुआ है वेल लियांग ने तो अपना मिशन हासल कर लिया था उसके फेस पर एक फातिहाना स्माइल थी अब वुजून आता है लियांग के उफिस में और उससे कहता है कि इस इशू को हैंडल करने के लिए हमें इंक्वाइरी तो करनी पड़ेगी बोर आफ डारेक्टर के सामने तुम्हें एक्स्प्लेंशन देनी पड़ेगी क्योंके एक अंडलिंग तो दे नहीं सकता तुम्हें पाटरो तुम ही दोगी लेकिन वुजून की शकल देखकर लग रहा था चियान की टीम से याओ को बहार निकलवाया अपनी टीम में एड कराया और पिर अब एक और साधिश करके फानलि उसे डिसपॉंटिट कर दिया था उसे इस नैच पर खड़ा कर दिया था कि वो कंपनी ही छोड़ दे और यही बात जाकर याओ करती है वो जून से वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि एक छोटी सी बात है इसे इतना बड़ा इशू मत बनाओ लेकिन वो कहती है कि मैं फैसला कर चुकी हूँ मैं यहाँ से रिजाइन करके जाओंगी अपनी रिस्पॉसिबिलिटी शो करते हुए और उसके बाद याओ चियान को कॉल करती है वो अपने बिजनिस ट्रिप पर ओवरसीज था वो सोचती है कि इसे परेशान क्यूं करूं उसे जब हंसता मुस्कराता देखती है तो फिर उसे अपने बारे में कोई बात भी नहीं बताती ताकि उसका ट्रिप इस वैसे अफेक्ट ना हो जबके दूसी तरफ हमें चियान को दिखाते हैं फाइनली जब वो जियूरेक सिफ वापिस आ रहा था जबके दूसी तरफ वो जून बहुत परेशान था वो शी से भी कहता है कि जैसे ही पता चलेगा याओ के रिजाइन के बारे में चियान को वो तो मुझे छोड़ेगा ही नहीं क्योंके वो तो थाने मेरे रिस्पॉसिबिलिटी थी लेकिन शी वो जून को यही कहती है कि याओ बच्ची नहीं है अब उसने फैसला कर लिया तो वो पीछे नहीं आटेगी जबके नेक्स्ट ही डे याओ को दिखा थे हैं वो आफिस में अपनी पैकिंग कर रही थी यहां इस आफिस तो उसकी बहुत सारी यादे जुड़ी हुई थी यहीं परी उसे अपना लव में मिला था और उसने बहुत कुछ सीखा था चियान ने उसे डांटा भी और प्यार भी बहुत दिया लेकिन फिर एक भारी दिल के साथ वो अपना समान उठा कर उस आफिस से चली जाती है और जब तक चियान वापिस आता है वो देखता है तो उसकी गिर्ल फ्रेंड का डेस्क बिल्कुल एम्टी पड़ा हुआ था वहाँ पर कोई भी समान नहीं था टैन तो चियान से नजरें भी नहीं मिला सकती थी उसे सामने क्या जवाब देती वो साइड पर जाकर उसे फोन पर बात कर दी है और बताती है कि याओ याफिस छोड़कर चली गई है उसमें रिजाइन करा है चियान बहुत डिस हार्ट हो जाता है और याओ वो तो अपनी सीवी कहीं और सेंड कर रही थी एक नई चखा जॉब तलाश करने के लिए और वो प्रोबैबली मिस्टर ली की ही कंपनी होगी जब वो गर वापिस आती है तो देखती है कि चियान ने उसके लिए फिर से कुकिंग की हुई है और वो याओ से कहने लगता है कि मैं तुमसे बिलकुल अपसेट नहीं हूँ अगर तुम उस आफिस में नहीं रहना चाहती थी तुम्हारी मर्जी वैसे भी तुम पर बहुत जादा बर्डन पढ़ गया था अगर तुम्हें इसी तरह से अपने मन की शांती मिलती है तो मैं तुम्हारे साथ हूं इस फैसले में लेकिन अच्छली ये सब उसने याओ को सिर्फ शांत कराने के लिए कहा था और उसके बाद वो बॉक्सिंग रिंग में खुद से मिलने के लिए वूजून को बुलाता है वूजून बहुत डरता है उसे लगता था कि ये पंचिंग बैग मेरा फेस होने वाला है और पिर होता भी कुछ ऐसा ही है वो वूजून से बहुत हुज से में कुष्चिंग करने लगता है वूजून अपनी सफाई देता है कि मैंने उसे रोकने की बहुत कोशिश करी पर वो छोटी बच्ची नहीं है जिसे मैं डाट कर ये बहला कर बिठा लेता उसकी अपनी मर्जी थी वो सारी इशू की उसे complete details भी बता देता है और उसके बाद चियान सीधा जाता है लियांग के पास और उससे कहने लगता है कि मैंने सारी investigation कर ली है और उसने उसी रात की CCTV फुटेश भी निकाल ली थी और उस hidden फुटेश में यही नजर आ रहा था कि राद को लियांग गई थी आफिस में और कोई भी नहीं चियान उसे यह फुटेश दिखा कर कहता है कि इसका मतलब है यह सब तुमारी साधिश थी याओ को यहां से निकालने की लियांग के पास अब कुछ चुपाने के लिए बचा ही नहीं था वो कहने लगती है कि हां तुम अच्छे से जानते हो कि मैं तुम्हें यूनिवरस्टी टाइम से लाइक करती हूँ पर जब तुम मही तरफ एक नजर भी नहीं करते थे मैं तुम्हारे लिए एक कमपनी जॉइन की लेगिन तुम्हें यू की लावा कुछ नजर नहीं आता था तो मुझे तुमने मजबूर कर दिया ये सब करने के लिए कि यू की यहां से निकाल दूँ अब इस बात पर चियान को बहुत वुस्ता आता है मुझ चलाता है और लियांग से कहता है कि सब की कसूरवार तुम हो मैं तुम्हें लाइक नहीं करता मेरे दिल में तुमारे लिए कोई जगा नहीं है इसमें याओ का क्या कसूर था और फिर उनकी इसी लड़ाई में उपर से वो जून भी आ जाता है जो बहुत मुश्किल से चियान को शांत करा कर वहां से बेच देता है जबकि उदर याओ बहुत अपसेट थी चियान उसे कहता है कि मुझे पता चल गया है असल दिम्हदार तुम नहीं थी वो डॉक्यूमेंटस लियांग ने वहां से उठाए थे और इसलिए अब तुम आफिस में वापस आचाओ क्योंकि तुम्हारी इनोसेंस थाबित हो चुकी है लेकिन याओ को लगता था कि जो जगा मैं छोड़ चुकी आप मेरा वहां पर जाने का कोई मतलम नहीं बनता उसका ही मिच सब लोगों की नजरों में खराब हो चुका था और ऐसे एड्मास्फिर में वो काम नहीं कर सकती थी जबके वूजून अकेले में लियांग से मिलने के लिए बाहर कहीं जाता है और उसे उन तीनों की इकटी फोटो दिखा कर कहता है कितना अच्छा था ना जब हम लोग सिर्फ फ्रेंट्स थे तो हमारे लिए सिर्फ एक यूनिवर्स्टी फैलो थी और तुम्हारी हमारी नदरों में बहुत रिस्पेक्ट भी थी लेकिन ये सारा कुछ रुईन हो गया सिर्फ तुम्हारी साधिशों की वजा से लेकिन अभी भी मौका है अगर तुम याओ से जाकर अपॉलोजाईज कर लो तो सब कुछ ठीक हो सकता है सब कुछ वापिस पहले जैसा हो जाएगा और लियांग को देखकर लग रहा था कि वह जून की बातों का उस पर असर हो रहा है उसे समझ आई थी कि इतना कुछ करने के बाद उसने सिर्फ और सिर्फ खोया है पाया कुछ भी नहीं और फिर वो तुरंट ही कॉल करती है याओ को और उसे एक जगा पर मिलने के लिए बुलाती है अब वो उसके सामने इतराफ करती है कि हाँ मैंने ही तुम्हारी डॉक्यूमेंट्स को आगे पीछे किया था तुम्हारे किलाफ साधिश की थी तुम्हारी जगा खराब करी थी ओफिस में तुमें नीचा दिखाने की कोशिश कर और मैं शर्मिनदा हूँ याओ उसकी सारी बाते सुन लेती है और उसे माफ भी कर देती है लेकिन कहती है कि उस ओफिस में वो वापस नहीं जाओंगी और फिर वो जैसे ही घर आती है तो चियान को दिखाते है वो याओ का ही वेट कर रहा था और अपने पैर पर चोट लगने की वज़ा से वो याओ की अटेंशन लेने भी कामयाप हो जाता है लेकिन याओ किसी तरह सिर्मानी नहीं रही थी उसके आफिस में वापस आने को और उसके बाद दिखाते हैं कि याओ ने एक नई जगा पर अपलाई कर दिया है और वो इंटरव्यू देने के लिए उसी बिल्डिंग में आई थी और वो चियान को सी आफ कर दिये उसका फ्लोर से पहले आ गया था चियान बहुत साइड था और आज जब वो आफिस में आता है और किसी को भी गुड मॉर्निंग का जवाब भी नहीं देता सब नोटिस करते हैं कि उनका बॉस कितना सैड है जबकि उदर याओ की आज नई जगा पहली जब थी और उसे सारे लोग वेलकम करते हैं मिस्टर ली की कंपनी में और वो अपने वहां के नए कोलीक्स के साथ आज एक वेलकम पार्टी में भी गई हुई थी जहां पर वो लोगी कट्छे लंच कर रहे थे और जून हंक के बारे में बातें भी कर रहे थे वो लौफम जून हंक से काफ़ी चोटी और रेपिटेशन में अभी बहुत नहीं थी लेकिन वहां पर मौझूद सारे लोग उस वक्त हैरान रह जाते है जब चियान वहां पीछे आया खड़ा था याओ के लिए और याओ वहां पर बहुत एक्टिंग करने की कोशिश करती है कि जैसे चियान सिर्फ और सिर्फ उसका एक्स बास है लेकिन वह सब को बता देता है कि मैं इसका एक्स बास नहीं मैं तो इसको बॉइफरेंड मन कर यहां पर आया हूँ अब याओ के नए कोलीग्स भी काफी आकवर्ड फील करने लगते हैं क्योंकि अफकोर्स चियान का बहुत बड़ा नाम था वो सबसे बड़ी लॉफर्म जून हंग का आउनर था अब याओ अकेले में जाकर चियान पर काफी गुस्ता भी करती है कि तुम्हें ऐसा नहीं गरना चाहिए था मैं तुम्हारा नाम नहीं चाहती अपने सरकल में मैं सर्फ अपनी पहचान चाहती हूँ और पर किसी तरह से उसे मना कर वहां से भीज़ देती है और पर अपने नई कोलीक से भी यही बात जाकर शेयर करती है कि मैं नहीं चाहती कि कोई भी मेरे रोब में आए कि मैं चियान की गिर्लफरंड हूँ मैं बिलकुल आप लोगों जैसी एक जूनियर सी लॉयर हूँ जिसे बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और आप लोगों के साथ मिलकर काम करूंगी लेकिन चियान तो नेक्स टे आफिस में जाते हुए याओ के नए बास को काफी धमकाने की भी कोशिश करता है कि मेरी गिर्लफरंड को तंग करने की कोशिश ना करना पर एन टाइम पर याओ आकर चियान को रंगे हाथों पकड़ लेती है और उसे ऐसे काम करने से रोक देती है वैल अब इसी तरह से दिन गुजरते रहते हैं चियान अपने आफिस में जाता था और याओ अपने आफिस में लेकिन चियान कभी भी याओ से बेखबर नहीं रहता था वो हमेशा उसके वर्टसब स्टेटस चेक करता रहता था वो जब भी अपने कोलीक्स के साथ किसी लांच ये डिनर पर जाती थी तो वो चोरी चोरी उन्हें अब्जर्व करता था उनकी बातें पी सुनता था जबके एक दिन याओ को चियान की मम्मी मिलने के लिए आती है वो काफी परेशान थी उन्हें लगता था कि अगर याओ ने ये आफिस में जाब छोड़ दिये तो कहीं इन दोनों के बीच लड़ाई तो नहीं होगी कहीं ब्रेक अप तो नहीं होगी वो याओ को काफी मनाने की भी कोशिश करती है कि मेरे बेटे को चोड़ कर मत जाना तो मुझे बहुत पसंद हो और तो और चियान को भी तमकी दे देती है कि अगर तुम दोनों के बीच किसी वज़ा से कोई लड़ाई है तो सुरह कर लो क्योंकि तुम्हारे डैड को और मुझे याओ बहुत पसंद है और वही हमें बहु के तोर पर सुईकार होगी चियान बजारे का तो सारा सारा दिन आफिस में बस याओ की यादों में ही गुज़ता था वो आजकल बहुत लोनली फील करता था उसे जैसे याओ की आदस सी हो गई थी लेकिन नए आफिस में याओ काफी बिजी रहती थी वो अपना कैरियर बनाने में इतनी मस्रूफ थी कि अक्सर चियान को ज़ादा टाइम भी नहीं दे पाती थी फिर एक दिन चियान अपने साथ याओ को एक पार्टी में लेकर जाता है वहाँ पर याओ थोड़ा सा चियान से फासला रखना चाहती थी क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे लाइर्स थे और वो नहीं चाहती थी कि उसकी अपने सर्कल में सिर्कल में सिर्फ यहीं पहचान रहा जाए कि वो चियान की गिर्फरंड है उसे कभी कभी लगता था कि चियान बहुत अच्छा बॉयफरेंड है लेकिन उसके फायदे होने से ज्यादा उसे नुकसान हो रहे थे अपना कैरियर बनाने में लोग उससे फासला रखते थे और उसके रोब में आ जाते थे और आज भी कुछ ऐसा ही होता है और इसी बात पर याओ चियान से लड़ाई भी कर लेती है उनके बीच आरग्यू होता है यही बात को लेकर कि याओ कहती है हर जगां यह मत बताया करो कि मैं तुम्हारी गिर्फरेंड हूँ प्लीज मुझे कुद की अपनी कोई पहचान भी बनाने दो क्योंकि यहाँ पर कोई भी मेरा नाम नहीं जानता था सब यही कह रहे थे कि यह चियान की गर्फरेंड है वैल अब इसी तरह की बातों को लेकर याओ भी काफी परिशान रहती थी और चियान भी अपसर था इवन की वाकसर अपना हुसा अपने कोलीग्स और वुजून पर भी निकाल देता था और बस इसी तरह की चियान की चिर्चडे पन और उन दोनों के इकटे ना नजराने की वज़ा से हर तरफ यही बाते पहल रही थी कि जैसे याउ और चियान का अपस में ब्रेक अप हो चुका है और बहुत से लोग यहीं गॉसिप्स करते पाए जा रहे थे हाला कि असल में ऐसा कुछ भी नहीं था उन्होंने बस एक दूसरे से मिलना जिलना थोड़ा कम किया था उदर याउ को अपने नए आफिस में आज एक नएा केस मिलता है जो कि काफी कॉम्प्लिकेटिट टाइप का था वो अपनी क्लाइट से भी मिलती है जिसके हस्बंट की डैथ हो गई थी और उसकी कमपनी मदर इनला और वाइफ दोनों की बिच लटक के रह गई थी पहुंचता है लेकिन जब तक वो आया था तब तक याउ वहां से चली गई थी उनसे सिर्फ इतना ही पता चलता है कि याउ यहां पर आई थी अभी उनके बेच इसी तरह की एक खामोश सी जंक चल रही थी कि यहीं पर यह एक और बड़ा प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है और वो यह था कि याउ ने जो निया केस लिया था वो ही केस उसका उपरेंट लॉयर कोई और नहीं बलके चियान ही था चियान जाता है और याओ उसे कहता है कि प्लीज इस केस से तुम विद्डुरा कर लो मुझे नहीं पता था कि यहां की लॉयर तुम हो पर याओ ऐसा करने से इंकार कर देती है और कहती है कि प्लीज प्रोफेशनली बिहेव करो और बस इसी बात को लेकर उनकी बीच फासले कुछ और भी बढ़ जाते है याओ एक दफ़ा सीरियसली सोच भी रही थी कि शायद वो इस केस से पीछे हट जाए किसी और लॉयर को दे दे लेकिन इतने में उसे पता चलता है कि उसकी क्लाइट ने अपनी जान लेने की कोशिश की है और वो से देखने के लिए जाती है तो पता चलता है कि वो इस केस को लेकर कितनी सारी अपनी भावनाएं जोड़ चुकी है और अगर याओ के इलावा कोई और नॉन सीरियस लॉयर इस केस को लड़ेगा तो शारद वो दुबारा से अपनी जान लेने की कोशिश करेगी याओ इस केस को बहुत सीरियस ली देखने लगती है जबकि उदर वो जून और शी की लाइफ काफी अच्छी जा रही थी शी ने जून हंग जॉइन कर ली थी और याँ बरवू जून ने उसके लिए एक अच्छा सा आफिस भी सैट अप किया था लेकिन यहाँ पर आते ही शी ने सबसे पहली बात नोटिस करी थी वो ये थी के चियान बहुत हुस्ते में फिर रहा है और उसके सारे इंप्लॉईuencia उसे देखता ही डर जाते थे शी सोचती है कि उसे चियान से बात करने की कोशिश करनी चाहिए वो एक दिन उसके पास एक बहाने अंसे जाती है और कहती है कि एक दो दिन मेरी डॉक की केर करना मुझे कुछ काम है और साथी साथ मशवरा देती है कि अपने और याओ के बीच वासले खतम करो और अपने दिल की हर बाद उससे क्या दो इस तरह से दिल में बाते रखने से मामले और खराब होंगे और पिर चियान फाइनल याओ से मिलने के लिए जाता है लेकिन ये उनकी एक ऑफिशल मीटिंग ज्यादा थी क्योंकि उन्होंने केस पर डिसकेशन करनी थी यहाँ पर याओ अपने ढंक से उस केस को बताने लगती है कि किस तरहां से मेरी क्लाइट कितनी सीरियस है और उसने सूसाइड अटेम्ट भी करी है इसलिए मैं इस केस से पीछे नहीं हटूँगी क्योंकि मुझे लगता है कि मेरी इलावा कोई भी इस केस में 100% नहीं देगा जितना मैं दे सकती हूँ तो हम चियाण याओ की सारी बाते सुनने के बाद जब घर वापिस आता है तो अपने डॉक के साथ टाइम स्पने करता है और कुछ डीप लीस सोच रहा था इसी बारे में और यहां पर वो अपनी डॉक के साथ एक फोटो भी अपलोड करता है अपने स्टेटस पर जिसे देखकर याओ काफ़ी फ्रेश हो जाती है तो पर उसके बाद हमें पता चलता है कि एकशली चियान ने क्या प्लाइन किया था वो कभी भी याओ के अपुरेंट वो केस नहीं लड़ना चाता था वो ऐसा करता है कि हॉस्पिटल में पहुंच हो जाता है और उस मदर इनलॉ की और उस वाइफ की आपस में मीटिंग करा देते हैं यहां पर एकशली वो दोनों ही बिल्कुल गलत नहीं थी उनके बीच कुछ मिस अंडरस्टेंडिंग्स थी जो कि फाइनली क्लियर हो जाती है और इस तरह से इस केस की सैटलमेंट हो जाती है बिना कोर्ट में जाए और यहां पर चियान की ये बहुत बड़ी सक्सेस थी उससे लग रहा था कि जिस तरह से इन दोनों की सुला हो गई है इस तरह से उसकी और याओ की भी सुला हो सकती है वो याओ को मनाता है और फाइनली याओ भी मान जाती है वो दोनों हाथ पकड़ कर वहां से बाहर जाते है और यहां पर याओ का पैर मुड़ जाने की वज़ा से चियान उसे कैरी भी करता है और वो उसे पिगी बैक करता हुआ एक पॉइंट पर लेकर जाता है जहां पर फाउंटेन शो चल रहा था याओ से उनकी पहले भी बहुत अच्छी अच्छी यादे जुड़ी हुई थी यहां पर चियान उसका हाथ पकरता है और उससे कहने लगता है कि याओ मैं तुम से शादी करना जाता हूँ हम किस तरह से अपने पेरेंट से बात चलाएं यह सुनते ही याओ शर्मा जाती है और काम का बहाना करके वहां से निकल जाती है लेकिन चियान सैड हो गया था उदर वुजून को भी नेक्स डे पता चल गया था कि चियान की और याओ की अपस में सुला हो चुकी है और वो एक दूसरे के खिलाफ केस भी नहीं लड़ रहे तो अब वो उससे पार्टी लेने की बात करते हैं और यहाँ पर चियान याओ के साथ साथ कुछ और भी उनके फ्रेंड्स बैटे होते हैं जो सब इकटे बैट कर खाना खाते हैं लेकिन चियान का तो मन था कि वो याओ के साथ कुछ अकेले समय बिताना चाहता है लेकिन उनमें से कोई भी वहाँ से जल्दी निकलने को रैडी ही नहीं होता और चियान उससे में आकर मेरचीवरे नूडल्स खा लेता है अब बेचाना जब घर पहुंचता है तो एक और मुसीबत आ गई थी घर पर जो शी का डॉक था उसने कुछ उल्टा सीधा खा लिया था जिसकी वज़ा से उसे तुरांत ही अमरजंसी में लेकर जाना पड़ता है यहां पर डॉक्टर और चियान की ममी को भी पता चल जाता है वो डॉक्ट तो बिल्कुल ठीक ठाक हो गया था लेकिन ममी जरूर हैरान रह गई थी कि मेरा बेटा कितना बदल गया है यह तो डॉक्स से डरा करता था और अब डॉक्स की तनी केर कर रहा है यह सब याओ की वज़ा से पॉसिबल हुआ है और पिर उसके बाद चियान घर जाने की बज़ा सीधा याओ के फ्लैट पर पहुँच जाता है और उससे कहता है कि मुझे तुम्हारी जरूरत है इस वकत मैं बहुत ठक चुका हूँ और यहाँ पर याओ को पता चलता है कि ना सिर्फ उसके हाथ पर चोट लगी है बलकि उसे फीवर भी हो रहा है तो वो डॉक की भी केर करती है और अपने बॉइफरेंट की भी यहाँ पर वो चियान से बहुत कहती है कि याओ तो मैं हॉस्पिटल ले जाओ लेकिन चियान मानी नहीं रहा था वो सिर्फ और सिर्फ याओ के हाथ का बनावा पॉरिज खाना चाहता था जो कि याओ उसके लिए प्रिपेर करती है और फिर वो खाता है उसे एक हक करता है और फिर उससे कहने लगता है कि वो उससे कितना प्यार करता है और उसकी केरों से हमें शठीक कर देती है अब नेक्स्ट मॉर्निंग वू जून और चियान दोनों की मुलाकात होती है एक डेजर्ट शॉप के बाहर जहां पर वो एक लंबी क्यूँ में अपनी अपनी गिर्फरेंड के लिए डेजर्ट लेने के लिए आये हुए थे एक दो स्कैंडल्स आउट हो गए थे और दूसरा याओ ने रीसेंटली उसे जो केस हराया था उसके बाद अब वो काफी परिशान था और उसे ऐसा लगने लगता है कि जैसे उसके डाउन फॉल का जिम्मेदार कोई और नहीं बलके याओ और उसका बॉयफरेंड है तो अब वो किसी को एक काम करने को कह देता एक्शली वो साधिश कर रहा था और यहां पर नेक्स्ट डे जून हंग में खल बली मच जाती है जब सोशल मीडिया पर हर तरफ उनकी फर्म को निशाना बनाया जा रहा था और यहीं कहा जा रहा था कि यह लोग सरफ पैसे के लिए काम करते हैं इनके पास एक्सपिरियंस नहीं है खरीदारी करते हैं और यह भी कि यह लोग कितने जूनियर्स हैं और इतनी जल्दी आगे कैसे बढ़ सकते हैं यह सारा कुछ मिंग का रहा था शी को भी बहुत गुसा आता है तो उसे तरफ याओ भी तपी हुई थी क्योंके मिंग ने एक शो पर जाकर चियान और उसकी फिर्म के बारे में बहुत कुछ बुरा बला बोला था उन्हें बजराम करने की कोशिश करी थी याओ का बहुत मन कर रहा था कि जिस तरह से मिंग उसे डिबेट करने की आफर कर रहा है तो उसका बॉइफरंड सीधा जाए सब के सामने शो में जाकर उसे डिबेट करें और उसे सबक सिखा कर आए लेकिन उनको लगता था कि कहां चियान इस सब के लिए मानेगा वो जून जाता है उस मेडिया हाउस में उस शो के प्रोडियूसर के पास लेकिन वो शो वाला भी यही चाता था कि चियान वहाँ आए और चियान फाइनली अपियरंस दे देता है और उस शो के लिए यस बोलता है यह सुनते ही याओ भी बहुत जादा खुश हो जाती है और पिर उस शो का प्रोमो चलाने के लिए यहाँ पर चियान के कुछ फोटो शूट किये जाते है और उसका मेक अप कोई और रही बलके उसकी गर्फरेंड ही करती है और जैसे उस शो का ट्रेलर रिलीज होता है वो जून और सारे को लीक्स यह देख कब बहुत खुश हो जाते है और उन्हें लग रहा था कि जिस तरह की अपिरेंस चियान ने दी है ट्रेलर में उससे लग रहा है कि फिल्म तो हिट होने वाली है और ना सिर्फ उनकी जून हंग के बारे में जो जूट पहला जा रहा है वो खतमों का बलकि उनको ज्यादा ही कस्टमर मिलेंगे वैल अब फाइनली शो वाला दिन आ जाता है और यहां पर मिंग के सामने चियान आता है और उन्हें सपोर्ट करने के लिए उनके अपने अपने फ्रेंड्स वहां पर मौजूद थे यहां पर उनके सामने एक केस रख दिया जाता है जिसमें हस्बंड और वाइफ थे और उस केस को लेकर वो लोग किस तरह से हैंडल करेंगे इसी बात पर उनको जच किया जाएगा इस लाइफ शो में यहां पर मिंग और शियांग जिस तरह से बिहेव करते हैं और अफकोर्स यहां पर शियांग अपनी स्मार्टनेस की वज़ा से लॉकी टर्म्स में मिंग को पीछे छोड़ देता है और अबिसली वो मिंग से काफ यागे दिखाई दे रहा था और फिर इतने में एक और बम फूट पड़ता है मिंग पर जब उसे पता चलता है कि शी ने उसके खिलाफ स्टैंड लेने का फैसला किया है वो अपना एक वीडियो भी रेकॉर्ड करती है और साथ ही साथ अपने फ्लैट के सिसी टीवे फूटेज भी दिखाती है कि किस तरह से मिंग ने उस पर हमला किया था वो डिवोर्स लेडिस के बारे में किस तरह सोचता है और अपनी डिवोर्सी वاعफ को किस तरह से बलैक मेल करता है उसका अपना इमेज आज खाक में मिल गया था और फाइनली जिस तरह से शी ने पहले उसे छोड़ दिया था अब वो फैसला करती है कि इसे जरूर इंसाफ दिलाएगी अब मीडिया के सामने चियान भी आता है और सब को यही कहता है कि मुझे सरफ मजबूर किया गया था वरना शायद मैं इस तरह से लाइम लाइट में ना आता और साथी साथ हूँ यह भी कहता है कि लाइफ मेरिज और डिवोर्स के बारे में मेरे ख्यालात बदलते जा रहे हैं और उसकी वज़ा कोई और नहीं बलके मेरी गिर्फरेंड है उदर मिंग को फाइनली सजा दिल्वाने के बाद आब वू जून और शी काफी कुछ नदर आ रहे थे वो एक हैपी कपल बन चुके थे और उन्हें देखते ही चियान भी यह उसे मौके का फाइदा उठाते ही उसे राजी कर लेता है और उसे कहता है कि हम लोग जल्दी शादी करेंगे और अब की बार याओ भी उसे यस कर देती है उस दोनों किस करते है शादी के वादे के साथ और यहीं बरी इस ड्रामे की हैपी एंडिंग हो जाती है थैंक यू फॉर वाचिंग बाइ बाइ